हे गाइस, क्या हालचाल आप सबके। My name is Jeevi Singh, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूं। और आज का जो सेशन रहने वाला है वो हद से ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर आप स्किप कर रहे हैं इस पकी पकाई खीर को, रेडी एंड मेड कंटेंट को, तो फिर आपका बहुत बड़ा लॉस होने वाला है, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने आज एक ऐसी वीडियो बनाने की कोशिश की है जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। अगर आप खुद अपना टाइम इन्वेस्ट करेंगे इतने बड़े कंटेंट पे तो शायद आपको बहुत सारे दिन लग जाएंगे इतना बड़ा कंटेंट इकट्ठा करने में। लेकिन ऑथेंटिक और एक्यूरेट कंटेंट जो मैंने इकट्ठा किया इतने समय लगा के, एक्चुअली पिछले एक महीने से मैं इस पर वर्क कर रहा था क्योंकि मेरे को हिस्ट्री में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था, तो मेरे को ये था कि आपकी मैं एंड मोमेंट पे हेल्प करूंगा हिस्ट्री का कंप्लीट एक मैराथन वीडियो बना के, वो भी शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में, ताकि डायरेक्टली आपके सामने सीधा ठा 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 क्वेश्चन वो वाले डाल पाऊं जो पेपर में पूछे जा सकते हैं। और आप देखेंगे कि बहुत सारे क्वेश्चन हम वो भी कवर कर लेंगे जो पिछले कई सालों से पूछे जा रहे हैं, ठीक है, और जो एक्सपेक्टेड है वो भी सारे के सारे, और इसमें कुछ भी छूटेगा नहीं आपका। ऐसा नहीं होगा कि मैं कुछ छोड़ दूंगा, बिल्कुल मैंने कंसाइज रखने की कोशिश की है। और कैसे हम करेंगे, हम बिल्कुल स्टोरी की फॉर्म में हिस्ट्री को करेंगे, ताकि पेपर से एक दिन पहले बस आपको देख लेनी है ये वीडियो। और ये छः सात घंटे की जितनी भी लंबी वीडियो है, इसको आप एक ही गो में जब एक बार देखना शुरू कर दोगे तो आपका दिल ही नहीं करेगा कि इसको छोड़ दें। क्यों क्यों नहीं करेगा ऐसा दिल? क्योंकि इसमें मैंने स्टोरी फॉर्म्स की मदद से, बहुत सारी कहानियों की मदद से, एक तरह से इतिहास की मदद से आपको जल्दी चीजें याद करवाने की कोशिश की है। पीडीएफ तो मैं इसकी दे दूंगा, लेकिन पीडीएफ को ऐसे याद करने में आपको जितनी तकलीफ आएगी, जितना समय खराब होगा और फिर भी चीजें याद नहीं होंगी। लेकिन जब आप इस वीडियो को एक बारी देख लेंगे कंप्लीट, तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूं कि पूरी वीडियो देखना एक बारी, और मैं इस बात के लिए जिम्मेदार होऊंगा अगर आप पूरी वीडियो देखने के बाद ये बोल दो कि भैया आपने तो हमारा टाइम वेस्ट कर दिया, ठीक है। कोई भी बच्चा ये उठ के नहीं बोल पाएगा कि सर आपने हमारा टाइम वेस्ट कर दिया। हर बंदा यही बोलेगा कि अच्छा हुआ कि आज हमने ये वीडियो देख ली, अगर ना देखते तो हमारा हिस्ट्री का जो मेन पोर्शन है वो सारे का सारा रह जाता। इसके अंदर बिल्कुल वो वो टॉपिक्स मैंने उठाए हैं सारे के सारे, और उठाए कंप्लीट है, ऐसा नहीं किया कि कुछ छोड़ दिया। सिर्फ इसमें मैं Ancient History को ज़्यादा तवज्जो नहीं दे रहा हूँ, क्योंकि Ancient History से आज की डेट में ज़्यादा सवाल कभी आते ही नहीं है। तो हम किसको तवज्जो दे रहे हैं? हम दे रहे हैं मेडाइवल हिस्ट्री को और मॉडर्न हिस्ट्री को, जहां से सीधा सीधा सवाल आना है। एंशिएंट को अगर हम करने बैठेंगे और उसमें बहुत आपका समय खराब हो जाएगा। और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमेशा आपको अपनी स्मार्ट वर्क के हिसाब से काम करना है। और मैं बता रहा हूं कि मैंने मेडाइवल के अंदर और मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर एक भी पॉइंट को छोड़ा नहीं है, सारे के सारे पॉइंट कवर कर दिए। एग्जामिनर से भी दस कदम आगे हम रहेंगे और एक भी चीज आपकी छूटेगी नहीं, मैं गारंटी दे रहा हूं। ये देखिए कि learn all the facts in story form, fastest video रहेगी, मेरी स्पीड जो बोलने की रहेगी बहुत तेज रहेगी। आप टू एक्स पे करोगे तो आपको समझ नहीं आएगी वीडियो, क्योंकि मैं इतनी तेज ऑलरेडी ऐसे ही बोल रहा हूँ कि आपको टू एक्स पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और बहुत ज्यादा एनर्जेटिकली बोलूंगा इसके अंदर। और to the point direct questions जो मैं बताऊंगा आपको वो आ सकते हैं पेपर में, और हाईली सिक्वेंशियल मैटर रहेगा। पीडीएफ्स आपको टेलीग्राम Gv witmover पे मिल जाएंगी, जो हमारे चैनल का नाम है यूट्यूब के ऊपर, वही चैनल का नाम हमारा टेलीग्राम पे, वहां पे आपको इसकी पीडीएफ्स मिल जाएंगी, ठीक है। हम देखिए करेंगे क्या, ईरान और अफगान की इन्वेजन्स करेंगे सबसे पहले, यानी कि फारसी में अफगानी हमले। कुछ बच्चे ऐसे बोलते हैं कि भैया आप हिंदी में भी दे दो पीडीएफ, हिंदी में भी हमें समझा दो। तो देखो इसमें कोशिश करूंगा कि मैं सारी बातें अपनी हिंदी में ही डिलीवर करूंगा, लेकिन आपको वो समझना पड़ेगा। अब हर चीज के लिए आप बोलो कि ईरान यहाँ पे इंग्लिश में क्यों लिख दिया, इसको हिंदी में लिखो ईरान, तो वो गलत हो जाएगा, ठीक है। लेकिन कोशिश करूंगा कि हिंदी में पूरे का पूरा कंटेंट आपको दे पाऊं और इंग्लिश में भी, डुअल लैंग्वेज में रहेगा सारी के सारी चीजें। तो आपको बस इसी वीडियो पर डिपेंड होना है, हिस्ट्री का और कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसकी गारंटी मैं दे रहा हूं आपको। ये फारसी और अफगानी हमले जैसे कि महमूद गजनी आया, मोहम्मद गोरी आया। अब आपसे देखिए कि बच्चे अक्सर इसी बात में कंफ्यूज होते हैं कि सत्रह बार आक्रमण किसने किया। लोगों को पूछेंगे तो बोलेगा कि मोहम्मद गोरी ने सत्रह बार आक्रमण किया, सोलह बार तक हार गया था, सत्रहवीं बार पृथ्वीराज चौहान को उसने हरा दिया, ये बोलते हैं, जबकि ऐसा नहीं है, ये गलत फैक्ट है। महमूद गोरी जो था, मोहम्मद गोरी था जो, उसने सत्रह बार आक्रमण नहीं किया था, महमूद गजनी ने सत्रह बार आक्रमण किया था, ठीक है। लेकिन ये भी देखेंगे कि इन दोनों गजनी और गौरी से पहले किसने आक्रमण किया था और कहां से ये सारी की सारी बीज का शुरुआत हुई थी, किसने धर्म की राजनीतियां अपनाई थी, क्या क्या टैक्सेस लगते थे और क्या क्या ये खेल खेलते थे, मतलब कि जो रूलर्स आते थे, बहुत सारी चीजें हैं इसके अंदर। दिल्ली सल्तनत में आप देखेंगे जाके तो इतने सारे मार काट, लड़ाई झगड़े बहुत हद से ज्यादा हैं, है ना, कत्लेआम शरेआम क्या क्या हो रहा है, क्या क्या ये नई इनोवेशंस लेके आ रहे हैं। आपको ये पता लगेगा कि एक कट्टर समाज से, एक पागलों के समाज से हम लोग डेवलप होके आज कहाँ पे आए हैं, एक डेमोक्रेटिक कंट्री की तरफ आए हैं। आपको ये सारे का सारा फेज एक मतलब कि ये समझ लीजिए कि आदि मानव से लेके हम यहाँ पे ए, क्या कहते हैं इसको, टेक्नोलॉजी वाले युग में आगे, ठीक है, आदि मानव से एक सुपर ह्यूमन की तरफ हम बढ़ रहे हैं। तो आपको ये आज पूरी की पूरी वीडियो में देखने को मिलेगा। उसके बाद हम देखेंगे मुगल एम्पायर का। ये मैं एक शॉर्ट नोट के तौर पे आपको बता रहा हूं कि हमारी पूरी रूपरेखा क्या रहेगी। लेकिन अभी जैसे ही एक बार लेक्चर स्टार्ट होगा तो आपका ऐसा रिदम बनना स्टार्ट होगा कि आप छोड़ ही नहीं पाओगे इस लेक्चर को। मुगल एम्पायर करेंगे, मुगल साम्राज्य के सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, मुगलों ने क्या क्या किया, ए टू जेड, एक भी चीज नहीं छूटेगी अपनी। और फिर मुगलों को कैसे ब्रिटिशर्स ने हराया, इनकी स्ट्रेटजीज क्या क्या होती थी, ज्योग्राफिकल लोकेशन बहुत बड़ा रोल प्ले करती थी हमेशा किसी भी युद्ध को जीतने में। हम हमेशा देखेंगे यहाँ पे किसी का युद्ध किससे हो रहा है, लेकिन एंड में वो किस तरह से जीतता है और क्यों जीतता है, इससे आपको पता लगेगा कि कंटेम्प्रेरी कौन कौन थे आपस में, और आपको तुक्का लगाना आसान हो जाएगा। हम देखते हैं कि अक्सर हमें एग्जाम के अंदर दो ऑप्शंस के अंदर कंफ्यूजन हो जाता है, तो हम एटलीस्ट कुछ सोच के तो आए वहां पे। चार ऑप्शन में आप तुक्का लगा रहे हैं वो बात और होती है, और दो ऑप्शन के अंदर तुक्का लगा रहे हैं वो बात और होती है, उसमें हाई प्रोबेबिलिटी होती है कि आपका आंसर सही ही होगा, ठीक है। तो ये जीके के पॉइंट ऑफ व्यू से इस वीडियो से बेहतर कोई वीडियो आपको मिलने नहीं वाली है। पूरे यूट्यूब को खंगाल लीजिए, बाद में फिर ये वीडियो देखने आओगे क्योंकि टू द पॉइंट सारा कंटेंट मिलेगा। और लास्ट में क्या है, ब्रिटिश इंडिया के ऊपर हम जाएंगे कि ब्रिटिश इंडिया जो है ब्रिटिश इंडिया ने किस हिसाब से इंडिया को मतलब कि हराया, कैसे आक्रमण किया, कैसे एंटर किए, व्यापारी बन के एंटर किए, तो उसके बाद इन्होंने क्या क्या इंडियंस के साथ किया, फिर इनसे छूट पाने के लिए हमने क्या क्या किया, फिर वर्ल्ड वार में इन्होंने हमसे मदद मांगी, हमको इनको मदद देनी पड़ी, बहुत सारे लोग हमारे वहां शहीद हो गए, वैसे भी शहीद हो रहे थे, वर्ल्ड वार के अंदर भी शहीद हो गए, एंड में जाके फिर ये कैसे हमें भारत सौंपते हैं और सौंपते भी हैं तो पाकिस्तान को कुछ इस तरह से डिवाइड करते हैं कि आधा पाकिस्तान उधर और आधा बांग्लादेश वाली साइड हो जाता है और फिर हमें बीच में फंसा के चले जाते हैं। फिर कैसे हम उस सारी स्थिति से निकलते हैं, सारे के सारे जितने भी सवाल बनते हैं डायरेक्ट क्वेश्चंस, डायरेक्ट क्वेश्चंस जो है हम इसमें करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये सेशन जिसके अंदर बहुत मजा आने वाला है और आप छोड़ नहीं पाएंगे। एक बारी क्लास स्टार्ट हुई तो मैं आपकी किसी की सुनने नहीं वाला हूं आज, आज सिर्फ आप मेरी सुनेंगे क्योंकि बहुत स्पीड से हमें बढ़ना है आगे, दे दनादन दे दनादन। आप बस आगे रख लो फोन, कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, सारी की सारी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। और अब इसको एज ए मूवी देख लेना आप, छः सात घंटे की आज ये जो मूवी चलेगी आपको मैं बता रहा हूँ कि इसको छोड़ने का मन नहीं करेगा क्योंकि इसमें इतनी ज़्यादा स्टोरी फॉर्मिंग मैंने की है कि आपको सब चीज़ें अपने आप ऑटोमेटिकली याद होनी शुरू हो जाएंगी और आपको एक पेन चलाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। एक और चीज़ भाई, इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना, सपोर्ट करो पूरी की पूरी। बहुत मेहनत से रात रात भर जाके मैंने बनाया, मैं बीच बीच में मैंने फ़ोन भी दिखाया है इस वीडियो के अंदर कि भैया ये देखो आज रात को चार बज गए, तीन बज गए, ठीक है। तो इसको शेयर जरूर कर देना हर जगह पे ताकि हर उस बच्चे तक पहुंच जाए। तो आपका एग्जाम कभी भी है, किसी भी शिफ्ट में है, आप इस वीडियो को जरूर देख के जाइएगा, बिना इसके फिर आपको हिस्ट्री के अंदर बात नहीं बन पाएगी, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो गाइज देखिए, सबसे पहले हम जो स्टार्ट करने वाले हैं, हम करने वाले हैं तीन ऐसे इन्वेडर्स जो ईरान और अफगान थे, ठीक है। वैसे तो usually most of the cases में आप देखेंगे कि अफगान से ही आ रहे थे बहुत ज़्यादा, लेकिन यहाँ पे सबसे पहला जो इन्वेडर इंडिया के अंदर था वो ईरान से था, ठीक है भाई। ये सब बातें क्वेश्चन हम बाद में डिस्कस करेंगे, पहले आप समझिएगा थोड़ी सी चीज़ को हम किन किन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। आप देखिए कि एक तो है मोहम्मद बिन कासिम, ठीक है भाई, ये था ईरानियन, ईरान से था और यानी कि फारस से था एक तरह से। और ये जो है महमूद गजनी, जिसने सोमनाथ का टेम्पल लूटा था, ठीक है। अभी बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं इनके बारे में और डायरेक्ट सवाल क्या क्या आ सकते हैं सारे के सारे हम देखेंगे। और इनके बारे में अब जब इनके साथ स्टोरीज जो अटैच्ड हैं, जब आप वो सुनेंगे तो आपको वो सवाल भूलेगा ही नहीं, आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। और एक ही बार आपको ये लेक्चर देखना पड़ेगा हिस्ट्री का, उसके बाद हिस्ट्री आपके दिमाग में यूं जबरदस्त तरीके से उसकी कार्बन कॉपी छप जाएगी और पेपर में आप सवाल करके आओगे ही आओगे। आप देखिएगा, अभी नहीं मैं कुछ बोल रहा हूँ, जब आप पढ़ लोगे ये पूरे के पूरे लेक्चर को तो आपको पता लगेगा कि पूरा का पूरा आपने टाइम कितना ज़्यादा इन्वेस्ट किया है, खराब नहीं हुआ आपका टाइम। और वो आपको पेपर में देखने को मिल जाएगा, डायरेक्ट सवाल आएंगे यहाँ से, ठीक है। मैं ये दावा नहीं कर रहा हूँ कि मुझे पेपर पता है, मुझे इतना पता है कि हिस्ट्री के अंदर सवाल कहाँ से आ सकता है। मैं वो सारे टॉपिक उठा के इस मैराथन वीडियो में मैंने डाल दिए हैं ताकि डायरेक्ट आपका सवाल आए और आप यूं चुटकियों में करके जाएं। अब आप देखिए कि और स्पीड मेरी बहुत तेज रहेगी, ठीक है। मोहम्मद बिन कासिम जो था ये ईरान से था, महमूद गजनी था जो ये अफगान, महमूद घोरी था जो ये भी अफगान, ये वही है मोहम्मद गोरी जो पृथ्वीराज चौहान वाला है। तो बहुत ज़बरदस्त चीज़ें आएंगी इसके अंदर, फिर क्या हुआ क्या नहीं हुआ सारी चीज़ें आपको मैं बताता जाऊंगा। सबसे पहले आप देखिए कि ये छोटा सा मैप है, जैसे ये भारत हो गया, ठीक है, यहाँ पे एक सिंधु नदी बहती है और यहाँ पे प्रांत है एक सिंध। सिंध का राजा हुआ करता था उस टाइम पे दाहिर। और आप देखिए कि यहाँ था ईरान। ईरान में कौन था उस टाइम पे खलीफा? अल हजाज। अल हजाज का जो कमांडर कह लें, स्लेव कह लें या फिर उसका दामाद कह लें, ये कौन था? मोहम्मद बिन कासिम। अब होता क्या है कि ये होता है श्रीलंका छोटा सा, ठीक है। अब श्रीलंका मोतियों का देश होता है, तो ये लोग यहाँ पे श्रीलंका में आक्रमण करते हैं, तो ऑलरेडी इनकी ट्रीटी हो जाती है, श्रीलंका वाले इनके साथ समझौता कर लेते हैं। और फिर ये होता है कि हर साल एक जहाज भेज के मोतियों का यहाँ पे भेजा गया। मोतियों का देश होता है श्रीलंका, ठीक है, अभी भी बहुत सबसे ज्यादा मोती यहीं पाए जाते हैं। तो हर साल एक जहाज मोती का इनके पास जाता था, ईरानियंस के पास, ठीक है भाई, फारसियों के पास। तो ये लोग कभी भी अटैक नहीं करते थे इसके ऊपर। लेकिन हुआ क्या है, एक बारी बीच में <laughs> भैया ये जा रहा था और यहाँ पे लुटेरों ने लूट लिया, ठीक है भाई। अब उनको क्रांतिकारी कह लीजिए या कुछ भी कह लीजिए, जब हम वहां पे देखते हैं काकोरी कांड जिसके अंदर ट्रेन लूट लेते हैं राम प्रसाद बिस्मिल और, है ना, तो वैसा ही कुछ समझ लीजिए यहाँ भी। तो अब ये जो बंदा है अल हजाज, ये बिल फाड़ देता है सिंध के राजा दाहिर के ऊपर कि भैया तुमने किया है। तो अब यहाँ से इनके कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाते हैं, ये इसको पत्र लिखता है, ये इसको पत्र लिखता है, ये हालांकि काफी रिकवर कर लेता है, इसको पता लग जाता है, लेकिन फिर भी ये इस इनके ऊपर बिल फाड़ देता है कि आप हमें एक जहाज मोतियों का और दो, नहीं तो फिर भैया हम आपके ऊपर अटैक करेंगे। तो सिंध के राजा दाहिर होते हैं, वो इनको बोलते हैं कि भैया आप बिल्कुल ही बेशर्म हो रखे हो भैया, हम लोग राजा हैं, हम क्यों आपका चुराएंगे। तो बहुत सारी कहा सुनी होती है बीच में। एट the end क्या होता है कि ये अपने बंदे को मोहम्मद बिन कासिम को यहाँ पे भेजता है। मोहम्मद बिन कासिम जाता है सिंध के ऊपर अटैक करता है, रातों रात अटैक करता है, गोरिल्ला वारफेयर पद्धति होती है, ठीक है। तो गोरिल्ला वारफेयर पद्धति का यही फायदा था कि रातों रात अटैक करेंगे और चाहे बच्चे हों चाहे उनकी बेगमें हों राजाओं की, मतलब जितनी भी औरतें हैं बच्चे, सबको नरसंहार कर दिया जाता था रातों रात और पता ही नहीं लगता था कि कौन कहाँ से आ रहा है। तो ये जो राजा दाहिर थे इस चीज़ के लिए तैयार नहीं थे, क्योंकि ऐसा युद्ध कभी हुआ ही नहीं था भारत के अंदर। भारत के अंदर युद्ध होता था पत्राचार के बाद एक ग्राउंड में आते थे, उस ग्राउंड के अंदर दो दो हाथ कर लेते थे, लेकिन ऐसा पहली बार हुआ था कि ऐसा भी हो सकता है, ठीक है भाई। तो एंड में क्या होता है कि राजा दाहिर को भी मार दिया जाता है और ये हमारा जो कहेंगे कि पहला इन्वेजन था इंडिया के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे जब मोहम्मद बिन कासिम जीत जाता है तो ये यहाँ पे इनकी जो दो राजकुमारियां होती हैं, ठीक है, राजा दाहिर की, अब उनको पेश किया जाता है अल हजाज के सामने। और आपको मैं बता रहा हूं कि यहाँ से बहुत सारे लोगों को गुलाम बना के ले गया था मोहम्मद बिन कासिम। वो दौर था गुलामों का, यानी कि जितने जिसके पास ज्यादा गुलाम वही सबसे बड़ा राजा, ठीक है। तो वही चीज थी कि ये उन दो राजकुमारियों को भी ले गए, क्योंकि अल्टीमेटली क्या होता था, जो महिलाएं होती थी उनका शोषण होता था, उनके साथ ये लोग रेप वगैरह करते, सब कुछ चलता था यहाँ पे, ठीक है। उनके कोई, उनको एक तरह से ऑब्जेक्ट के तौर पे ट्रीट किया जाता था वस्तु के तौर पे। तो यहाँ पे ले जाते हैं अल हजाज के सामने उन दोनों राजकुमारियों को। तो अल हजाज बोलता है कि आपके साथ क्या सलूक किया जाए, तो वो दोनों बोलती हैं कि भैया हमारे साथ एक पिता को जो एक बेटी के साथ सलूक करना चाहिए, एक वालिद को अपनी पुत्री के साथ जो सलूक करना चाहिए वो कीजिए। तो ये सुन के अल हजाज का मन पसीज जाता है, क्योंकि इसकी भी एक बेटी होती है और वही बेटी का पति जो होता है ये मोहम्मद बिन कासिम होता है, ठीक है। तो वो कहता है कि ठीक है, इन दोनों लड़कियों को आप महल में ही रखेंगे और मेरी बेटी के साथ ही रखेंगे। अब यहाँ पे क्या होता है कि धीरे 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 ये एक इन जो दो बहनें होती हैं, एक होती है सत्यवती, एक और होती है, ठीक है। तो वो क्या करती हैं, वो इसका अल हजाज का जो है दिमाग ब्रेन वॉश करना धीरे धीरे शुरू करती हैं कि आप कैसे पिता हैं, आ, इस बंदे ने हमारे आ, पिता को मार दिया, या फिर ये कहें कि इस बंदे ने हमारे ऊपर रेप अटेम्प्ट करने की कोशिश की, मतलब पचासों चीज़ ऐसी ऐसी चीज़ें बोलती हैं इसके बारे में मोहम्मद बिन कासिम के, ठीक है। तो फिर क्या होता है कि एक दिन अल हजाज को गुस्सा आ जाता है, जब वो ये सब चीज़ें सुन रहा होता है तो वो क्या करता है, ऊँट की खाल मंगवाता है, कैमल की, ठीक है, ऊँट की खाल मंगवाता है और इसको मोहम्मद बिन कासिम को शक पड़ जाता है कि भैया अपना काम तो तमाम होने वाला है अब। तो उस ऊँट की खाल में इसको डलवा के मोहम्मद बिन कासिम को ज़मीन के अंदर दफनवा देता है, ठीक है भाई। तो इस तरह से ये मोहम्मद बिन कासिम जो है निकल लिया, लुढ़क लिया। तो ये जो है ये सबसे पहली इन्वेजन थी, ठीक है। अब यहाँ से बहुत सारे सवाल आपके बनेंगे पेपर के अंदर, सीधे सीधे सवाल बनेंगे। आप देखिए यहाँ पे आपको दिखाई देंगे कि पहला इन्वेडर इंडिया का कौन था, लोग गलती से मोहम्मद बिन कासिम मार देंगे, सिकंदर था, ठीक है, जिसका पोरस के साथ युद्ध हुआ था। अब देखिए कि फर्स्ट मुस्लिम इन्वेडर की बात करेंगे तो मोहम्मद बिन कासिम आप लिखेंगे, ठीक है, जो कि ईरान से था, फारस से था। सत्रह सौ बारह, सात सौ बारह एडी में इसने आक्रमण किया। और who was the Khalifa of Iran, यानी कि इस टाइम पे खलीफा कौन था ईरान का, अल हजाज था, अभी आपको मैंने समझाया। और किस किताब से हमें ये सारी चीज़ें पता लगती है, अभी ऐसा तो है नहीं कि भैया वहाँ का कोई बंदा अभी तक जिंदा है जो हमें बता रहा है, किताबों से ही पता लगेगा। तो ये पता लगता है हमें चचनामा से, और इसका राइटर का कोई पता नहीं है, ये अपना नाम लिखना भूल गया था राइटर भाई, इसने किताब लिख दी, नाम लिखा नहीं अपना। और इसी किताब को फिर अली बकर कुफी ने ट्रांसलेट किया था, ठीक है भाई, क्योंकि पढ़ने लायक तो बने, ये लोग तो पर्शियंस लिखते थे। तो ये सारी की सारी कहानी है जो फर्स्ट इन्वेजन हुआ, ये किसके बारे में था, मोहम्मद बिन कासिम के बारे में, ठीक है जी। अब इसके बाद क्या होगा, ये तो पहली चीज हो गई, पहला इन्वेजन हो गया, आप इसको उतार लो कॉपी में। इसके बाद क्या होगा, महमूद गजनी के बारे में हम पढ़ेंगे कि वो क्या क्या करता है आके। अब देखते हैं दूसरा इन्वेडर। दूसरा इन्वेडर कौन था, महमूद गजनी। देखो ये जो गजनी था, लोग अक्सर कंफ्यूज कर देते हैं गौरी के साथ। लोग बोलते हैं कि गौरी ने सत्रह बार अटैक किया भारत पे, फिर सोलह बार पृथ्वीराज चौहान ने हरा दिया, सत्रहवीं बार फिर गजनी गौरी जीत गया। ऐसा नहीं था, गौरी ने सत्रह बार अटैक नहीं किया था, ये बहुत बड़ा मिथ है, बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। सत्रह बार अटैक किया था महमूद गजनी ने, ठीक है। नौ सौ
से लेके 1030 तक इसका रेन रहा है, मतलब कि राज करने का पीरियड रहा है। 998 में इसकी कोरोनेशन हो जाती है। अब थोड़ा सा इसका समझते हैं। आप देखिए ये भारत है और यहाँ अफगानिस्तान है। अफगानिस्तान में एक जगह है गजनी, तो ये वहीं का शासक था। एक्चुअली में होता क्या था, गजनी का किंग कौन था? सुबुक्तगीन था, ठीक है। और इसी का दो बेटे थे, उनमें से एक बेटा था महमूद गजनी, और ये बहुत ज़्यादा एम्बिशियस व्यक्ति था। और इसने क्या किया, इसके पापा इसको समझाते रहते थे, ये पी पू के लौट के उल्टे पुल्टे काम करता रहता था, इसको समझाते थे कि भैया ऐसा नहीं करते, ऐसा नहीं करते हैं। एक दिन इसको गुस्सा आया, टपका दिया, ठीक है, और फिर खुद बन गया वहाँ का राजा। तो कहने का मतलब है कि वहाँ का सुल्तान कौन था? गजनी। अब ये बंदे को, ये इसका प्लान तो ये था कि भैया फारस के ऊपर आक्रमण करते हैं और फिर नाम कमाते हैं। आप देखिए कि उस टाइम पे लोग जो होते थे, राजा होते थे, इनके पास यही ऑप्शन होता था, क्योंकि उस टाइम पे ऐसा तो था नहीं कि इकोनॉमिक्स को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना है या कुछ टेक्नोलॉजी नहीं लेके आनी है। इनका काम क्या था, इसकी जितना ज़्यादा से ज़्यादा गुलाम इकट्ठे कर सकते हो, जितना ज़्यादा से ज़्यादा एरिया इकट्ठा कर सकते हो, वही सबसे बड़ा राजा है। और इन्होंने देख लिया था कि ईरान के अंदर जो है बहुत ज़्यादा चकाचौंध थी, क्योंकि मोहम्मद बिन कासिम लूट के लेके गया था, तो वहाँ के हाल ही बदल गए थे। तो ये चाहता था कि वहाँ पे जाके आक्रमण करे फारस के अंदर, ईरान के अंदर, ठीक है, और वहाँ से फिर उनका लूट के लेके आए। लेकिन इसके जो सिपा सलार या कमांडर्स जो भी थे, उन्होंने समझाया कि भैया ऐसा मत करो, यहाँ के लोग बहुत लड़ाके हैं, आप चले जाओगे आज, कल को फिर आपके ऊपर हमला करने आएंगे और फिर आपसे छीन के लेके जाएंगे, तो उससे अच्छा है कि आप मेन जगह पे जाओ। तो ये बोलते कहाँ पे जाएँ, तो बोलते कि थोड़ा सोचो कि वो कहाँ से लेके आए इतना सामान। तो इसने बोला कि वो तो भारत गए थे। तो कहते हैं आप भी भारत जाओ भैया, करियर सबसे बढ़िया कहाँ बनेगा, भारत के अंदर बनेगा। तो ये करियर बनाने फिर यहाँ भारत के अंदर आते हैं महाराज। और ये जो है <clears throat> नौ सौ अट्ठानवे एडी में इनका कोरोनेशन हो रखा होता है। अब देखिए कि इंडिया में 1001 में आते हैं और 1027 तक बार बार आते रहते हैं, बार बार आते रहते हैं। होता ये है कि <clears throat> सत्रह बार अटैक करते हैं, ठीक है। 1001 में कब कहाँ पे अटैक करते हैं, पंजाब के अंदर अटैक करते हैं, ठीक है, वहां से लूटपाट करके कत्लेआम करके चले जाते हैं। उसके बाद 1004 में फिर आता है ये महाराज, ये मुल्तान के अंदर अटैक करता है, वहां पे कत्लेआम करता है, सब लूटपाट करके ले जाता है। अभी पेट नहीं भरा होता कि भैया नहीं अभी कैसे। फिर 1018 में आता है, मथुरा टेम्पल पे आक्रमण करता है। आप देखिए कि इनका जो मेन टारगेट होता था, इनका मेन टारगेट राज करना नहीं था, इनका मेन टारगेट था कि लूटपाट करके यहाँ से सारे सामान को अपने देश में ले जाओ, ठीक है। ये डाकुओं की तरह आ रहे हैं एक तरह से कि सब कुछ लूट लो बस, लुटेरों की तरह, समझ रहे हो। इन्होंने हिंदुस्तान पे राज नहीं करना था, जबकि अलग था मुगल्स का थिंकिंग। मुगल्स को राज करना था इंडिया के ऊपर। उन्होंने कभी ये चीज़ नहीं की कि छीन छीन के लेके जा रहे हैं, वो कहीं नहीं लेके गए थे, वो यहीं पे उन्होंने बनाया सब कुछ, यहीं पे रहे हैं, ठीक है। मुगल्स की थिंकिंग अलग थी और इनकी थिंकिंग अलग थी। इसीलिए आप देखेंगे कि मुगल्स बहुत लॉन्ग टाइम तक सर्वाइव किए और ये लोग तो बस कुछ चंद दिनों के मेहमान थे, आए और गए वाली बात थी, ठीक है। आप देखिए कि 1018 में ये मथुरा के टेम्पल्स पे जब आक्रमण करता है तो ये देखता है कि अंदर बहुत ज़्यादा सोना चांदी इसको मिला, ओके।
फिर इसको लगता है कि भैया हम ये जो छोटे मोटे लोगों के घरों को लूट रहे हैं, वहाँ पे देखते हैं कि व्यापारी लोग कौन है, उनसे कमा रहे हैं, उससे अच्छा तो सीधा सीधा टेम्पल्स पे अटैक किया जाए, क्योंकि यहाँ पे इसका मुंह लग गया था, ठीक है। तो यहाँ पे अब देखिए ये सीधे सवाल आएंगे, ये जो लिखे हैं ये ऐसे नहीं कि मैंने अपने मजे के लिए लिख दिए यहाँ पे और आपके मजे के लिए। सीधा सवाल आएगा कि मथुरा के टेम्पल पे कब आक्रमण किया, मुल्तान पे कब किया, ये सारे इंपॉर्टेंट जो इसके अटैक्स थे वो लिख दिए। सत्रह बार किया, लेकिन सत्रह के सत्रह अटैक याद करने की जरूरत नहीं है, सीधा सवाल जहां से आएगा मैंने वो लिख दिए यहाँ पे। ओके, यही तो फायदा इन वीडियोस का, नहीं तो फिर ऐसे सब कुछ ही चिपकाना था तो फिर उसका कोई मतलब नहीं है। ओके, वो तो आप कहीं किताब से भी देख सकते हो। तो यहाँ बहुत फास्ट फॉरवर्ड तरीके से आपको मोटे मोटे तरीके से सारा समझ आ जाएगा, पढ़ना नहीं पड़ेगा ज़्यादा। अब देखो 1018 के बाद ये 1020 के अंदर, 25 में तो करता है ये कांड, ठीक है, लेकिन 1020 में पहले जाके आता है। वहां पे जाके ये जब अंदर जाता है सोमनाथ टेम्पल के, तो ये देखता है कि भैया शिवलिंग हवा में झूल रहा है, और शिवलिंग हवा में अगर झूल रहा था तो बस वहीं पे पेंट गिली कि भैया यहाँ पे कहाँ आक्रमण कर देंगे, यहाँ तो भैया कोई ज़बरदस्त ताकत है, तो यहाँ तो कांड हो जाएगा। तो ये वहाँ से फुर्र हो जाता है, ये अटैक नहीं करता उस टाइम पे 1020 के अंदर। फिर बाद में क्या होता है कि वहाँ का एक पंडित होता है विष्णु शर्मा, I think उसका नाम होता है, तो ये मतलब कि अंदर से खुफिया एजेंसियों से अपनी से पता लगवाता है कि भैया क्या मसला है। तो वही है कि अपने देश के लोगों ने सबसे ज़्यादा लूटा है। अगर अपने देश के लोग अच्छे होते, हम बोलते रहते हैं मेरे देश के लोग अच्छे, मेरे देश के लोग अच्छे, लेकिन इस देश में भी बहुत ज़्यादा दगाबाज लोग रहे हैं। आप देखिए कि उस पंडित ने कुछ चंद सिक्कों के चक्कर में, वो वहाँ का पुजारी था, उसे सारे रहस्य का पता था, हर किसी को नहीं पता होता था उस टाइम पे, तो उसने ये रहस्य इनको बता दिया, इसके जो खुफिया एजेंसी थी उसको, और वहाँ से फिर इसके कान में ये बात पहुँचती है कि भैया मंदिर के चारों तरफ मैग्नेट्स लगा रखे हैं, ठीक है, और वो मैग्नेट्स जो हैं उनके जो मैग्नेटिक फील्ड है उसके कारण ये जो शिवलिंग है ये ऊपर झूल रहा है। तो अब ये भाई साहब आते हैं फिर से 1025 में, आकर क्या करते हैं, एक तरफ से खुदाई टेम्पल की शुरू कर देते हैं, तोड़फोड़ शुरू कर देते हैं, और जब वो मैग्नेट इनको मिलता है तो जैसे ही वो मैग्नेट अपने प्लेस से हटता है, शिवलिंग नीचे गिर जाता है, ठीक है। तो ये चीज होती है, उस टाइम भी अपनों ने धोखा दिया। और फिर ये सोमनाथ टेम्पल जो कि पाटन में था, गुजरात में, ठीक है, पाटन उस टाइम गुजरात का नाम होता था, उसको इसने लूटा। और कहा जाता है कि वहां से इसने 700 मन तो सोना लूटा और 1200 मन चांदी। अब 700 मन का मतलब कितना है, एक मन में आप देखिए कि क्या होता है, 40 केजी होते हैं, 40 केजी एक मन के अंदर होते हैं। 700 में कितने होंगे, 28,000 किलो सोना, ठीक है भाई, 28,000 किलो सोना इसने वहां से खरीद, मतलब कि चोरी किया एक तरह से ये समझ लीजिए। और ऐसे ही 1200 मन चांदी, तो 1200 को फिर मल्टीप्लाई कर देना 40 से, तो 48,000 वो होगी, ठीक है। तो आप समझ पाएंगे कि कितना ज़्यादा यहाँ से धन इतना ज़्यादा चुरा के वो लेके जा रहा था। लेकिन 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 अभी क्रक्स की बात बाकी है, वो लेके नहीं जा पाया ये सिर्फ।
होता क्या है कि जो वहाँ पे एक जाट कम्युनिटी होती है, हालांकि बाद में भी आपको अटैक देखने को मिलेगा जाट कम्युनिटी का, वो बताता हूँ क्यों हुआ था। जाट कम्युनिटी होती है वहाँ पे और उनको, उनके तक ये न्यूज़ जाती है, ठीक है। और बहुत ज़्यादा लोग नहीं होते वहाँ पे जाट कम्युनिटी में, कुछ ही लोग होते हैं, सैकड़ों में लोग होते हैं, ठीक है। और उसके पास जो गजनी के पास हैं हज़ारों में लोग हैं। तो अब देखिए कि वो सैकड़ों के लोग हैं और वो हज़ारों के लोग हैं, इतने ज़्यादा डिफरेंस था। तो जाट कम्युनिटी को जैसे ही पता लगता है कि भैया ये तो हमारे धार्मिक मंदिर को लूट के लेके जा रहे हैं यहाँ से, तो वो भैया घेर लेते हैं इसको रास्ते में। और ये हंसता है कि भैया तुम सौ लोग और हम हज़ार हज़ारों लोग और तुम हराओगे हमें। लेकिन आपको पता है कि जाट लोग जो थे थोड़ा सा हट्टे कट्टे होते हैं, है ना। तो इन्होंने बोला ठीक है भैया आ जा तू, दो दो हाथ कर लेते हैं, उसके बाद ही जाने देंगे, अगर जीत गया तो ले जाना, जब तक हाँ मैं तब तक तो तेरे को लेके नहीं जाने देंगे। तो जाट कम्युनिटी ने भैया इनको पेला अच्छे से, वहाँ पे इनकी अच्छे से खातिरदारी की, ये समझ लीजिए आप, ठीक है, अच्छे से सुताई की। तो जितने भी ये लोग थे सारे घुटनों के बल नीचे, तो हाथ जोड़ लिए इसने कि भैया हमें तो जाने दो। तो बोलते तुम करने क्या आए थे यहाँ पे, ये तो बता दो। बोलता कि लूटपाट करने आए थे। तो कहता लूट के लेके जाओ फिर इसको, दम है तो। तो फिर वो सारे का सारा वहीं पे छोड़ के, हाथ पैर जोड़ के निकल लिया वापस। कहाँ पे? यहाँ से यहाँ, गुजरात से वापस से वो अपना गजनी में आ गया, अफगानिस्तान के अंदर आ गया, ठीक है। लेकिन अब क्या था कि अब आप सोचेंगे कि उस सोने का और चांदी का क्या किया, तो जो इतिहासकार बोलते हैं, ये मैं नहीं बोलता हूँ, इतिहासकार बोलते हैं कि जाटों ने अपने पास नहीं रखा उसको। वो थोड़ा सा आप देखिए कि हट्टे कट्टे थे शारीरिक रूप से, लेकिन दिमागी तौर पे भी आप उनको हट्टे कट्टे बोले तो ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो उन्होंने सोचा ये तो भगवान का खजाना है, तो भगवान को ही दे देते हैं, तो उन्होंने उठा के उसको समुद्र में फेंक दिया। ये ऐसा इतिहासकार बोलते हैं। तो जो इतिहासकार बोलते हैं वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, ठीक है। अब आगे का अंदाजे का मुझे भी नहीं पता, आपको भी नहीं पता, हम में से कोई भी नहीं था वहाँ पे ये सब देखने के लिए, ठीक है, कि वापस उन्होंने मंदिर में रख दिया था या फिर समुद्र में घेर दिया था। अब उस सोने का ऐसा तो है नहीं था कि भैया ऑडिट हो रहा है या कोई, कोई हिसाब किताब है, तो क्या पता लगेगा आप उस चीज़ का। बट ठीक है, एटलीस्ट आप ये समझिए कि गद्दार नहीं थे वो लोग, बस इतना तो कंफर्म्ड है, ठीक है। तो अब या तो उन्होंने पानी में फेंक दिया होगा या फिर वापस से वहाँ रखा होगा या जैसे भी सीन हुआ होगा, ओके। अब ये वाली बात जो है, ये वाली बात महमूद गजनी को खाती रहती कि भैया मेरे करियर में तो ये सबसे बड़ा धब्बा लग गया कि मैं तो कहाँ से कहाँ पहुँचना था और ये सौ मुट्ठी भर लोगों ने मेरे को हरा दिया, तो सब जगह बात फैल रही है। तो भैया इसके दिल पे लग गई बात, ये बोलता है कि नहीं भैया ऐसे काम नहीं चलेगा। अगले साल, अगले साल नहीं, दो साल के बाद ये भाई उठ के फिर यहाँ पे आता है, कहता है आप जाटों को हराएंगे, और दुगनी सेना लेके आता है, अच्छे खासे हथियार लेके आता है। अब यहाँ जाट फिर तैयार होते हैं और ये देख लेते हैं भैया ये फिर आ गया, अच्छा खासा थोड़ा सा युद्ध चलता है, इसकी अच्छे से फिर सुताई कर देते हैं जाट। अब यहाँ पे इसको इतना पता होता है कि भैया निहत्थे पे वार नहीं करते हैं भारत वाले, ठीक है। तो अब हथियार तो इसके गिर चुके होते हैं, फिर हाथ जोड़ लेता है कि माई बाप हमें माफ़ करो। बट वो लोग कहते हैं कि भैया तुम तो दो साल पहले भी आए थे, देखे देखे व्यक्ति लग रहे हो, तो मान जाता है भैया, मानना तो पड़ेगा अब, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या होता है इसको बोलते हैं कि तुम्हें क्षमादान तो दे दिया, कि ज़िंदगी तो दे दी, लेकिन अब ऐसे नहीं जाने देंगे। तो फिर क्या करते हैं, अच्छे से इनकी कैंची बनाते हैं और इनकी जो पैरों की दोनों पसलियाँ होती हैं उनको तोड़ देते हैं ये लोग, ठीक है। तो दोनों पसलियों को तोड़ के इसको व्हील चेयर पे भेजा जाता है वापस से, कहाँ पे, गजनी के अंदर। वहाँ पे जाके बेचारा बहुत इसने इलाज उलूज करवाया, लेकिन तीन साल के बाद एक हज़ार तीस के अंदर ये अल्लाह को प्यारा हो गया, ठीक है भाई। तो ये थी महमूद गजनी की कहानी। अब ये सारी चीज़ों का हमें पता कहाँ से लगता है कि ये सब हुआ? उस टाइम पे अल बरूनी नाम का नाम के पोइट थे, ये पहले ही आ चुके थे, ग्यारह साल पहले ही आ चुके थे इससे महमूद गजनी से, ठीक है। तो ये अब कंटेम्प्रेरी थे एक तरह से, ये समझ लीजिए कि फिर इन्होंने सारे का सारा अपनी किताब उल हिंद नाम की एक बुक थी, उस बुक में सारे का सारे ये जो वर्णन किया है, ठीक है। जैसे चचनामा में तो हमें पता ही नहीं लगता किसकी थी चचनामा भैया, अल हजाज और मोहम्मद बिन कासिम के लिए। वो कौन सी बुक थी? चचनामा, उसके राइटर का पता नहीं है। लेकिन यहाँ पे कौन सी बुक है? किताब उल हिंद, ये अल बरूनी ने लिखी है, ठीक है भाई। और ये किसके बारे में है? महमूद गजनी के बारे में, कंफ्यूज मत होना। अब देखो एक और चीज़ कि उस टाइम पे पांच राइटर फेमस थे, या ऑथर कहेंगी फेमस थे, पांचों के नाम मैंने लिख दिए हैं कि कंटेम्प्रेरी थे, अगर कोई पूछ ही ले तो। एक तो अलबरूनी तो आपको मैंने बता ही दिया, एक फारूकी था, एक फिरदौसी थे, एक उत्तवी थे, एक सिस्तेनी थे, ठीक है भाई। उतारो इसको भी फटाफट से कॉपी में, फिर इसके बाद अब हम चलेंगे मोहम्मद गौरी की तरफ, क्योंकि इसकी तो डेथ हो गई है, अब गौरी के ऊपर चलते हैं। अब अगला तीसरा रूलर देखिए। अब इसके बाद आपको फिर भारत का कुछ रूलर्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि पृथ्वीराज चौहान। तो अब इसके बाद थोड़ा सा मज़ेदार कहानियाँ शुरू हो जाएंगी इसके अंदर, बट हम कहानियों के साथ साथ सवालों को लेके चलेंगे। और कहानियाँ इसलिए ज़रूरी हैं, ये कहानियाँ नहीं, ये इतिहास हैं एक तरह से, और इसलिए ज़रूरी है क्योंकि एक तो ये आपकी हेल्प करेगा चीज़ों को याद रखने में, दूसरा ये कि हमें पता होगा कि उस टाइम पे क्या हुआ, और इससे अंदाजे लगाने, एलिमिनेशन, ऑप्शन एलिमिनेशन में हेल्प हो जाती है। अब देखिए कि कोई बंदा बोले कि पृथ्वीराज चौहान के बारे में कुछ पूछ रहा है, ठीक है, तो आपको अगर पता है कि मोहम्मद घोरी के साथ वो कंटेम्प्रेरी है, तो फिर आप इजीली बता पाएंगे कि ये जो कुतुबुद्दीन काकी थे ये भी उसी टाइम के थे। अगर इनके बारे में कुछ पूछ ले कि कब के थे ये, तो हम फिर अंदाज़ा लगा पाएंगे इन डेट्स के साथ, पृथ्वीराज चौहान की डेट्स के साथ। तो इस तरह से आप आपको ईजी रहेगा, ठीक है। इसीलिए सारी कहानियां बता रहा हूँ, नहीं तो कोई मतलब नहीं इनका बताने का। आप देखिए अफगानिस्तान में एक जगह होती थी घोर, घोर में कौन रहता था? एक स्पिरिचुअल लीडर होता था कुतुबुद्दीन काकी, ठीक है। ये थोड़ा सा रंगीन मिजाजी होते थे, लेकिन इनका पूरा का पूरा फोकस कहाँ पे होता था? इंडिया के ऊपर होता था। कुतुबुद्दीन काकी के बहुत सारे शिष्य होते थे, उनमें से एक शिष्य था मोहम्मद बिन सांग। ये लगभग साठ साल के हो चुके थे, बुढ़ाऊ हो चुके थे, और इनका काम था कि अब इनको टारगेट तो इंडिया को करना था, लेकिन खुद नहीं कर सकते थे, तो इन्होंने अपना शेर तैयार किया। एक डिसिपल था मोहम्मद बिन सांग, इसको तैयार किया और इसकी कोरोनेशन सेरेमनी कर दी। ये भी बेचारा बहुत खुश हुआ कि भैया अच्छा तो काकी को मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा बिलीफ था, ठीक है। तो अब इसको जब यहाँ का सिंहासन दे दिया गया और ये बन गया फिर मोहम्मद गोरी, मोहम्मद गोरी बन गया ये मोहम्मद बिन सांग से, ठीक है, क्योंकि गौर जगह थी तो गौर से क्या बन गया गोरी, और ऐसी गजनी जगह थी तो वो बन गया महमूद गजनी, ठीक है भाई। अब ये जो है ये बंदा इसको ये जो काकी होते हैं ये बोलते हैं कि भैया कुछ सोचा तुमने कि आगे कैसे ग्रो करना है, देखो उधर गजनी के अंदर महमूद गजनी इतना लूट के लेके आया और चकाचौंध बढ़ गई, ऐसे ही उधर मोहम्मद बिन कासिम को देखो ईरान के अंदर फारस के अंदर लेके आया तो वहाँ चकाचौंध बढ़ गई, तो अब अपने गौर को हमें आगे बढ़ाना है, ठीक है। तो वो बोलता है कि ठीक है भाई। तो फिर क्या होता है कि इसके कहने पे, काकी के कहने पे ये जो होता है ये वापस यहाँ इंडिया में अटैक करने आता है ग्यारह सौ पचहत्तर में, इलेवन सेवेंटी फाइव में बैटल ऑफ मुल्तान होता है। और उसके अंदर ये जो किंग होता है मूलराज टू, ये इंडिया का किंग होता है, इसको डिफीट कर देता है गौरी। और यहाँ से लगभग आप देखिए कि अठारह सौ स्लेव्स को ये लेके जाता है, बहुत सारा सोना चांदी हीरे जवाहरात जो जो मिला इसको सब ले गया वहाँ पे, ठीक है भाई। तो वापस से आता है और काकी बहुत खुश होते हैं कि भैया चलो बहुत कुछ ले आया आगे। लेकिन अभी दिक्कत क्या होती है कि ये बोलते हैं कि तुम दिल्ली फतेह कराए, तो ये बोलता है कि नहीं भैया दिल्ली तो कहाँ, अभी तो मैं मुल्तान तक ही करके आया। तो इसको सुनने को मिलता है कि भैया दिल्ली तक जाना था, तो कहते हैं कि चलो ठीक है कुछ दिन आराम करते हैं उसके बाद फिर जाएंगे। आराम करता है। अब सोचते हैं कि दोबारा चलते हैं, भैया गुरुदेव ने कहा है तो जाना पड़ेगा दोबारा। लेकिन अब क्या होता है कि इन ये यहाँ से गौर से इनको आना होता है माउंट आबू। यहाँ पे किंग कौन होते हैं, भीमदेव टू, और ये बहुत दूरदर्शी राजा होते हैं। इनको पहले ही पता होता है कि अगर ये इनके साथ मुल्तान वालों के साथ ऐसा कर सकता है तो इनके साथ भी कर सकता है, तो ये पहले ही रेडी रहते हैं इस चीज़ के लिए। इन्होंने पहले ही अपने आप को स्ट्रेटजाइज कर लिया था, ठीक है। क्योंकि देखिए पीछे आप देखें कि किंग दाहिर के साथ भी ऐसी चीज़ें हो चुकी थी, फिर यहाँ भी हो गई। तो उसके बाद राजाओं को थोड़ा सा ये होने लग गया कि भैया हमें अवेयर रहना पड़ेगा, ठीक है। समझ आ गया था कि ये अफगान जो है ये कभी भी आ जाते हैं और गोरिल्ला वार पद्धति से हम हमला करते हैं तो बड़ा लफड़ा हो जाता है। तो अब क्या हुआ कि गौरी को पता था कि यहाँ पे मैं युद्ध नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे जो था माउंट आबू था, पहाड़ों के बिल्कुल पीछे प्रोटेक्टेड था इनका पूरा का पूरा महल, ठीक है। तो इसने सोचा कि भैया मैं पानी के रास्ते से इधर से अटैक करता हूँ यहाँ पे, ठीक है, इधर से अटैक करता हूँ। अब यहाँ पे फिर पर्वत नहीं थे तो यहाँ पे सीधा सीधा अटैक करके जीत लूंगा इनको। बट ये अंडर एस्टिमेट कर देता है भीमदेव टू को, क्योंकि यहाँ पे ये भी राजा जो होते हैं बहुत ज़्यादा एक तरह से पावरफुल होते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे इसकी अच्छे से सुताई करते हैं और सबको पेल देते हैं यहाँ पे। अब सबको पेल देते हैं तो फिर क्या होता है कि भीमदेव टू ने जब इनको डिफीट कर दिया तो ये गिर गए चरणों में। तो क्षमा मांगते हैं कि भैया आगे से नहीं आएंगे, इस बार तो छोड़ दो। तो बोलते हैं कि भैया हो कहाँ के, तुम तो लगते भी नहीं यहाँ के हैं, और नाम भी अजीब सा रखा हुआ है। तो फिर ये बताता है कि भैया हम तो अफगानिस्तान से आए हैं, घोर जगह से आए हैं। तो वही पूछते हैं कि क्या करने आए, लूटपाट करने आए थे। तो बोलते कि करके दिखाओ अब लूटपाट। तो इनको भैया डरा धमका के कि आज के बाद दिखाई नहीं देने चाहिए तुम यहाँ हमारी गली के अंदर, हमारे मोहल्ले के अंदर किसी के ऊपर नज़र डाली तो ठोक डालेंगे तुम्हें, ठीक है। उसके बाद भगा देते हैं। ये बेचारा वापस यहीं से जाने लगता है, तो इसको बोलते हैं भैया यहाँ से मत जा, इधर से निकल जा, आ जा। इधर से इसको भेज दिया वापस कि यहाँ से छोटा रास्ता पड़ेगा, यहाँ से बहुत लंबा पड़ेगा, तू इधर से ही निकल ले, ठीक है। उधर से जाएगा फिर कुछ कांड करके आएगा, यहीं से निकल तू। तो इसको भगा देते हैं वापस, ठीक है। तो ग्यारह सौ अठहत्तर में एक तरह से अब वहाँ पे आगे जाता है ये, काकी वहाँ पे वेट कर रहे होते हैं, वो बोलते हैं कि भैया आ गया मेरा बच्चा। तो उसके बाद बोलते हैं कि कहाँ पे है, क्या क्या जीत के आया है। तो भैया सुना देते हैं काकी को कि भैया हमें ऐसी की तैसी करा दी तुमने। तो कहते कि आज हमसे बात मत करो, अब हम कहीं नहीं जाएंगे, गौर में सब कुछ बढ़िया चल रहा है, खूब धन दौलत अपने पास है, ऐश करेंगे, इसको ढंग से चलाएंगे। तो भैया उसके बाद ये आराम से दब के बैठ जाता है 1178 के अंदर, 1178 एडी के अंदर। गौरी फिर आक्रमण उस टाइम पे नहीं करता है। तो यानी दो ही आक्रमण किए। अब कब करेगा आक्रमण? ये करेगा जब हमारे देश के खुद के लोग इसको बुलाएंगे आक्रमण करने के लिए, ठीक है। अब बात आएगी पृथ्वीराज चौहान की। तो चलिए इसको आप फटाफट से कॉपी करो। अब पृथ्वीराज चौहान पे बढ़ते हैं। ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, साथ में ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और कुतुबुद्दीन काकी को याद रखना, क्योंकि ये बंदा बहुत आगे तक अभी आपको देखने को मिलेगा, दिल्ली सल्तनत में भी देखने को मिलेगा, ठीक है। क्योंकि जो गौर है, गौर से ही दिल्ली सल्तनत स्टार्ट होती है, तो आप ये याद रखना कुतुबुद्दीन काकी को, ठीक है, भूलना मत इसको, अभी आगे फिर से पिक्चर में आ जाएगा। अब देखते हैं हम पृथ्वीराज चौहान के बारे में। देखिए बहुत मज़ा आने वाला है आपको, क्योंकि अब जब इनकी बात आती है तो अक्सर हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि शब्द भेदी बाण विद्या इनको आती थी, वहाँ के भीलों से इन्होंने सीखी थी, वो सब हमने सीरियल्स में, फिल्मों में ये सब चीज़ें देख रखी हैं। लेकिन अभी जो चीज़ें हैं आपको जब सुनेंगे तो आपको और ज़्यादा मज़ा आने वाला है, ठीक है। आप देखिए कि इनका असली नाम क्या था, पृथ्वीराज थ्री, उन्हीं को पृथ्वीराज चौहान भी बोला जाता है और राय पिथौरा भी इनको बोला जाता है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आपका डायरेक्ट सवाल बनता है। मैं सवालों के साथ साथ आपको स्टोरीज बता रहा हूँ, ऐसे नहीं कर रहा कि बस स्टोरी स्टोरी बता दी और आगे निकल लिया तो फिर वो गड़बड़ हो जाएगा मामला, ठीक है। क्योंकि अपने को जो सीधा सीधा सवाल आएंगे वहाँ पर पेपर में, स्टोरी नहीं आएगी पूछी, स्टोरी आपकी हेल्प करेगी कि कंटेम्प्रेरी कौन था उस टाइम पर, अच्छा ये हो सकता है वो हो सकता है, तो आपको तुक्का लगाने में, ऑप्शन एलिमिनेशन में, ये सब में स्टोरी ही हेल्प करेगी, ठीक है भाई। और इसकी पीडीएफ भी मैं डाल दूंगा, लेकिन इसकी पीडीएफ को देख के आपको ऐसे कुछ समझ नहीं आएगा, आपको ऐसा लगेगा कि रट रहा हूं मैं, क्योंकि मेन थीम जो है, मेन चीज़ जो है इन वीडियोस के अंदर, इसकी स्टोरी लाइन है, जो मैं अपनी स्टोरी लाइन आपके साथ साथ शेयर करता जा रहा हूँ। अब वो पीडीएफ में देखने को मिलेगी नहीं, तो आपको कुछ मज़ा ही नहीं आएगा, आपको बड़ा मोनोटोनस लगेगा इनको याद करते हुए और आपको याद भी नहीं होंगी चीज़ें। लेकिन वही चीज़ इसको टू एक्स पे चला के देख लो चाहे इस वीडियो को, आपको वैसे तो मैंने स्पीड बहुत तेज़ कर रखी है अपनी, मैं एक एक सांस में दस दस शब्द बोल रहा हूँ, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर किसी को लगता है कि थोड़ी स्लो स्पीड, तो टू एक्स स्पीड पे चला के देख लेना, लेकिन सुनना जरूर साथ में जो चीज़ें बता रहा हूँ, इससे आपकी बहुत हेल्प होगी। हिस्ट्री में डायरेक्ट आप सवाल के उत्तर लगा पाएंगे, आपको नहीं भी पता होगा उसका सही आंसर, आप तुक्के से भी लगा पाओगे फिर जब ये स्टोरीज आपको सारी पता होंगी। डायनेस्टी इनकी बोले तो चाहमना डायनेस्टी है। अब वहां पे चौहान दे देगा तो लोग चौहान शुरू कर देंगे, चाहमना है, ठीक है। रूल्ड, कहाँ पे रूल इन्होंने किया, स्पाडल लखा, ये सपड लखा, ठीक है, ये वर्ड याद रखना, यहाँ के ये रूलर थे।
अब देखिए ये उस टाइम पे देखिए ये जब इनके ऊपर किताब लिखी गई थी तो वहाँ पे उसमें ऐसे शब्द देखने को मिलते हैं, तो आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। अब इनके जो फादर और मदर थे सोमेश्वर चौहान और कर्पूरी थे। पेंटर उस टाइम पे इनका फेमस जो था अनिरुद्ध था। इनके क्यों लिखे हैं मैंने, ये जब स्टोरी बताऊंगा तब आपको समझ आएगा, ऐसे समझ नहीं आएगा। पोएट जो थे इनके फ्रेंड वो चंदबरदाई थे। अब ये सब बाकी बैटल्स पे भी बाद में आते हैं, लड़ाइयों के ऊपर बाद में आएंगे। अब इसकी पूरी इक्वेशन समझते हैं। आप देखिए ये है भारत, भारत के अंदर ये है कन्नौज। अब छोटा सा रह गया, पहले बहुत बड़ा होता था कन्नौज। कन्नौज के राजा कौन थे? जयचंद, ठीक है। ऐसी साथ में था अजमेर, अजमेर के राजा कौन थे? अनंतपाल, और इनकी बेटी होती थी कर्पूरी, ठीक है। ये बात याद रखना, कर्पूरी अजमेर के राजा अनंतपाल की बेटी थी। और साथ में एक जगह होती थी दिल्ली का, जिसको कि दिल्ली बोलते हैं आज की डेट में, पहले इंद्रप्रस्थ भी बोलते थे लेकिन उस टाइम पे दिल्ली का बोलते थे, ठीक है। ये याद रखिएगा, ऐसा नहीं था कि आप इतिहास पढ़ रहे हैं तो आज के हिसाब से सोचते रहें कि नहीं भैया जो आज नाम है पहले भी वही थे, वैसे नहीं था, ठीक है। तो इसको दिल्ली का बोलते थे। इससे पहले क्या होता था, महाजनपद भी होते थे, अठारह महाजनपद थे, लेकिन उस चीज़ में हम घुस ही नहीं रहे हैं अभी, ठीक है। वो बिल्कुल वो फिर वो हो जाएगा कि एंशिएंट में घुसना पड़ेगा अपने को, और एंशिएंट से ज़्यादा सवाल आते नहीं है, सवाल आएंगे यहीं से ज़्यादा। तो सीधा सीधा हम उन पर टारगेट कर रहे हैं, क्योंकि एंशिएंट में घुसेंगे फिर वो बहुत ही लंबा चैप्टर छिड़ जाएगा। तो अपने को बिल्कुल टू द पॉइंट, क्योंकि पहले हम पढ़ रहे हैं अफगान, फिर पढ़ रहे हैं मुगल, नहीं फिर दिल्ली सल्तनत, फिर मुगल्स, फिर उसके बाद जो अपनी मॉडर्न हिस्ट्री है गांधी जी वगैरह के बारे में, इन सब के बारे में, भगत सिंह के बारे में, सुखदेव के बारे में, वो ज़रूरी है क्योंकि वहाँ से सवाल आने के हाई चांसेस रहेंगे, ठीक है। तो हम वो वो सारे एरिया टारगेट कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि अब हम आप सोचें कि अभी हम पूरी की पूरी हिस्ट्री कर रहे हैं, बीस पच्चीस घंटे से ज़्यादा का समय चाहिए अगर हिस्ट्री पूरी करनी है तो। हम बिल्कुल पाँच छः सात घंटे जो भी है ये वीडियो, इसके अंदर हम पूरा कोशिश ये कर रहे हैं कि टू द पॉइंट हमारे सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएँ, ठीक है भाई। अब देखिए होता क्या है कि ये जो दिल्ली के सोमेश्वर चौहान हैं, इनकी अजमेर के जो अनंतपाल महाराज हैं इनसे अच्छी बनती थी। ये लगभग मान लो पच्चीस छब्बीस साल के लौंडे थे उस टाइम पे, ठीक है भाई, सोमेश्वर चौहान भी और जयचंद भी। और इधर जयचंद के साथ भी इनकी अच्छी बनती है। फर्क एक होता है कि जो सोमेश्वर चौहान है इनका कैरेक्टर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, ये मतलब एक अच्छी छवि के व्यक्तित्व वाले व्यक्ति होते हैं। और महाराज अनंतपाल जो अजमेर के होते हैं इनकी सोमेश्वर चौहान से ज़्यादा बनती होती है, हालांकि बनती जयचंद से भी थी, लेकिन उनको पता होता था कि जयचंद थोड़ा सा शरारती व्यक्तित्व वाला व्यक्ति है, ठीक है। अब बचपन से ही कोई ऐसा है तो उसको कोई चेंज नहीं कर सकता है। अब ये देखिए यमुना रिवर जो होती थी ये यहाँ पे दोनों ही जगह पे बहती थी, तो इनका आपस में कोई ना कोई नौटंकी चलती रहती थी। देखिए कॉमन रिवर होगी उसके चक्कर में कोई नौटंकी, या पास पास के एरिया होगी उसके चक्कर में कोई नौटंकी, जैसे अपनी पाकिस्तान के साथ चलती रहती, चाइना के साथ चलती रहती, तो वैसे इनके बीच में खींचतान चलती रहती थी। जयचंद का पूरा पूरा कोशिश होती थी कि कोई ना कोई पार्ट दिल्ली का ये अपने अंदर मिला ले, लेकिन ये भी बहुत ज़्यादा बलवान होते थे सोमेश्वर चौहान, तो वो ऐसा कर नहीं पाता था।
तो बहुत बार ये क्या होता था, ये युद्ध के लिए भी तैयार हो जाता था, ये बस तलवार निकाल के भाई साहब खड़े हो जाते थे और कोई दूसरा रास्ता ही नहीं देखते थे। अब क्या होता है कि एक दिन इसको गुस्सा आ जाता है, ये बोलता है कि भैया इनके साथ अब अपना ज़्यादा पंगा हो गया है, अब तो ठोकेंगे इनको जाके, ठीक है। तो ये जो है अपनी तलवार निकाल के अपने मंत्रियों को तैयार कर लेता है, सेनापति को, चलो भैया चलेंगे आज युद्ध पे चलेंगे। एकदम से मूड, भैया मूड स्विंग है भाई साहब के, अपना ही टशन है, ठीक है, ये अलग ही गुड्डू भैया हैं। तो अब देखिए कि <laughs> इनके जो बंदे हैं, इनके जो मंत्रिमंडल है, वो इनको समझाते हैं कि भाई साहब कहाँ आप पंगे लेने जा रहे हो, आप उनसे पंगे लेने जाओगे, ठीक है, फिर हो सकता है कि आपको इनसे भी पंगे लेने पड़े क्योंकि वो इनकी हेल्प मांग सकते हैं आपसे, ठीक है, तो फिर आपके इनसे भी रिलेशन ख़राब होंगे, कई सारे चोंचले होंगे। आप अभी थोड़ा दिमाग से काम लीजिए, आप उनको हराना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा ध्यान से देखिए कि अजमेर के जो राजा हैं उनकी एक डॉटर है कर्पूरी, ठीक है, और एकलौती कर्पूरी है इनके पास, लड़का कोई है नहीं है, तो भैया ऐसे करो इनकी बेटी से शादी कर लो और अगर वो आपकी हो गई तो भैया सारे का सारा रियासत आपकी, और फिर महाराज आनंदपाल को मजबूरीवश आपका ही साथ देना पड़ेगा, वो सोमेश्वर चौहान का साथ नहीं देंगे, ठीक है जी। तो जयचंद भाई साहब पहुंच जाते हैं यहाँ पे रिश्ता लेके अजमेर के अंदर महाराज आनंदपाल के पास कि भाई साहब हम आपकी बेटी से प्यार करते हैं, प्यार करते हैं नहीं करते हैं वो एक अलग खेल है, ठीक है, तो भैया अपनी बेटी हमें दे दो। अब खेल शुरू होता है कि महाराज बोलते हैं कि भैया मेरे को कर्पूरी से पूछना पड़ेगा, ऐसे खुद तो नहीं मैं बता सकता, पूछ के फिर तो मैं बताता हूँ, तब तक के लिए आराम करो। तो कर्पूरी जो होती है वो मना कर देती है इस रिश्ते के लिए, उन्हें उसे पसंद नहीं होता है। सिंपल सी बात यह है कि जयचंद उसे पसंद नहीं होता और महाराज आनंदपाल को भी जयचंद जो है वो पसंद नहीं होता है। उन्हें पता है कि कल को ये फिर किसी ना किसी तरीके से मुझे भी तंग कर सकता है, ठीक है, जैसे ये सोमेश्वर को तंग करता है। तो इनका जो ज़्यादा झुकाव था सोमेश्वर की तरफ था, और मैंने बोला कि सोमेश्वर भी एक वीर योद्धा था, तो इन्होंने क्या किया, अपनी बेटी को सोमेश्वर के साथ इन पूछा कर्पूरी से कि भैया सोमेश्वर के साथ कर दूं तुम्हारी शादी, वो रेडी थी, उसे पसंद था, तो दोनों की शादी हो जाती है, सोमेश्वर चौहान की और कर्पूरी की। और उसके बाद क्या होता है कि इन दोनों का एक बच्चा होता है पृथ्वीराज चौहान, जिसको पृथ्वीराज थ्री भी बोल देते हैं या फिर राय पिथौरा भी बोल देते हैं। ऐसे याद होना चाहिए आपको, टिप्स पे होनी चाहिए चीज़ें, जैसे मैं एकदम बक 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 ऐसे चल रहा हूँ ना, ऐसे तुम्हारे भी दिमाग में ऐसी चलनी चाहिए चीज़ें, ठीक है भाई। अब क्या होता है आप देखिए कि इसको चढ़ जाता गुस्सा, भैया ये तो अलग ही खेल खेल गए, बहुत गुस्से में होता है ये। अब क्या होता है कि तब से ये दुश्मनी की जो खाई है बहुत बड़ी हो जाती है। अब एट द एंड जब ये बड़े होते हैं तो इनकी एक बेटी होती है, बेटी का नाम क्या था यार, संयोगिता। बेटी का नाम क्या था, संयोगिता। और इनके बेटे होते हैं पृथ्वीराज चौहान, क्योंकि इसकी भी शादी हो गई होती है, ऐसा तो है नहीं भैया बंदा कुंवारा मरेगा, एक नहीं मिली तो दूसरी के साथ तो करेगा ना। तो अब वही बात है यहाँ पे भी। अब यहाँ क्या होता है कि यहाँ कहीं एक जगह होती है, कोई कॉमन जगह होती है, जहाँ पे क्या होता है कि संयोगिता की दोस्त समझ लो और पृथ्वीराज चौहान का दोस्त समझ लो, ठीक है। यानी ये लड़कों की तरफ से, ये लड़कियों की तरफ से आए होते हैं। यहाँ पे शादी हो रही होती है तो भैया वहाँ पे ये देखते हैं, शादी में एंजॉय कर रहे होते हैं। हालांकि ये ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं संयोगिता के ऊपर, देखते ज़रूर हैं लेकिन ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। लेकिन जो संयोगिता होती है वो लोगों से पूछती है कि भैया ये कौन है, तो उनसे बोलते हैं अरे तुम इनको नहीं जानती, ये पृथ्वीराज चौहान है। इनका नाम क्यों ज़्यादा हो रखा था? देखिए, एक तो पहले तो ये कि सोमेश्वर चौहान भी बहुत ज़्यादा बलवान हुआ करते थे, दूसरी बात ये कि इन्होंने शब्द भेदी बाण विद्या सीख ली और पूरे भारत में सिर्फ इन्हीं को शब्द भेदी बाण विद्या आती थी। आप देखेंगे अगर रामायण का एग्जाम्पल उठा के तो दशरथ महाराज ने जब तीर मारा था, श्रवण कुमार के लगा था, वो भी एक शब्द भेदी बाण विद्या ही थी कि सुन के तीर छोड़ दिया उस डायरेक्शन में, ठीक है। और ये इन्होंने सीखी थी भीलों से। अब ज़्यादा एंटर नहीं करेंगे उस चीज़ में, मेन मेन मुद्दे पे आएंगे सारी की सारी, क्योंकि कोई नहीं पूछने वाला कि कौन से भील ने सिखाई थी इनको, ठीक है। बस मुद्दे की बात यह कि भीलों से सीखी थी। और भी बहुत कुछ ऊट पटांग किसी कहानियाँ लोग बोलते हैं कि पता नहीं, कोई बोलता है अश्वत्थामा ने आके सिखाई थी, मतलब जो भी वाहियात चीज़ें हैं सब आपको नेट पे मिल जाएंगी, बट उस चक्कर में नहीं फंसना अपने को, ऊट पटांग बातें हैं वो सब, ठीक है। भीलों से सीखी थी, इस चीज़ को जस्टिफाई किया जा सकता है, दूसरी चीज़ को कभी जस्टिफाई नहीं करोगे कि भैया अश्वत्थामा आ गया उसको सिखाने, ऐसे भी हाल है लोगों के, ठीक है भाई, उस चक्कर में नहीं फंसना अपने को। तो अब क्या है कि ये यहाँ पे आए होते हैं भैया, मजे मार रहे होते हैं पृथ्वीराज चौहान, ठीक है, देख लिया ओके, ज़्यादा अटेंशन नहीं देते, इनको पता होता है कि भैया अब हम अपना काम करते हैं जिस काम के लिए आए हैं, लौंडों के साथ आए हैं भैया, चिल कर रहे हैं, ऐश कर रहे हैं, मज़ा कर रहे हैं, और ये देख लेती हैं तो तब से इनका दिल आ जाता है। फिर लोगों से पूछती हैं तो काफ़ी बढ़िया फीडबैक मिलता है। जब फीडबैक अच्छा मिल रहा है तो लड़की को क्या टेंशन है भैया, बस ठीक है, फिर ये अपने घर आ जाते हैं, ये अपने घर आ जाती हैं। अब क्या होता है कि यहाँ के जो पेंटर होते हैं वो अनिरुद्ध पेंटर है उनका नाम, ठीक है, वो यहाँ के राजसी पेंटर एक तरह से समझ लीजिए कि वो यहाँ पे डेलिका के अंदर पृथ्वीराज चौहान की तस्वीरें बनाया करते थे, उनकी मदर की, उनके फादर की, ठीक है। तो यहाँ पे अच्छा खासा वो तस्वीरें बनाते थे। और पेंटर्स का काम उस टाइम पे समझिए आपकी क्या होता था, पेंटर का काम होता था कि तस्वीरें बनाएगा वो लोगों की, बड़े बड़े राजाओं की, फिर वो एवज में उनको पैसे देते थे। उसके बाद कुछ तस्वीरें अपने पास भी रखते थे, क्योंकि ये एक जगह पे नहीं रहते थे। अब भैया यहाँ पे एक बार तस्वीर बना दी, एक बार खुश कर दिया राजा को, बेटी को, उसकी को, उसके बेटे को, उसके पति पत्नी, सब सबको कर दिया है ना। तो अब ऐसा तो है नहीं कि भैया वहीं पर बार बार उनके लिए फोटो बनाते रहे और बार बार पैसे मिलते रहेंगे, ऐसा नहीं होता ना। वो जगह जगह ट्रैवल करते रहते थे, तो जहाँ भी जाते थे दिखाते थे पृथ्वीराज चौहान की फोटो की भैया देखो वो भी मुझसे बनवाते हैं, तुम भी बनवाओ, ठीक है। ये वही ब्रांड वैल्यू क्रिएट कर रहे थे अपनी। तो ये आते हैं यहाँ पे कन्नौज के अंदर जयचंद के पास, दिखाते हैं कि भैया ये देखो वहाँ पे भी मैं लोगों की बड़े बड़े राजा हैं, ये पृथ्वीराज चौहान जैसे, सोमेश्वर चौहान जैसे, इनकी फ़ोटोज़ बनाते हैं, तो आप भी बनवाइए। तो वो बोलते हैं कि भैया मैं तो बुढ़ाऊ हो गया हूँ, अब मेरी कहाँ तुम फोटो बनाओगे, जब समय था तब तुम आए नहीं <laughs> हैं, अब तुम फोटो बनाने आए हो हमारी। तो ऐसा है कि हमारे जनान खाने में चले जाओ, मतलब जहाँ पे लेडीज़ रहती हैं, तो वहाँ पे जाके जो जो बनवाना चाहती है, लेडीज़ को ज़्यादा शौक होता था तो बना दो भैया जाके। तो वहाँ जाते हैं, वहाँ पे सब लेडीज़ की बनानी शुरू करते हैं, लेकिन संयोगिता इनके हाथ में देख लेती है पृथ्वीराज चौहान की फ़ोटो, और फोटो देख के बोलते हैं कि ये किसकी फ़ोटो है, तो ये बताते हैं कि अरे तुम्हें नहीं पता। फिर वो अपने पूरा किस्सा सुनाते हैं कि भैया ये पृथ्वीराज चौहान है, हमारे शब्द भेदी बाण विद्या आती है, वीर पुरुष हैं, सब कुछ उनके बारे में बताते हैं। तो बस उसके बाद ये सुन के बस संयोगिता की फ़ोटो भी बनाते हैं वो, ठीक है, और रख लेते हैं एक एक्स्ट्रा फ़ोटो भी बना के, क्योंकि वही है सब जगह जाएंगे दिखाएंगे कि भैया ये देखो हम राजकुमारी की फ़ोटो बना के लाए हैं वहाँ से, ये भी हमसे बनवाते हैं। तो ऐसे ही किया इन्होंने। अब जाते हुए संयोगिता ने क्या किया, पेंटर अनिरुद्ध से पृथ्वीराज चौहान की फ़ोटो मांग ली। अब मामला समझ गए भाई साहब कि क्या मामला है, फ़ोटो मांग रही है लड़की, तो मामला तो कुछ गड़बड़ है, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि ठीक है भैया ले लो। इनके पास एक और पेंटिंग थी, बोलते ये भी बोलते हो तो ये भी दे देते हैं। वो कहती है हाँ ठीक है दे जाओ ये भी। तो दोनों पेंटिंग्स रख लेती है वो। कहते हैं कि ठीक है भैया मैं तो जाके दोबारा से बना दूंगा उनकी, ऐसा क्या टेंशन है। और संयोगिता की पेंटिंग साथ में ले जाते हैं। संयोगिता बोलती है कि ऐसा करना कि भैया मेरी पेंटिंग उनको दे आना। तो भैया अब मामला सेट हो गया, अब समझ गए भैया। देखो तो अब ये एक पेंटिंग लेके जाते हैं पृथ्वीराज चौहान के पास, यहाँ पे इनको देते हैं, तो ये देखते हैं तो ये भी फिर खुश हो जाते हैं। भैया नोटिस तो किया होता भाई साहब ने, बस अटेंशन नहीं देते थे, पर नोटिस तो कर लिया था, पसंद तो आ गई थी। तो अब क्या होता है कि भैया एक कबूतर से यहाँ से उठता है और यहाँ आता है, संयोगिता अपना पूरा दिल का हाल सुना देती है, फिर यहाँ का कबूतर यहाँ आता है, ऐसे चलता रहता है चलता रहता है व्हाट्सएप मैसेजेस, ठीक है भाई। तो <laughs> आजकल तो व्हाट्सएप मैसेज होगा तब तो कबूतर से होता था, और कोई लोग इसको ये मत समझ ले कि कबूतर सच में होता था कि नहीं होता, ट्रेन किया जाता था। जब आप एक डॉग को ट्रेन कर सकते हो, कुत्ते को ट्रेन कर सकते हो ना आप लोग कई सारे काम करने के लिए, तो कबूतर को भी ट्रेन किया जा सकता है। इवन आज की डेट में भी ऐसा हो होता है कई जगह पे, आप कबूतर के साथ चिप लगा देते हैं कुछ लोग और फिर उसको ट्रेस भी कर लेते हैं। तो उस तरीके से सिखाया जाता है आज की डेट में, पहले अलग तरीके से सिखाया जाता होगा। ऐसा नहीं है कि सिखाया नहीं जा सकता, किसी को भी सिखाया जा सकता है। इतना इंटेलेक्ट भगवान ने दिया हर जीव को कि छोटी सी चीज़, कोई एक चीज़ तो ज़रूर सीख सकता है। ह्यूमन को इनफाइनाइट इंटेलेक्ट दिया कि वो बहुत कुछ सीख सकता है, ठीक है जी। तो अब क्या होता है कि ये कबूतर उड़ उड़ उड़, कहते तोता उड़, मैना उड़, कबूतर उड़। तो एक दिन क्या होता है कि भैया उधर से संदेश आया होता है कन्नौज के अंदर, तो वो संयोगिता की जगह पर उसकी मम्मी जी को मिल जाता है। मम्मी जी को मिल जाता है तो मम्मी जी बता देती हैं जयचंद को जाके कि भैया ऐसा ऐसा खेल हो रहा है यहाँ पे। तो तो जयचंद को गुस्सा आ जाता है। जयचंद क्या करता है, स्वयंवर रच देता है। अब स्वयंवर हो रहा है भैया, ये देखिए ये स्वयंवर है, और ये देखिए ये बाहर क्या करता है, ये दरवाज़ा है, ठीक है, दरवाजे के बाहर भाला पकड़े पृथ्वीराज चौहान का बुत लगा देता है, ठीक है, और अंदर ये जयचंद बैठा है, ये संयोगिता बैठी है, यहाँ पे बहुत सारे राजा रजवाड़े आ रखे हैं। तो अब संयोगिता को घूमना है, यहाँ पे देखना है कि, कि कौन सा पसंद है, उसी के गले में हार डाल देना है। तो भैया हो गया, यही होता है स्वयंवर। अब जरूरी थोड़ी है कि स्वयंवर के अंदर की लड़की शर्त रखेगी कि नहीं भैया जब तक तुम मछली की आंख में तीर नहीं मारोगे मैं तुमसे शादी नहीं करूंगी, ऐसा नहीं होता है। जरूरी नहीं है कि कोई कंडीशन रखे, तो वो लड़की की मर्जी है। तो वो ऐसे ही उसको कोई पसंद आ रहा है तो वो ऐसे भी किसी के गले में भी हार डाल सकती है, क्योंकि स्वयंवर है, स्वयंवर, ठीक है। तो यहाँ पे पृथ्वीराज चौहान की बेइज्जती के लिए इनका बुत बाहर खड़ा कर देता है जयचंद, ताकि इनसे प्रतिशोध लिया जा सके। वैसे पृथ्वीराज चौहान को मना करते हैं सभी कि नहीं जाना है, तो वो बोलते हैं कि ठीक है नहीं जाएंगे, लेकिन बाद में जब उनको पता लगता है कि भैया ऐसे बुत खड़ा करके पापा की भी बेइज्जती हो रही है, मम्मी की भी बेइज्जती हो रही है, हमारी भी बेइज्जती हो रही है, ये तो बड़ी गलत बात हो रही है, तो बिना बताए किसी को पृथ्वीराज चौहान उठ के यहाँ पे आ लेते हैं। और इधर संयोगिता बैठी होती है, आते हैं घोड़े में सवार आते हैं। अब वो क्या खेल होता है कैसे होता है ये तो अपने को भी नहीं पता, अपन तो थे नहीं वहाँ पे, जो इतिहास बोलता है हम आपको बता रहे हैं, ठीक है, सिंपल सी बात है।
तो आते हैं यहाँ पे, डायरेक्ट एंट्री लेते हैं यहाँ महल के अंदर, संयोगिता को बुलाते हैं, संयोगिता आती है, हार गले में पहनाती है, घोड़े पे बिठाते हैं, गोली हो लेते हैं। अब बहुत सारे क्वेश्चन ये राइज होते हैं कि भैया यहाँ पे गेट के ऊपर क्या कोई उनको पकड़ने वाला नहीं था क्या? तो भैया खौफ था उस बंदे का, अब कैसे आए कैसे नहीं आए, ऐसे ही आए कि धुआं धुआं करके आए, किसी तरीके से कुछ खेल करके आए, अब ये तो नहीं पता है, ये तो तभी पता लगेगा जब अच्छे से कुछ आप देखेंगे, कहीं कोई साक्ष्य मिलेंगे इतिहास के अंदर तो पता लगेगा। बट मोटी मोटी बात यही थी, ठीक है, कि मोटी मोटी बात यह थी कि संयोगिता की शादी पृथ्वीराज चौहान से जबरन हो गई थी बिना जयचंद की परमिशन के। मुद्दे की बात यह है। अब कैसे आए कैसे लेके गए ये कहानी की फॉर्म में मैंने बता दिया, बाकी तो ठीक है आप समझ लेना, ठीक है। तो अब जब ये संयोगिता तो यहाँ चली गई है, अब जयचंद गुस्से से और बढ़ा पड़ा है कि भैया हमारी वाली को भी ले गया था ये, मतलब इसके पापा, अब ये हमारी बेटी थी उसको भी ले गए, तो भैया इनका तो बढ़िया काम चल रहा है, सब जगह पे देखो यही जीते जा रहे हैं। तो इसको आ जाता है गुस्सा। अब ये बोलता है कि मैं तो यहाँ आक्रमण करूंगा, लेकिन इसके जितने भी मंत्री परिषद होता है सब मुकर जाते हैं कि भैया अपनी बेटी के घर पे आक्रमण कर रहे हो यार, थोड़ा सा सेंस रखो, क्या कर रहे हो तुम लोग। तो बट ये मानता नहीं है। तो फिर ये एंड में दुखी होके इसको लगता है कि अब क्या किया जाए, तो वापस से कौन आएगा पिक्चर के अंदर, मोहम्मद गौरी। तो ये संदेश भेजता है भैया मोहम्मद गौरी को। यहाँ पे कौन बैठे हैं, काकी। काकी के हाथ लग जाता है संदेश, काकी पढ़ते हैं संदेश को, बोलते हैं अरे गौरी उठो, ये देखो तुम्हारे लिए संदेश आया। बोलता कहाँ से आया? बोलता है भारत से आया, कन्नौज के अंदर से, तुम्हारी पूरी हेल्प करेंगे, नीचे से हम हमला करेंगे बोल रहे हैं, ऊपर से तुम हमला करो डेलिका के अंदर और जीतो यहाँ पे डेलिका को, तुम्हारा प्रतिशोध पूरा होगा। तो इससे बड़ी बात क्या है, डेलिका को लूट पाट करके फिर आ जाना, बहुत अमीर है ये लोग। तो गौरी बोलता है ठीक है पक्का है। तो काकी बोलते हैं हंड्रेड परसेंट अब जाना ही है तुम्हें, ठीक है। तो भैया गौरी उठता है यहाँ से और आक्रमण करता है डेलिका पे कि भैया आ गया मैं। अब होता है ग्यारह सौ इक्यावन का, ग्यारह सौ इक्यानवे का बैटल ऑफ तराइन वन, बीच में जगह पड़ती है तराइन, तराइन का मैदान होता है, वहां पे ये बैटल होता है, सीधा सीधा बैटल होता है, ये गोरिल्ला वारफेयर से नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि पृथ्वीराज चौहान कुछ ही टाइम में गोरी को, ये तीन दिन का असला बारूद सब लेके आया होता है, लेकिन इसको कुछ ही टाइम में हरा देते हैं। तीन दिन की तो बात दूर, पहले ही हरा देते हैं इसको, क्योंकि बहुत ज़बरदस्त पद्धति से लड़ते थे, अलग तरीके से लड़ते थे पृथ्वीराज चौहान, ठीक है। तो हरा देते हैं इसको, गले पे तलवार रखते हैं। तो भाई वो भी यही पूछते हैं कि भाई हो कौन तुम, पहली बार देख रहे हैं तुम्हें। अब वही समझ लो कि जैसे कोई चिंके यहाँ पे इंडिया में आ गया, कोई चाइनीज़ उठ के है ना लड़ने, तो हम तो यही पूछेंगे ना भैया कौन हो तुम। तो ऐसे ये था, ये वहाँ से उठ के आ गया, अजीब अजीब सी शक्लें होती थी इनकी, तो आके तो भैया यहाँ पे आक्रमण कर रहा है, रंग रूप सब कुछ अलग था, अलग ही लेवल था। तो भैया पूछा इनसे कि कौन हो, तो बताते कि भैया मैं तो गौरी हूँ। बोलते क्या करने आया? कहता दिल्ली को लूटने आया था। तो कहते लूट लिया। <laughs> बस झुका देता उसका सर, और उसके बाद माफ़ी मुफ़ी मांगते हैं कि भैया आप ही हमारे माई बाप को छोड़ो हमें। दोबारा से फिर इसके साथ वही हुआ, पहले किस समय में हुआ था, भीमदेव टू के साथ यही करके गया ये, ठीक है। अब फिर हुआ इसके साथ, तो फिर हाथ पैर जोड़े और दौड़ लिया वापस, ठीक है। और इधर ये भी शांति से बैठ गए कि अच्छा ऐसा है।
अब देखो मुद्दे की बात क्या है कि जाके काकी बोलते हैं कि जीत के लाए तो सुना देते काकी को, भैया मरवा दिया था आज तो मरते मरते बचा हूँ मैं, हाथ पैर जोड़ के जैसे तैसे करके, ठीक है। तो इसको बताया होता है कि भैया कोई भी तुम्हें वहाँ भारत के अंदर फंस जाओ तो हथियार डाल देना बस, ये समझ लो कि तुम हमारे माई बाप वही करता है ये, क्योंकि निहत्तों पे ये वार नहीं करते हैं। अब अगले साल क्या होता है, जयचंद फिर इसको मैसेज भेजता है, एक पत्र लिखता है कि भैया ऐसा है तुम फिर से आक्रमण करो, इस बार हम दुगनी पावर से आक्रमण करेंगे और अगर तुमने दिल्ली को जीत लिया तो दिल्ली तुम्हारी, हमें दिल्ली नहीं चाहिए, हम अजमेर रख लेंगे, समझ गए। क्योंकि अब आप समझिए राजा आनंदपाल ऑलरेडी बुढ़े हो चुके हैं, पता नहीं उस टाइम पे अब रहे बचे भी थे कि नहीं बचे थे। तो आप देखिए कि ये पूरा एरिया दिल्ली और अजमेर का एरिया अब कौन संभाल रहा था, पृथ्वीराज चौहान ही संभाल रहे थे, क्योंकि डॉटर जो थी कर्पूरी, ठीक है, तो वो मोस्ट प्रोबेबली नहीं रहे होंगे आनंदपाल महाराज, ठीक है, क्योंकि नाना हुए ना इसके पृथ्वीराज चौहान के। तो क्योंकि आप देखिए कि सोमेश्वर चौहान और कर्पूरी की शादी हुई थी, तो ऑब्वियस सी बात है कि ये सारा एरिया अब इन्हीं का था, सारा एरिया इन्हीं का था। तो ये बोलता मैं अजमेर रख लूँगा, उसको बोलता कि तुम दिल्ली रख लेना। तो भैया खुश हो जाता है गौरी कि भैया अगर अभी देखो समझने वाली चीज़ें हैं यहाँ पे कि अगर ये वाला बंदा इसको ये लालच नहीं देता है ना, जयचंद नहीं देता, तो फिर क्या होता है कि ये लूटपाट करके इसको वापस जाना पड़ता है, क्योंकि इसे पता है कि भैया कितनी देर तक टिकूंगा। लेकिन जब आपस आसपास के राजा खुद ही बोल रहे हैं कि भैया नहीं आप यहीं पे रहो, ये आप ही का घर है, तो फिर इसको ये कन्फर्मेशन हो जाएगी कि भैया ये मेरे पे हमला नहीं करेगा, तो मैं यहाँ पे आराम से रहूँगा, राज करूँगा यहाँ पे। तो अब ये बात अलग हो जाएगी, समझ रहे हो इस चीज़ को। तो ये एक लालच बड़ा था कि यहाँ पे स्थापित होने के लिए इंडिया में ये बहुत बड़ा लालच था। तो खुश हो जाते, कहते चलो ठीक है इस बार ही बंदा सही ऑफर लेके आया, तो आता हूँ वापस। ये वापस दिल्ली का पे आक्रमण करता है और इधर से कन्नौज करता है इधर, ठीक है। तो इस बार क्या होता है कि जो यहाँ पे अब देखिए ऐसा नहीं था कि पृथ्वीराज चौहान हरा नहीं सकते थे, हरा सकते थे, लेकिन होता क्या था कि आप देखिए कि एक हाथी होता था, जैसे ये हाथी है, हाथी पे होते थे पृथ्वीराज चौहान। अब इसके आगे तीन लेयर बनाई जाती थी, ठीक है, चक्रव्यूह टाइप। तो वो तीनों लेयर का काम यही होता था कि इस हाथी तक, पृथ्वीराज चौहान तक बेसिकली किसी को नहीं पहुंचने देंगे, बहुत स्ट्रॉन्ग लेयर बनाई जाती है। लेकिन यहाँ पे जो इनका कमांडर होता है, मेरे को नाम तो नहीं पता है, पर मुद्दे की मुद्दे की बात यह है कि जो कमांडर होता है, कमांडर सिक्कों के लिए बिक जाता है। जयचंद इसको सिक्के देता है, ये जय भाई जो हैं इसको सिक्के देते हैं बहुत सारे, तो ये खुश हो जाता है कि भैया ठीक है। तो ये क्या कर देता है कि यहाँ पे लूप होल्स छोड़ देता है इस चक्रव्यूह के अंदर। लूप होल्स छोड़ने के चक्कर में क्या होता है कि होता क्या था, पृथ्वीराज चौहान जैसे यहाँ पे है और यहाँ पे सामने वाला राजा होता था, ठीक है, तो ये यहीं से डायरेक्टली, आपको पता है इनकी तीर अंदाजी बहुत अच्छी थी, तो सीधा सामने वाले राजा की आंख में तीर मार देते थे, क्योंकि बाकी सब चीज़ें कवर होती थी, बाकी सब चीज़ें कवर होती थी, लेकिन आंख तो कभी कोई कवर नहीं कर सकता ना राजा, तो आंख में तीर मार देते थे, ठीक है। तो उससे क्या है कि सीधा सीधा युद्ध जीत सकते थे, ये इनकी सीधी सीधी स्ट्रेटजी होती थी। लेकिन यहाँ पे जब ये बंदा इनका कमांडर लूप होल छोड़ देता है, लूप होल बोले तो कि कमज़ोर चक्रव्यूह बनाता है, तो वहाँ पे फिर यहाँ से सीधा गोरी की सेना घुसती जाती है, इनके हाथी पे भी आक्रमण कर दिया जाता है, हाथी को हताश करके नीचे गिरा दिया जाता है, इनको भी नीचे, ये भी नीचे गिर जाते हैं, इधर गौरी लेके तलवार आ जाता है, रख लेता है। भैया जब कमांडर ही साथ नहीं इनके, तो कहाँ से लड़ लेंगे ये? तो अपने उन्होंने फिर धोखा दिया, अपने ही भारत के लोगों ने फिर से धोखा दिया। आप देखिए कि हर जगह पे बाहर वाले तब जीत रहे हैं जब हमारे देश के लोग खुद ही धोखा दे रहे हैं। तो आप ये नहीं कह सकते कि उस टाइम के लोग हमारे देश के सभी लोग बहुत अच्छे थे। आप देखिए कि हर एज में, हर युद्ध में एक ना एक गद्दार निकला ही है अपने देश का। तो ये देखिए, एक तो जयचंद था यहाँ पे गद्दार, और दूसरा ये भी कमांडर भी गद्दार निकला, जो कि खुद ही इन्हीं की सेना का था। अब क्या होता है, हाथी लगे तो सही यार, आंख भी बना देते हैं, ठीक है। अब क्या होता है कि पृथ्वीराज चौहान घूर रहे होते हैं मोहम्मद गोरी को। मोहम्मद गोरी बोलते हैं कि भैया अपनी आंखें नीचे कर लो, लेकिन वो अपनी आंखें नीचे नहीं करते हैं, क्योंकि अब गौरी के साथ क्या हो रखा होता है, ये हाथ पैर जोड़ के ऐसे आंखें झुका के माफ़ी मांग के फिर इसको छोड़ा जाता था। छोड़ना इसने फिर भी नहीं था चौहान को, लेकिन ये चाहता था कि वो झुक जाए, लेकिन वो झुके नहीं। तो इसने क्या किया, कटार निकाली, उनकी दोनों आंखें निकाल दी कि भैया तुम मुझे घूर रहे हो, मुझे पसंद नहीं आ रहा, तुम्हारी ये आंखों की चमक ही अब मैं छीन लूँगा। अब वो छीन ली, लेकिन जयचंद उसी टाइम बोलता है कि भैया इनकी आंखें निकालने से कुछ नहीं होगा, तुम तो हो पगले, ये शब्दभेदी बाण विद्या जानते हैं, तुम इनको जिंदा छोड़ोगे तो कल को तुम्हारे साथ कुछ भी हो सकता है। तो वो हंसने लगे, अच्छा भैया ऐसा भी कुछ होता है। तो कहता कि पकड़ो इसको, पृथ्वीराज चौहान को, और साथ में इनकी हेल्प के लिए जो इनका दरबारी कवि था चंदबरदाई, इनका बचपन का दोस्त भी था, उसको भी ले जाते हैं कि इसकी मतलब कि इनकी देख रेख यही करेगा। तो इनको अफगान ले जाते हैं, अफगानिस्तान में यहाँ पे ले जाते हैं। अब यहाँ पे जाके फिर जो होता है कि ये बोलता है गोरी कि भैया अपना करतब करके दिखाओ। तो चंदबरदाई भी वहाँ पे आता है और चंदबरदाई फिर पृथ्वीराज चौहान के साथ पूरे का पूरा प्लान डिस्कस करता है कि भैया ये छोड़ने वाले तो हमें वैसे भी नहीं है, अब आखिरी मौका है, तुम अपनी विद्या का उपयोग करो और जो ये जो सुल्तान है इसको अब ठोकने का टाइम आ गया है, ठीक है भाई। तो अब सुल्तान को कैसे ठोकेंगे वो देखते हैं। आप इसको पहले नोट डाउन करो एक बारी। अब देखिए कि कैसी इक्वेशन बैठती है, थोड़ा सा यहाँ पे बनाता हूँ मैं कि इधर सुल्तान बैठा है, ठीक है, काफ़ी ऊपर बैठा है, और इसको ये बोला जाता है कि भैया एक राजा तभी तीर चलाएगा जब आप यहाँ का जो राजा हैं आप बोलेंगे तभी ये तीर चलाएंगे पृथ्वीराज चौहान। अब इसके पीछे स्ट्रैटेजी क्या होती है कि शब्द भेदी बाण विद्या है, ठीक है। तो भैया जब वो बोलेगा तभी तो पता लगेगा ना बोल कहाँ से रहा है। फिर इनकी हाइट कितनी है ये बता देगा चंदबरदाई अपने दोहे के साथ, और फिर सीधा इनके ऊपर तीर का निशाना पृथ्वीराज चौहान ले लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से था। अब घंटी उधर होती है, निशाना इधर लगाना होता है, ठीक है। इधर घंटी है आपकी, घंटा टन, तो उधर घंटा बजाया जाता है, और इधर जो होता है, हाँ आप देखिए पृथ्वीराज चौहान यहाँ खड़े हैं और इधर साथ में खड़े हैं चंदबरदाई।
अब चंदबरदाई की आंखें तो है ना, पृथ्वीराज चौहान की नहीं है, निशाना इनको इधर लगाना है, लेकिन करना क्या है अब? अब चंदबरदाई का काम है कि इनको अपनी भाषा में, क्योंकि अब इनको हमारी भाषा तो पता नहीं होती थी, तो अपनी भाषा में इनको दोहे के रूप में बताना है कि भैया सुल्तान कितनी दूरी पे और कितनी ऊपर बैठा है। और जैसे ही सुल्तान बोलेगा कि चौहान तीर चलाओ, तो फिर उस टाइम पे क्या है कि ये सीधा आवाज़ सुनेंगे इसकी और सीधा ठोकेंगे इसको, ठीक है भाई। अब चंदबरदाई दोहा क्या गाता है कि चार बास चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है मत चुके चौहान। कहने का मतलब है कि ये एग्जैक्ट लोकेशन बता देता है, और जैसे ही बोलता है ये कि चार बांस चौबीस अंगुल अष्ट प्रमाण जो भी है, ठीक है, मत चुके चौहान, तो सीधा यहाँ से ये गौरी बोल रहा होता है चलाओ तीर चलाओ तीर, ऐसे ऐसे ये चिल्ला रहा होता है अपना हंसी में। इसको लगता है कि ऐसा कुछ होता ही नहीं है, है ना, तो ये इसको यकीन नहीं होता कि ऐसा कुछ कर देंगे। इधर से एकदम इधर तीन आता है, ये बोल रहा होता है कि चलाओ तीर चलाओ तीर, इतने गले में लगता है कि तीर आगे ठा, और वहीं पे काम समाप्त हो जाता है। हालांकि कुछ लोग बोलते हैं कि ऐसा नहीं हुआ था कि इसको गौरी को अफगानों ने मार दिया था, लेकिन आप देखिए कि अभी जब हम आगे बढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि गौरी उसके बाद जब यहाँ पे ये ले गया था, ग्यारह सौ बानवे की बात है, 1192 में जब यहाँ से ले गया था पृथ्वीराज चौहान को, फिर उसके बाद भी ये आता रहा लूटपाट करने, और फिर at the end of the day एक दिन इसका आना बिल्कुल बंद हो गया। फिर इसके जो स्लेव था वो अभी हम देखेंगे मामलुक डायनेस्टी जब बनती है, कुतुबुद्दीन ऐबक, वो इंडिया में आया था, ठीक है। तो फिर अगर ये जिंदा होता उस टाइम की बात मैं वही बता रहा हूँ, बारह सौ के आसपास ये नहीं रहा था गौरी, ठीक है, और उस टाइम पे ये चीज़ हो चुकी थी। तो कहने का मतलब है अगर जिंदा होता और या फिर ये बोले कि पृथ्वीराज चौहान को लेके नहीं गया होता वहाँ पे, तो यहाँ पे समाधि होती कहीं ना कहीं पृथ्वीराज चौहान की, कुछ तो होता, ठीक है, ऐसा कुछ यहाँ पे नहीं देखने को मिलता है, ठीक है। और अगर जिंदा होता ये तो फिर ये खुद यहाँ का राजा बनता, यहाँ का सुल्तान बनता भारत में आके, लेकिन ऐसा भी कुछ आगे देखने को नहीं मिला। समझ गए इस चीज़ को? तो मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि ये चीज़ हुई हो, लेकिन इसके बारे में कन्फर्मिटी किसी को नहीं है कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। अब उस टाइम पे ऐसा तो है नहीं था कि कैमरा लेके रिपोर्टर आपके साथ हैं, फलान फलान रिपोर्टर है ना, श्वेता जी आ रही हैं कैमरा लेके कि भैया यहाँ पे ये हो गया, ऐसा तो है नहीं था। तो जो अब सुनने में आया, श्रुतियों श्रुतियाँ होती थी कि जो चल, सुनने में आया चलता जा रहा है, या उस टाइम पे लोगों ने किताबों में लिख दिया, तो भैया उसी को सच माना जाएगा। ओके, अब देखो कि ग्यारह सौ बानवे में ये सब नौटंकी होगी, बारह सौ में लगभग वो मर गया था घोरी, ठीक है, लेकिन अभी बीच में बाकी था कुछ। ग्यारह सौ चौरानवे में क्या होता है कि बैटल ऑफ चंदावर होता है। एक्चुअली जयचंद को बहुत लोग कोसते हैं भारत के अंदर, क्योंकि इसकी वजह से दिल्ली के अंदर बहुत कत्लेआम, लूटपाट, ये सब चीज़ें होती हैं, जिसका दोष लोग जयचंद को देते हैं, इसको जीने नहीं देते। ये जहाँ भी बाहर निकलता है लोग थू थू करते हैं इसके ऊपर, तो ये सोचता है कि भैया अब मैं हराऊंगा उसको, भैया बुढ़ऊ हो गया है अब तू हराएगा, है ना। तो पृथ्वीराज चौहान से वो हारा नहीं एंड में, और तू हराएगा उसको अब। तो ये निकल पड़ता है उससे युद्ध करने के लिए गौरी से। गौरी भी तैयार होता है कि भैया आ जाओ, अब तुम आ जाओ, फिर तुम्हें भी ठोकेंगे पकड़ के। तो फिर बैटल ऑफ चंदावर होता है और गौरी उड़ा देता है इसको भी, जयचंद को भी, ठीक है भाई। ये सारी की सारी कहानी हुई थी। इसको उतारो कॉपी में, ठंड नहीं लगेगी तो मैं टोपी में, चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कि क्या होता है। ये मैं, मैंने आपको क्या बताया था, ये घोर है। घोर में क्या था कि ये जो मोहम्मद गोरी है, ये मरने से पहले एक्चुअली में क्या था कि एक स्लेव को खरीदता है, और स्लेव को कहाँ से खरीदता है, ये होता है ईरान, ईरानियन ही होता है, ठीक है, ईरानियन स्लेव होता, टर्किश स्लेव होता है, टर्क का होता है ये, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक ये टर्किश स्लेव होता है, टर्किश, ठीक है। बचपन में ही इसको खरीद लेता है, जब ये छोटा होता है तभी से इसके साथ रहता होता है, गोरी के साथ इसका काफ़ी विश्वास पत्र होता है। और जब गोरी नहीं रहता है तो होता क्या है कि यहाँ से अब ये लोग आते हैं भारत में, गोरी तो नहीं रहा, तो यहाँ पे जो कुतुबुद्दीन ऐबक है ये उस एक तरह से सिपा सालार की फॉर्म में आता है, ये सुल्तान नहीं बनता। अभी पढ़ेंगे इसके बारे में भी डिटेल में, अभी मैं एक ओवरव्यू दे रहा हूँ अब आपको। आप देखिए ऊपर दिल्ली सल्तनत लिख दिया मैंने, टॉपिक चेंज कर दिया, अब दिल्ली सल्तनत आने वाली है, ठीक है। तो यहीं से दिल्ली सल्तनत की शुरुआत होती है। तो सीधा सीधा भी मैं शुरू कर सकता था कि सीधा आपको बता दूं कि भैया सीधा मामलुक डायनेस्टी से शुरू कर देते हैं ना कि ये आया कुतुबुद्दीन ऐबक, लेकिन मैंने आपको पूरा पीछे से भी बता दिया कि कहाँ से आई है ये, ठीक है। तो अब ये जो घोर है, घोर से ही आई है ये सारी की सारी। तो घोरी का स्लेव हुआ था कुतुबुद्दीन ऐबक, टर्किश था ये, ये दिल्ली आता है दो सेंट्स के साथ। मैंने आपको उस टाइम भी बोला था जब गोरी की बात बता रहा था कि भैया काकी के बारे में याद रखना, ये आगे फिर पिक्चर में आएंगे। तो ये दो कुतुबुद्दीन ऐबक जो है, दो लोगों को अपने साथ लेके आता है कुतुबुद्दीन ऐबक। एक तो लेके आता है कुतुबुद्दीन काकी को और दूसरा लेके आता है मोइनुद्दीन चिश्ती को। ये जो कुतुबुद्दीन काकी हैं, इनके कारनामे तो मैंने आपको पहले ही बता दिए। दूसरा ये कि थोड़ा रंगीन मिजाज के लोग व्यक्ति होते हैं ये ये इतने वो नहीं होते कि जो सूफी सेंट जिनको हम कह सकते हैं, ठीक है। और लेकिन ये जो होते हैं मोइनुद्दीन चिश्ती, ये सच में सूफी सेंट होते हैं। इनको आप कह सकते हो कि ये सच में अच्छे बाबा थे, और इन बाबा को आप बोल सकते हो कि थोड़ा ख़राब थे। अब होता क्या है कि इनको दिल्ली में ठहराया जाता है, इनको अजमेर में ठहराया जाता है। और आप देखेंगे कि अजमेर शरीफ जो बोला जाता है आज की डेट में, मोइनुद्दीन चिश्ती जी की दरगाह भी वहीं पे है, ओके। अब इन दोनों की ही डेथ के बाद क्या होता है कि जो कुतुबुद्दीन ऐबक होता है, कुतुबुद्दीन ऐबक जो है आ, कुतुब मीनार बनाता है काकी की याद में। और आप देखिए कि वहाँ आप कोई नहीं जाता होगा, काकी की याद में बनाई है तो भैया उसको पूजा थोड़ी जाएगा आप, वही है ना। अगर इतने ही ये सच में सूफी सेंट बहुत बड़े होते हैं तो आज की डेट में कुतुब मीनार के अंदर बहुत ज़्यादा पूजा हो रही होती है। ऐसा नहीं हुआ कभी भी, वर्शिप नहीं हुई। जबकि मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पे आप देखिए कि बहुत सारे लोग जाते हैं। तो यही फ़र्क होता है भाई एक अच्छे व्यक्तित्व वाले व्यक्ति में और एक बुरे व्यक्तित्व वाले व्यक्ति में। तो ये देखिए दोनों पैरेलल चल रहे थे, पॉजिटिव नेगेटिव। तो इनके बाद फिर मोइनुद्दीन चिश्ती के बाद ये जो अपना होता है कुतुबुद्दीन ऐबक, इनके लिए क्या बनाता है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा है इनकी याद में बेसिकली, ठीक है। अब होता क्या है, कुतुब मीनार के बारे में थोड़े से फैक्ट्स जान लीजिए कि कुतुब मीनार को स्टार्ट किसने कराया था, कुतुबुद्दीन ऐबक ने कराया था। देखो ये ये भी कुतुबुद्दीन है, ये भी कुतुबुद्दीन है, तो कंफ्यूज नहीं होना, ये काकी है, ये ऐबक है, ठीक है। तो ऐबक ने ही कुतुबुद्दीन काकी के लिए कुतुब मीनार को बिल्ड करवाया। नाम यही मतलब पूछा जाएगा आपसे तो किसने, तो फिर आप कुतुबुद्दीन ऐबक ही बोलेंगे। लेकिन आपको मैं बता दूं कि इसने सिर्फ स्टार्ट करवाया था, उसके बाद ये कंप्लीट नहीं हुआ था अभी, ठीक है। तो कंप्लीट किसने कराया है? इसके बाद जिसको हम रियल फाउंडर बोलते हैं दिल्ली सल्तनत का सुल्तान जो होता है वो होता है इल्तुतमिश। तो इल्तुतमिश जो काम अधूरा रह गया था उसको पूरा कराता है, ठीक है। लेकिन अब ये तो दो सवाल हो गए कि पूरा कौन करवाता है इल्तुतमिश, लेकिन स्टार्ट कौन करवा देता है ऐबक। और अगर सीधा बोले कि किसने बनवाया तो ऐबक ही बोलोगे आप। अब तीसरा सवाल ये आता है कि इसको रेनोवेट किसने कराया, तो लोग उसमें गलती से इल्तुतमिश लिख देते हैं। इल्तुतमिश ने तो भैया पिछले वाला कंप्लीट कराया था, फर्स्ट ही तो जाए। फिरोज शाह तुगलक था वो, तुगलक डायनेस्टी का, जिसने कुतुब मीनार को रेनोवेट कराया था। खराब हो गई थी, जर्जर हो गई थी भैया, इतने साल हो गए थे, तो उसने रेनोवेशन करवाई थी। क्योंकि आप देखिए तुगलक कहाँ पे आ रहे हैं, ठीक है। तो पीछे सौ डेढ़ सौ साल का फ़र्क हो रहा है, सौ साल का लगभग फ़र्क हो रहा है, देख लीजिए आप भाई बारह सौ छः का समय है और ये तेरह सौ बीस का समय है, तो ये चक्कर था। तो इतने सौ साल के अंदर तो भैया कुछ का कुछ हो जाता है, तो वो इमारत जर्जर हो गई थी, तो इसने रेनोवेट करा दी थी फिरोज शाह तुगलक ने। ये हो गया। अब आप देखिए कि हम पढ़ने क्या क्या वाले हैं इसके अंदर। ये दिखाई नहीं दे रहा क्या? एक सेकंड रुकिए, एक मिनट रुको यार, ये तो आधा अधूरा कट रहा है ये बीच में। एक सेकंड रुको, मेरे को नीचे करने दो ये। हाँ, अब शायद आपको पूरा दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। लोधीस, ठीक है, मेरे हिसाब से अब दिख रहा है ना, अब दिखाई दे रहा होगा आपको। ये इसके साथ है, ये इधर है, ये इधर है, ये इधर है। तो अब आप देखिए कि ये पांच डायनेस्टी होती हैं उस टाइम पे दिल्ली सल्तनत के अंदर। पहले आती है स्लेव डायनेस्टी, जिसको मामलुक डायनेस्टी बोलते हैं, कुतुबुद्दीन ऐबक इसके फाउंडर हैं, ठीक है। बारह सौ छह से बारह सौ नब्बे में चलती है। फिर खिलजी आएंगे बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस के बीच में। ये कोई ज़्यादा समय तो नहीं निकाल के जा रहे हैं खिलजी, कम ही तीस एक साल ही निकाल के गए हैं। फिर आते हैं ये जो अलाउद्दीन खिलजी था पद्मावती वाले, ये वही है खिलजी, ठीक है। सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल इन्हीं को माना जाता है, कम समय निकाल के गए फिर भी सक्सेसफुल। अलाउद्दीन ने बहुत ज़बरदस्त चीज़ें की थी, आएंगे तो बात करेंगे। फिर तुगलक आते हैं तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह में, फिर सैयद आते हैं चौदह सौ चौदह से चौदह सौ पचास में, ये भी ज़्यादा समय नहीं गुजारते। फिर लोदी आते हैं चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक, ठीक है भाई। और आप देखिए कि ये समय देखिए कब है, पंद्रह सौ छब्बीस में ख़त्म हो जाएगी ये, क्योंकि उस टाइम पे लोदीज़ को हराने के लिए इनका लास्ट शासक होता है इब्राहिम लोदी, उसको हराने के लिए कौन आ जाता है अफगानिस्तान से? बाबर। और बाबर आके जब इनको हरा देता है तो उसके बाद क्या स्टार्ट हो जाता है, मुगल सल्तनत स्टार्ट हो जाती है। तो ये एक ओवरव्यू था, अभी इनके बारे में पढ़ना बाकी है, क्योंकि इन सब डायनेस्टीज़ के अंदर के जो रूलर हैं उनसे सीधा सीधा सवाल आ सकता है, तो वो सारे सवाल हमें कवर करने हैं। तो इस सभी रूलर्स के बारे में देखते हैं कि इनके अंदर जो मेन मेन इनके रूलर हैं उन उनके बारे में देखेंगे, और ज़्यादा जो जिन्होंने कुछ किया ही नहीं है, कोई काम धंधा ही नहीं था जिनको, जिन्होंने ऐशो आराम किया, तो उनके बारे में पढ़ के भी कोई खास फायदा आपको को मिलने नहीं वाला, ठीक है भाई। उतारो इसको कॉपी में। अब फिर स्टार्ट करते हैं हम स्लेव यानी कि मामलुक डायनेस्टी बारह सौ छः से बारह सौ नब्बे, जब ये खत्म हो जाएगा फिर हम मुगल एम्पायर स्टार्ट करेंगे, उसके बाद मॉडर्न हिस्ट्री स्टार्ट करेंगे। उतारो इसको कॉपी में।
अब देखिए हम देखते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में थोड़ी सी चीज़ें देखते हैं। देखिए स्लेव डायनेस्टी की स्टार्टिंग हुई है यहाँ पे। स्लेव डायनेस्टी में 1206 से 1290 तक रहेगी ये। अब ये एडी में लिख रहा हूँ, देखिए एक्चुअली में ये क्या है, टाइमलाइन है। अब ये समझिए कि ये क्या है, जब जीसस थे मतलब ईसा मसीह थे, ठीक है, तो ये वो टाइम हो गया। अब बीसी क्या हो गया, बिफोर क्राइस्ट, इससे पीछा पीछे का टाइम, और इससे आगे का टाइम क्या हो गया, एडी, एनो डोमिनी कह देते हैं कुछ लोग, आफ्टर डेथ कह देते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। तो अब शायद आपको कंफ्यूजन नहीं होगी। तो उसके बाद का जितना भी समय है, अभी हम एडी में ही हैं सारी की सारी चीज़ें, क्योंकि पीछे चले जाएंगे एडी से तो फिर वो सारे का सारा कहाँ पे पहुँच जाएंगे हम। आ, आप देखिए हमने 712 एडी से स्टार्ट किया है, अब एडी से पीछे चले जाएंगे बीसी में तो फिर वो एंशिएंट हो जाएगी, तो उसमें हम घुस ही नहीं रहे हैं, ठीक है भाई। अब आप देखिए कि जो स्लेव डायनेस्टी के फाउंडर है वो कुतुबुद्दीन ऐबक है। He never accepted the title of sultan. अब अगर आपसे कोई बंदा पूछ ले कि पहला सुल्तान कौन था दिल्ली सल्तनत में, तो आप कभी भी ये नहीं बोलोगे कि कुतुबुद्दीन ऐबक था वो। उसका बहुत सारे कारण है अलग अलग, क्यों नहीं था ये पहला सुल्तान। अब देखिए कि ये आया तो ज़रूर था, अब देखो ये जब आता है तो इसको भी थोड़ा डर रहता है, क्योंकि अभी उस टाइम पे गौरी का देखिए हंड्रेड परसेंट कोई हमें डेटा नहीं मिलता कि गौरी था या नहीं था या मर गया था या क्या हुआ था। तो इसको थोड़ा सा ये भी डर रहता है कि कोई आकर इसको कत्ल ना कर दे या इसके पीछे ना पड़ जाए। तो ये क्या करता है अपने आप को कभी भी, और दूसरी बात ये कि ये अपने आप को वफादार कहता था कि भैया वो मेरे सुल्तान हैं तो मैं कैसे सुल्तान बन सकता हूँ। तो ये सब कुछ चीज़ें थी जिसके कारण ये क्या बनता है कि खुद को मलिक या सिपा सालार बोलता है। ये क्या हो गया एक तरह से बेसिकली कि सुल्तान का सिपा सालार है ना। तो बट ये खुद को एक और टाइटल इसको लोग देते हैं लख बख्श के नाम से, कि जिसको भी ये जिसके भी ऊपर इसका दिल आ जाता था या जो इसको अच्छा लगता था उसको लाखों रुपए ऐसे ही दे देता था, मतलब लाखों सिक्के दे देता जो भी है, ठीक है, उस टाइम की जो भी करेंसी रहती थी। और आपका देखिए कि कैपिटल इसने देखो बनाया लाहौर को, ये भी एक बड़ा रीज़न है कि इसको हम सुल्तान नहीं बोलेंगे दिल्ली का, क्योंकि इसने कैपिटल अभी भी लाहौर को बना रखा है, दिल्ली को बनाया ही नहीं अभी तक कैपिटल इसने, तो इसको नहीं बोलेंगे इस कारण से भी। बिल्डिंग इसने कौन सी बनाई, कुतुब मीनार बनाई, कुव्वत इस्लाम बनाई, और एक अढ़ाई दिन का चौपड़ा बनाई, अढ़ाई दिन का झोपड़ा <laughs> चौपड़ा कह रहा हूँ, ठीक है। तो ये तीनों के बारे में मैंने पहले ही बता रखा आपको सारी सारी इन्फॉर्मेशन, अभी थोड़ी देर पहले ही तो बताइए। एक ये जो कुव्वतुल इस्लाम है ये इंडिया की पहली मॉस्क कहा जाता है। अब जबकि आप नेट पे सर्च करेंगे तो कुछ जगह पे आपको चेरा मंजूमा भी दिखेगी, लेकिन क्योंकि इस मस्जिद में कभी वर्शिप नहीं हुई है, कुरान नहीं पढ़ी गई है, तो ना नमाज अता हुई है, तो फिर उसको हम कभी भी ये नहीं कंसिडर कर सकते कि भैया ये मॉस्क है एक तरह से, उसको नहीं बोल सकते हैं। जैसे अपने यहाँ भी क्या होता है कि अब रोड पे भी बहुत सारी मूर्तियाँ पड़ी होती हैं और एक मंदिर में भी मूर्ति है, तो फिर दोनों में फ़र्क है ना कि उसको उसमें प्राण प्रतिष्ठा की जाती है। जैसे लोग बोलते हैं, पंडित लोग बोलते हैं कि प्राण प्रतिष्ठा कर दिया हमने, तो अब ये मूर्ति को हम भगवान की इक्विवेलेंट बोलते हैं। लेकिन जो मूर्तियाँ ऐसे रोड पे पड़ी होती हैं उनको आप भगवान नहीं बोलते हो, ठीक है। तो ये कुछ वैसा सही है। तो आप इंडिया की फर्स्ट मॉस्क अगर कोई बोले तो कुव्वतुल इस्लाम हम मार्क कर देंगे। किसने बनाई थी?
स्लेव डायनेस्टी के फाउंडर ने, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और अगर ये आपको नहीं मिलती है कुव्वतुल इस्लाम ऑप्शन में तो फिर हो सकता है चेरा मंजूमा दियो, तो उस केस में आप चेरा मंजूमा को मार्क कर देंगे, ठीक है। और ये जो था कुतुबुद्दीन ऐबक, ये पहला ऐसा व्यक्ति था जिसने इंट्रोड्यूस किया था टर्किश कल्चर को दिल्ली के अंदर, टर्किश कल्चर को इंडिया के अंदर या दिल्ली के अंदर। और वो मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ये एक टर्क था, तो टर्की से ही इसको लेके आया था। कौन लेके आया था? गौरी लेके आया था, ठीक है भाई। तो ये सारी की सारी बातें थी इसके बारे में। एक और चीज़ इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि 1210 में, देखो 1206 से 1210, बस ये लगभग ये चार एक साल ही रह पाया, यहाँ पे शासन कर पाया। 1210 में ये मर जाता है। एक्चुअली में ये क्या खेल रहा होता है? चौगन खेल रहा होता है। तो चौगन क्या होती है? पोलो होती है, ठीक है, पोलो को बोलते हैं चौगन। तो चौगन खेलते खेलते ही भाई साहब की मृत्यु हो जाती है। एक्चुअली में गिर जाता है, ये घोड़े से नीचे गिर जाता है और फिर कुछ समय के बाद इसकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है भाई। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं, इसको उतार लो कॉपी में। अब आगे देखिए कि अपने पास नेक्स्ट जो बंदा यहाँ पे आता है, ये आता है इल्तुतमिश। अब देखो आता तो एक्चुअली में पहले आराम शाह है। अब ये कंफर्म नहीं है कि आराम शाह जो था ये अपना कुतुबुद्दीन ऐबक का बेटा था या उसका कोई स्लेव था कि कौन था, ठीक है, या भाई था, या कुछ नहीं पता इसके बारे में। लेकिन इतना पता है एक्चुअली में ये कहीं हमें नोटिफाइड नहीं मिलता एक तरह से, लेकिन इतना पता है कि आराम शाह ने कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद छः महीने तक गद्दी संभाली, लेकिन कोई भी उसके रूल से खुश नहीं था, एक वीक रूलर था वो। और रूलर में देखिए दमखम होना चाहिए, उसे पता होना चाहिए, स्ट्रिक्टनेस होनी चाहिए, तभी वो चलेगा, नहीं तो हल्का फुल्का रूलर ऐशो आराम करने वाला कहाँ चल पाता है। तो इल्तुतमिश देखता है भैया, ये भी <clears throat> उसका एक स्लेव ही होता है अपना कुतुबुद्दीन ऐबक का। ये देखते हैं कि भैया ये क्या नौटंकी चल रही है, ये आता है आराम शाह के साथ लड़ता है और आराम शाह को कत्ल कर देता है, डिफीट कर देता है। और 1211 के अंदर देखो, 1210 में किसकी मृत्यु हो गई है? कुतुबुद्दीन ऐबक की। छः महीने तक 1210 के अंदर ही कौन बना रहता है? आपका आराम शाह। लेकिन 1211 पे कौन बन जाता है? इल्तुतमिश। 1211 से 1235 एडी तक, ठीक है, लगभग आप मान लीजिए कितने 24 साल हो गए। तो 24 साल तक ये राज करता है और इसी को रियल फाउंडर ऑफ दिल्ली सल्तनत बोला जाएगा। और इसने सुल्तान की जो टाइटल है वो लिया, तो फर्स्ट सुल्तान इसी को बोला जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, इसी को हम बोलेंगे फर्स्ट सुल्तान ऑफ दिल्ली सल्तनत। अब आप इस चीज़ को यहाँ से भी सीख सकते हैं कि क्यों इसको फर्स्ट सुल्तान बोला जा रहा है। आप देखिए कि इसने क्या किया है, कैपिटल दिल्ली को बनाया है, ठीक है भाई। इसने जब दिल्ली को कैपिटल बना लिया, जबकि आप देखिए कि पहले वाले लोग क्या कर रहे थे, या काबुल में लाहौर में इनको कैपिटल बना रहे थे, बट इसने सोचा कि भैया जब हमें आगे राज करना है तो सीधा दिल्ली को कैपिटल बनाता हूँ, इतनी दूर जहाँ पे तो सब कुछ स्टेबल ही है, यहाँ तो कोई लफड़ा ही नहीं था। तो वो सीधा दिल्ली के अंदर आके यहीं पे बस जाता है और इसी को कैपिटल बनाता है और यहीं से सब कुछ करता है, सारा कुछ ऑपरेट करता है। और देखिए जिसने भी दिल्ली पे राज किया उसने पूरे हिंदुस्तान पे राज कर लिया।
यहाँ पे बेशुमार दौलत होती थी, बेशुमार अय्याशी थी, सब कुछ था यहाँ दिल्ली के तख्त पे। और जिसने भी राज किया, देखिए आज की डेट में भी कहाँ से राज हो रहा है, दिल्ली के ऊपर से ही राज हो रहा है, ठीक है भाई। और दूसरा क्या किसने काम किया, इसको पता था कि भैया मेरा ध्यान रखने के लिए भी कोई चाहिए, अब मैं रूल तो कर रहा हूँ पर मेरे मेरे ऊपर भी हमला हो सकता है। तो इसने क्या किया, चहलगनी बना दी, यानी कि चालीसा बना दिया। चालीस काबिल व्यक्ति इसने ढूंढे और एक से बढ़ के एक लड़ाके और जासूस, उनके अंदर मतलब अलग अलग टाइप की चीज़ें थी, अलग अलग गुण थे। तो जैसे अकबर के नवरत्न हो गए वैसे इसके थे, ये चालीस रत्न थे। तो ये लोग देखते रहते थे, जासूसी करते रहते थे कि भैया कोई सुल्तान के खिलाफ तो नहीं जा रहा है, कोई मार तो नहीं रहा है सुल्तान के लिए, कोई प्लान तो नहीं ऐसा कर रहा है, ठीक है। वो सब इनका काम था, सुल्तान की हिफाजत करना। आगे चल के देखें कि यही लोग गंद मचा देंगे, ठीक है। अब इसके बाद एक और चीज़ है कि कुतुब मीनार का जो निर्माण है, मैंने आपको बताया था कि इल्तुतमिश ने कंप्लीट कराया था। ऊपर की तीन मंजिल रह गई थी जो कि इल्तुतमिश ने कंप्लीट कराई, ठीक है भाई। इसके बाद इसने इक्ता सिस्टम लॉन्च किया। इक्ता सिस्टम के अंदर क्या था कि आप देखिए कि जो ज़मीन थी जैसे उसको अलग अलग भागों में बांटा गया। तो पहले जो एक भाग था ये किसान क्या होगा, ये दूसरा भाग गरीबों के वेलफेयर के लिए होगा, ऐसे तीसरा मतलब अलग अलग टाइप के लिए इन्होंने बांट दिया कि तीसरा जैसे आर्मी के लिए होगा, ऐसे ऐसे करके जो एक भाग था लगभग आप कहिए कि एक वन फिफ्थ भाग, या या फिर कहें कि आप बीस परसेंट भाग, ठीक है, ट्वेंटी परसेंट भाग था जो आ, ये किसके लिए था यार, मतलब ऐसे ही था यार, यही सब चीज़ों के लिए था, ठीक है। गरीबों के लिए वेलफेयर हो गया, आर्मी के लिए हो गया। तो हाँ, एक बीस परसेंट था सीधा सुल्तान के खाते में जाएगा, सुल्तान के ख़जाने में जाएगा, ठीक है, बीस परसेंट। तो ये जितनी भी ज़मीनें थी सबका इतना इतना शेयर ऐसे ऐसे बांटा जा रहा था, ठीक है। तो इसको बोलते थे इक्ता सिस्टम, और जो इस चीज़ का हिसाब किताब रखेगा उसको बोलते थे इक्तेदार, ठीक है भाई, एक पोस्ट थी इक्तेदार। अब देखिए मंगोल जब भी आते थे चीन के यूं करने वाले, है ना, तो उनको कोई नहीं हरा पाता था, वो बहुत बर्बर होते थे, उनका काम था लूटपाट करना, रेप करना, ये सब काम करते थे आके। लेकिन यही एक ऐसा रूलर है जिसने उनको हराया। एक्चुअली में हुआ क्या कि नासिर उद्दीन क्वाचा, इसका एक जनरल हुआ उस टाइम पे, ये क्यों डबल लगा दिया, चलो कोई नहीं, ठीक है, जनरल हुआ है उस टाइम पे। ये मुल्तान का जनरल था और एक नदी पार करनी पड़ती थी, आई थिंक इंडस रिवर थी मेरे हिसाब से। तो वो इंडस रिवर को पार करके मंगोल इनके ऊपर अटैक करने आए थे मुल्तान वालों के, लेकिन ये बंदा थोड़ा सा तेज़ निकला और काबिल रूलर था, तो इसने क्या सोचा कि भैया अभी नदी क्रॉस करके आए, थके हारे होंगे तो ठोक डालो इनको अभी। तो उस टाइम इसने उनको संभलने का मौका नहीं दिया और वहाँ पे जाके युद्ध छेड़ दिया। तो बहुत सारे मंगोलों को उसी टाइम वापसी करनी पड़ी, तो वापस हो लिए मंगोल। तो इस हिसाब से क्या हो गया, कि इन्होंने हरा दिया। अब हराया तो इसने था, लेकिन क्योंकि ये किसके छत्र के नीचे था, किस राजा के नीचे था, इल्तुतमिश के नीचे, तो फिर क्रेडिट किसको जाएगा, इल्तुतमिश हो जाएगा। ऐसा ही होता था, जो राजा है वही क्रेडिट लेगा। अगर सब हार गए तो राजा क्रेडिट की राजा हारा, राजा की वजह से हारा, अगर सब कुछ ठीक चल रहा है तो राजा की वजह से जीत रहे हो। ठीक है भाई। इसके बाद दो तरह के कॉइन्स ये इंट्रोड्यूस करता है, एक होता है टंका जो सिल्वर कॉइन है और दूसरा जीतल जिसको हम कॉपर कॉइन कह सकते हैं। और 1233 में आप देखिए कि इसने क्या किया, सुल्तानगढ़ी की स्थापना की कुतुब कॉम्प्लेक्स के अंदर। इसका बड़ा बेटा जो था वो मर गया था तो उसकी याद में इसने ये बनाया। अब इसका एक दूसरा बेटा भी था, ये अलग था, ठीक है, ये था रुकनुद्दीन फिरोज और बेटी का नाम था रजिया सुल्तान। अब रुकनुद्दीन इसके मरने के बाद क्या हुआ, 1235 में भैया लुढ़क लिए, तो अब इसके बाद क्या था, रुकनुद्दीन फिरोज जो है वो गद्दी पे बैठता है, लेकिन इसके अंदर अभी बचपना होता है तो ये ऊट पटांग से डिसीजन लेता रहता है और ये इतने अच्छे से हैंडल नहीं कर पाता है। और देखिए जब भी कोई बादशाह अच्छे से हैंडल नहीं कर पाएगा तो उसको रिप्लेस करने के लिए दूसरा कोई ना कोई आ जाएगा और उसका कत्ल करके उसको रिप्लेस करके खुद वहाँ पे बैठ जाएगा। यही उस टाइम पे सियासत थी, यही तरीका था और ये आम तरीका था, इसको कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं माना जाता, ये होता था, नॉर्मल था ये, ठीक है, कोई डेमोक्रेसी नहीं थी वैसी। तो इन नटशेल फिर इनकी जो बेटी होती है रजिया सुल्तान, इनके अंदर एक कमांडर वाले एक बादशाह वाले सारे गुण होते हैं, तो ये बोलती हैं कि भैया तुम तो नाम खराब कर रहे हो, तुम रहने दो, तुमसे ना हो पाएगा, हमें बैठने दो सिंहासन पे। तो ये इतना फ्रस्ट्रेट हो चुका होता है रोज रोज इसके ताने सुन के, तो बोलता है कि तुम ही बैठ जाओ सिंहासन पे और उसके बाद रूल करके दिखाओ कि तुम क्या बेटर कर सकती हो। ठीक है भाई, इसको कॉपी में उतारो। अब हम करेंगे रजिया सुल्तान के बारे में। अब देखिए, अब नई शासक आती है रजिया सुल्तान 1236 से 1240 एडी तक, यानी कि चार एक साल ही इसको शासन करने दिया जाता है। और कमाल की बात यह है कि पहली और आखिरी मुस्लिम रूलर रही है ये पूरे भारत के अंदर, ठीक है, क्योंकि औरतों को राज नहीं करने दिया जाता था मुस्लिम्स के अंदर, ये बात आम थी। उसके बहुत सारे कारण भी थे, वो अभी आपको देखने को मिलेगा कि क्यों ये ज़्यादा राज नहीं कर पाई। हालांकि इसने जिस तरह की उस टाइम पे परिस्थितियाँ थी, औरत होने के बावजूद, इतने रिटेलिएशन के बावजूद, इतने डिस्क्रिमिनेशन के बावजूद इसने बहुत अच्छे से संभाला था। और ये होती तो बेटर रहता, लेकिन अभी क्या क्या होता है इसके साथ वो देखते हैं। इसका हस्बैंड होता है अल्तुनिया, ये रूलर होता है बठिंडा का, और इसका कमांडर होता है जमाल उद्दीन याकूत, ठीक है। अब इसने क्या किया, इसने आके she didn't accept पर्दा सिस्टम, क्योंकि आपको पता है कि हिजाब रखना होता, पर्दा रखना होता औरतों को, इसने वो सब चीज़ें छोड़ दी। ये सीधा आती थी, जैसे मर्द आते हैं वैसी शरेआम आती थी बादशाह के तौर पे, है ना। और she opt कुबा एंड कुला, कुबा होता था ब्लेजर और कुला होता था कैप, जैसे वो बादशाह नहीं डालते थे वो ब्लेजर सा डालते थे यूं उसका, है ना, और फिर सर पे हैट रखते थे, तो वो काम इसने भी शुरू कर दिया। तो ये सब चीज़ें जो थी उस टाइम के मुस्लिम्स को पसंद नहीं आ रही थी और कोई भी इसको सपोर्ट नहीं कर रहा था। और उसके बाद इसमें पूरी जगह में सिर्फ इसका ये कमांडर ही था जो इसके लिए वफादार था, बाकी सब लोग इसके अगेंस्ट थे। तो फिर इन लोगों को और कहने का मौका मिल गया कि इसके इसके साथ ख़राब रिलेशंस हैं, ये है वो है। तो इन नटशेल इसको पूरे का पूरा इन्होंने डिटीरियोरेट कर दिया। और एंड में फिर क्या होता है, एंड में होता है कि <clears throat> चार साल के बाद इसको भागना पड़ता है अपने कमांडर के साथ, क्योंकि ये लोग बिल्कुल इसके पीछे इसको मारने के लिए दौड़ पड़ते हैं, और रुकनुद्दीन फिरोज़ और अल्तुनिया दोनों मिलके, ठीक है। रुकनुद्दीन फिरोज़ कौन है? इसका भाई है। तो एंड में आठ साल के बाद फिर वो इन दोनों को ढूंढ के दोनों को मौत के घाट उतार देते हैं, ठीक है भाई। तो कहा जाता है कि उसके पीछे अल्तुनिया का और उसके भाई, मतलब इसके भाई रुकनुद्दीन फिरोज़ का, रज़िया के भाई रुकनुद्दीन फिरोज़ का हाथ था। और ये अपने टाइम में क्या करती है, तीन कॉइन्स लॉन्च करती है। पहले पे लिखती है इल्तुतमिश की बेटी, दूसरे पे न्याय की रानी, तीसरे पे दिल्ली सल्तनत की महारानी, ठीक है। तो यहीं से पता लगता है कि इल्तुतमिश को ये बहुत चाहती थी। ये यहाँ तक का जो काम है, ठीक है, ये रज़िया सुल्तान का है। अब क्या होता है, जैसे ही रज़िया सुल्तान हटती है, बारह सौ देखिए चालीस पे वो हट रही है, तो बारह सौ चालीस से लेके पैंसठ तक, अब यहाँ पे क्या खेल होता है, बारह सौ चालीस से पैंसठ तक ये रुकनुद्दीन फिरोज़ और अल्तुनिया जैसे लोगों को भी नहीं रहने देते, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि ये तीन बादशाह आते हैं, ये तीन सुल्तान बनते हैं, और ये तीन सुल्तान कुछ नहीं करते, सारा दिन ऐशो आराम अय्याशी, और लोगों से लेते हैं ऊट पटांग टैक्स और मज़े मारते हैं जितना हो सकता है। और ये तीन सुल्तान कौन से होते हैं? ये होते हैं उसी चहलगानी के, उसी चालीसा के सदस्य, ठीक है, जिस चालीसा को बनाया था इल्तुतमिश ने अपनी सेफ्टी के लिए। और अब ना इल्तुतमिश ना उसकी बेटी, तो अब रुकनुद्दीन फिरोज़ को तो कोई समझता ही क्या था, और अल्तुनिया तो बठिंडा वाला था। तो भैया यहाँ पे इन्होंने कर लिया अपना हल्ला बोल। अब आप देखिए कि पहले मोइजुद्दीन बैरम शाह बनता है बारह सौ चालीस से बयालीस में। ये तीनों का नाम याद रखने की कोई खास ज़रूरत नहीं है, इन्होंने घंटा कुछ नहीं किया तो इन पर सवाल कभी आएगा ही नहीं, ठीक है। ये सिर्फ आपको समझाने के लिए लिख दिए तीन नाम। ये बारह सौ चालीस से बयालीस में बनता है, लेकिन इसका कत्ल कौन कर देता? अलाउद्दीन मसूद। ये बारह सौ बयालीस से छियालीस में ये बनता है। फिर इस अलाउद्दीन मसूद का कत्ल कौन करता है? नासिरुद्दीन महमूद। फिर ये बारह सौ छियालीस से बारह सौ पैंसठ तक, यानी कि ज़्यादा टाइम यही रहा है शोराम करने वाला बंदा नासिरुद्दीन महमूद। पहले वाले ने दो साल ऐश की, दूसरे वाले ने चार साल की, और इसने देखी कितने की, पचास तो पंद्रह और चार उन्नीस साल इसने ऐश मारी, ठीक है। लेकिन अब इसकी ऐश को ख़त्म कौन करता है? ये तीनों चहलगानी के सदस्य होते हैं। कौन ख़त्म करता है? आकर गयासुद्दीन बलबन। ये भी चहलगानी का सदस्य होता है, लेकिन ये जो बंदा है, अब जैसे रज़िया ने बहुत अच्छे से संभाला था, तो रज़िया के बाद अगर किसी ने अच्छे से संभाला है तो इसी ने संभाला है। ये एक टैलेंटेड बंदा, इसको आप कह सकते हो, गयासुद्दीन बलबन। और इसके सामने बहुत चैलेंजेस आते हैं जिसके बारे में अभी डिस्कस करेंगे। तो ये था रज़िया सुल्तान का पीरियड। अब बात करते हैं <clears throat> कि गयासुद्दीन बलबन ने क्या किया। देखिए गयासुद्दीन बलबन जब आता है बारह सौ पैंसठ से सतासी के अंदर आता है, और उस टाइम पे इसको बहुत सारे चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं। सबसे पहले तो इसको खुद को सिक्योर करना होता है, क्योंकि ये देख रहा होता है कि भैया चहलगनी का फिर कोई सरदार आता है तो बादशाह को मार देता है, खुद सरदार बन जाता है, खुद बादशाह बन जाता है। तो ये क्या करता है, एक महीने के अंदर अंदर सारी चहलगनी को मरवा देता है, ठीक है। दूसरा इसके लिए सामने दिक्कत आ रही होती है कि भैया जैसे ये बाहर जाते कोई पहचानता ही नहीं होता कि ये कौन है, बादशाह को कोई खौफ ही नहीं है किसी को। लोग बोलते हैं अच्छा बादशाह आ रहा है तो हम क्या करें, क्योंकि पिछले तीन बादशाहों ने कुछ किया ही नहीं बीस पच्चीस सालों के अंदर, और ना वो गए पब्लिक में, बस अय्याशी लुटा रहे थे, मज़े मार रहे थे, ठीक है। तो इस वजह से इसको बहुत ज़्यादा ये दिक्कत आ रही थी कि जब खौफ नहीं होगा तो फिर राज किस पे करेंगे। तो इसने अपने वहाँ पे पर्शियन कल्चर को इंट्रोड्यूस कर दिया, क्योंकि लोग पर्शियन कल्चर से बहुत ज़्यादा डरते थे। ये मोहम्मद बिन कासिम वाली चीज़ है, ठीक है। तो तब से लोगों के दिमाग में खौफ था उस चीज़ का। दूसरा इसने इंट्रोड्यूस किया नौरोज़ फेस्टिवल या नौरोज़ कल्चर, ये पर्शियन फेस्टिवल था, ठीक है। एक सीधा सीधे सवाल हैं जो मैंने लिखे हुए हैं, ये आएंगे पक्का अगर आना होगा तो। तीसरा इसने लॉन्च किया सजदा और पैबोस सिस्टम। सजदा होता है लेट के प्रणाम, कि कोई भी बादशाह से मिलने आएगा तो लेट के प्रणाम करेगा और उससे बात करनी है तो उसके पैरों को पहले चूमेगा। और लास्ट में ही opted the blood and iron way, यानी कि एक तरह से तलवार और खून की नीति इसने अपनाई थी, ठीक है भाई। तो ये था सारे के सारा बलबन के बारे में। अब होता क्या है कि इसके बाद दो शासक और आते हैं जो दो एक साल के अंदर ही निपट लेते हैं। क्यों? क्योंकि बलबन के बाद क्या होता है, बारह सौ सत्तासी के बाद, ठीक है, बारह सौ नब्बे तक, ट्वेल्व हंड्रेड नाइन्टी तक, जैसे सत्तासी से नाइन्टी तक, उस टाइम पे कौन, मंगोल्स आक्रमण करते रहते हैं, मंगोल्स इन्वेजन, ठीक है। तो ये आते हैं दिल्ली को बर्बाद करके चले जाते हैं, फिर आते हैं दिल्ली को बर्बाद करके चले जाते हैं। तो मतलब कि कोई बादशाह टिक ही नहीं पाता है, दो बादशाह निपट लेते हैं इतने से समय में। तो कहने का मतलब है कि जैसे ही ये होता है तो उसके साथ ही स्लेव डायनेस्टी खत्म हो जाती है। यहाँ पे लिख लेना बारह सौ नब्बे के आसपास स्लेव डायनेस्टी ओवर, ठीक है भाई। अब इन पे मंगोलों पे नकेल कसने के लिए आएंगे खिलजी, ठीक है। और खिलजियों में भी जो मेन बंदा आएगा अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, वही जिसका पद्मावती में जिक्र है। तो वो उसने बहुत सारी नई चीज़ें इंट्रोड्यूस की थी, जिसकी वजह से उसे most effective sultan of Delhi सल्तनत बोला जाता है। कभी भी सवाल आए तो अलाउद्दीन खिलजी है, ठीक है भाई। तो ये सारे का सारा हमारा हो गया स्लेव डायनेस्टी के ऊपर, और सारे का सारा स्लेव डायनेस्टी यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो अब देखिए अब कौन सी डायनेस्टी शुरू हो जाएगी, अब खिलजी डायनेस्टी शुरू हो जाएगी, ठीक है भाई। अब देखो कि मामलुक डायनेस्टी तो निपट ली, जितनी भी इससे पहले डायनेस्टी आई सब निपट ली। अब ये जो डायनेस्टी है इसको हम बोलते हैं सबसे ज़्यादा इफेक्टिव डायनेस्टी, ठीक है। अब वो क्यों बोला जाता है अभी आपको समझ आएगा। देखिए बारह सौ नब्बे से बारह तेरह सौ बीस एडी तक की ये चल रही थी नौटंकी, और फाउंडर इसके थे जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। अब इसके बारे में आपको थोड़ा थोड़ा अंदाजा भी होगा क्योंकि आपने मूवी देखी होगी पद्मावत, तो उसके अंदर भी है, ठीक है। बारह सौ नब्बे से छियानवे में, यानी कि लगभग छः साल का राज करके जाता है जलालुद्दीन फिरोज, और इसी का भतीजा होता है अलाउद्दीन खिलजी, जिसको कि हम most effective sultan of Delhi सल्तनत बोलते हैं, क्योंकि इसने बहुत सारी चीज़ें लॉन्च की। अभी तक क्या था ना, ये ये लोग क्या कर रहे थे, सिर्फ राज कर रहे थे, इनको कोई मतलब नहीं था। ये आप देखिए जैसे इल्तुतमिश था, इल्तुतमिश ने आके क्या किया, उसको रियल फाउंडर क्यों कहा जाता है? उसने आके सुधार किए, कई सारी चीजें अडॉप्ट की, ठीक है। ऐसे ही आप देखिए कि यहाँ पे खिलजी डायनेस्टी में अब पूरी दिल्ली सल्तनत के अंदर सबसे इफेक्टिव रहा, क्योंकि इसने आते ही बहुत सारे चेंजेस किए और वो चेंजेस सच में हेल्पफुल रहे। इसको पता था कि प्रैक्टिकली कैसे उन चीज़ों को हैंडल करना है। अब आप देखिए इसको अलेक्जेंडर सेकंड भी कहा जाता है क्योंकि इसने आठ युद्ध लड़े थे और आठ के आठ जीते। ओके, हालांकि आपको देखेंगे कभी ध्यान से तो बाजीराव वन, ये भी मूवी आपने देखी होगी, ये भी उसी की है, रणवीर सिंह की। तो इसने जो है थर्टी नाइन बैटल जीते थे सत्रह सौ बीस से चालीस में। तो दोनों का पीरियड सेम रहा है, लेकिन आप देखिए पीरियड इन द सेंस की ईयर्स बीस साल इसके हैं लगभग ही उसके हैं, उसके कितने हो गए, सोलह साल हो गए ना, ठीक है, क्योंकि बारह सौ छियानवे से हाँ बीस ही इसके हो गए, हाँ ठीक है। तो मतलब कहने का मतलब टेन्योर सेम है, लेकिन उसने सिर्फ आठ जीते और इन्होंने थर्टी नाइन जीते, हालांकि इनको कोई उपाधि नहीं दी गई थी। अब आप देखिए कि ये अलेक्जेंडर सेकंड या फिर कहें कि सिकंदर सानी के नाम से भी इसको जाना जाता था। ये सभी सवाल हैं जो मैंने लिखे हुए हैं, ऐसे मजे के लिए मत सोच लेना कि ये है मजे के लिए, मजे के लिए स्टोरी चल रही है साइड में, ठीक है, स्टोरी आपको सुना रहा हूँ, लेकिन ये सवाल एक भी मिस नहीं होना चाहिए। यहाँ पे जो चीज़ें लिख दी वो दिमाग में छप जानी चाहिए, क्योंकि इससे सीधा सवाल आने के चांसेस रहेंगे और बाद में बोलोगे कि अरे सर हमने तो याद नहीं किया ये वो, फिर कोई फायदा नहीं। अब इसका असली नाम क्या था? अली गुरशास्प। दस बार ये पेपर के अंदर पूछा जा चुका है कि भैया अली गुरशास्प किसका नाम था, तो वो अलाउद्दीन खिलजी का नाम था। मोस्ट इफेक्टिव सुल्तान पूरी दिल्ली सल्तनत का। मैं मुगलिया की बात नहीं कर रहा हूँ, मुगलिया सल्तनत की बात कहाँ से कर लूंगा, मुगलिया सल्तनत अलग है, दिल्ली सल्तनत अलग है। तो मोस्ट इफेक्टिव सुल्तान था ये। और रियल फाउंडर कौन था? इल्तुतमिश। फाउंडर कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक। पहला सुल्तान कौन था? इल्तुतमिश। आराम शाह को नहीं बोलोगे, वो तो नौटंकी था, ऐसे ही था वो। और कुतुबुद्दीन ऐबक जो था वो भी सुल्तान नहीं, उसने सुल्तान की उपाधि ली नहीं थी, सिपा सालार की ली थी या मलिक की ली थी या लखबख्श की ली थी। तो आप देखिए ऐसे आपको याद होनी चाहिए चीज़ें, कनेक्टिविटी होनी चाहिए आपके दिमाग में, जैसे मैं बता रहा हूँ आपको। अच्छा, इसने रिफॉर्म लेके आई ये आर्मी के अंदर, ये सबसे बड़ी बात थी। एक तो ये आर्मी के अंदर जो रिफॉर्म लाया और दूसरा ये दाग एंड हुलिया सिस्टम। देखो दाग एंड हुलिया में क्या होता था, ये अपने घोड़ों के ऊपर स्टैंप लगाते थे। अब स्टैंप कैसी होती थी, जला देते थे उसकी स्किन को घोड़े की को, तो और वो कुछ इस तरह की स्टैंप होती थी कि मतलब ऐसे जला दिया तो इन्हीं का निशान बन जाता था, एक पर्टिकुलर निशान, तो उससे पता लग जाता है कि भैया ये घोड़े तो हमारे हैं। तो सीधा सीधा बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाता था इनके लिए। और दूसरा ये कि इनको सिकंदर सानी इसलिए बोला जाता था, ये सिकंदर की टैक्टिक्स से लड़ते थे। जैसे सपोज कीजिए कि सौ घोड़े अगर आपको चाहिए हैं युद्ध के अंदर, ठीक है, सौ सैनिक है मान लो, सौ के सौ घोड़े पे बैठे हैं, तो पचास घोड़ों को रिजर्व में रखते थे ताकि कि कोई भी बंदा गिरे या किसी का घोड़ा जख्मी हो तो दूसरे को मतलब तुरंत एक घोड़ा उसको मुहैया करा दिया जाए। तो इससे क्या होता था, क्योंकि आप देखिए कि युद्ध के अंदर अगर आप घोड़े से नीचे हो, आपके पास घोड़ा ही नहीं है, तो आपकी इफेक्टिविटी कम कम हो जाएगी, समझ गए इस चीज़ को। तो आप घोड़े पे होगे तो आप गोल गोल घूम सकते हो, कहीं भी जा सकते हो, भाग भी सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, मतलब एक प्लेस से दूसरे में कनेक्टिविटी रहेगी। घोड़ा नहीं होगा तो दिक्कत हो जाएगी, तो वो बंदा फिर मर ही जाता था एट द एंड, ऐसे होता था।
अब क्या था, एक और चीज़ इसने की, इसने यूनिफॉर्म बना दी सारी की सारी आर्मी की। तो ये सारे सुधार तो उसने आर्मी में किए। यूनिफॉर्म से क्या होगा कि आपको पता लग जाएगा कि भैया ये तो हमारी आर्मी है। पहले वाले नौटंकी कर रहे थे, बस ऐसी राज करने के लिए थे वो, उनको कोई भी मार धाड़ करके निकल लेता था। और ये देखिए कि अब एलेक्स इसने अलाउद्दीन ने भी इसको मारा ही है, वो बाद में बात करते हैं कि क्या है, पहले सुधारों की बात कर लेते हैं थोड़ी थोड़ी। तो इसमें क्या था, आर्मी को ये सब चीज़ें कर दी, मिलिट्री को स्ट्रांग बना रहा है। उसके बाद इसने क्या किया, ओपन रिक्रूटमेंट की कि भैया जो ज़बरदस्त बंदे हैं इनका पूरा टेस्ट उस्ट लेके फिर इनको रिक्रूट किया जाएगा। ऐसे नहीं है कि भैया कोई किसान है तो उसको भी ले लिया, कोई पंडित है तो उसको भी युद्ध के लिए बुला लिया। पहले ऐसे ही होता था, ठीक है, बस वो हथियार खोल देते थे और भैया युद्ध है चलो, हर घर से बंदा आएगा और युद्ध लड़ने जाएगा। तो उनको कोई ट्रेनिंग ही नहीं थी, कुछ भी नहीं था, तो उसका कोई मतलब नहीं था। तो इसने क्या किया, रिक्रूटमेंट की, फिर उनकी प्रॉपर ट्रेनिंग की और अच्छे खासे लड़ाके बनाए, तो तभी ये युद्ध जीतता गया। तो इसने ये क्या किया, मिलिट्री में रिफॉर्म लाया। और उसके बाद इसने बोला कि ये लोग अब खेती नहीं करेंगे, व्यापार नहीं करेंगे, ये लोग हमारे साथ ही रहेंगे, ये हमारी आर्मी का हिस्सा है और इनको सैलरी हम देंगे। तो इसने सैलरी देनी शुरू कर दी इनको। और इसी के साथ इसने बिस्वा सिस्टम लॉन्च किया। ये भी ज़मीन वाला ही एक सिस्टम था, ज़मीन की इकाई थी। जैसे आप देखिए कि उसने इक्ता सिस्टम इल्तुतमिश ने लॉन्च किया, इसने बिस्वा सिस्टम किया। तो सीधा सीधा सवाल आता है, ये पेपर में कई बार आ चुका है कि बिस्वा सिस्टम किसने लॉन्च किया, अलाउद्दीन खिलजी ने। और ये ज़मीन की एक इकाई थी। अब देखिए दाग एंड हुलिया का मैंने आपको बताई दिया, वो स्टैंप लगाते थे घोड़े पे। और इंट्रोड्यूस्ड मार्केट कंट्रोल सिस्टम, देखो इसने भी क्या किया कि पहले क्या होता था कि बादशाह आते थे, भैया हर साल कोई कितना टैक्स ले रहा है, कोई कितना ले रहा है, टैक्स लेने के बाद फिर उसके ऊपर सर टैक्स ले लेते थे, सर चार्ज लगा देते थे, ऐसे ही मतलब बेहिसाबा टैक्स लेते थे। लेकिन इसने क्या किया, मार्केट को कंट्रोल करने के लिए इसने बोला कि आप जितना भी कमा रहे हो उसका पचास परसेंट आप हमें दोगे, बात ही खत्म। यानी कि आप व्यापार कर रहे हो, आपका जो प्रॉफिट होगा उसका फिफ्टी परसेंट हमारा, फिफ्टी परसेंट आपका। तो उसके लिए इसने क्या किया, आगे बंदे रखे जो रेवेन्यू को मतलब कि क्या करेंगे, मैनेज करेंगे। जैसे आज की डेट में होता है रेवेन्यू ऑफिसर्स हम रखते हैं, गवर्नमेंट ऐसी इसने रखे, तो वो पूरा मेंटेन करते थे कि कोई बंदा झूठ तो नहीं बोल रहा है, इसको कितना सच में प्रॉफिट हो रहा है, वो बुक्स जो भी मेंटेन होती थी, जो भी होता था उस टाइम पे, ठीक है। तो इस हिसाब से इसके बाद सीधा सीधा पैसा आता था, ठीक है। इसने फिक्स कर दिया था कि पचास परसेंट से ज़्यादा किसी से टैक्स नहीं लिया जाएगा, बात ही ख़त्म। और ये हो गया मार्केट कंट्रोल हो गया, ठीक है। इसने क्या किया था, एक इसने गुलाम खरीदा था मलिक गफूर, जो कि हिंदू था, उसका असली नाम क्या था, मलिक मनी। ये राजस्थान से इसने खरीदा था हजार दिनार देके, और इसी का नाम हजार दिनारी भी रखा गया है, ठीक है भाई।
अब देखो आप यहाँ पे एक और चीज़ है कि इसने, चलो इस पर बाद में आते हैं। आप देखिए ये ये बैटल हैं इसके, मलिक आ, मलिक कपूर कह रहा हूँ, इसके अलाउद्दीन खिलजी के, ठीक है, ये सारे के सारे बैटल हैं। अब ये जो मालवा का बैटल है, आप देखिए अभी ये बना नहीं है राजा, आप देखो बारह सौ छियानवे में बनता है। और मैंने क्या बोला कि फिरोज फिरोज खिलजी का ये भतीजा है, तो अपने चाचा के साथ रहता होता है और इसको उम्मीद होती है कि चाचा ही इसको बनाएगा, लेकिन अभी इसको प्रूव भी करना है खुद को। तो अब देखिए कि ये जब लोग यहाँ लाहौर में आते हैं, यहाँ पे राज करते हैं, उसके बाद जब ये दिल्ली में आना होता है तो देखते हैं कि दिल्ली के हालात तो ख़राब है, मंगोल बैठे हुए हैं वहाँ पे, गंद मचा रहे हैं मंगोल। तभी तो पिछली वाली डायनेस्टी जो स्लेव डायनेस्टी है वो ख़त्म हुई थी मंगोलों की वजह से ही। तो यहाँ पे फंस जाते हैं कि अब इस इसके तो हौसले ख़त्म हो जाता है कि भैया हम तो आगे जाएंगे नहीं, मारे जाएंगे, दम तो होता नहीं है। लेकिन अब करतब दिखाने का समय आता है अलाउद्दीन खिलजी का। अलाउद्दीन खिलजी बोलता है कि आप यहाँ आराम करो, ये जंग मैं फतेह करके आऊँगा। और मंगोलों से सब डरते थे, बहुत निर्दयी होते थे मंगोल। तो हालांकि इल्तुतमिश के समय में इल्तुतमिश जीता है, लेकिन फिर भी वहाँ पे अलग फैक्टर रहे हैं, यहाँ पे तो ऑलरेडी स्टेबल है इस वक्त मंगोल, ठीक है, तो डरते होते हैं सारे। तो यहाँ पे अलाउद्दीन खिलजी आता है इनको हराने, इसी को कहते हैं मालवा का बैटल। इनको हरा देता है, मंगोलों को उखाड़ फेंकता है यहाँ से, लेकिन यहाँ पे राज नहीं करता, वापस चला जाता है यहाँ से, ठीक है। और फिर जो इसके साथ ये होते हैं अपना फिरोज़ खिलजी और ये सारे, ये फिर यहाँ पे आप क्या कहते हैं दिल्ली में आते हैं। तो यहाँ पे अब इसको बहुत उम्मीद होती है कि मेरे चाचा जान बूढ़े हो चुके हैं तो अब मेरे को देंगे, गद्दी देंगे भैया, अब जीत के भी दिखा दिया इतना बड़ा जंग, लेकिन ये देते नहीं है, ठीक है। तो अब इसको बहुत खुंदक चढ़ती है कि भैया हद ही हो गई ये तो। उसके बाद फिर बारह सौ छियानवे में देवगिरी का बैटल करता है, तो इसको लगता है कि भैया अब तो देंगे, फिर नहीं देते। बोलता बहुत हुआ तुम्हारा बुढ़ऊ, तुमने बहुत राज कर लिया, तुम तो छोड़ने को तैयार नहीं हो, मतलब साथ में लेके जाओगे गद्दी। तो ये बुढ़ऊ को ही टपका देता है, फिरोज शाह खिलजी को वहीं कत्ल कर देता है। और उसके बाद फिर ये खुद बन जाता है राजा। और आप देखिए कि बारह सौ सत्तानवे में गुजरात का बैटल करता है ये, तेरह सौ एक में रणथंभौर का करता है। अब तेरह सौ तीन में देखिए चित्तौड़गढ़ का युद्ध लड़ता है, ये वही युद्ध है रानी पद्मिनी वाला, ठीक है भाई, जो आपको फिल्म में दिखाया गया है। तो कौन सा युद्ध है, तेरह सौ तीन में चित्तौड़गढ़ के अंदर लड़ता है, ध्यान रखना इस चीज़ को। और इसने कभी देखा नहीं था रानी पद्मिनी को, ये भी जो इतिहास बताता है। उसके बाद तेरह सौ पाँच में मैंने क्या बताया आपको, ये मालवा का बैटल फिर लड़ता है। पहले क्या था, ये लड़ लुड़ के इसने कुछ नहीं किया, वहाँ छोड़ दिया था ऐसे ही। बाद में फिर लड़के उसको अपने अंडर किया, क्योंकि अब इसकी भी स्ट्रेटजी यही थी कि यहाँ राज करना है, यहाँ से जाना नहीं है कहीं, और सभी जगह स्प्रेड करना है। और उसके बाद तेरह सौ आठ में सिवाना का बैटल, तेरह सौ ग्यारह में जलोर का बैटल, ठीक है, ये सारे के सारे बैटल इसने जीते हैं। और आप देखिए कि इसी के राज में इसी का बेटा होता है मोइजुद्दीन मुबारक, ठीक है। इसके मरने के बाद क्या होता है, मोइजुद्दीन मुबारक बन जाता है राजा, तीन चार साल तक वो राजा रहता है। तो उसी के राज में मलिक गफूर क्या करता है, साउथ तक खिलजियों का परचम लहरा देता है। अब मलिक गफूर भी बहुत तेज होता है, उस, उसको सिखाया इसी ने होता है खिल, अलाउद्दीन खिलजी ने, लेकिन वो भी बहुत शातिर होता है, ठीक है। वो इसको स्लो स्लो पॉइजन देता रहता है और वही इसको मारता है। और उसके बाद वो क्या करता है, जब उसको लगता है कि भैया मैं सारा हमने जीत लिया है, उसके बाद मौका देख के वो तीन घंटे तक टॉर्चर करता है, आंखें निकाल लेता है किसकी, मोइजुद्दीन मुबारक की, यानी कि अलाउद्दीन खिलजी के बेटे की, सिंहासन के ऊपर ही दिल्ली के। तो वहीं पे उसको तीन घंटे तक पूरा टॉर्चर करके उसको मार के फिर वहाँ पे ये मतलब अगला सुल्तान बन जाता है। और इसको 36 दिन का सुल्तान कहते हैं, क्योंकि ये 36 दिन के लिए सुल्तान बना, लेकिन 36 दिन में इसने वो कहर मचाया वहाँ पे कि कोई इसकी तरफ देख भी लेता था तो उसकी आंख निकाल लेता था, अपने ही दरबार में टॉर्चर कर रहा था, किसी का हाथ कटवा दिए, किसी की मुंडी कटवा दी, भैया इसके लिए तो बिल्कुल आम हो गया था ये, ठीक है। तो इससे इतना ज़्यादा परेशान हो गई थी जनता कि उसके बाद जनता तो छोड़ो, दरबारी ही इतने परेशान हो गए थे, तो उन्होंने कॉन्स्पिरेसी करके इसका काम तो करा दिया तमाम, ठीक है भाई। तो ये सारे का सारा क्या था आपका, खिलजियों का परचम था। और 1316 के अंदर तो ये तो अलाउद्दीन खिलजी का हो गया, ठीक है। तो 1320 के अंदर आप देखिए कि 16 में तो अलाउद्दीन खिलजी नहीं रहा था, तो अगले चार साल के अंदर एक तो मुइजुद्दीन मुबारक टपक लिया और फिर ये मलिक गफूर भी टपक लिया। तो अब खत्म खिलजी, अब जब है ही नहीं कोई वंशज ही नहीं है तो फिर अगला वंश आएगा, ठीक है भाई, अगली डायनेस्टी आएगी, समझ गए इस चीज़ को। तो ये सारे का सारा था खिलजी के बारे में, उतारो इसको कॉपी में। तो अब देखते हैं गाइस अलाउद्दीन खिलजी की कुछ डेवलपमेंट्स, क्योंकि बिल्डिंग्स के ऊपर भी सवाल अक्सर हमने देखा है पेपर के अंदर कि ये बिल्डिंग किसने बनाई, वो किसने बनाई, ये सब सवाल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और कुछ इसने और डेवलपमेंट की टैक्सेस के ऊपर, वो सीधा सीधा सवाल आ सकता है, मैंने सारा कुछ कवर करने की कोशिश की है, ठीक है। और अलाउद्दीन खिलजी पे हमेशा सवाल आया करते हैं, आप देख लेना, चाहे उठा के देख लेना, प्रीवियस ईयर को पता लग जाएगा। देखो एक इसने टैक्सेस का जो मैंने बताया था आपको अभी थोड़ी देर पहले, वो टैक्सेस का पूरा सिस्टम तो समझा दिया था पचास परसेंट वाला, कि पचास परसेंट ये बिजनेस टैक्स होता था, ठीक है, कि आप बिजनेस कर रहे हो तो पचास परसेंट हिस्सा गवर्नमेंट का। और एक इसने किया था लगान ऑन लैंड बेसिस, जो आपकी ज़मीन है उसके ऊपर भी लगान लगेगा, उस पर भी पैसा लगेगा भैया। और एक इंपॉर्टेंट था कि टैक्सेस इसने लॉन्च किए दो, एक घराई और एक चराई। तो घराई में क्या है कि अगर आपका घर है अपना <laughs> तो आपको हाउस टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है, कि आपका घर कैसे है भैया, झुग्गी में रह रहे हो तो अलग बात है, घर है तुम्हारे पास तुम्हें टैक्स देना है, तुम अमीर हो। दूसरा चराई, यानी कि अगर आपके पास पशु हैं तो आपको, देखो चारे से ही समझ आ रहा होगा तो ठीक है, तो चराई अगर आपके पास पशु हैं तो आपको फिर टैक्स देना पड़ेगा, क्योंकि आप उनसे कमाई कर रहे हैं बेसिकली, ठीक है। अभी कुछ ऐसा ही होगा कि हाउस टैक्स है एक तरह से, आप समझ लीजिए कि मान लो कि आपका अपना घर है, आपने रेंट पे दे रखा है, तो आप एक तरह से कमाई का सोर्स हो गया एक तरह से घर, चाहे आप रह रहे हैं चाहे कुछ भी है, अगर ज़्यादा लोग हैं घर में तो फिर ज़्यादा कमाई आती होगी, मतलब कुछ भी समझ लीजिए, इसने बस ये सोच के कर दिया। और ऐसे ही अगर आपके पास पशु हैं तो पशुओं का दूध बेच रहे हैं या जो भी कर रहे हैं, ठीक है, घी बेच रहे हैं, मक्खन बेच रहे हैं, तो उससे पैसे मिलेंगे, तो इसीलिए इसने एनिमल टैक्स भी लगा दिया।
ओके, अब देखिए इसने बिल्डिंग्स कौन कौन सी बनाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो इसने हौज़ खास बनाई, आप दिल्ली में जाएंगे तो आपको आप आज की डेट में भी दिखाई देता है ये। एक इसने चोर मीनार बनाया, चार मीनार नहीं है ये, ये चोर मीनार है। चोर मीनार में क्या है कि छोटे छोटे झरोखे हैं, छोटे छोटे से आप खिड़कियां मान लीजिए कि उससे क्या होता है कि अंदर से कोई बंदा बाहर ईजिली टारगेट कर सकता है किसी को भी मारने के लिए, लेकिन बाहर का बंदा कर नहीं पाएगा क्योंकि इतनी छोटे छोटे झरोखे हैं, छोटी छोटी खिड़कियां हैं, तो बाहर का बंदा कैसे कहाँ पे टारगेट करेगा, समझ गए इस चीज़ को। और ऐसे ही इसने एक न्यू टाउन बनाया जिसका नाम था सिरी, और सिरी फोर्ट बनाया, और फिर एंड में सिरी के अंदर ही अपनी कैपिटल बनाई, मतलब सिरी को ही अपनी कैपिटल किसने बनाया, अलाउद्दीन खिलजी ने बनाया। और फिर इसने अलाई मीनार बनाई, ये क्वेश्चन आ रखा है भाई, और अलाई दरवाज़ा, ये दोनों क्वेश्चन आ रखे हैं। तो ये किसने बनवाए, अलाउद्दीन खिलजी ने। और अला अलाई से याद आ जाएगा कि अलाउद्दीन है। फिर इसने एक मस्जिद बनाई थी जमियत खाना, जमायत खाना, ठीक है जी। ये सारे का सारा क्या हो गया, खिलजी के बारे में हो गया। उतार लो इसको कॉपी में। आओ अब देखते हैं टैक्सेशन सिस्टम की जो दिल्ली सल्तनत थी। देखो मैं मुगल सल्तनत नहीं बोल रहा हूँ, मैं बार बार बोल रहा हूँ ये दिल्ली सल्तनत चल रही है, लोग कंफ्यूज कर देते हैं अक्सर। तो दिल्ली सल्तनत के अंदर टैक्सेस किस प्रकार के होते थे और क्या क्या लिए जाते थे, क्योंकि अल्टीमेटली जो राजा था, सुल्तान था, उसको पैसे कहाँ से मिलेंगे, रेवेन्यू कहाँ से मिलेगा, टैक्सेस से मिलेगा। तो वो कैसे कैसे लेता था वो देखिए आप। आप देखो उशरफ होता था एक टैक्स, ये लिया जाता था सिर्फ मुस्लिम से पाँच से दस परसेंट, और ये इनकम टैक्स मान लो इसको एक तरह से, ठीक है। या फिर ये मान लो कि कोई आपने खेती की तो उससे आपने जो प्रोड्यूस किया उसका परसेंटेज होता था, ठीक है। ऐसी खराज होता था, ये एक बटा तीन से एक बटा दो होता था फ्रॉम नॉन मुस्लिम। अब देख के ऐसे लगता है कि भैया ये नॉन मुस्लिम से इतना कम क्यों ले रहा था, ध्यान देना ये one by three to one by two है, तो ये हिस्सा है, यानी कि वन बाई टू हो गया फिफ्टी परसेंट, और अगर मैथ्स के स्टूडेंट हो तो इतना तो पता ही होगा, इतना मैथ्स तो मैंने सिखाया आपको, और वन बाई थ्री हो गया thirty three point three three percent. इनसे पाँच से दस परसेंट ले रहे हैं, इनसे कोई राजा आता था वो तैंतीस परसेंट ले लेता था, कोई आता था वो पचास परसेंट ले लेता, तो ऐसा चलता रहता, वेरिएबल था ये, बट इतना ज़्यादा लेते थे आप देखिए। तो नॉन मुस्लिम्स को तो एक तरह से जीने नहीं दे रहे थे उस टाइम पे, क्योंकि वो इनकम भी करेगा तो अपना अगर आधी इनकम राजा को ही दे देगा तो फिर भैया कहाँ जाएगा वो। और सिर्फ आधी इनकम की बात नहीं थी, आगे भी सुनिए क्या था, इतने सारे टैक्स और भी थे उसको देने पड़ते। तो इन नटशेल जो बंदा कमाई कर रहा है उसके पास बेचारे के पास बीस एक परसेंट इनकम रह जाती थी। अगर मान लो कि उस टाइम पे आप एक लाख रुपए कमा रहे थे तो आपके पास बीस हज़ार रुपए रह जाएंगे, अस्सी हज़ार रुपए तो आपको डोनेट करने पड़ जाते हैं टैक्सेशन के अंदर, ठीक है भाई। तीसरा आता था खम्स टैक्स, कि अगर कोई व्यक्ति या फिर हम ये कहें कि कहीं ये राजा के साथ जा रहे हैं, ये लोग कहीं बाहर लूटपाट कर रहे हैं, ये नहीं कि अपने टेरिटरी में हो रही है, फिर तो ठोकेंगे उनको पकड़ के, है ना, फिर तो वो था सजा का प्रावधान। बाहर से लूटपाट करके आते हैं जब ये, जैसे राजा के साथ गए लोग बाहर से लूट के ले आए सोना बहुत सारा, बहुत सारे सिक्के, तो होता क्या था कि एक बटा पाँच माल तो रखता था बादशाह <laughs> ये भी देखिए कमाल की चीज़, और बाकी के जो सिक्के होते थे, बाकी का जो माल होता था वो अस्सी परसेंट जो माल होता था वो फिर इनमें सेना में बांट दिया जाता था। तो ये था।
अब ज़कात देखिए क्या होता है, ज़कात हो गया और एक जजिया हो गया। ये आगे चल के भी हम पढ़ेंगे जब हम देखेंगे कि अकबर जजिया को हटा देता है, लेकिन फिर ये जो आपका औरंगजेब है ये फिर लगा देता है, तो ये सब नौटंकी चलेगी। हालांकि अभी आप देखते रहिएगा, जजिया आगे भी अभी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अभी फिरोज शाह तुगलक पे पहुंचेंगे तो फिर देखने को मिलेगा। अभी तुगलक डायनेस्टी में जब चलेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि किसने पहले जजिया लगाया और क्यों लगाया, क्यों बोलते हैं कि उसने पहले लगाया। पहले मोहम्मद बिन कासिम आया था, कासिम का तो हम पढ़ चुके हैं ना, तो उसने भी ये इंट्रोड्यूस किया था, लेकिन उसको रियल मायने में नहीं बोला जाता है कि उसने किया था। अब आगे चलेंगे जब तब बताऊंगा कि क्यों और कौन था वो जिसको हम बोलेंगे कि जजिया इसी ने इंट्रोड्यूस किया, मेन बंदा जिसको बोलेंगे, ठीक है। हालांकि चलता आ रहा था यहाँ पे। तो अब जजिया में क्या था और ज़कात में क्या होता है। ज़कात एक पॉजिटिव वर्ड है। ज़कात के अंदर क्या है कि जो मुस्लिम्स हैं वो अपने धर्म के प्रचार के लिए एक तरह से पैसे दे रहे हैं। तो ज़कात हो गया दो से ढाई percent religious tax on Muslims. तो ठीक है, वो इस्लाम धर्म की स्थापना के लिए, उसके विस्तार के लिए पैसे दे रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो जजिया था वो लिया जा रहा था नॉन मुस्लिम से, और वो भी लिया जा रहा था दस परसेंट कि भैया इस्लाम धर्म के स्प्रेड के लिए, उसकी ग्रोथ के लिए आप दो, और वो भी आप मुस्लिम से ज़्यादा टैक्स दो, दस परसेंट। हो रहा तो उल्टा ये था कि भैया मुस्लिम हो आप तो आप ज़्यादा दोगे ना कि आपके धर्म की प्रचार हो रहा है, लेकिन यहाँ पे उल्टा ही था कि जजिया लिया जा रहा था दस परसेंट, मतलब कि आप अगर बौद्ध हैं, हिंदू हैं, सिख हैं, कुछ भी हैं तो आप दीजिए। सिख तो शायद तब तक आए नहीं थे मेरे हिसाब से, ना नहीं आए थे, ठीक है। तो <clears throat> सिख धर्म तो बाद में आया है, फोर्टीन सिक्सटी नाइन के आसपास कुछ ऐसे आया है मेरे हिसाब से, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ से फिर जजिया का हो गया, और लगान हो गया कि ज़मीन है आपकी तो उस ज़मीन का टैक्स आपको लैंड टैक्स देना पड़ेगा। ढाई परसेंट था मुस्लिम का और पाँच परसेंट फिर नॉन मुस्लिम। तो इतनी वेरिएशन आपको देखने को मिलती थी। ये नाम है टैक्सेस के, सारे याद होने चाहिए। कुछ भी पूछ सकता है कि भैया उशरफ किसके ऊपर लगता था, खरास किसके ऊपर लगता था, परसेंटेज का हो चाहे ना हो कुछ पता, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि जजिया क्या था, ज़कात क्या था। ज़कात मुस्लिम देते थे, जजिया नॉन मुस्लिम देते थे, लगान सभी लोग देते थे, खरास नॉन मुस्लिम देते थे, उशरफ मुस्लिम लोग देते थे। इतना तो पता होना चाहिए, ठीक है। उतारो इसको कॉपी में। फिर इसके बाद पोस्ट्स की बात करनी है कि कैसे हायरार्की होती थी। अब देखिए आप भाई, देखो एक और चीज़ याद रखना कि ज़्यादा आपको ये सब चीज़ें नोट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये सारी मैं आपको, वैसे तो मैं यहाँ पे बोर्ड की जगह छोड़ देता हूँ ताकि आप स्नैपशॉट ले पाएँ, नहीं तो इसको पीडीएफ फॉर्म में भी आपको दे दूंगा सारे का सारा, ये जितने भी लेक्चर हैं, ताकि पूरा पूरा बोर्ड आपको सीधा सीधा स्लाइड मिल जाएगी और आप वहाँ से कभी भी रीड कर सकते हैं। लिखने में टाइम वेस्ट मत करना है, फिल्म की तरह देखो भैया जैसे चल रहा है अभी उसको देखते जाओ बस। और ये सारे इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इसमें क्या है कि जैसे आज की डेट में आप देखते हैं income tax department, excise department, external affairs department, audit department है ना, बहुत सारे डिपार्टमेंट है। एक गवर्नमेंट को चलाने के लिए इतने सारे डिपार्टमेंट चाहिए और उसी की तैयारी आप कर रहे हैं पेपर के अंदर कि भैया पेपर दे के आएंगे, हमें किसी न किसी डिपार्टमेंट में ले लो, रिक्रूटमेंट हो रही है। तो वैसे ही यहाँ पे भी था, यहाँ पे बहुत सारे <clears throat> डिपार्टमेंट हुआ करते थे। ये छोटे छोटे लिखे हैं मैंने क्योंकि नहीं तो फिर पूरे बोर्ड पे पूरे नहीं आते हैं। आप देखिए कि जो दीवाने वजीरत था, अब वजीरत, वजीर के नाम से ही आपको समझ आना चाहिए कि भैया उसके मंत्रिमंडल वगैरह होगा, तो कमांडर यहाँ से, ठीक है। तो अगर पेपर में कभी भी आ जाए कि ये कमांडर वाला कौन सा डिपार्टमेंट था तो ये, या फिर ये पूछ लेगा कि वजीरत किसको कहते हैं तो कमांडर वाला, ठीक है। ऐसी दीवाने रसालत पूछ सकते हैं कि भैया ये कौन सा होता था, तो आप देखिए ये एक्सटर्नल अफेयर्स होता था, जैसे आज की डेट में एमईए की पोस्ट है वैसी ही है। ऐसी दीवाने अर्ज जो होता था ये डिफेंस वाला, जैसे आज की डेट में हम मिलिट्री बोलते हैं, तीन तीन अपनी सेनाएं हैं, जल थल वायु, तो वैसे ही इनका डिफेंस डिपार्टमेंट होता था, ठीक है। तो यही सारा डिसाइड करता था डिफेंस के लिए। और सबसे बड़ा डिफेंस सिस्टम किसने अपना, मतलब सबसे बड़ी आर्मी किसके पास थी दिल्ली सल्तनत में? अलाउद्दीन खिलजी के पास थी। और सबसे ज़्यादा इनोवेशन भी कौन लेके आया था आर्मी के अंदर? अलाउद्दीन खिलजी लेके आया था। ऐसे ही दीवाने इंशा या अशरफ, दोनों एक ही बात है, दीवाने इंशा बोल दे या दीवाने अशरफ बोल दे, ये होता था मीडिया और न्यूज़ का। अब इनका काम क्या होता था कि भाई बादशाह ने कोई नई चीज़ लॉन्च की है तो ये क्या करते थे, सारे पूरी रियासतों में सब जगह पे इन्हीं का काम था, ये फैलाते थे, ठीक है। जैसे आज की डेट में अपना गोदी मीडिया, पता नहीं कौन कौन से मीडिया, सोशल मीडिया, पता नहीं क्या क्या चीज़ें नौटंकी चल पड़ी है, ठीक है, मेन स्ट्रीम मीडिया, कई तरह के मीडिया, तो वैसे ही तब था, ठीक है। ये घूम घूम के चाहे बताएं, चाहे लिख लिख के पेपर्स बांटें कि भैया ये चीज़ लॉन्च हो गई है अभी। आज की डेट में तो मोदी जी आते हैं रात को बोलते हैं कि आप मित्रों आज रात बारह बजे ये हो गया प्रोग्राम, तो वो तो आपको टीवी पे, न्यूज़ में, ये सब जगह पे सुनने को मिल जाता है, सोशल मीडिया पे। तब थोड़ी टीवी होते थे कि अलाउद्दीन खिलजी रात को आएगा बारह बजे और बोलेगा कि अल्लाह ताला के हुक्म से हमने ये ऐलान किया है, तो जो हमारे फरमान को ठुकराएगा वो चूर चूर हो जाएगा, ऐसे थोड़ी था। तो उसी के लिए इन्होंने मीडिया एंड न्यूज़ डिपार्टमेंट रखा था। और दूसरा बात यह था कि इसमें आप ये भी समझिए कि सुल्तान को भी अलग अलग जगह से खबरें मिलती थी, तो ये उनसे भी लेते थे, पूरे जितने भी जगह थे उनका बायोडाटा ले सकते थे, ठीक है भाई। ऐसी दीवाने अमीर कोही, ये है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, तो ये था बाय मोहम्मद बिन तुगलक, इसने लॉन्च किया था। सबके याद करने की जरूरत नहीं कि किसने लॉन्च किया था, लेकिन कुछ कुछ डिपार्टमेंट्स का बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसीलिए याद करने की जरूरत है कि किसने किया था। तो ये मोहम्मद बिन तुगलक ने किया था। और ये हो गया दीवाने मुस्त मुस्तखराज, दीवाने मुस्तखराज, ठीक है, मुस्तकबिल जैसे होता है ना कि तुम्हारा मुस्तकबिल कैसा है, करियर या फिर जो भी है, ठीक है, करियर ही होता है मेरे हिसाब से। तो मुस्तखराज ये हो गया रेवेन्यू का, तो ये अलाउद्दीन खिलजी ने किया था। क्यों किया था? क्योंकि इसने पचास परसेंट टैक्स लेना शुरू किया, अलग अलग टैक्सेशंस थे, तो अब उसका हिसाब किताब कौन रखेगा, तो रेवेन्यू डिपार्टमेंट एक चाहिए था। जैसे आज की डेट में भी आप देखिए कि नीचे से चल के ऊपर तक रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, अपना पटवारी हो गया, कानूनगो हो गया, और उसके बाद फिर ऊपर तक चलता है ये, ठीक है। चाहे वो आप देखिए कि कमिश्नर हो गए, तो ये सब सब रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, इनकम टैक्स हो गया, एक्साइज हो गया, सभी क्या है रेवेन्यू डिपार्टमेंट। मतलब छोटे स्केल पे देखा जाए तब भी है और बड़े स्केल पे भी है, तो ये सब चीज़ें हैं। तो उसने फिर उसे बनाना पड़ा, ये वक्त की डिमांड थी। दीवाने खैरात, खैरात तो आप समझ ही रहे हैं, दान दक्षिणा, फिरोज शाह तुगलक। और ऐसे ही दीवाने इश्तियाक, अब ये इश्क नहीं है, ये इश्त है। कहीं सोच लो कि भैया जिनकी शादी नहीं होते थे तो ये लड़कियां कहीं से लेके आते थे, उनकी शादियां कराते थे, ऐसा कुछ नहीं है भैया, इश्तियाक है ये, यानी कि पेंशन डिपार्टमेंट। ऐसे ही दिखाई देखिए कि दीवाने बंदगान, ये है जेल, जेल डिपार्टमेंट, जैसे जेलर होते हैं ना आज की डेट में, वही हैंडल करेगा सब कुछ, वैसे था। और ये कौन, किसने शुरू किया? फिरोज शाह तुगलक ने। ऐसे ही था दीवाने कज़ा मलिक, ये क्या था? जस्टिस डिपार्टमेंट, जैसे आज की डेट में अपना हो गया lower court, district court, supreme court, high court, है ना, तो उस टाइम पे जस्टिस डिपार्टमेंट होता था, जिसको ये बोलते थे अपना दिल्ली सल्तनत वाले मुस्लिम्स कज़ा मलिक, ठीक है, कज़ा सज़ा, वहाँ से याद रहेगा आपको कि जस्टिस वाला है। ऐसी लास्ट वाला है दीवाने वकूफ़। दीवाने वकूफ़ क्या था? एक्सपेंस डिपार्टमेंट था, ये था अलाउद्दीन खिलजी ने लॉन्च किया था। अब मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ये एक्सपेंस डिपार्टमेंट और रेवेन्यू डिपार्टमेंट की क्यों उसको ज़रूरत पड़ी थी। एक्सपेंस में भी इसलिए ज़रूरत पड़ी थी क्योंकि आप देखिए वो सबकी सैलरीज दे रहा था और सब कुछ मेंटेन कर रहा था, तो ऐसे थोड़ी मेंटेन हो जाएगा, तो इसीलिए इस डिपार्टमेंट की भी ज़रूरत थी। वकूफ़ मतलब एक्सपेंस, ठीक है, ऐसे आप याद रखना इस सारों को, लगभग मैंने आपको याद करा ही दिए हैं मोटा मोटा तो। और क्या था, एक दीवाने इलाज भी हुआ करता था, वो भी फिरोज शाह तुगलक ने लॉन्च किया था, तो वो आप समझ सकते हैं कि हेल्थ मिनिस्ट्री आज की डेट में जैसे हो गया वैसे, ठीक है। इसको कॉपी पे नोट कर लो, करना है तो, नहीं तो फोटो ले लो इसकी, बाकी पीडीएफ तो मैं दे ही दूंगा, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। टेलीग्राम हमारे पे जाओगे, टेलीग्राम कौन सा है अपना, टेलीग्राम Gv witmover, इस पे जाना, यहाँ पीडीएफ आपको मिल जाएगी। अब देखिए स्टार्ट होती है तुगलक डायनेस्टी। तुगलक डायनेस्टी में आप देखिए 1320 से लेके 1412 एडी तक, देखिए खिलजी गए, लुटक लिए सारे के सारे, अब उनको रिप्लेस किसने किया? तुगलकों ने किया। सबसे पहले कौन आए थे? स्लेव डायनेस्टी आई थी, मामलुक डायनेस्टी, ठीक है। उसके बाद कौन आए? खिलजी आए। अब खिलजियों के बाद कौन आया है? अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु के बाद, मतलब मेन तो वही था, उसके बाद तो नौटंकी चली है वो मलिक कफूर वगैरह की, ठीक है। तो उसके बाद आता है तुगलक। अब तुगलक में क्या होता है, ग्यासुद्दीन तुगलक आता है, ठीक है। ये पाँच साल तक ही जिंदा रह पाता है, पाँच साल के अंदर ये बहुत डेवलपमेंट्स करता है, ठीक है। आप देखिए कि ये टाइटल सुल्तान का एक्सेप्ट नहीं करता, ठीक है, थोड़ा सा हम्बल होता है भैया, कहता सुल्तान नहीं बोलेगा कोई मुझे, बट ये गाजी मलिक का टाइटल एक्सेप्ट करता है। तो ये याद रखना, सीधा सीधा सवाल आएगा पेपर में कि गाजी मलिक का टाइटल किसने एक्सेप्ट किया। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे सीधे इतने सारे सवाल आपको मैं दे रहा हूँ कि अगर आपने ये वीडियो देख ली एक बार, एंड तक हम जाएंगे Gandhian एरा के बाद भी इंडिया इंडिपेंडेंस तक इंडिया की, ठीक है। तो उसके बाद मुझे नहीं लगता कि इससे बाहर कुछ आ सकता है और आपको कहीं भी माथा मारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इससे बेटर और बेस्ट Video History की आपने देखी ही नहीं होगी अब तक, क्योंकि कहाँ से देखोगे, इतने सारा डेटा कंपाइल करना ही अपने आप में मुश्किल काम है कि हर पीरियड का मैंने क्या किया है, एक एक पॉइंट लिख दिया है ताकि आपको ज़्यादा मेहनत लगानी ना पड़े। खुद लिखने बैठोगे तो भैया दो महीने लग जाएंगे तुम्हें ये सब बनाते बनाते नोट्स। सीधा सीधा आपको मैंने रेडी एंड मेड पकी पकाई खीर दिया है।
तो शेयर कर देना इसको जितने भी लोग देख रहे हो, और टेलीग्राम चैनल को भी भैया सब्सक्राइब कर लेना, चैनल को इसको भी सब्सक्राइब करो। बहुत मेहनत से ये चीज़ें बनाते हैं, बहुत समय से मैं बना रहा था, ऐसा नहीं कि एक दिन में बना दिया, ये पिछले एक डेढ़ महीने से लगा हुआ था मैं कि History का ज़रूर बनाऊंगा कुछ ना कुछ। आपको मैंने स्ट्रेटजी भी दी थी History की, इसीलिए दे पाया था क्योंकि मैं इसके बारे में थोड़ा सा देख रहा था, कि रिसर्च कर रहा था कि क्या आपके लिए मैं हेल्पफुल एंड में क्रिएट कर पाऊंगा। तो वही चीज़ करने की कोशिश है कि पेपर से पहले, अब आपका पेपर देखिए कभी भी हो, किसी भी डेट को हो, आपको ये वीडियो ज़रूर देख के जानी है, बात ही ख़त्म। और कुछ ना करो History के अंदर, ये वीडियो ज़रूर देख के जाओ तो आपका काम हो जाएगा। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसी साल के पेपर के लिए देखनी है, आप किसी भी साल के लिए, किसी भी एग्जाम के लिए आप ये वीडियो को ज़रूर कंसीडर करके जाओ, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस इसी से फंस जाएंगे। अब देखिए कि इसका और सीधा सीधा सवाल क्या आते हैं कि इंट्रोड्यूस इसने किया पोस्टल सर्विसेज, डाक व्यवस्था। कबूतर उड़ने उड़ने कबूतर उड़ उड़, वो कब तक खेलते रहते? तो इन्होंने क्या किया, अब कबूतरों के सहारे सहारे थोड़ी बैठे रहेंगे सारी ज़िंदगी, इन्होंने पोस्टल सर्विसेज की शुरुआत कर दी। जैसे आज की डेट में पोस्टल सर्विसेज तो ख़त्म हो गई, लेकिन धीरे धीरे उसको किसने रिप्लेस कर दिया? आप देखिए अमेजन को रिप्ले अमेजन ने पोस्टल को भी रिप्लेस कर दिया। जैसे कबूतरों को पोस्टल ने किया, पोस्टल को एक तरह से अमेजन ने कर दिया। धीरे धीरे हो रहा है ना, ब्लू डार्ट आ गया, अमेजन आ गए, तो मतलब अलग अलग कंपनीज ने आके उन सर्विसेज को और फास्ट कर दिया, तो लोग उनको यूज़ करने लग गए। ठीक है, DTDC हो गया, ब्लू डार्ट हो गया, कई सारी चीज़ें आ रही है, डेवलपमेंट है। अब धीरे धीरे क्या होगा, आने वाले समय में ड्रोन कर देगा शायद इन सब चीज़ों को रिप्लेस, तो फिर ड्रोन से जाया करेगा सारा सामान। तो ऐसा ही है। तो वहाँ पे सुधार हुआ एक पोस्टल सर्विसेज यानी डाक व्यवस्था। आपको कोई चिट्ठी पत्री भेजनी है अपनी गर्लफ्रेंड को, तो भैया इनको बताओ, ये अपने आप फिर आगे उसको पैक करके दे दो, अपने आप भेज देंगे आगे जहाँ भेजना है। ऐसे ही था इंट्रोड्यूस्ड इरिगेशन सिस्टम। तो उस टाइम पे क्या था कि सिंचाई के लिए कोई व्यवस्था नहीं होती थी। आप कुछ इस तरह का समझिए कि जैसे ये खेत है, अब यहाँ से जैसे सपोज करो नदी जा रही है, तो अब नदी से क्या होगा, इस खेत को तो पानी मिल जाएगा, लेकिन सपोज करो कि एक बंदे का खेत यहाँ पे है, अब दोनों जुड़े तो होते हैं, लेकिन अब इसको कैसे पा-, पानी मिलेगा? तो आप कुछ इस तरह का समझ लीजिए कि ये नदी जा रही है जैसे, तो इसने यहाँ पे कुछ इस तरह का एक बीच में ऐसा सिस्टम क्रिएट कर दिया। अब होगा क्या, जब इधर पानी आएगा तो इस खेत को यहाँ से दे दिया, ठीक है, यहाँ से जगह छोड़ दी, और इस खेत के लिए यहाँ से, मतलब कुछ इस तरह का इसने सिस्टम सा बना दिया। आप ये समझ लीजिए इरिगेशन सिस्टम बना दिया। आज की डेट में भी सिंचाई विभाग होता है, तो कुछ ये समझ लीजिए बस, ठीक है। याद आपको हमेशा रहेगा क्योंकि पूरा स्टोरी की फॉर्म में और सब कुछ एक सीक्वेंस में बता रहा हूँ, तो आपको भूल नहीं पाएगा ये सब चीज़ें। आप एक बारी वीडियो को देख लोगे आपको अपने आप ही याद आना शुरू हो जाएगा, और पेपर में तुक्का भी लगाना आसान हो जाएगा आपके लिए। तुक्का क्या होता है, आपके सबकॉन्शियस माइंड में कुछ पड़ा होगा तभी तो तुक्का लगाओगे, नहीं तो तुक्का भी कैसे लगाओगे। तो आपके सबकॉन्शियस माइंड में ये चीज़ें रह जाएंगी जो मैं आपको स्टोरी फॉर्म में बता रहा हूँ, ठीक है। अब इसके बाद इसने क्या किया, एक और बड़ा काम किया, इसने एक्सपेंड किया दिल्ली की सल्तनत को बंगाल तक। पहले आप देखिए कि कहाँ तक होती थी, आइए देखिए, ये देखिए दिल्ली है, इधर हिमाचल, जम्मू कश्मीर, ये सारे का सारा बिहार, यूपी, ये सब दिल्ली सल्तनत के अंडर आता था, लेकिन एक बंगाल रह गया था। तो आप देखिए कि इसने क्या किया, बंगाल को भी कॉन्क्वेस्ट कर लिया और ये सारा दिल्ली सल्तनत में आ गया। हालांकि खिलजी ने इधर वाला भी किया था, ठीक है, खिलजी के राज में, लेकिन वही है ना कि एक तो फतेह करना और फिर ऊपर से उसको मेंटेन कर पाना, दोनों में फ़र्क है। यहाँ पे डिस्टेंस ही दिल्ली का इससे इतना है कि आप मेंटेन ही नहीं कर पाओगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। तो बाद में आप देखिए कि अकबर ने आके पूरा सब जगह पे अपना साम्राज्य फैला दिया था। तो वही चीज़ है कि वो पूरा सिस्टम जनरेट करना पड़ेगा। अकबर ने बहुत तगड़ा सिस्टम जनरेट कर दिया। जब तक सिस्टम नहीं जनरेट किया जाएगा तब तक आप राज नहीं कर पाओगे कहीं भी, कहाँ कहाँ पे खुद जाएगा बादशाह। तो यही चक्कर होता था, ठीक है। तो इसने क्या किया, अब बंगाल को मिलाया जा सकता था साथ में, क्योंकि वो इसकी टेरिटरी के साथ लग रहा, तो एटलीस्ट इसने क्या किया, ये बहुत बड़ी टेरिटरी को क्रिएट कर दिया। फिर अब उधर लाहौर है, काबुल है, वो सब इन्हीं के अंडर चल रहे हैं। आप देखिए छोटा नहीं था ये, बहुत बड़ी थी दिल्ली सल्तनत, लेकिन इंडिया को पूरे को कवर नहीं किया था इन्होंने अभी, समझ गए कि साउथ वाला स्टेट्स अभी भी बॉम्बे, महाराष्ट्र, ये जितनी भी हैं, आंध्र प्रदेश टाइप, ये सब अभी बची हुई थी, कर्नाटका, तमिलनाडु, ओके। अब यहाँ पे क्या होता है कि देखिए पांच साल में ही इतने सुधार तो कर गया। अब क्या होता है कि जिस दिन ये जश्न मना रहा होता है ये बंगाल की जीत का, तो जोना खान आता है और इसको मार देता है। जोना खान कौन होता है? इसी का बेटा होता है। 1325 की बात है, देखो 1320 से 1412 में ये पीरियड चलता है पूरा तुगलक डायनेस्टी का, लेकिन 1320 से 1325 तक ही गियासुद्दीन तुगलक राज कर पाता है, ठीक है। 1325 के बाद 1325 से 1412 में चेंज हो जाएंगे बहुत सारे बादशाह, तो फिर जोना खान आएगा 1325 में। इसी को बोलते थे, इसने अपने आप को नाम दिया था मोहम्मद बिन तुगलक, और इसी मोहम्मद बिन तुगलक को बोला जाता है पगलैट राजा, पागल राजा। देखिए इतिहास में बहुत तरह के राजा हुए हैं, एक पागल राजा हुआ है, एक रंगीला राजा हुआ है, एक पता नहीं और क्या क्या हुआ, वो सभी हम डिस्कस कर लेंगे। जितने भी ऐसे राजा हुए हैं ना जिनको अजीब अजीब से टाइटल मिले, तीन चार राजा हुए हैं, तो तीनों चारों का हम डिस्कस कर लेंगे, ठीक है जी। चलो ये कॉपी करो आप, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए अब देखते हैं कि तख्ता पलट होने के बाद जब मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, ये भाई साहब आते हैं जोना खान, यानी कि आपको आपको पूछ सकता है कि मोहम्मद बिन तुगलक का असली नाम क्या था, जोना खान, या ये पूछ सकता है कि जोना खान किस रूलर का असली मतलब रियल नेम था, तो आप बोलेंगे मोहम्मद बिन तुगलक। और इसको मैंने क्या बताया आपको, पागल राजा भी बोला जाता था। इसने जो भी पॉलिसीज निकाली वो सब फ्लॉप हो गई, फ्लॉप शो अभी आपको देखने को मिलेगा। लेकिन ये था सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा, मोस्ट लिटरेट सुल्तान था दिल्ली सल्तनत का, इससे ज़्यादा पढ़ाई लिखाई किसी ने नहीं कर रखी थी। लेकिन आप देखिए आज की डेट में क्या होता है, बेशक से आपने बहुत ज़्यादा पढ़ाई कर रखी है लेकिन नौकरी फिर नहीं लग रही, तो फ़ायदा क्या है? हो सकता है कि आपको इंप्लीमेंटेशन नहीं चीज़ों की अच्छे से आती है, ये भी एक कारण हो सकता है। आप देखें कि बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे कई लोग होते हैं वो इतने सक्सेसफुल नहीं होते, लेकिन कई अनपढ़ गवार लोग होते हैं वो आपसे ज़्यादा पैसा कमा रहे होंगे। और मैंने बहुत बारी ये एग्जाम्पल्स भी दिए हैं कि मैंने ऐसे ऐसे बंदे देखे हैं जिन्होंने कभी कोई किताब नहीं उठाई, जिनको ए बी सी डी भी ढंग से नहीं आती, वो भी महीने के एक एक लाख कमा रहे हैं। कोई एक दिन के ऐसे भी बंदे देखे एक दिन के एक एक लाख कमा रहे हैं, उनके पास एक स्किल है, ठीक है। हर बंदे के पास जिसके पास भी एक स्किल है उसमें वो माहिर है, तो उनका खानदानी पेशा हो जाता है भैया, लगे हुए हैं। अब गोल गोलगप्पे वाले को देखिए, उसके पास एक स्किल है। वो गोलगप्पे वाला, कई ऐसे गोलगप्पे वाले भैया हमने देखे चंडीगढ़ में जो पिछले पचास साठ साल से उनकी फैमिली यही काम कर रही है, और पहले रेडियो पे था, अब बड़ी बड़ी कोठियाँ, बड़ी बड़ी कारें और बड़े बड़े होटल बना लिए। तो यही चीज़ें हैं, ठीक है। ज़रूरी थोड़ी आप गोलगप्पे बेचने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा। तो यही चीज़ है यहाँ पे, बिजनेस, बिजनेस इज़ एवरीथिंग, यहाँ पे यही समझिए आप इस चीज़ को। उसके बाद इसने क्या किया, ये इसको क्यों पागल राजा बोला जाता है, सबसे बड़ा कारण देखिए। देखिए इसका सोच ठीक थी, इसने सोचा कि भैया दिल्ली पे हम शासन कर रहे हैं, लेकिन अभी हम यहाँ पे नहीं ग्रो कर पाए हैं। अब इसने देखा कि पापा ने बंगाल को विजय कर लिया, पापा का नाम हो गया कि बंगाल को किसने जीता, पापा ने जीता, गयासुद्दीन ने, ठीक है, <laughs> गयासुद्दीन तुगलक ने। तो भैया मेरा भी नाम होना चाहिए, तो मैं भी कुछ कांड करके दिखाता हूँ। तो भैया सोच तो इसकी ये थी कि अब दिल्ली सल्तनत को फैला देते हैं, पूरे हिंदुस्तान में फैला देते हैं, सोच ठीक थी। तो इस भाई साहब ने क्या सोचा कि चलो भैया साउथ की इस टेरिटरी को पकड़ते हैं, विजयनगर एम्पायर को, जिसको कि हरिहर बुक्का ने बनाया था, अगर आपको याद हो तो। तो आप देखिए कि हरिहर बुक्का, देखिए एंशिएंट में हम गए नहीं है, लेकिन बस आप याद रख लीजिए, नहीं भी पता है तो हरिहर बुक्का ने विजयनगर एम्पायर की स्थापना की थी, हरिहर बुक्का याद रहेगा आपको। तो ये दिल्ली से क्या करता है, एक दिन ऐलान कर देता है कि भैया आज से हमारी कैपिटल बनेगी देवगिरी, तो वहां पे चलेंगे। तो सभी को उठा के बोलता है कि चलो सारी की सारी प्रजा, उनको भी साथ ले आता है। ऐसा नहीं कि खुद ही आ जाए, प्रजा को भी साथ लेके आ रहा है। तो यहाँ पे गिरते पड़ते बेचारे लोग गिर रहे हैं, इतने हजारों किलोमीटर का डिस्टेंस है देखिए, तो और उस टाइम पे तो इतने व्हीकल भी नहीं होता था कुछ, ठीक है। तो ये बेचारे गिरते पड़ते लोग यहाँ से यहाँ पे आ रहे हैं, जैसे तैसे पहुंचते हैं यहाँ पे, ठीक है, देवगिरी में। और फिर ये देवगिरी का नाम क्या रख देता है, दौलताबाद रख देता है। अब देखो कमाल की बात क्या है कि इसने सोचा था कि मैं इजीली इनको कॉन्क्वेस्ट कर लूंगा, लेकिन यहाँ पे पड़ती थी कृष्णा रिवर और साथ में पर्वत श्रृंखला थी, ठीक है। तो अब दिक्कत ये हुई इसको, इसने जितना सोचा था कि आराम से मैं यहाँ पे विजय प्राप्त कर लूंगा विजयनगर एम्पायर पे, ये नहीं कर पाया। और इसने देखा कि ज्योग्राफिकल लोकेशन, मैं हमेशा बोलता हूँ कि पुराने समय में या आज की डेट में भी देखिए, अगर आपको कोई युद्ध जीतना है तो आपको ज्योग्राफी का बहुत अच्छा बोध होना चाहिए। जिसको ज्योग्राफिकल लोकेशंस का बहुत अच्छा पता है ना, वो युद्ध जीत जाता था। टैक्टिक्स ही वो बना पाएगा जिसको ज्योग्राफी का पता होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आके ये कोई खास झंडे नहीं उखाड़ पाया। तो फिर इसको क्या लगा कि भैया यहाँ तो दाल गल नहीं रही है और पता लगे कि उधर दिल्ली भी हमसे छिन गया, कोई आके दिल्ली भी ले गया, तो ये ऐसे तो काम खराब हो जाएगा। तो इसने क्या किया, फिर उल्टे पाँव भागा ये वापस। अब देखिए वापस यहाँ पे भागा, दौलताबाद इसको बना दिया देवगिरी को, और वापस से फिर भाग रहा है दिल्ली में कि भैया यहाँ नहीं दाल गल रही है। फिर लोग बेचारे पहले तो आए थे, अब जा रहे हैं, हजारों किलोमीटर का फिर डिस्टेंस, लोग बेचारे चलते हुए जा रहे हैं, ये अपना घोड़े पे बैठ के आराम से जा रहा है सेना के साथ। तो फिर बहुत सारे लोग यहाँ पे मारे जाते हैं। तो इसीलिए लोग इतना ज़्यादा परेशान थे इससे कि लोग इसको पागल राजा कहने लग गए थे कि ये तो पागल है भाई, पागल यही कहेंगे। अब आप सुन रहे हो तो आप भी तो पागल ही बोलोगे इसको। अब इसके बाद क्या होता था, देखिए इसने क्या किया, फिर कॉपर के सिक्के लॉन्च किए। अब वहाँ भी ये फ्लॉप हो गया। देखो अब कोई भी राजा था जो या बादशाह था, वो अपने सिक्के लॉन्च क्यों करता था? आप देखिए कि उस एरिया में जैसे वो नया राजा बन गया, ठीक है, लेकिन उससे पहले जो लोग हैं वहाँ पे, बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, उनके पास बहुत सारा धन होता था, ठीक है। अब राजा तो वो बन गया, अब उसके पास उतना धन नहीं है। मान लीजिए कि पिछले वाला सुल्तान खूब अय्याशी कर गया तो धन छोड़ के ही नहीं गया, ऐसे ही होता था, बहुत ज़्यादा ये नौटंकी करते थे। ऐसा थोड़ी था कि राजा के खजाने में हमेशा खजाने भरे ही रहते थे, ऐसा नहीं होता था, ठीक है। तो फिर क्या हुआ उस उस केस में होता था कि जो बड़े धनवान लोग हैं वो राजा को सप्रेस करेंगे। जैसे आज की डेट में आप देख लीजिए कि बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, वो हमारे अगर कोई भी बनता है, कोई भी एनी पीएम बनता है कि उसके ऊपर दबाव बनाना शुरू कर दें, ठीक है, क्योंकि अब वो लोग क्या, वो बहुत ज़्यादा रिच हो गए हैं, रिच हो गए हैं तो दबाव बनाएंगे वो कि हमारे पीएम पे या सीएम पे कि भैया तुम हमारे अकॉर्डिंग बनाओ पॉलिसी। तो या तो पीएम सीएम जितने भी लोग हैं, ये बड़े बड़े नेता हैं, इनको झुकना पड़ेगा, उसके आगे राजा को झुकना पड़ेगा, फिर तो झुकना पड़ेगा तो और गड़बड़ हो जाएगी। तो इसीलिए वो क्या करते थे, डीमोनेटाइजेशन करते थे, जैसे मोदी जी ने भी किया। तो उससे क्या था कि वो जितना भी व्यापारियों ने धन इकट्ठा कर रखा होता था तो वो सारे का सारा एक तरह से ब्लैक मनी हो जाती थी, और जो भी उनका वाइट मनी होती थी बस वो उसी को कन्वर्ट कर पा पाएंगे, ठीक है। तो वो उसके पास आएंगे, राजा के पास आना पड़ेगा कि भैया ये रहा हमारा पुराना माल, अब नया माल हमें दे दो। तो उससे ये भी ऑडिट हो जाता था कि किसके पास कितना धन है, और जो पुराना पड़ा रह गया, जो जिसका कोई उनके पास रिकॉर्ड नहीं है, तो फंस जाएंगे, वो दिखा नहीं सकते हैं। समझ गए इस चीज़ को। हालांकि आज की डेट में तो आप देखिए कि बड़े बड़े चोरों को कहाँ पकड़ा जाता है, बड़े बड़े लोगों के साथ मिलके ही ऐसी पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं, तो फिर छोटे ही पिसते हैं इसके अंदर, ठीक है, जबकि पहले उल्टा था। तो ये सब चीज़ें होती थी। अब इसने कॉपर कॉइन्स लॉन्च तो कर दिए, लेकिन हुआ क्या कि मार्केट से कॉपर कॉइन, कॉपर ही मिलना बंद हो गया भैया। तो और कॉइन का तो पता ही नहीं लग रहा था, चोरी हो गए सारे के सारे सिक्के। तो इसने ये बड़ा परेशान कि भैया कहाँ गए सिक्के। बाद में पता लगता है कि उस टाइम पे कॉपर के भाव जो होते थे बहुत ज़्यादा होते थे। देखिए यहाँ भी इसने एक कमी छोड़ दी, इसने सोचा नहीं कि भैया ज़रूरी तुझे कॉपर के चलाने, किसी और के चला ले, जो सबसे सस्ती धातु है उसके सिक्के चला दे, कॉपर के काहे को चला रहा है। तो उस टाइम पे लोग क्या कर रहे थे, इसको तांबे को पिघला पिघला के इसको बेचना शुरू कर दिया उन्होंने। तो भैया ऑब्वियस सी बात है, अब आज की डेट में मैं मोदी जी बोलें कि भैया मैं दस रुपये का सिक्का जो है आता, तो भैया मैं सोने का सिक्का चलाऊंगा दस रुपये का, ठीक है। तो क्या करेगी दुनिया, दुनिया क्या करेगी, जितने भी दस दस रुपये के सिक्के हैं भरमार हो जाएगी भैया, मार्केट से गायब हो जाएंगे। और लोग क्या करेंगे, पिघला पिघला के सुनार की दुकान पे जाएंगे और उसको बोल देंगे कि भैया दो पैसे हमें, सोने के पैसे। तो वही चीज़ यहाँ पे हो रही थी, समझ गए। तो इसने इसका असेसमेंट नहीं किया कि भैया आज की डेट में कॉपर का भाव क्या है और मेरे को अगर मेरे को लॉन्च करना है तो इसका क्या वेट रखना चाहिए सिक्के का, अगर मैं कॉपर का ही लॉन्च कर रहा हूँ, और क्या उस वेट में वो सिक्का भी बन जाए और फिर मतलब उसकी मोनेटाइजेशन प्रॉपर हो भी पाए, क्या ऐसा पॉसिबल है कहीं? ऐसा तो नहीं कि लोग पिघला के उसको बेचना शुरू कर दें, कुछ इस तरह का था, ठीक है। तो वहाँ पे ये फ्लॉप शो हुआ। फिर इसने सोचा कि भैया इस बारी सिक्के निकालेंगे नहीं, इस बारी पेपर की करेंसी निकालते हैं, टोकन करेंसी इसने भैया ने शुरू कर दी, लेकिन वो भी फ्लॉप हो गई <laughs> वो भी किसी ने बिलीव नहीं किया उस टोकन करेंसी पे। तो आप देखिए कि इसने इतना कुछ, देखिए आज की डेट में क्या है, टोकन करेंसी है, ये हज़ार का नोट, दो हज़ार का नोट, पचास का नोट, ये सब क्या है, ये टोकन ही तो है, पेपर ही तो है। असलियत में इसकी क्या वैल्यू है? ये तो सिर्फ पूरे देश में आप सोचेंगे तो एक विश्वास है कि भैया आपके पास हज़ार रुपये का या दो हज़ार रुपये का, जैसे पाँच पाँच सौ के दो नोट हो गए, हज़ार रुपये हो गए, या दो हज़ार का एक नोट हो गया, तो ये क्या है? अब मैं मैं अपना नोट छाप दूँ एक, उस पर लिख दूँ मैं दो हज़ार रुपये, तो क्या वो उसकी वैल्यू रहेगी? नहीं रहेगी। लेकिन वही चीज़ अगर सबसे बड़ा राजा जो कर देगा तो उसकी वैल्यू बन जाएगी बस कि भैया यही है तुम्हारी करेंसी। तो वो एक विश्वास है, ठीक है, that is just a faith, money is nothing, एक पेपर ही तो है, लेकिन वो फेथ है एक तरह से, क्योंकि हमें बार्टर सिस्टम से निकलना था तो बार्टर सिस्टम से तभी निकल सकते हैं जब हम एक तरह से टोकन करेंसी को यूज़ करेंगे। तो आज की डेट में देखिए टोकन करेंसी यूज़ हो रही है, विजन इसकी यहाँ भी ठीक थी, लेकिन फिर गड़बड़ा गया सारा मसला। अब एंड में क्या होता है कि आप देखिए कि इब्न बतूता होता है, ये सवाल बार बार पेपर के अंदर आते हैं कि किसके कोर्ट में कौन आया, ठीक है। तो आप देखिए कि जो मोरक्को का एक ट्रैवलर था, ये मोरक्को से आया था और ये आया था इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक के यहाँ पे। तो ये इसको काफ़ी कुछ देता भी है, पैसे पुसे भी देता है, बथेरा कुछ होता है। तो उस चक्कर में अपने को क्या लेना है, अपने को मुद्दा ये है कि इसने इब्न बतूता ने एक्चुअली में ये एक बुक लिख रहा था, तो ये अपना इतना ज़्यादा घुमक्कड़ था, ये तीस कंट्रीज़ घूम चुका था जब तक ये यहाँ पे आया, ठीक है। और उसके बाद इसने आके बुक के अंदर इंडिया के हालातों के बारे में लिखना शुरू किया। तो अब जो राजा था उसके बारे में लिखेगा ना, तो मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में इसने अपनी बुक रिहला के अंदर सब लिखा हुआ है कि भैया लोग लोगों का विचार ये था कि जिस दिन ये राजा मरेगा उस दिन सारी प्रजा बहुत खुश होएगी, जश्न मनाएगी कि भैया ये पागल राजा मर गया, ठीक है। तो ये सारे का सारा कहानी थी मोहम्मद बिन तुगलक की। अब इसका जो कज़न होगा, यानी कि आप देखिए कि इसके जो पापा थे गयासुद्दीन तुगलक, तो उसका जो भाई था उस भाई का बेटा, यानी ये कह सकते हैं कि इसके ताऊ का लड़का होगा या चचा का लड़का होगा, कोई भी होगा, कज़न था इसका, ठीक है। वो आके इसको लपेटता है कि भैया बहुत होगी तेरी मूर्खता, इसको पेलता है। और फिर वो कौन होता है? फिरोज शाह तुगलक होता है, जिसको हम तुगलक डायनेस्टी का इफेक्टिव सुल्तान बोलेंगे। पूरे दिल्ली सल्तनत का इफेक्टिव नहीं, अगर सबसे बढ़िया काम किया तुगलक में तो फिरोज शाह तुगलक ने किया है। तो अब इसको पेल के फिरोज शाह तुगलक गद्दी पे आता है। अब देखिए आप कि अब आता है फिरोज शाह तुगलक तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी तक, मतलब इक्यावन से अठासी तक, लगभग साठ, सत्तर, अस्सी, अट्ठाईस, अट्ठाईस और नौ, लगभग सैंतीस साल तक है ना, सैंतीस साल हो गए ना, हाँ, तो सैंतीस साल तक राज करता है ये। और इसी को बोला जाता है तुगलक डायनेस्टी का सबसे इफेक्टिव सुल्तान, नॉट दिल्ली सल्तनत, सिर्फ तुगलक डायनेस्टी का। और ये लिबरल सुल्तान था। अब हुआ क्या कि आपको पता है कि आ, क्या कहते हैं इसको, गयासुद्दीन तुगलक, जो उसने इरिगेशन सिस्टम बनाया था, सिंचाई विभाग, मोहम्मद बिन तुगलक ने वो बेसिक नीड के ऊपर लोगों की बिल्कुल ध्यान नहीं दिया। अब इसने क्या किया, इसने उसको इम्प्रोवाइज किया और ये बोला कि भैया हमने मेड़े बनाई हैं, हमने यहाँ पे टीले से बनाए हैं जिसके थ्रू आपको पानी जा रहा है, अगर आपको पानी चाहिए तो आपको टैक्स देना पड़ेगा इरिगेशन फैसिलिटी के ऊपर। आज की डेट में भी इरिगेशन फैसिलिटी होती है, इरिगेशन डिपार्टमेंट है गवर्नमेंट के अंदर, ठीक है, तो आप वहाँ पे ले सकते हैं, जब भी वैकेंसी निकलती है आप जॉब ले सकते हैं। तो इसने क्या इंपोज किया, हके शर्ब। ये हके शर्ब क्या था, सीधा सीधा बोला जाएगा, सवाल आपसे आएगा पेपर के अंदर, हके शर्ब किसने इंट्रोड्यूस किया, तो बोलेंगे कि फिरोज शाह तुगलक ने किया। हके शर्ब किस चीज़ के ऊपर टैक्स था, तो आप बोलेंगे इरिगेशन के ऊपर टैक्स था, ठीक है, इरिगेशन फैसिलिटी के ऊपर। इसके अलावा इसने एस्टेब्लिशमेंट क्या की, इसने कई सारे डिपार्टमेंट बनाए। अभी हम देख के आ रहे हैं कि अलग अलग तरह के डिपार्टमेंट किसने बनाए, फिरोज शाह तुगलक ने बनाए, और कुछ डिपार्टमेंट आप देखिए कि अलाउद्दीन खिलजी ने भी बनाए, और कुछ डिपार्टमेंट पहले से ही चलते आ रहे थे। अब डिपार्टमेंट जो था जैसे दीवाने वजीरत, तो अब भैया वो तो कमांडर है तो वो तो चलता ही आएगा ना, वो ऐसा थोड़े कि कोई बना रहा है उसको, तो वो तो पता नहीं किसने पहले बनाया था। तो यही सब चीज़ें कि जो उसके बाद देखो मेन डिपार्टमेंट्स के बाद जो डिपार्टमेंट बनाए जाते हैं उनके बारे में पूछा जाएगा कि ये किसने बनाए, जब ज़रूरत पड़ी तो वो डिपार्टमेंट बने और किसने बनाए। इसने बनाए दीवाने खैरात बनाया, दीवाने बंदगान बनाया, बंदगान में मतलब जेल, दीवाने इलाज बनाया, मैंने आपको बताया था कि हेल्थ मिनिस्ट्री होगी एक तरह से, ये जेल मिनिस्ट्री होगी <laughs> या फिर कहीं जेलर हो गया, खैरात में की दान दक्षिणा देने वाली मिनिस्ट्री हो गई। अच्छा, first sultan who imposed jizya over Brahmins. अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपसे कभी पूछ ले कि भारत के अंदर फर्स्ट टाइम जजिया किसने, कौन लेके आया, तो आप बोलोगे फिरोज शाह तुगलक ही लेके आया, ठीक है, फर्स्ट टू इम्पोज जजिया। यहाँ लिख देता हूं मैं कहीं,
फर्स्ट टू इम्पोज, अभी आपके डाउट मैं क्लियर करता हूँ, जजिया। अब आप सोचेंगे कि ऐसा क्यों है, क्यों ये पहला व्यक्ति था जिसने जजिया इंट्रोड्यूस किया, जबकि इससे पहले से था जजिया। तो अभी हम पता करके आ रहे हैं कि पीछे दिल्ली, दिल्ली सल्तनत में सभी लोग जजिया लगा रहे थे, और सबसे पहले मोहम्मद बिन कासिम आया था जब अल हजाज वाला, ठीक है, जो बिल्कुल स्टार्टिंग में जब मैंने बताया था जिसने गोरिल्ला वारफेयर से दाहिर, किंग दाहिर को हराया था, तो उसने पहले इंट्रोड्यूस कर दिया था जजिया। तो, तो फिर उसको क्यों नहीं माना जाता कि इसने पहले जजिया इंट्रोड्यूस किया? देखिए जजिया में क्या था कि पहले कभी भी औरतों पे, ब्राह्मण्स पे, बच्चों पे, इन पे जजिया नहीं लगाया जाता था, ठीक है। वो लोग किस पे लगाते थे? बिजनेसमैन के ऊपर ही ज़्यादातर लगाते थे। लेकिन यहाँ पे इसने क्या किया आके फिरोज शाह तुगलक ने, इसने अपना रेवेन्यू को बढ़ाने के लिए सबसे पहले काम यही किया। देखो एक तो हक शरब लेके आया, दूसरा इसने जजिया ब्राह्मण्स के ऊपर भी लगा दिया और औरतों के ऊपर भी लगा दिया कि भैया तुम्हें अगर तुम्हारी बीवियाँ हैं तो तुम्हें जजिया देना पड़ेगा, ठीक है। वो तो बंदा ही देगा, औरतें तो तब काम करती नहीं थी कुछ, तो क्योंकि उनको तो घर का ही खर्च चलाना होता है, और वैसे भी उस टाइम का पीरियड ऐसा नहीं था कि औरतें बाहर जाके काम करें, ठीक है, ऐसे वीमेन एम्पावरमेंट वाली कोई नौटंकी नहीं थी उस टाइम पे। और ब्राह्मण को देखिए आज की डेट में आप देखिए कि मंदिर मस्जिद में जाएंगे तो उनको बिजली का बिल नहीं सपोज करो देना पड़ता है, ठीक है, एक तरह से छूट है। अब कल को मोदी जी आके बोले कि नहीं भैया आज से तुम्हें बिजली का बिल भी देना है, तो ये कुछ वैसा सही सीन हो गया कि ब्राह्मण्स को भी बोल दिया कि जजिया देना है, और इन्होंने देखा, किसी ने देखा कि सबसे ज़्यादा पिलग्रिम में जाते ही ब्राह्मण है, तो भैया ब्राह्मण से ही लो जजिया, तभी तो अपना रेवेन्यू बढ़ेगा। तो वही था जजिया की बेसिकली अगर आप तीर्थ यात्रा पे भी जा रहे हैं तब भी आपको जजिया देना पड़ेगा, तो वही चीज़ है ये। फिर इसकी ऑटोबायोग्राफी है फुतूहते फिरोज शाही, जो कि है टर्किश लैंग्वेज में। अब आप सोचेंगे कि इसका राइटर कौन है, तो भैया यहाँ लिख दिया मैंने ऑटोबायोग्राफी। ऑटोबायोग्राफी में बंदा खुद ही राइटर होता है, तो खुद ही लिखी है इसने। और किस लैंग्वेज में लिखी है ये भी इंपॉर्टेंट है, टर्किश में लिखी है, पर्शियन में लिखी है, उर्दू में लिखी है, अरबी में लिखी है। वहाँ आ गया तो आप नहीं जज कर पाओगे, तो याद रखना टर्किश में लिखी है। और वो इस तरह से आप सोचेंगे कि इसमें फिरोज शाही है तो फिरोज शाह तुगलक ही होगा, नहीं। आप देखिए कि फिरोज तो खिलजी वाला भी था, फिरोज खिलजी भी था, ठीक है, और यहाँ फिरोज शाह तुगलक भी है, तो वहां भी आपको कंफ्यूजन हो सकती है कि कौन है। या फिर वो क्या करेगा, चार ऑप्शन दे देगा, फुतूत खिलजी, दीन खिलजी, पता नहीं क्या क्या दे देगा, मुस्तकबिल खिलजी, कुछ भी बोल देगा यार, अब अपने को ज़्यादा पता नहीं है इस चीज़ का, तो वो कोई चार वर्ड ऐसे दे देगा जिस खिलजी कह रहा हूँ, फुतूत फिरोज शाही, मुस्तकबिल फिरोज शाही, कुछ भी लिख देगा ऐसे, ठीक है, बादशाह फिरोज शाही। तो फिर अगर ऐसे लिख देगा तो आपको ये वर्ड पता होना चाहिए कि फुतूहते है, फुतूहते फिरोज शाही, ओके। और ये मैं बता दूं आपको कि जो ऑफिशियल लैंग्वेज हुआ करती थी दिल्ली सल्तनत की वो टर्किश हुआ करती थी, तो यहाँ से भी आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि क्यों टर्किश में इसने लिखा है। जबकि अब मुगल सल्तनत में जब हम आगे बढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि जो आपकी ऑफिशियल लैंग्वेज बन जाएगी वो पर्शियन बन जाएगी। ये दोनों चीज़ें मैंने लिख दी, इंपॉर्टेंट है। तो मुगल्स जितना भी काम कर रहे थे मोस्ट ऑफ द काम वो पर्शियन में कर रहे थे, कोई कोई छोटा मोटा काम उन्होंने टर्किश में किया होगा क्योंकि पिछला कल्चर तो अभी चलता आ रहा था, लेकिन जो ये है ये लोग मेन काम सारे का सारा टर्किश में ही कर रहे थे, ये पर्शियन को यूज़ नहीं करते थे, ठीक है भाई।
अब ये पूछा जा सकता है कि जो अशोका के शिलालेख हैं, स्क्रिप्चर्स हैं, उनको लुम्बिनी से इंडिया में कौन लेके आया? तो वो फिरोज शाह तुगलक ही था। ये सीधा सीधा सवाल आ सकता है, तो फिरोज शाह तुगलक है। और दूसरा मैंने आपको देखिए ये पहले ही बता रखा है कि जो कुतुब मीनार है उसको रेनोवेट किसने कराया, तो वो फिरोज शाह तुगलक ने कराया। बनाया किसने, स्टार्टिंग किसने करा दी थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और उसके बाद उसकी तीन मंजिल रह गई थी बननी, तो वो किसने कंप्लीट कराई थी? इल्तुतमिश ने आके, ठीक है। और उसके बाद फिर देखिए सौ साल का पीरियड हो चुका है आज की डेट में। आप देखिए कि अब हम कहाँ पे अब पहुँच गए हैं, तेरह सौ अट्ठासी में पहुँच गए। और वो कब आया था? स्लेव डायनेस्टी वाले बारह सौ छह में आए थे, जब गौरी की मृत्यु हो गई थी तो उस टाइम पे स्लेव डायनेस्टी आई थी बारह सौ छह के अंदर। और आप देखिए आज की डेट में कहाँ पे पहुँच गए, तेरह सौ इक्यावन के आसपास का समय में पहुँच गए, तो लगभग सौ साल से ऊपर का समय हो गया। तो इसका मतलब है कि जर्जर होगी होगी इमारत, तो इसने क्या किया फिर उसको रेनोवेट कराया, इससे भी आप अंदाज़ा लगा पाएंगे। ओके, और एक बात है कि इसने बिल्ट की, ही बिल्ट थ्री सिटीज़, तीन शहरें शहरों का निर्माण किया है और उनके नाम इसने अपने हिसाब से दिए। पहला तो फिरोजाबाद, ये तो इसने दिया अपने नाम पे ही। दूसरा जौनपुर, जौनपुर को सिराज हिंद भी बोला जाता है, ये याद रखना आप। अब जौनपुर किसके नाम पे दिया? अपने भाई मोहम्मद बिन तुगलक की याद में इसने मनाया है भाई, ठीक है, जो भी है, तो उसका जौना खान बोलते थे, आपको पता है, तो इसीलिए जौनपुर बना दिया। और तीसरा इसने बना दिया फतेहाबाद, ठीक है। तो ये सारे का सारा हमारा गेम था फिरोज शाह तुगलक के बारे में। और तेरह सौ अट्ठासी में ये भी लुढ़क लेता है, ठीक है जी, उतारो इसको कॉपी। अब देखिए कि तेरह सौ नब्बे में ही आता है, लेकिन इससे पहले भी थर्टीन एटी एट या एटी नाइन के अंदर एक और रूलर बनता है, वो बनता है ग्यासुद्दीन तुगलक टू। तो ये जितने भी टू टू होते हैं ये अपनी पहचान नहीं बना पाते, इसीलिए कहते हैं ना कि आप किसी की कार्बन कॉपी मत बनिए, आप खुद में बनिए कि आप क्या हैं। अगर कोई आपको बोल दे कि भैया तुम तो सलमान खान टू लगते हो, तो आपकी पहचान वहीं ख़त्म हो जाती है, क्योंकि आपका नाम जोड़ दिया गया सलमान खान के साथ और आप हमेशा सलमान खान से फिर नीचे ही रहोगे। तो ये वैसी सी बात है कुछ, ठीक है, आप कभी उससे ऊपर नहीं उठ पाओगे, जबकि हो सकता है कि आपके अंदर कैपेबिलिटी हो उससे भी ऊपर जाने की। तो वही चीज़ यहाँ भी थी, ग्यासुद्दीन तुगलक टू आता है तो कुछ नहीं कर पाता, एक साल में हट जाता है वो भी। तो एंड में जो लास्ट राजा होता है वो यहाँ का आखिरी सुल्तान है नासिरुद्दीन महमूद शाह। नासिरुद्दीन महमूद शाह तेरह सौ नब्बे से चौदह सौ बारह एडी तक का इसका राज है। लेकिन बहुत कुछ होता है इसमें। आप देखिए कि लास्ट रूलर है तुगलक डायनेस्टी का, ये कुछ खास नहीं कर पाता है, ये आराम से सब राज कर रहा होता है, आराम से अमन शांति से मजे मार रहा होता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इतने में क्या होता है, मंगोल आक्रमण करते हैं, तैमूर लंग, ये वही है तैमूर, जैसे कहाँ से नाम याद रख सकते हो अपना, जो करीना का बेबी है तैमूर, ठीक है, वहाँ से यह नाम याद रखते हो। तभी रिटेलिएशन हुई थी कि क्यों तैमूर रखा गया नाम, क्योंकि ये मंगोल थे, चिंकी ऐसे होते थे, ये यहाँ पे आके बहुत ज़्यादा आक्रमण करते थे लोगों के ऊपर, लूटपाट करते थे, बर्बरता करते थे, किसी को भी काट डालते थे, किसी के साथ रेप कर रहे थे, रेप करने के बाद मार देते थे, बच्चों को भी नहीं छोड़ते थे। तो ऐसा हाल था इनका। और इनको धन दौलत लूटने में मेन था इनका, राजरूज इनको कुछ नहीं करना होता था। तो ये क्या करते थे, ये आ जाते हैं दिल्ली के ऊपर अटैक करते हैं, दिल्ली सल्तनत में तेरह सौ अट्ठानवे एडी में आ जाते हैं ये, ठीक है। अभी आठ एक साल ही होते हैं कि भैया ये आके हल्ला काट देते हैं, तो ये भैया बादशाह जो होता है इसके हाथ पैर फूल जाते हैं, ये यहाँ से गोली हो लेता है, ठीक है, और लोगों को ऐसे ही मरने के लिए छोड़ देता है। लोग बेचारे ढूंढ रहे हैं कि हमारा बादशाह कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है नासिरुद्दीन महमूद शाह। तो भैया इसका कुछ अता पता ही नहीं होता ये कौन से जंगलों में घुस के छुपा हुआ है। फिर जब लूटपाट करके चले जाते हैं तो ये बीच बीच में आता रहता है वापस से दिल्ली के अंदर, दिल्ली के अंदर ये बीच बीच में चक्कर लगाता रहता है, लोगों से हालचाल पूछता रहता है कि ठीक है भैया कितने मर गए तुम्हारे घर से, चलो कोई बात नहीं, बाकियों को संभाल के रखना, जो गए तो गए, मैं भी अपने आप को संभाल के रखना, तुम भी अपने आप को संभाल के रखना, कभी आए तो छुप जाना मेरी तरह, उसके बाद दिखाई मत देना तुम किसी को, ठीक है, तो दिखोगे नहीं तो फिर कटोगे नहीं, तो फिर बच जाओगे। इसका <laughs> कुछ ऐसा ही हाल था। तो आप देखिए कि चौदह सौ दो तक तो इसका आता पता रहता है, ये आता रहता है, बीच में चला जाता है, लेकिन चौदह सौ दो के बाद आप देखिए कि चौदह सौ छः के अंदर तो इस बिल्कुल लापता हो जाता है इसका सिस्टम। चौदह सौ छः के बाद किसी को नहीं पता कि ये जिंदा था, मर गया था, कहाँ गया था, या किसी सदमे में चला गया था, या मंगोलों ने इतना डरा दिया था कि फिर उसके बाद ये कहीं से निकल ही नहीं पाया, या कहाँ से लोटपोट हो गया, कुछ नहीं पता इसका, ठीक है। लेकिन आप देखिए कि लाहौर के अंदर, लाहौर के अंदर इसने एक गवर्नर बना रखा था, इधर है दिल्ली, ठीक है। मैंने क्या बोला आपको कि इनकी टेरिटरी पीछे तक फैली हुई थी, आप ये मत समझिए कि दिल्ली ही इनके लिए सब कुछ था, पीछे तक थी इनकी, ठीक है। तो इसने यहाँ पे किसको गवर्नर बना रखा था, खिजर खान को, खिजर खान को, ठीक है। ये यहाँ का गवर्नर था, गवर्नर जनरल जो भी बना रखा था। अब ये यहाँ पे लेटर लिख रहा है इसको, इसको पता लगता है कि भैया वहाँ मंगोलों का आक्रमण हो गया है, ये भाई साहब आते तो है नहीं बचाने बचाने के लिए, ठीक है, आ भी जाते तो पता नहीं क्या करते, लेकिन ये यहाँ पे लेटर लिखता है दिल्ली के अंदर, तो कोई जवाब नहीं आता। फिर अगले साल लेटर लिखता है, फिर कोई जवाब नहीं आता। इसने सोचा भैया दो साल हो गए, बादशाह कोई जवाब ही नहीं दे रहा यार, हद हो गई, पहले तो रोज जवाब दे देते थे, अब बादशाह जवाब नहीं दे रहा है, अरे चलो चलना पड़ेगा भैया, हो सकता है कुछ काम दम हो गया हो। तो ये यहाँ पे उठ के आता है दिल्ली के अंदर, ठीक है। ये देखता है कि भैया देखते हैं कि अपना बादशाह कहाँ पे है, कहाँ पे है, कहाँ पे है, बट बादशाह हो तो दिखाई दे, वहाँ तो ना बंदा ना बंदे की ज़ात, वहाँ तो बिल्कुल ऐसे समझिए कि अंधेर नगरी हो रखी है, कुछ है ही नहीं है, सब उथला पुथला पड़ा है। तो भैया ये आता है, ये देखता है, ये कहता है चलो हो सकता है कि बादशाह कहीं घूमने फिरने गए हो, हो सकता है वापस आ जाएंगे, सब जचा लेंगे, फिर जो खिंडा हुआ है वापस चला जाता है। फिर दो एक साल बाद फिर वापस आता है, फिर देखता है कि भैया यहाँ तो अभी तक खिंडा पड़ा भैया, बादशाह अभी तक कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। तो बोलता है कि भैया बादशाह तो अब टपक लिया है, अब नहीं आता बादशाह। अब ये क्या करता है, ये बोलता है this is the right time to come here and become the next बादशाह, ठीक है। तो अब ये यहाँ पे आएगा दिल्ली के अंदर, और अब यहीं से तुगलक डायनेस्टी आपकी ख़त्म हो जाएगी सारी की सारी। ये देखिए तुगलक डायनेस्टी तेरह सौ बीस से लेके जब खिलजी गए, खिलजी कब गए, तेरह सौ सोलह में तो अलाउद्दीन खिलजी था, उसके बाद चार साल के बाद देखिए ये मलिक गफूर वगैरह 1320 के अंदर बना था 36 दिन के लिए, उससे पहले मोइनुद्दीन मुबारक शाह जो भी था वो बना था, ठीक है। तो उनका कोई वैल्यू नहीं है, तो 1320 से 1412 एडी तक करना था। तो आप देखिए कि 1406 के बाद यहाँ पे कोई दिखाई नहीं दे रहा है, और उसके बाद ये बेचारा घूम फिर के आ रहा है, घूम फिर के आ रहा है, इसको पत्राचार कर रहा है। तो कहने का मतलब है 1412 एडी के अंदर, 1412 एडी के अंदर ये भैया आ जाते हैं यहाँ पे कि बहुत हुई नौटंकी, अब हम ही यहाँ के गुड्डू भैया, हम ही राजा, ठीक है। लेकिन डर इसको फिर भी सता रहा होता है कि भैया कहीं पीछे से सुल्तान दोबारा से ना आ जाए, ठीक है। तो उसके बारे में पढ़ते हैं अभी हम सारे का सारा। तो यहीं से सैयद डायनेस्टी की शुरुआत हो जाएगी, उतारो इसको कॉपी में। और एक और चीज़ मैं आपको बताऊं, एक फैक्ट है इंपॉर्टेंट, लिख भी देता हूं यहाँ पे कि सबसे ज़्यादा गुलाम किसके पास थे, किसके पास थे, बताइए आप मेरे को, कमेंट कीजिए। क्या आप बता सकते हैं कि सबसे ज़्यादा गुलाम पूरी दिल्ली सल्तनत में किसके पास थे? ये थे आपके फिरोज शाह तुगलक के पास। लेकिन आप देखिए कि बिगेस्ट आर्मी किसके पास थी, बिगेस्ट आर्मी, गुलाम अलग बात है और आर्मी अलग बात है। गुलाम तो भैया ऐसी ही आपने खरीद लिया अलग अलग जगह से, या कहीं पे लूटपाट की वहाँ से उनको बंदी बना लिया, वो आपके गुलाम हो गए। लेकिन आर्मी का क्या मतलब है कि आपने ट्रेन किया, आपके पास सोल्जर्स हैं वो। तो ये बिगेस्ट आर्मी किसके पास थी? एक ही है, वन एंड ओनली अलाउद्दीन खिलजी, खिलजियों का परचम लहरता रहेगा, ठीक है भाई, उतारो इसको कॉपी में। हाँ जी, अब आगे देखिए, अब आती है सैयद डायनेस्टी। सबसे शांतिप्रिय कोई डायनेस्टी रही है जिसको कुछ नहीं करना पड़ा तो वो यही है। इन्होंने एकदम मजे में जीवन गुजारा है और कोई खास डेवलपमेंट्स नहीं किए, ना एस्टेब्लिशमेंट्स किए, तो इनके ऊपर से सवाल आना मुझे नहीं लगता कि लाजमी रहेगा। एसएससी ऐसी जगह से क्यों सवाल पूछेगा, या कोई भी एग्जाम, गवर्नमेंट एग्जाम ऐसी जगह से क्यों सवाल पूछेगा कि जिन्होंने कोई खास चीज़ की नहीं है, जो बस आराम से रहे हैं, कोई युद्ध नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ है सच। बट फिर भी हम एक बारी देख लेते हैं, क्योंकि इसमें अगर सवाल पूछेगा भी तो तीन चार सवाल ही हैं जो पूछ सकता है, तो सीधा सीधा वो सवाल पे चलते हैं। देखिए मैंने क्या बताया था आपको कि खिज्र खान जो होता है ये लाहौर का गवर्नर होता है। ये अभी बहलोल लोदी क्यों लिखा है मैं बाद में बताता हूँ। लाहौर का गवर्नर होता है। मैंने क्या बताया था कि ये इसको लेटर लिखता रहता है यहाँ पे दिल्ली के बादशाह को, लेकिन बादशाह का कुछ आता पता ही नहीं है नासिरुद्दीन का, ठीक है। तो उसके बाद ये क्या करता है बहलोल लोदी, ओ सॉरी बहलोल लोदी, खिज्र खान, खिज्र खान आता है गुजरात की तरफ, ये गुजरात को जीतता है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि 1414 में शुरू होती है सैयद डायनेस्टी, लेकिन उससे पहले जो है वो तो नासिरुद्दीन की थी, लेकिन नासिरुद्दीन का पता ही नहीं था और ये पहले जाना भी नहीं चाहता था दिल्ली, क्योंकि ये पहले खुद को सेव करना चाहता था और बहुत सारी टेरिटरीज को अपने अंडर करना चाहता था। और जैसे ही कोई राजा नहीं रहता था या राजा मर जाता था तो भैया सब लोग अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित कर लेते थे। तो आप देखिए कि जो बंगाल को पहले जीता गया हुआ था
तुगलकों ने। अब ऐसा नहीं था कि बंगाल सबके अंडर है, बंगाल ने खुद को अलग कर रखा है, ठीक है। अब होता क्या है कि फिर ये आता है गुजरात में, फिर आता है मालवा में, और फिर मालवा में आने के बाद बंगाल में जाता है। फिर ये तीनों को जीत के, जीतने के बाद फिर ये दिल्ली में जाता है और खुद को सुल्तान घोषित कर देता है। एक्चुअली में सुल्तान नहीं घोषित करता, ये दिल्ली में जाके बस राज करना शुरू कर देता है। ये कोई टाइटल लेता ही नहीं है। ये एक लौता ऐसा दिल्ली सल्तनत का राजा कह लें, बादशाह कह लें, सुल्तान, जो भी कहना चाहो, ये कोई टाइटल नहीं लेता है, ठीक है। नहीं तो हर बंदा कोई ना कोई टाइटल ले रहा था, ये कोई टाइटल नहीं लेता है, ठीक है भाई। तो चौदह से चौदह तक से चौदह सौ इक्कीस तक इसका टेन्योर रहा है, यानी कि सात का टेबल चल रहा है, सात दूनी चौदह, सात तीन इक्कीस ऐसे। और ये सारी डेट्स आपको याद रखनी है, नहीं तो फिर आपको पता नहीं लगेगा कि कौन सी चीज़ कब हुई है, ठीक है। जितने भी मैंने अब तक चीज़ें पढ़ा दी हैं सबकी डेट्स आपको याद रखनी है, नहीं तो मैं पागलों की तरह यहाँ डेट ना लिखता अगर याद ना करनी होती तो, ठीक है, ये याद रखना आप। अब इसके मरने के बाद सात साल के बाद मुइजुद्दीन मुबारक शाह आता है, और ये कोई खास काम नहीं ऐसा करता है, ये बस नॉर्मल ही अपनी ज़िंदगी जी के चला जाता है चौदह सौ इक्कीस से चौदह सौ चौंतीस में। कई बार हम देखिए अप्रोक्सीमेट भी पता हो तो तब भी हम काम कर लेते हैं। अब देखो इसने कुछ किया नहीं है तो हमें इसका पता होना चाहिए, मोहम्मद शाह का पता होना चाहिए, तो अप्रोक्सीमेट भी पता होता है तो हम अपने काम बन जाता है और हम वहाँ पे मार्क कर सकते हैं। यही फ़ायदा है ना कि मैं यहाँ पे आपको सारी चीज़ें बता पा रहा हूँ। अब पीडीएफ दे दूंगा तो पीडीएफ में आपको पता ही नहीं लगा, आप रट्टा मारते रहोगे। यहाँ पे मैं आपको याद करवा रहा हूँ सारी की सारी चीज़ें। तो चौदह सौ इक्कीस से चौदह सौ चौंतीस कितना हो गया ये टेन्योर, ठीक है, तेरह के साल, तेरह साल हो गए, ठीक है। तो तेरह साल तक ये मौज मारता है और ये एक ही काम करता है, ये मुबारकबाद बनाता है दिल्ली में, ये सिटी बनाता है एक, ये शहर में बसाता है, नगर बसाता है मुबारकबाद दिल्ली में, बस यही काम करता है। <clears throat> अब इसके मरने के बाद कौन आता है, मोहम्मद शाह। अब देखिए हम आगे भी चल के पढ़ेंगे, वहां पे भी एक मोहम्मद शाह आएगा और लोग क्या करते हैं, कंफ्यूज कर देते हैं। जैसे मैं पागल राजा की बात कर रहा था तो पागल राजा हम किसको बोलते हैं, मोहम्मद बिन तुगलक को बोलते हैं। ऐसे ही मूर्ख लंपट राजा, दोनों में फर्क है, पागल अलग है, मूर्ख लंपट अलग है। ये मोहम्मद बिन तुगलक से भी एक कदम आगे था, जो लंपट मूर्ख पागल राजा था, जो लंपट मूर्ख था, जो जहादर शाह था, ये अंग्रेजों के टाइम का है। और अंग्रेज इसके जहादर शाह के बाद आता है एक और मोहम्मद शाह, वो होता है रंगीला राजा। वो भैया नग्न अवस्था में रहता है, वो को, कोई कपड़े नहीं पहनता है, बाजार में भी नंगा घूमता है, आसपास भी लड़कियों के अलावा किसी मर्द को आने नहीं देता है, तो वो होता है रंगीला राजा, ठीक है। उसके बारे में भी वहां पे पढ़ेंगे जब अंग्रेजों का राज आएगा। तो लोग उसको इससे कंफ्यूज कर देते हैं कि ये मोहम्मद शाह जो है वही मोहम्मद शाह है, ये वही मोहम्मद शाह नहीं है। ये देखिए अभी क्या चल रही है, दिल्ली सल्तनत, वो अंग्रेजों के टाइम आता है, अंग्रेज उसको पागल बना के उससे टैक्सेस माफ करा लेते हैं, करेंसी चेंज करवा लेते हैं, तो भैया वो अंग्रेजों के समय है, ठीक है, सत्रह सौ कुछ का है। और ये देखिए ये कब का है, ये चौदह सौ कुछ का है। तो लोग अक्सर इसमें कंफ्यूजन कर लेते हैं।
तो मोहम्मद शाह क्या करता है, अब देखो जैसे ही ये बादशाह चेंज होते हैं, ये वीक रूलर होता है, ये कुछ करता नहीं है, तो मोहम्मद शाह आता है, तो इतनी देर में क्या होता है, मैंने क्या बताया आपको, जैसे ही बादशाह मरता है तो कुछ ना कुछ ऐसा वहाँ पे सारी सिचुएशंस बदल जाती हैं। कोई नहीं पूछता कि उसका बेटा कौन है, उसका भाई कौन है, भैया पिछले बादशाह के साथ अपनी डिस्कशन हुई थी। तो जो साहू लोग होते थे वो तो रहते थे अपनी बात पे, जो साहू नहीं होते थे वो मुकर लेते थे कि भैया पहली फुर्सत में निकलो। उनको ये पता होता था कि नया बादशाह आया, पहले ये खुद के सुधार करेगा, उसके बाद हम पे आक्रमण करेगा करेगा तो, तो हो सकता है कि हमें फ्री कर दे। तो इस चक्कर में वो खुद को फ्री घोषित कर लेते थे और उतने समय तक वो लोग भी क्या करते थे, थोड़ा खुद को डेवलप कर लेते थे। और खौफ जो होता है, देखिए अब मान लो कि ये लोग डरते हैं मान लो खिजर खान से, तो फिर खिजर खान का ही खौफ रहेगा ना, दूसरे का कैसे रहेगा। तो खिजर खान ने यहाँ पे जीता था मालवा। अब इतनी देर में देखिए कितना साल बीत गए हैं, तो इतनी फ्लक्चुएशंस हो गई हैं, तो अब मालवा खुद को क्या करना शुरू कर देता है, ये खुद को इंडिपेंडेंट घोषित करना शुरू कर देता है जैसे ही मोहम्मद शाह आता है। लेकिन मोहम्मद शाह को पता होता है, आप देखिए यहाँ पे कि अगर ये देखो यहाँ महाराष्ट्र भी है, महाराष्ट्र का भी रीजन है, और उनको उसको पता है कि यहाँ पे जो साउथ की जो जितनी भी, जैसे विजयनगर एम्पायर टाइप हो गया, यहाँ पे जितने भी हैं साउथ के डायनेस्टीज, वो इजीली अगर मालवा कंट्रोल में रहा उनके तब तो कुछ नहीं कर पाएंगे, लेकिन अगर मालवा चला गया तो यहाँ से ये बैक सपोर्ट देंगे, ये बेस कैंप बनाएंगे सारे के सारे लोग मालवा में, और फिर मालवा हमारे पास सीधा सीधा दिल्ली पे आक्रमण कर देगा और अपना खेल खत्म। ठीक है, इसको ये समझ आ रही है बात। तो ये क्या करता है, ये लाहौर के गवर्नर को बुलाता है। अब देखिए अब, अब बात आती है, खिजर खान जब अपना ये विजय अभियान चला रहा होता है तो पीछे किसी को छोड़ के आएगा ना, ऐसी थोड़ी आ जाएगा। तो खिजर खान किसको छोड़ के आता है, बहलोल लोदी को छोड़ के आता है, यहाँ का गवर्नर बना के। समझ गए इस चीज को। पहले खिजर खान खुद था गवर्नर, फिर बहलोल लोदी को यहाँ पे गवर्नर बना के खुद यहाँ पे खेलता खेलता यहाँ आ जाता है दिल्ली, और उसके बाद ये सब नौटंकी होती है। अब मोहम्मद शाह कहाँ बैठा है, दिल्ली पे, और मोहम्मद शाह देखते हैं कि भैया ये नौटंकी चल रही है यहाँ पे, चलो इनको लौट में लेके आते हैं। तो ये यहाँ पे पत्र लिखता है इसको, बहलोल लोदी को, भाई साहब अपनी सेना लेके पहुंच जाओ मालवा के क्षेत्र में। तो ये पहुंच जाता है मालवा के क्षेत्र में, इधर ये कुछ भेजता है, तो यहाँ पे इनके जो भी बीस पच्चीस हज़ार लौंडे होते हैं जाके ठोक देते हैं मालवा वालों को कि भैया आप बताओ कहाँ तुम अलग होना चाहते थे हमसे, और मालवा को फिर अपने साथ मिला लेते हैं। तो कहने का मतलब है कि इसने मालवा को खुद अपने साथ फिर मिला लिया, और क्योंकि इसमें बहलोल लोदी ने इतनी बड़ी हेल्प की थी, और उसने यहाँ पे, क्योंकि उस टाइम पे क्या था, लोग साला मुकर जाते थे यार। अब <laughs> ऐसा भी तो हो सकता था बहलोल लोदी को यहाँ पे बनाया, बहलोल लोदी पीछे से ही भैया लगा हुआ है यहाँ पे सबको अपने अंडर में करने, और बाद में वो खिजर खान ओ इसको पूछे मोहम्मद शाह को कि भैया तुम कौन, और ऐसे आगे होगा भी। अभी देखना जब अलाउद्दीन आलम शाह पे आएंगे तो ऐसा ही होगा, आप देखिएगा। तो ऐसा हो जाता था, लोग अपने वादों पे नहीं रहते थे, मुकर जाते थे, सबको राजा बनना होता था। मुद्दे की बात यह है, ठीक है, क्योंकि उस जमाने में क्या था कि राजा ही राजा है, बाकी जितने भी लोग हैं वो गुलाम है। ठीक है भाई, तो अब क्या होता है, ये इसको टाइटल देता है खाना ए खानम का टाइटल बहलोल लोदी को, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है, जैसे ही इसकी डेथ होती है 1445 में, तो बहलोल लोदी को लगता है कि भैया यहाँ पे तो वीक गवर्नर, वीक रूल हो रहा है, अलाउद्दीन आलम शाह बैठा है, 5 साल के अंदर इसको कत्ल कर देता है और खुद गद्दी पे आके बहलोल लोदी बैठ जाएगा, अलाउद्दीन को आलम शाह को हटा के। अब क्योंकि ये बहलोल लोदी है तो अब सैयद डायनेस्टी यहीं से खत्म और लोदी डायनेस्टी शुरू हो जाएगी। उतारो कॉपी में। अब देखिए कि लोदी डायनेस्टी में क्या क्या होता है। लोदी डायनेस्टी चलती है 1451 से 1526 तक, यानी 1451 से 1526। और अगर ध्यान देंगे तो ये 1526 वही है जब बाबर इंडिया में आता है, ठीक है भाई। इधर आप देखिए कि ये सब चल रहा था, लेकिन भारत के नक्शे से बाहर जब हम अफगानिस्तान की तरफ जाएंगे तो क्या चल रहा था, बाबर अपनी जड़ें मजबूत कर रहा था, खुद को डेवलप कर रहा था, ठीक है। तो वो वहां तक भी पहुंचेंगे। अब देखो बहलोल लोदी जो होता है, मैं मार्क कर देता हूं, एक ये है बहलोल लोदी, यहाँ है सिकंदर लोदी और यहाँ है इब्राहिम लोदी। अब देखो बहलोल लोदी जो होता है 1451 से 1489 तक रहता है लगभग। आप देखिए कि कितने साल तक रह रहा है ये, <clears throat> कितने 38 साल हो गए, 38 साल तक रह रहा है, ठीक है। तो इस तरह से थोड़ा सा याद रहता है यार, और कुछ नहीं है, थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का अंदाज़ा रहता है कि 38 साल तक था, तो अगर अगर आपको 1451 याद है तो अगर ये याद है कि 38 साल तक था तो उसमें 38 ऐड करके वहाँ तक पहुँच जाते हैं। ऐसे ही आप देखिए औरंगजेब 49 ईयर्स तक रहा, अकबर 49 ईयर्स तक रहा, शाहजहाँ 30 ईयर्स तक रहा, मतलब इस तरह से थोड़ा थोड़ा याद रहता है। जहांगीर 22 साल तक रहा तो, और बाबर 4 साल तक रहा इंडिया के अंदर, ठीक है। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा आप है कुछ नहीं, बस आपको याद रहती हैं चीज़ें, और क्या है तरीका है, मैंने इस तरह से याद कर रखा है, आपको भी बता रहा हूँ। तो उसमें अगर आपको पहली डेट याद है, जैसे बाबर की डेट याद है, तो फिर आपको आगे का अपने आप ही पता लग जाता है, ठीक है भाई। अब आप देखिए कि पहला अफगानी सुल्तान दिल्ली का, ठीक है। अब मैं क्यों लिख रहा हूं कि पहला अफगानी सुल्तान, यहाँ पे देखिए आप, आप बोलेंगे आए तो सारे अफगानिस्तान से ही थे, क्योंकि घोर कहाँ था, घोर अफगानिस्तान में था। आप बोलेंगे कि भैया जो स्लेव डायनेस्टी थी वो तो सारी वहीं से आई थी, अफगानिस्तान से ही आया था, कुतुबुद्दीन ऐबक वहीं से तो आया था, काकी भी वहीं पे थे, याद भूल गए क्या, काकी को भूल गए क्या तुम इतनी जल्दी, और मोइनुद्दीन चिश्ती ये सब वहीं से तो आए थे अफगानिस्तान से। तो फिर ये कैसे हो गया भैया पहला रूलर दिल्ली सल्तनत में अफगानी? तो मैंने आपको पहले ही बताया था जो कुतुबुद्दीन ऐबक था वो क्या था, वो एक टर्क स्लेव था, किसका, घोरी का। तो आप अगर टर्किश रूलर पूछ रहे हैं पहला, फिर आप कुतुबुद्दीन ऐबक वहां पे बोलेंगे। लेकिन और टर्किश में भी देखिए, हाँ कुतुबुद्दीन ऐबक वहां पे हो जाएगा, लेकिन दिल्ली सल्तनत में कह रहा हूँ, I am specially telling about Delhi सल्तनत। लेकिन जब आप बोलते हैं कि अफगानी सुल्तान पहला कौन था, तो फिर आप बहलोल लोधी को ही बोलेंगे। ये प्योर ब्रीड थी कहाँ की, अफगानिस्तान की। और इसने इस आते ही क्या किया, मोदी जी की तरह डिमोनेटाइजेशन कर दी, ठीक है भैया हम अपना राज है, हम अपने सिक्के चलाएंगे। सिक्का कौन सा लॉन्च किया, बहलोली कॉइन, ठीक है, तो वो इसके नाम से याद हो जाएगा। उसके बाद इसने एक्सपेंड किया दिल्ली सल्तनत को कहाँ तक, ग्वालियर तक, ग्वालियर ये कहाँ है? एमपी में। आप देखिए कि मालवा क्षेत्र को पहले ही जीत रखा था मोहम्मद शाह ने, और इसी यही तो जीत के आया था मालवा क्षेत्र को। लेकिन अब इसने क्या किया है, इसने ग्वालियर को अपने साथ मिला लिया, ठीक है, वहां का ही मालवा क्षेत्र का ही, और कुछ पार्ट इसने दक्कन का भी टच कर लिया। अब दक्कन बोले तो महाराष्ट्र को। अब देखो ना आप कि यहाँ पे अगर मध्य प्रदेश है तो नीचे क्या है, महाराष्ट्र का पार्ट हो गया, इधर गुजरात का पहले ही कर रखा है खिजर खान ने, वो तो तब का कर रखा था और वो इनके कंट्रोल में ही था। तो इस तरह से अब देखिए कि मुगल सल्तनत कहाँ तक टच कर गई है, मुगल सल्तनत क्या रहा हूँ, दिल्ली सल्तनत अपने आप को कहाँ तक टच कर गई है। बस आप देखिए कि महाराष्ट्र से नीचे वाला पार्टी नहीं है, बाकी सारी जगह पे किसका परचम है, दिल्ली सल्तनत का। अब आप देखिए नेक्स्ट रूलर जो आता है इन सब में से थोड़ा सा जिसको सक्सेसफुल ज़्यादा कह सकते हैं, देखो ये बड़ा डाउन टू अर्थ होता है बहलोल लोदी। ये अपनी सभी जो नोबल्स होते हैं उनके साथ बहुत अच्छे से हलीमी से पेश आता है, उनको खूब धन दौलत दिया करता था, उन्हीं के साथ नीचे चारपाई पे चटाई पे बैठा करता था, फुल रिस्पेक्ट थी, ठीक है। इसको लगता था कि रिस्पेक्ट देंगे तो वो अपनी इज्जत करेंगे, तो ठीक है भैया, बढ़िया तरीका था, तो ऐसा इसके साथ कुछ गलत भी नहीं हुआ था, ठीक है, तो सही चल रहा था इसका, तो सही था, उसकी अपनी स्ट्रेटजी थी तो सही था। सिकंदर लोदी जो है ये आता है 1489 में, और ये रहता है, आप देखिए कि ये हो गया 90 और 10 बीस सत्ताईस अट्ठाईस साल तक रह गया ये, ठीक है, 28 साल तक सिकंदर लोदी रहता है, जबकि वो 38 तक है, ठीक है। तो 28 साल के अंदर ये क्या है, काफ़ी कुछ करता है, होता ये भी नौटंकी बाज है एक नंबर का, इसके पीरियड में बहुत सारे मंदिरों को तोड़ फोड़ की जाती है और ये भी हिला होता है थोड़ा सा, लेकिन चलो ठीक है जो भी है। अब ये खुद को टाइटल देता है, ये टाइटल देता है खुद को शाही का, तो अगर कोई पूछ ले कि सिकंदर शाही का टाइटल किसको मिला है तो सिकंदर लोदी को मिला, ठीक है। ऐसे ही इंट्रोड्यूस करता है ये भी एक लैंड यूनिट गजे सिकंदरी। अब आप देखिए तीन लैंड यूनिट हो चुकी हैं। ये लैंड यूनिट इल्तुतमिश ने लॉन्च की, बिस्वा अलाउद्दीन खिलजी ने की, और ये गजे सिकंदरी किसने की है, सिकंदर लोदी ने। अब लैंड यूनिट का मतलब सिंपल सा यही है कि अगर आपको भैया आज की डेट में हम बोल देते हैं कि आपके पास कितने किले हैं, तो कोई बोलेगा 5 किले, कोई बोलेगा 10 किले हैं, किसान यही बोलेगा। लेकिन अगर आपको वो किला क्या है, यूनिट एक तरह से, तो तब क्या होता था, तब बिस्वा यूनिट, इक्ता यूनिट, गजे सिकंदरी। आज भी आपको घर खरीदना है तो आपको लोग पूछेंगे कि कितने गज का घर चाहिए, तो आप बोलेंगे 250 गज का घर चाहिए, ठीक है, इस तरह से। और फिर इसने एस्टेब्लिश किया आगरा सिटी को 1504 में। याद रखना आगरा सिटी को किसने एस्टेब्लिश किया, सिकंदर लोधी ने। यही वो आगरा सिटी है जहां पे अकबर बैठ के राज किया करता था, ठीक है। तो आगरा सिटी को सिकंदर लोधी ने, लोग कई बार ये बोलेंगे कि साला आगरा सिटी है तो फिर अकबर का ही नाम ले देते हैं। अकबर ने फतेहपुर सीकरी का निर्माण किया था, ठीक है, और फिर उसी को अपनी कैपिटल बना लिया था, जबकि आगरा सिटी को किसने किया था, सिकंदर लोधी ने किया था। और इसी को फिर इसने अपनी कैपिटल बना लिया था 2 साल के बाद, 1504 के बाद 1506 में इसने अपनी कैपिटल बना लिया था। और इसका पोइट्री का नाम, एक्चुअली इसको कविताएं लिखना बहुत पसंद था और कविताओं में इसका उपनाम था, अपना नाम नहीं बोलता था, एंड में लिख देता था भैया कि तुम हसीन हो गुलाब लगती हो,
पता नहीं क्या क्या शबाब लगती हो, जो भी लिखा होगा, फिर उसके नीचे लिख देता था बाय गुलरुखी, ठीक है। तो ये नहीं लिखता था कि बाय सिकंदर लोधी। <laughs> चलिए, फॉन्ड ऑफ शहनाई था ये, मतलब इसको पा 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 पा, तो वही इसको बहुत पसंद था। इसका मन करता था कि जब ये सो रहा है तब भी शहनाई बजती रहे, उठता है तब भी शहनाई बजती रहे। इसकी एंट्री भी शहनाई के साथ होती थी। उधर वो इधर उधर लोग खड़े हो गए पापा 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 ऐसे बजा रहे होते थे और ये बीच में से आ रहा होता था यूं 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 करके। फिर ये जब बैठ जाता था उसके बाद ही शहनाई बंद होती थी, ठीक है भाई। तो इसको शहनाई का बहुत शौक था। अब मैं यार ये ऐसी चीज़ें मैं बता रहा हूँ, देखिए मज़े के लिए बता रहा हूँ, इससे क्या है कि आपके दिमाग में रच जाएंगी चीज़ें। अब ऐसे थोड़ी है कि मैं वहाँ पे था और मैं उनकी वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा था कि भाई कैसे शहनाई बजा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, तो इससे आपके दिमाग में फिट हो जाएंगी चीज़ें, ओके। क्योंकि मेरा पर्पज़ इन वीडियोस को बनाने का वैसा नहीं है, मेरा पर्पज़ है कि आपको एग्जाम में हेल्प हो जाए। मैं उस एंगल से बना रहा हूँ, मैं उस एंगल से नहीं बना रहा कि मुझे आपको बहुत ज़्यादा इसके अंदर पढ़ाना है, कुछ पढ़ाना नहीं, सीधा सीधा आपको कंटेंट देना है, कंटेंट, डायरेक्ट कंटेंट, ठीक है। और इसके बाद फिर देखिए कि आता है इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी जो होता है ये बिल्कुल लास्ट रूलर है यहाँ का। और ये आता कब है यार, एक सेकंड रुको, ये इसकी टर्म चलती 1517 ना, तो ये इसका टर्म चलेगा फिर पंद्रह सौ पंद्रह सौ सत्रह से पंद्रह सौ छब्बीस, ठीक है भाई, क्योंकि 1517 में सिकंदर लोदी है, उसके बाद ही ये आ रहा है, तो 1517 में आया और फिर 1526 में ये भी लुढ़क लिया। अब इसका युद्ध होता है पानीपत का युद्ध, किससे होता है? बाबर से। तो बाबर से ये हार जाता है, ज़हीरुद्दीन बाबर। मैंने बताया ना आपको, बाबर भी उस टाइम पे डेवलप कर रहा था खुद को, हालांकि वो खुद अफगानिस्तान में कई जगह पे हार जाता है, लेकिन फिर वो इंडिया का रुख करता है और बोलता है कि मैं लोदी को हराएगा। तो लोदी को हराने बाबर यहाँ पे आ जाता है। और ये लोदी भी जो होता है, इब्राहिम लोदी, ये भी एक नंबर का हरामखोर इंसान था। अब ये समझ लीजिए कि इसने वहाँ पे जितना गंद मचा रखा था, ये इतनी बेइज्जती करता था अपने नोबल्स की, इसके घर के परिवार के जो सदस्य होते थे उनकी बेइज्जती करता था। अपने भाई को इसने एक बार बहुत ज़्यादा बेइज्जत किया, तो और वही जो दौलत लोदी था इसका भाई, वही फिर बाबर के साथ मिलके इसके ऊपर हमला किया था उसने। तो वह सारा भी जब बाबर पढ़ेंगे तो देखेंगे, तो उसने सब लोग इससे परेशान हो गए थे, जैसे मोहम्मद बिन तुगलक से सारे परेशान हो गए थे ना कि वो परेशान कर रहा था, ऐसी इसने भी बहुत ज़्यादा उत्पात मचाया था। तो फिर वही है ना, जो इन बेइंतहा उत्पात मचा दे फिर लोग परेशान हो जाते हैं, फिर उसका समझ लीजिए कि अंत समय भी पास में ही है, फिर कोई ना कोई उठ के आएगा और ठोक डालेगा उसको। तो वही था कि दौलत लोदी खुद तो नहीं कर सकता था इसके ऊपर इतना बड़ा अटैक, लेकिन उसने बाबर को बुला लिया और फिर बाबर ने उसके साथ मिलके यहाँ कर दी इसकी अच्छे से सुताई।
तो ये सारी का सारा क्या था, लोधी डायनेस्टी थी। इसको करो कॉपी। अब इसके बाद हम बढ़ेंगे मुगल सल्तनत की तरफ। अब देखिए कि हम करते हैं मुगल एम्पायर के बारे में, और बहुत ही फटाक फटाक से ठा ठा तरीके से करेंगे हम इसके अंदर भी, और जितने भी इंपॉर्टेंट सवाल बनते हैं सारे के सारे आप देखेंगे कि आपको पहले ही सारे के सारे सेट हो जाएंगे यहाँ पे। और मैंने जैसे कि बताया कि ये बहुत ही स्पीडी लेक्चर है, तो ये आपके बहुत काम का है, ठीक है। चाहे किसी भी एग्जाम को उठा लो, हर एग्जाम के लिए है, क्योंकि मैंने इसमें सभी वो सवाल डाल दिए जो किसी भी पेपर के अंदर आ सकते हैं। और ये एक तरह से जिस्ट है, ठीक है। इसको ये नहीं कह सकते कि हम पूरे का पूरा हम कंप्लीट उठा के हिस्ट्री को पढ़ रहे हैं, नहीं, वो जो 20-25 घंटे की हिस्ट्री है उसको कंसाइज करके ठा करके कि सवाल क्या पूछेगा एग्जामिनर, डायरेक्ट उठा के, ये है। तो आप देखिए मुगल एम्पायर में सबसे पहले हम बाबर के बारे में पढ़ेंगे, जिसका ये पीरियड है ये आपको पता होनी चाहिए। हालांकि जब आप मेरे साथ पढ़ते जाओगे तो आपको अपने आप याद होते जाएंगे ये पीरियड। और ऐसे ही आप देखिए 1526 में आया है ये, और कैसे फिर हम देखते देखेंगे इसके अंदर कि जो दिल्ली सल्तनत है वो खत्म हुई, इब्राहिम लोदी के साथ इसका युद्ध हुआ है ना, लास्ट एम्परर था वो, वहां का एम्परर कह रहा हूँ, सुल्तान था दिल्ली का, तो उसको इसने हराया है, ठीक है। नौजवान लौंडा था, हरा दिया आके उसको। और हालांकि पहले कई जगह पे हारा भी ये, जब आया था ये अफगानिस्तान से आए थे, ये उसी साइड से आते थे ये लोग यहाँ पे इंडिया में अटैक करने, लेकिन यहाँ पे आके इब्राहिम लोदी की भी किस तरह से धज्जियाँ उड़ाई वो सब हम देखेंगे, ठीक है। और फिर लेकिन यहाँ इंडिया में ये एक्चुअली में ये आया तो जाने के लिए था, लेकिन रह गया। फिर सब चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे है। और ये सिर्फ ये देखिए चार एक साल रह के गया है। और इसके अलावा देखिए इसके बाद इसका बेटा था जो हुमायूं, वो उसके दो रेन है यहाँ पे, या फिर कहें कि दो पीरियड है उसके राज के, 1530 से 40 और फिर 1555 से 56। तो ये भी क्यों है ऐसा, और इनकी बेगम कौन कौन है, बहुत सारे सवाल ऐसे आपके दिमाग में आएंगे। और सक्सेसर कौन है, इन्होंने क्या क्या मतलब कि किले वगैरह जो बनाए, जो मॉन्यूमेंट्स हैं क्या क्या बनवाए, वो हो गया, इनकी कब्रें कहाँ पे हैं, ये सभी सवाल जो है बन सकते हैं और सारे के सारे आप हम ये डिस्कस करेंगे, ठीक है। इसके बाद हुमायूं के बाद आता है अकबर। सबसे बड़ा कोई रूलर रहा है इस पूरी डायनेस्टी के अंदर या फिर कहें कि पूरे मुगल एम्परर के अंदर, तो वो यही रहा है। इसने सबसे ज़्यादा लॉजिस्टिकली समझा कि यहाँ के लोग चाहते क्या हैं, ठीक है। इससे बड़ा जो यहाँ का मैं कहूँगा कि राजा या फिर कहें कि जो भी सुल्तान, जो भी कहना चाहते हो आप एम्परर, वो इस पूरे में कहीं नहीं हुआ है। हालांकि इसने भी 49 ईयर राज किया, इसने भी 49 ईयर राज किया, लेकिन दोनों के राज में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। दोनों का नाम ए से शुरू होता है, लेकिन एक जो था उसको सैल्यूट करते हैं लोग, उसकी स्किल्स के ऊपर लोग मतलब कभी क्वेश्चन मार्क नहीं किसी ने उठाया, शायद पूरे देश को साथ लेके चला। और एक को देख लो, एक ने तो बुरा हाल कर दिया देश का, बिल्कुल ही खच्चर बना दिया है ना। तो ये भी था। इसके बाद अकबर के बाद जहांगीर आया 1605 से 1627। तो लेकिन जहांगीर जब आया, मतलब जब अकबर की डेथ होती है 1605, तो उसके बाद अंग्रेज भी आ जाएंगे आपके यहाँ पे, है ना। तो अभी बहुत ज़्यादा कनेक्शन आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको बताऊं तो जहांगीर के पीरियड में ही आपका ब्रिटिश एम्पायर यहाँ पे अपनी जड़ें मजबूत करने के लिए शुरुआत करेगा। तो ये जो है अब सारा का सारा अब पैरेलल हो जाएगा इसके बाद, समझ रहे हो इस चीज को। पहले क्या हो रहा था, दिल्ली सल्तनत और मुगल सल्तनत, मतलब मुगल भी एफर्ट कर रहे थे कि इधर आज के इंडिया पे अटैक करें, और उधर दिल्ली सल्तनत तो चली रही थी, उनके अत्याचार तो चल ही रहे थे, ठीक है। लेकिन अब वो दिल्ली सल्तनत वाले तो निकल निकाल दिया उनको, तो वो तो खत्म कर दिया सिस्टम अपने। तो उसके बाद अब इनकी सत्ता हथियाने के लिए ये लोग आएंगे, और फिर एंड में आप देखेंगे कि इनके साथ साथ ब्रिटिश के साथ साथ फिर आपके मराठास जो हैं, मराठास ये लोग भी पैरेलली बड़े हो रहे होंगे, अपने आप को ग्रो कर रहे होंगे। और आप देखेंगे कि मराठास भी अपने आप को फैलाते फैलाते फिर एंड में जब इनकी जड़ें कमज़ोर हो जाएंगी तो मराठा एम्पायर बहुत बड़ा हो जाएगा। और फिर ये जो ब्रिटेन वाले हैं, ब्रिटिश वाले हैं, ये मराठा को भी कैसे तोड़ेंगे। बहुत मज़ेदार चीज़ें हैं, लेकिन हम बिल्कुल टू द पॉइंट रहेंगे क्योंकि ये अपना बिल्कुल वो है कि बिल्कुल पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने बनाई है ये सारी की सारी। तो अगर आप सिर्फ पीडीएफ देखेंगे तो आपको कुछ चीज़ें समझ ही नहीं आएंगी, क्योंकि मैं ज़्यादा चीज़ें बोल के बताने वाला हूँ, बोल के बहुत सारी चीज़ें आपको समझ आएंगी और वो वो कहानियाँ हम सारी डिस्कस करेंगे जिससे कि आप पेपर के अंदर तुक्का भी लगाना चाहे तो लगा सकते हैं, क्योंकि वो सारी की सारी जो नॉलेज है, सारी की सारी वो जो स्टोरीज हैं हिस्ट्री की, वो आपको बहुत हेल्प करती हैं ऑप्शन एलिमिनेशन के अंदर, ठीक है भाई। अब देखो ये याद रहेगा आपको कि जहांगीर के पीरियड में ये सब शुरू हुआ था, लेकिन आए कौन थे, दो अंग्रेज आए थे, दोनों अलग अलग समय पे आए थे, दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे और सवाल डायरेक्टली आ सकता है ये। फिर जहांगीर के बाद शाहजहां भाई साहब आए, इनका बारे में आपको पता है ताजमहल, लेकिन इनकी जो बेगम है, अब उसका मैं अगर असली नाम पूछ लूँ तो फिर तोते उड़ जाएंगे। ऐसे ही यहाँ पे भी कंफ्यूजन रहती है, अकबर की बेगम का नाम जोधा और जहांगीर की बेगम का नाम भी जोधा, तो लोग बोलेंगे कि जहांगीर की मम्मी भी जोधा और बेगम भी जोधा, ये कैसे हो गया? तो वो सब भी हम डिस्कस करेंगे इसके अंदर। एक्चुअली क्या था कि टाइटल था, जोधा इज जस्ट टाइटल, तो वो अकबर ने भी अपनी वाइफ को टाइटल दिया जोधा और जहांगीर ने भी अपनी वाइफ को टाइटल दिया जोधा, लेकिन उसका नाम जोधा नहीं था, उसका असली नाम क्या था वो सब डिस्कस करेंगे, कितनी शादियां हुई थी, क्योंकि मैंने देखा कि इनकी बेगमों के नाम बार बार पूछे जा रहे हैं पेपर के अंदर, ठीक है, तो वो सारे डिस्कस कर लेंगे। ऐसी शाहजहां की बेगम का नाम आरजूमंद बानो था, रियल नाम, लोग तो मुमताज महल मुमताज महल करते रहते हैं, यार किसी का नाम होता है मुमताज महल, कैसी बात कर रहे हो, ठीक है। तो कुछ नहीं है, मेन जो असली नाम है उसका आरजूमंद बानो है, ठीक है, लेकिन वो सब डिस्कस करेंगे, अभी मैंने बता दिया आपको। इसके बाद फिर ये शाहजहां जो है 1628 से 1658, मतलब ये देखिए कि आप जहांगीर से लेके आगे शाहजहां तक ये लोग एकदम मजे में रहे, चिल रहे हैं, इनको कोई ज़्यादा स्ट्रेस नहीं था। सबसे ज़्यादा विस्तार अगर किया तो अकबर ने किया, पूरे के पूरे इंडिया में अपना विस्तार किया, लेकिन ये दोनों एकदम मस्त मज़े से रहे हैं, कोई खास इन्होंने युद्ध याद नहीं लड़े। इसने भाई साहब ने एक युद्ध लड़ा था पोर्टुगीज के अगेंस्ट, लेकिन वो भी किसी काम का नहीं है, उसके बारे में शायद ही सवाल आए कभी, ठीक है।
और इसके बाद फिर आते हैं ये भाई साहब औरंगज़ेब। इन्होंने जो गंद मचाया वो आपको पहले ही पता है, मुझे बताने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। एकदम से अपनी एट्रोसिटी दिखाई, ठीक है, इंग्लिश का वर्ड आ गया एट्रोसिटी, अत्याचार दिखाया, नृशंस था ये बंदा। तो इसने पूरा खलारा पा के रखा पूरे इंडिया के अंदर। बहुत सारे, अब मैं बोलूँ कि मंदिर तुड़वाए, फिर वहाँ पे मस्जिदें बनवाई, मतलब थोड़ा सा आप ये कह सकते हैं कि कट्टरपंथी था और अपने पापा को ही जेल में डाल दिया और अपने भाई को दारा शिकोह जो था, जो कहीं ज़्यादा अच्छा रूलर बनता इससे, लेकिन ये इतना एम्बिशियस था कि उस भाई को भी मरवा दिया इसने, अपने भाई को, ठीक है। तो ये सारे का सारा है मुगल एम्पायर के अंदर जो हम इस सेशन के अंदर डिस्कस कर लेंगे फटाक से, ठीक है। चलो अब एक एक बंदे का पोस्टमार्टम कर देते हैं उठा उठा के, तभी आपको समझ में आएगा, अदरवाइज तो फिर नहीं तो ऊपर से निकल जाएगा। चलो अब देखिए कि बाबर का आगमन जो होता है, बाबर 1526 में यहाँ पे आता है। आपको पता है कि इससे पहले इंडिया में क्या चल रहा था, दिल्ली सल्तनत चल रही थी और उसके अंदर कौन था, इब्राहिम लोदी था। लेकिन ये एक नंबर का क्रूर आदमी और एक नंबर का नॉनसेंस आदमी था। ये क्या था कि अपने आसपास के जितने करीबी भी होते थे, इसके लिए कोई कितना ही कुछ कर ले, ये उनके साथ गलत बिहेव करता ही करता था। और इसका एक भाई था, चचेरा था, ममेरा था, वो नहीं पता भैया, एक भाई था इसका दौलत लोदी, ठीक है। तो दौलत खान लोदी को भी इसने बहुत बेइज्जत किया, हालांकि उसको एक इसने टेरिटरी दे रखी थी, लेकिन फिर भी इसने बहुत बेइज्जत किया उसको, भाई को। तो उसके बाद क्या हुआ कि उसने बेशक से उसको इसने टेरिटरी दे रखी थी चलाने के लिए, लेकिन इतनी बेइज्जती होने के बाद वो अपने दिल से भुला नहीं पाया। और उसने फिर बाबर जब इंडिया में आया तो बाबर का पूरा पूरा साथ दिया। हालांकि बाबर इससे पहले जब अफगानिस्तान के अंदर हुआ करता था तो कई युद्ध हार जाता था, कई जगह पे ये लपेटा गया था वहाँ के जो आसपास के राजा होते थे। लेकिन वहाँ पे क्या है कि वहाँ के लोग फिर वो देखते थे कि इंडिया में भैया, क्योंकि ये दिल्ली सल्तनत होती थी, ये एकदम ऐशो आराम जी रही थी, बहुत पैसा होता था इनके पास, यहाँ पे इंडिया में इतना पैसा था। तो बाबर ने सोचा कि भैया ये आसपास के लोकल एरिया में तो गुंडा बन के कोई खास फायदा मिल नहीं रहा है, तो अगर तुझे डॉन बनना है तो तुझे जाना पड़ेगा भारत के अंदर। तो ये भाई भी आ गया, भारत के अंदर आ गया। और इसका साथ फिर किसने दिया, दौलत खान लोदी ने दिया, जो कि इब्राहिम लोदी का भाई ही था। और वही था पहला पानीपत का बैटल जो 1526 में हुआ, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया। लेकिन अब गेम क्या है कि बाबर इब्राहिम लोदी को क्या बोल के आया था, हर कोई इंडिया के अंदर यही बोल के आता था कि भैया हम तो वही या तो व्यापारी आदमी है, या फिर ये बोल के आता था कि भैया हमें तो सिर्फ ये सोने की चिड़िया है तो यहीं से पैसे चाहिए, अपने को राज नहीं करना है, अपने को कोई मतलब नहीं यहाँ से, सिर्फ पैसा लेना है हमें और हमें निकल लेना है। और बाबर भी यही सोच के आया था। अब हुआ क्या कि दौलत खान लोदी था जो और बाबर ये रह रहे थे, तो दौलत खान लोदी ने सोचा कि चलो हो सकता है एक महीने बाद चला जाए, दो महीने बाद चला जाए। अब जब भैया दो तीन महीने के बाद कोई जा ही नहीं रहा, आपके घर कोई गेस्ट आ जाए तो क्या कहोगे एंड में कि भैया माफ़ कर हमें, अब जा तू यहाँ से। तो यही काम उसने किया दौलत खान लोदी ने। बाबर को बार बार बोलता कि भैया कब जाओगे, वो कहते हैं अरे चले जाएंगे, अभी थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। वो कहते कब जाओगे फिर, मतलब यही सब इनका नौटंकी चलती रही। लेकिन एंड में बाबर को गुस्सा आ गया। बाबर को एक्चुअली क्या था, उसने जब अपनी जो ये लिखी है ना किताब बाबरनामा, ठीक है। तो उसके अंदर भी मेंशन किया कि उसे इंडिया का मौसम बहुत ज़्यादा पसंद आया था, तो उसे इंडिया का मौसम अच्छा लगा तो उसने भैया ने प्लान बना लिया कि भाई अब तो हम ही यहाँ के राजा हैं, हम ही डॉन हैं और तुम निकलो यहाँ से। तो उसने दौलत खान लोधी ने जब इसके ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस बनाने की कोशिश की कि नहीं तुम ऐसे कैसे कर सकते हो, तुम ऐसे हो, तुम वैसे हो, तो भाई ने गन निकाली और ठोक दिया उसको, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि दौलत खान लोधी का भी कत्ल कर दिया। हम थोड़ा सा मज़ेदार लैंग्वेज में करेंगे ताकि मज़ा भी आता रहे। तो उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ये यहीं पे टिक गया और फिर आपको पता ही है कि क्या हुआ। अच्छा, इसका बर्थ कहाँ हुआ था? फरगना के अंदर हुआ था, काबुल के अंदर। वाइफ इसकी थी माहम बेगम, और यही वाइफ जो इसकी माहम बेगम है ये आगे फिर किसकी माता बनती हैं? ये ये बनती है हुमायूं की, यानी कि माहम बेगम और इसका जो बेटा होगा वो हुमायूं होगा। अब पहला अटैक इसने 1519 एडी में भेरा में किया था। मैं बता रहा हूँ ना कि वहाँ पे भी ये छोटे मोटे अटैक करता रहता था, हालांकि कोई खास सक्सेस इसको वहाँ पे या नेम एंड फेम नहीं मिली है। चलिए, ऑटोबायोग्राफी बाबरनामा है। अब कुछ लोग बोलेंगे कि भैया किसने लिखी, मैंने यहाँ पे स्पेशली इसीलिए लिख दिया कि ये ऑटोबायोग्राफी है, तो अब किसने लिखी का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है, ठीक है। एक बार ये उतार भी लो जितना भी है ना ये कंटेंट, तो ये किसने लिखी का कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि ये ऑटोबायोग्राफी है तो उसने खुद ही लिखी होगी भाई ने, ठीक है। और पानीपत का बैटल पहला होता है जिसमें इब्राहिम लोदी को हरा देता है। फिर उसके बाद जो ज़बरदस्त बैटल होता है इसके बाद वो ये वाला होता है खानवा वाला बैटल, ठीक है। खानवा वाला बैटल महाराज संग्राम सिंह के साथ होता है, जिसको आप राणा सांगा के नाम से भी जानते हैं। और उसके बाद जौहर वगैरह भी होती है, आपको पता है ये सब चीज़ें, ठीक है। अगर आप राजस्थान से हो तो आपको ज़्यादा पता होगा। और ये राणा सांगा वही है महाराणा महाराणा प्रताप के दादाजी जो थे, ठीक है। I hope कि दादाजी थे, ठीक है। छोटा मोटा कुछ एरर हो जाए तो बता देना मेरे को। वैसे मोस्ट प्रोबेबली जो मैं चीज़ें आपको बता रहा हूँ ये बिल्कुल वेल वेरीफाइड है, कोई इसमें एरर होगा नहीं, ठीक है। 99.999% it kills the germs, ठीक है। <laughs> कहने का मतलब है कि 99.99% जो ये है आपको सैनिटाइज़र में प्रोवाइड कर रहा हूँ, ये इफेक्टिव है। तो कोई 0.0001% कोई एरर हो तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, ठीक है भाई। और दिल पे नहीं लगाना यार कि कहीं कोई बंदा बोले कि भैया बाबर तो हमारा हीरो है, आप ऐसे बोल रहे हो। हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं अपना, मैं कोई जीएस का टीचर नहीं हूँ। अब मुझे क्या करना है, मजे से आपको बता के सारे के सारे पॉइंट्स निकल लेना है, ठीक है। अपना काम मैथ्स का पढ़ाना है, ये तो सिर्फ आपकी एक हेल्प हो जाए तो जिस्ट बनाया है। इसके बाद खानवा का बैटल हुआ 1527 में, राणा सांगा को यानी महाराज संग्राम सिंह को इसने हरा दिया। फिर चंदेरी का बैटल हुआ 1528 में। अभी आपको मैं याद कैसे रखना वो भी बताऊंगा। तो उसमें मेदिनी राय थे, ये मध्य प्रदेश के राजा थे, इनको हराया। फिर घाघरा का बैटल हुआ 1529 में, तो आर्मी ऑफ बंगाल और बिहार को हराया। फिर एंड में 1530 के अंदर ये भाई लुढ़क लिया, इसकी हो गई मृत्यु। और इसका टॉम्ब था जो पहले वो आगरा में आनन फानन के अंदर इन्होंने आगरा के अंदर ही दफना दिया, लेकिन इस भाई की अंतिम इच्छा यही थी कि मेरे को जहाँ से मैं आया हूँ मेरी होमलैंड में ही दबाया जाए, तो फिर दफनाया जाए। तो फिर वहाँ से निकाल के इनके ताबूत को फिर काबुल लेके गया गया, तो फिर आज की डेट में वहीं पे है, ठीक है। ये I think मेरे ख्याल से आगरा में कहाँ दफनाया गया था? आराम आराम बाग के अंदर दफनाया गया था, ठीक है। तो ये सारी का सारा खेल था जो बाबर ने किया। अब कैसे याद रखना है, आप देखिए कि पानी और खाना, पानी और खाना कब खाना है? चांद निकलने के बाद। और किसने खाना है? घाघरे वाली ने, मतलब घाघरा पहने कोई लड़की खड़ी है, उसने व्रत रखा है, ठीक है, कुछ इस तरह से आप याद रख सकते हैं। तो पानी खाना, पानी और खाना कब खाना है? चांद निकलने के बाद। किसने? घाघरे वाली लेडी ने। ऐसे याद रख सकते हो, बस एक तरीका है और कुछ नहीं है। और ये आप देखिए, ये बिल्कुल सीक्वेंस में है। मैंने बोला 1526 में बाबर आया, आया तो किसी को हरा के ही आया होगा ना, तो 1526 में सीधी बात है इब्राहिम लोदी को हराया, तो 1526, 27, 28, 29, ये बिल्कुल सीक्वेंस में ही है। और 30 में भैया राम नाम सत्य, ठीक है भाई। तो I hope कि इतनी सी बात आपको समझ आई होगी। अब 1530 से आगे हम जो टेन्योर देखेंगे हुमायूं का देखेंगे, इसको फटाफट से नोट कर लो। नेक्स्ट क्या है आप देखिए, नेक्स्ट है अपना हुमायूं। तो आप देख पा रहे हैं कि 1530 में जब बाबर गया तो तभी हुमायूं आया, ठीक है। लेकिन इसके दो टेन्योर हैं, वो अभी आपको समझ आ जाएगा कि क्यों है ये, थोड़ा सा अपना दिमाग लगाएंगे तब भी वैसे भी समझ आ जाएगा। उसके लिए अपने को पहले इसके बैटल्स में जाना पड़ेगा, क्योंकि सारी गेम हुमायूं की ज़िंदगी जो थी ये सारी परेशानियों से घिरी हुई थी। क्योंकि आप देखिए कि बाबर का खौफ था, बाबर आया तो बाबर ने पैर जमाए पहले, लेकिन अभी मुगल सल्तनत के जो है पैर इतने अच्छे से जमे नहीं थे, तो समय लगता है हर चीज़ को जमाने में, है ना। तो जैसे ही मेन बादशाह लुढ़का पहले का, तो आप देख पा रहे हैं कि कब से यही चलता आ रहा है। दिल्ली सल्तनत में भी यही हो रहा था कि जैसे ही राजा जाता था पीछे पीछे दूसरे लोग आ जाते थे खुद को राजा घोषित करने के लिए, तो यहाँ भी ऐसे ही हो रहा था। तो यहाँ पे भी क्या था, जैसे मैंने बताया कि बाबर के टाइम में भी बाबर को भी हराने के लिए 20-25 आए थे अफगान, तो कितने सारे लोग, मतलब 20-25 राजा कह रहा हूँ मैं, तो बाबर ने उनको हरा दिया, ठीक है। तो उस टाइम तक उसने खुद को इतना ज़बरदस्त ग्रो कर लिया था। लेकिन अब हुमायूं जो है, हुमायूं के पीछे पीछे भी आ जाएंगे तो वहाँ पे ही गड़बड़ होएगी सारी की सारी। तो देवरा का बैटल हुआ 1531 में, ये खास कोई है नहीं है, लेकिन फिर भी बता दिया आपको। मेन कंसर्न पे आते हैं, चौसा का जो बैटल हुआ और कन्नौज या फिर जिसको बिलग्राम का बैटल भी कह देते हैं, ये जो दो हैं ये गेम है पलटने वाले। इसी के अंदर ही वैसे तो 1539 में लगभग हरा दिया था शेरशाह सूरी ने, ठीक है। ये भाई भी क्या थे, अफगान थे, तो इन्होंने क्या किया, इसको यहीं पे हरा दिया था चौसा के अंदर। लेकिन अभी फिर भी कुछ एरिया इसके अंदर था, तो वो सारी बची खुची खसर इसके पीछे लगा रहा, वो वो बंदा मतलब पूरा इसके पीछे लगा रहा, वो भी अपने आप में वो था कि दिलेर बंदा था, तो उसने सोचा कि जड़ से मिटाता हूँ इसको, तो वो इसके पीछे लगा, तो पीछे लगा रहा, तो फिर बिलग्राम तक के बैटल जो हुआ 1540 में, तो उसके बाद फिर बाबर को अपना यहाँ से निकलना पड़ा, वापस से अफगानिस्तान दौड़ लिया बाबर। ऐसा हाल हो गया था, ऐसा हाल कर दिया था बाबर का, ठीक है। किसने? शेरशाह सूरी ने। मैंने जब आपको अभी लिस्ट बना के दी थी मुगल एम्परर की, तो उसमें शेरशाह सूरी कहीं नहीं लिखा था, लेकिन वो हुमायूं के जस्ट बाद हम पढ़ेंगे शेरशाह सूरी, ठीक है, क्योंकि वो बीच वाला पार्ट है। क्योंकि आप देखेंगे कि हुमायूं भी चुप बैठने वाला नहीं था। हालांकि हुमायूं ने अपने भाइयों के साथ मिलके बहुत कोशिशें की कि दोबारा से ले लेता हूँ, तो इसके भाइयों ने बीच में इसके भाई इसको धोखा भी दे देते थे, लेकिन फिर भी ये उनको बख्श देता था। देखिए आप अब तक देख पा रहे थे कि आगे औरंगजेब को भी आप देखेंगे तो वो किसी को नहीं बख्शता है, ठीक है, लेकिन दिल्ली सल्तनत में देखते हैं वहां भी कोई किसी को नहीं बख्शता है, चाहे बाप हो, बेटा हो, भाई हो, बीवी हो, कोई भी हो, बेटी हो, चाहे कोई किसी को नहीं बख्श रहा, क्रूर है सब। लेकिन यहाँ पे हुमायूं जो है वो अपने भाइयों को कभी कुछ नहीं कहता है, क्योंकि उसने अपने पापा को यानी कि बाबर को वायदा किया था, उसने वायदा लिया था बाबर ने उससे कि कुछ भी हो जाए, चाहे चाहे कितनी भी बड़ी गलती करें तेरे भाई, तुझे इनको कुछ नहीं कहना है। तो उन्होंने बहुत सारी प्लानिंग की बाबर को उतारने की भी, जब बाबर था, देखिए क्योंकि 1530 से 40 तक तो था ना बाबर, 10 साल तक तो था ना, तो उसमें भी बहुत सारी वो कॉन्स्पिरेसी करते रहते थे खुद को राजा घोषित करने के लिए। हालांकि उनको छोटी छोटी टेरिटरीज दे रखी थी अलग से, बट फिर भी ठीक है, बाबर ने कभी उनको कुछ नहीं कहा। लेकिन बाद में फिर उनको अपने साथ बाबर ने मिलाया और उन्होंने फिर बाबर की पूरी हेल्प की उसके अंदर, और फिर जैसे तैसे इन्होंने अपनी सेना सुना बनाई और बहुत सारी नौटंकी हुई कि कैसे क्या चीज़ें की। अब उस चीज़ में अपने को नहीं घुसना है, नहीं तो फिर बहुत लंबी हिस्ट्री बन जाएगी, ठीक है, फिर तो ये वीडियो पता नहीं कितने घंटों की बन जाएगी। तो वो कभी फ्री टाइम होगा तो फिर बहुत मज़ेदार है देखिए, तो फिर तब पढ़ाऊँगा आपको मैं। तो उसके बाद फिर क्या हुआ कि शेरशाह सूरी नहीं रहे थे, तो ये अभी मैं सारा जब शेरशाह सूरी पे आएंगे तो सब आपको पता लग जाएगा। तो फिर इसका बेटा जो था सिकंदर शाह सूरी, देखो बंदे में दम होना चाहिए, चीज़ें तो वही हैं, ठीक है। आप देखिए कि बाबर में दम था तो कोई हिला नहीं पाया, लेकिन हुमायूं में उतना दम यहाँ पे नहीं था, अभी जवान लौंडा था, लेकिन आके शेरशाह सूरी ने छक्के छुड़ा दिए। लेकिन उसके बाद इस भाई ने खुद को डेवलप किया, जैसे तैसे खुद को ऊपर तक और लेके गया है, क्योंकि और इसके पास कोई ऑप्शन नहीं था, ठीक है। तो फिर इसने आके जब शेरशाह सूरी नहीं रहा तो इसके बेटे सिकंदर शाह सूरी था। अब देखो बाबर का बेटा कुछ नहीं उखाड़ पाया, यहाँ इसका बेटा कुछ नहीं उखाड़ पाया, ठीक है, वही है ना, बंदे में दम होना चाहिए। जबकि इसके पास सब कुछ था, शेरशाह सूरी छोड़ के ही तो गया था, तो इसके पास क्या था नहीं वो सब कुछ, सारी सेना भी वही थी, सब कुछ दौलत भी वही थी, जगह भी वही थी, बट फिर भी ये जो है इसको नहीं हरा पाया बाबर को, ओ सॉरी बाबर को कह रहा हूँ, हुमायूं को। तो एंड में फिर क्या होता है कि हुमायूं यहाँ पे 1555 में जीत जाता है। आप देखिए कितना बड़ा अंतराल है, 1540 में भागता है, ठीक है, और कितने साल हो गए ये, 15 साल हो गए, 15 साल बंदे ने मेहनत की है। <laughs> ऐसा लगता है कि इसके लिए भी ये बैटल नहीं एसएससी का युद्ध हो गया था, ठीक है। तो एसएससी का वाला युद्ध ही था इसके साथ भी, एसएससी का पेपर की तैयारी कर रहा था कि नौकरी लग जाए, तो बस वही हुआ है हुमायूं के साथ। तो 15 साल के बाद, बट ये काबिल तारीफ था कि इसने 15 साल में बाउंस बैक किया। और एंड में आप देखिए कि 1555 में जब ले ली इसने गद्दी, तो एक ही साल के अंदर फिर लुढ़क गया ये। कैसे, कहाँ से लुढ़का?
ये इसने मैं अब वो कैसे लुढ़का बताता हूँ आपको। बिल्डिंगें दो बनाई है, शेर मंडल और दीनपना। अब शेर मंडल को देख के लोगों को लगता है कि शेर शाह सूरी ने बनाई होगी, लेकिन शेर मंडल शेर शाह सूरी ने नहीं बनाई है, ये हुमायूं ने बनाई है। सिर्फ ये शेर लिखने से ऐसा नहीं कि उसने बना दी, ठीक है। उसने क्या बनाया तब पढ़ेंगे जब उसके बारे में बात करेंगे। ये एक लाइब्रेरी थी और आपको ये सवाल आ सकता है कि कौन सा बादशाह था जिसे किताबों का बहुत शौक था। देखिए अगर लाइब्रेरी खोल रखी है बंदे ने इतनी बड़ी, इसका मतलब है कि पढ़ा लिखा भी था और किताबों का शौक भी था, नहीं तो फिर लाइब्रेरी खोलता क्यों? समझ रहे हो ना इस चीज़ को। फिर क्या टाइम पास के लिए किताब के जिल्द देखने के लिए थोड़ी खोलेगा लाइब्रेरी। तो फिर वहां पे आपका आंसर आ जाएगा हुमायूं। बिल्कुल टू द पॉइंट मैंने वही पॉइंट्स पकड़े हैं। इसके अलावा दीन पनाह सिटी इसने बनाई थी, तो ये दोनों अगर आया तो सीधा सीधा इसका उत्तर हुमायूं हो जाएगा, ठीक है। अब मरा कैसे था ये? तो शेर मंडल लाइब्रेरी की सीढ़ियों पे खड़ा था, वहां से अचानक से पैर फिसला और ये राम नाम सत्य हो गया, ठीक है। तो ये जो है ये पूरे का पूरा हो गया हुमायूं के बारे में, इसको आप नोट कर लीजिए, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये देखिए, ये सारे का सारा आपको डिटेल मिलेगी शेरशाह सूरी की। देखो शेरशाह सूरी के बारे में सीधा सीधा बता दूं, अभी जितना मैंने बताया आपको हुमायूं और शेरशाह सूरी बिल्कुल कंटेम्प्रेरी हैं, तो आपस में ही तो युद्ध हुआ है इनका, तो सीधी सीधी सी बात है, इसमें कुछ एक्स्ट्रा आपको बहुत ज़्यादा नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन टू द पॉइंट देखते हैं कि क्योंकि पाँच ही साल का इसका राज रहा है, चालीस से पैंतालीस तक, उसके बाद इसका बेटा सिकंदर शाह सूरी आ गया, ठीक है। तो ये जो पाँच साल हैं इसके अंदर इसने क्या क्या कारनामे किए हैं वो बता देता हूँ। एक तो इसका रियल नेम फरीद खान था, दूसरा ये कि बचपन में इसने शेर का सर काट दिया था एक ही तलवार के उससे जोर से, तो उस टाइम पे फिर मतलब कि एक तरह से तभी से इसका नाम होना शुरू हो गया था, अपने एरिया का जो है डॉन ये उसी टाइम से बनना शुरू हो गया था। और टाइटल जो शेर शाह है, इसका नाम तो फरीद खान था, तो शेर शाह सूरी जो ये शेर शाह का टाइटल है ये इसने कब लिया? बैटल ऑफ चौसा के बाद। यानी कि आपने देखा कि बैटल ऑफ चौसा जो हुआ वो हुआ 1539 में, क्योंकि 1540 में तो बिलग्राम वाला हुआ ना, बिलग्राम वाला, तो कन्नौज बिलग्राम वाला। 1539 में जब फर्स्ट टाइम इसने हुमायूं को हरा दिया तो इसने बोल दिया कि हम ही गुड्डू भैया हैं और ये हपुन का एरिया है, ठीक है, अपुन भगवान है। तो वही वाली बात है ये कि मैं हूँ शेर शाह, ठीक है। और इंट्रोड्यूस इसने क्या किया? रुपया। अब समझना इस चीज़ को, आप देखिए कि जैसे ही शेरशाह सूरी आता है तो अब हमारी जितनी भी बातें होने लग जाएंगी इकोनॉमिक्स की, कि भैया उनकी सैलरी कितनी होती थी, उनसे कितना टैक्स लेते थे, तो वो सारी की सारी बातें अपनी रुपए में होने लग जाएंगी, क्योंकि इसने रुपया इंट्रोड्यूस कर दिया और उसके बाद ये फिर कंटिन्यूटी, ये जो करेंसी है ये चलती रही एंड तक, ठीक है, किसी ने भी इसको चेंज नहीं किया और आज तक रुपया ही है। और उस टाइम का जो एक रुपया होता था वो 178 ग्रेन सिल्वर के इक्वल होता था। और इसी पीरियड ऑफ टाइम में, इसी पीरियड ऑफ टाइम में जो मलिक मोहम्मद जायसी है उसने क्या लिखी थी? पद्मावत लिखी थी, वही जो चचा जान वाली, ठीक है, <laughs> जो देखी होगी आपने वो रणबीर कपूर, कपूरनी सिंह वाली जो मूवी है, ठीक है, तो वही वाली पद्मावती।
और ओल्ड फोर्ट, इसने काम क्या किए, दो मेन काम किए पाँच साल के टेन्योर में। एक तो इसने ओल्ड फोर्ट बनाया जिसको कि किला कुहाना के नाम से जाना जाता है, और जो सबसे मेन इसका काम है वो ये है जीटी रोड। जीटी रोड के बारे में तो आपने सुना होगा, पंजाबी में गाना भी है, जीटी रोड ते ब्रेकां लगियां जद गड्डियां च गड्डियां बज्जियां, ठीक है। <laughs> तो जीटी रोड जो है इसको और भी कई नाम है, इसके पाँच छः नाम है, सड़क आज़म हो गया, उत्तर पथ हो गया, और भी हैं तीन चार नाम। लेकिन अंग्रेज़ों ने जो है इसका यूनिफॉर्मिटी लाने के लिए जीटी रोड ही ज़्यादा यूज़ किया, तो फिर तब से फिर यही चीज़ इसका चल गया, ठीक है, ग्रैंड ट्रंक रोड। तो जो अंग्रेज़ों ने इसका नाम रखा वही इसका चलता रहा, हालांकि शुरू में सड़क आज़म, उत्तर पथ ऐसे नाम थे इसके, ठीक है भाई। तो ये सारे का सारा उतार लो, ये था अपना शेरशाह सूरी के बारे में। तो आगे देखिए, अब जैसा कि हम देख पा रहे हैं यहाँ पे, एक बार आप इसको नोट भी करते जाओ साथ के साथ, ये है अब ड्यूरेशन अकबर की, ठीक है। तो अब आप देखिए कि <clears throat> जो अकबर की ड्यूरेशन है वो आपकी 1556 से लेके 1556 से लेके 1605 तक चलेगी। तो कहने का मतलब है कि इसने 49 ईयर रूल किया है, यहां से भी आप याद रख सकते हैं। आप देखिए कि बॉर्न जो हुआ है 15 अक्टूबर 1542 को हुआ है। कहाँ पे हुआ है? अमरकोट में। देखो मैंने आपको क्या बताया था कि हुमायूं था जो, वो अफगानिस्तान से जब इंडिया आया है तो उसने अमरकोट के राजा के वहां पे शरण ली है, क्योंकि सिकंदर शाह सूरी से उसका युद्ध होना था, ठीक है। तो अब बच्चे को और बीवी को थोड़ी युद्ध में लेके जाएगा यार, ठीक है। तो इसने क्या किया, अमरकोट के राजा से हेल्प मांगी तो उसने इनको शरण दी दी, और वहां पे फिर अकबर की जो मम्मी थी उसने इसको पैदा किया, ये समझ लीजिए आप। हमीदा बानो इनकी मदर थी और फादर तो हुमायूं पता ही है, ठीक है भाई। तो हुमायूं की बीवी जो मेन हो गई वो हमीदा बानो होगी, और पता नहीं यार कितनी होती थी इनकी बीवियां, लेकिन मेन मेन अपने को याद रखना है, ठीक है जी। और <clears throat> वहाँ पे फिर ये क्योंकि हिंदू राजा के वहाँ था तो थोड़ा सा आप देखिए कि इस पे इसके अंदर विचार भी वैसे से ही प्रकट हुए, ठीक है, जिसका कि आगे आपको रिफ्लेक्शन भी देखने को मिलेगा। तो वही चीज़ है ना कि जैसे आप रंग में रहोगे तो वैसा वैसा आपके अंदर भी वो चीज़ें आती जाएंगी। तो क्योंकि इसने हिंदू कल्चर को भी वहाँ पे देखा, और दूसरे लोग क्या थे कि वो एक तरह से जैसे चोर डाकू नहीं होते हैं कि उनकी तरह आते थे और खजाना लूट के लेके जाने के लिए बस अपने घर ले जाते हैं, ऐसा वाली फीलिंग होती थी उनके अंदर। वो अपने आप को बाहरी समझते थे, लेकिन इस बंदे का जन्म यहीं पे हुआ भारत के अंदर, तो ये अपने आप को बाहरी कैसे समझेगा। अब इसके लिए तो यही इसकी मदरलैंड हो गई, समझ रहे हो इस चीज़ को। तो जिसके लिए यही उसकी जगह हो गई, तो वो क्या है, उसने यहाँ पे सोचा राज करने के लिए, ना कि उसने यहाँ पे सोचा कि यहाँ का खजाना लूट के ले जाऊँ। कहाँ लूट के लेके जाता, वो तो यहीं पे पला बड़ा है। तो आप समझेंगे कि चौदह साल तक वो यहाँ रहा, चौदह साल यहीं पे पला बड़ा रहा, क्योंकि तब तक चीज़ें सेटल नहीं हुई थी और हुमायूं उसको लेके नहीं गया था, ठीक है, उन लोगों को अपने वहाँ महल में लेके नहीं गया था हुमायूं, उनको अमरकोट में रखा हुआ था। तो आप देखिए कि चौदह साल तक जो बच्चा जहाँ रह लेगा तो उसके लिए तो वही उसका घर है, तो खजाना लूट के लेके कहाँ जाएगा, है ना। तो कहने का मतलब है कि वो इस देश पर राज करना चाहता था, वो ना कि यहाँ पे लुटेरे की तरह आया था कि लूट के लेके जाना है। ओके, और पढ़ा लिखा बिल्कुल नहीं था अकबर, बट वैसे उसकी जो बौद्धिक क्षमता क्षमताएं थी वो बहुत तेज थी, ठीक है, रूलर वाले सारे गुण थे। अब पढ़े लिखे का और इंटेलिजेंट होने का कोई आपस में वास्ता नहीं है। वो आप वैसे भी देखते हैं कि आज की डेट में भी आप देखिए कि जैक मा जैसे लोगों को देखिए, बहुत सारे लोग ऐसे आप देखेंगे कि जो बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं और आपसे कहीं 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 ज़्यादा धनवान होंगे, बहुत सारा पैसा कमाते होंगे। और वो रियल लाइफ में, मैंने अपनी लाइफ में देखा है बहुत सारे कि किसी बंदे के पास एक स्किल है, उसने पढ़ाई बिल्कुल नहीं कर रखी है। जैसे मैंने आपको अपनी बैकबोन का भी एग्जाम्पल दिया था, तो वो बंदा एक दिन के पचास पचास साठ साठ हज़ार अस्सी अस्सी हज़ार रुपये कमा रहा है, है ना। और आप और हम जैसे लोग क्या कर रहे हैं, अगर आप इंस्पेक्टर बन भी गए तो पूरे महीने में अस्सी हज़ार बड़ी मुश्किल से कमाओगे, है ना। तो वही चीज़ है ये सारी की सारी कि अकबर पढ़ा लिखा नहीं था, बट ये क्या करता था, ये लोगों से सुनता रहता था, मतलब अपने साथ बिठा लेता था और कहता था चलो आज इस किताब को पढ़ो, चलो आज उस किताब को पढ़ो। तो वो पढ़ पढ़ के इसको सुनाते थे और इसकी ग्रास्पिंग पावर अच्छी थी, एनालिसिस बहुत तगड़ी थी। अब देखिए कि हुआ क्या था, सिकंदर शाह सूरी जो था और उसका उसका ही एक चचेरा ममेरा कुछ भाई हो था आदिल शाह सूरी, उसके बारे में कुछ खास अपने को लेना देना नहीं है। तो उनका आपस में ये चलता रहता था, झड़प झुड़प चलती रहती थी कि मैं बनूंगा राजा, वो बनेगा राजा, और उसने शायद हुमायूं का साथ दिया होगा उस टाइम पे। तो वो सब जो भी नौटंकी हुई तो आदिल शाह भी बना था, ठीक है। सिकंदर शाह सूरी के बाद आदिल शाह सूरी बन गया था। आ, उसको भी एक गद्दी दे दी थी इन्होंने, ऐसा नहीं था कि वो पूरे देश का साम्राज्य दे दिया था, लेकिन एक जगह का उसको दे दी थी गद्दी। लेकिन उसके बाद क्या होता है एंड में, जो इनका कमांडर होता है एक्चुअली में इन्हीं का कमांडर होता है हेमू, तो ये एक हिंदू व्यक्ति होता है। तो आदिल शाह को हटा के फिर ये बैठ जाता है दिल्ली के सिंहासन पे। लेकिन अब मुद्दे की बात देखिए कि ये 26 ही दिन तक सिंहासन पे बैठ पाता है, क्योंकि होता क्या है कि अकबर तो अमरकोट में है और बैरम खान जो है वो जो बाब हुमायूं होता है उसको बोलता है कि भैया मेरे बच्चे का साथ देना है तूने, उसको छोड़ना नहीं है। तो बैरम खां बहुत ज़्यादा वफादार होता है, मुस्लिम ये जो <clears throat> लीग होती है ये सारी की सारी, जो भी किसको कहना चाहो मुगल्स का। तो फिर क्या होता है कि बैरम खां अकबर को लेने जाता है और लेके चौदह साल का बच्चा है अभी, ठीक है, तो खुद तो कोई युद्ध लड़ भी नहीं सकता है ये, तो अकबर को अमरकोट से लेके आता है ये। लेकिन अब उसे पता है कि दिल्ली के सिंहासन पे ये बैठा हुआ है भाई साहब हेमू, ठीक है। और वैसे ये लोग जो मेन इनकी कैपिटल हुआ करती थी ये आगरा से ऑपरेट करते थे, ठीक है। लेकिन अभी मुद्दे की बात ये है कि आपको पता है कि ये दिल्ली में बैठा हुआ है, इसने एक तरह से वहां पे हड़प लिया है। तो 26 दिन ही हुए थे अभी इसको, तो अब ये बैरम खां आके ऐलान कर देता है कि भैया जो जो भी जहां जहां भी है ये समझ लो कि हुमायूं हुमायूं के बाद ये मत समझना कि गद्दी खाली है, उनका वारिस जो है यानी कि जलालुद्दीन, अकबर का असली नाम क्या था जलालुद्दीन, तो वो अभी जिंदा है, ठीक है, तो वही अब अपना नया राजा है। लेकिन ये बंदा नहीं मानता है, ये हिंदू शासक है, ये भी बहुत योद्धा था, वीर था। लेकिन दिक्कत क्या थी कि अब मुगल्स के पास देखिए रिसोर्सेज भी ज़्यादा और ऊपर से इस भाई को अभी छब्बीस दिन तो हुए हैं बने को, तो यही बहुत सारी दिक्कतें रहती हैं। तो <clears throat> उसके बाद बैरम खान ने क्या किया, युद्ध किया। अब अकबर ने युद्ध नहीं किया, ये जो बैटल ऑफ पानीपत टू है। अब देखिए बैटल ऑफ पानीपत वन जो है वो बाबर ने किया आके, समझ रहे इस चीज को, किसके साथ, इब्राहिम लोदी के साथ। लेकिन यहाँ पे पंद्रह सौ छप्पन में वो था 1526 की बात और ये है 1556 की बात, एंड में दोनों के छह आ रखा है। तो आप देखिए कि 1556 में ये बैटल ऑफ पानीपत टू जो है, ये टू है, ठीक है, ये बैरम खां और पूरी मुगलिया जो फौज थी उनके साथ हुआ था हेमू का, और हेमू को हरा दिया था इन्होंने। तो उसके बाद फिर अकबर को वहां बैठा दिया सिंहासन में। मुद्दे की बात यह है, लेकिन आपको पता है कि अकबर अभी बच्चा ही था और 1560 से बासठ में, क्योंकि बैरम खां पूरे देश में व्यवस्था बनाने में लगे हुए थे कि भैया अब सब जगह मुगलिया सल्तनत ही चलेगी, तुम सबका कोई राज नहीं रहेगा, ये सब करने लगे हुए थे। तो उस मीनवाइल टाइम में 1560 से बासठ में हरम गवर्नमेंट बनती है। हरम गवर्नमेंट बोले तो आपको पता होगा कि जिसको दाइमा बोलता था अकबर, दाइमा दाइमा ऐसे करके, है ना। तो उसका एक बेटा भी था, इसका नाम था माहम मंगा, इसका बेटा भी था, मेरे को नाम नहीं याद आ रहा कौन था, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है उसका नाम, ठीक है। ये चाहती तो अपने बेटे को बिठाना थी गद्दी पे, क्योंकि उसे लगता था कि अकबर तो अभी बच्चा है, ऊपर से इसको दो साल के लिए संस्था दे रखी है भैया कि तुम चलाओ यहाँ पे। तो वफादार ये भी बहुत थी, इसने भी अकबर को बचाया था, दो एक दो बार इसने बचाया था, तो उसके बाद इसने काफ़ी ट्रस्ट जीत लिया था उसका, ठीक है। लेकिन मुद्दे की बात यह है ना कि अब इसके बेटे को है तो पराये थे ना, तो उसके बेटे के अंदर शाही खून थोड़ी था, उसको थोड़ी बिठा देंगे गद्दी पे कि नहीं भैया तुम्हारे बेटे को बिठा देते हैं, आज से सारा राज तुम माँ बेटे करोगे, ऐसा नहीं चलता, ठीक है। तो बट फिर इसने क्या किया, ये अकबर के कान भरती रहती थी भरती रहती थी, और आपको पता है कि फिर जोधाबाई भी आती है एंड में, तो फिर वो सब नौटंकी इनकी चलती है, वो शायद आपने मूवी में भी देखा होगा। और कुछ लोग ऐसा बोलते हैं कि बैरम खां को अकबर ने मार दिया था, तो ऐसा नहीं है, अकबर ने नहीं मारा था। और एक्चुअली में हुआ क्या था कि अकबर ने ये माहम मंगा की बातों में आकर, ठीक है, क्योंकि बच्चा था अभी, माहम मंगा की बातों में आकर इसने उसका पूरा ब्रेन वॉश किया। तो उसने उसके सामने तीन शर्तें रखी थी कि या तो आप कालपी का सूबा ले लीजिए और वहाँ पे राज कीजिए, या फिर आप एक होता था इन मतलब ब्यूरो, इंटेलिजेंस ब्यूरो एक तरह से होता था, मेरे को वर्ड नहीं याद आ रहा कि वो क्या बोलते थे, बरोदी कुछ ऐसे बोलते थे, तो इंटेलिजेंस ब्यूरो ज्वाइन कर लीजिए या फिर हज यात्रा पे चले जाइए। तो जो अपना बैरम खां था वो हज यात्रा पे चला गया था, ठीक है। और वो अलग बात है कि फिर वो जब जा रहा था तो रास्ते में जो कुछ इतिहासकार ये बोलते हैं कि कुछ अफगानियों ने, क्योंकि खुंदक तो खा ही रखी थी उससे, तो उसको लुढ़का दिया। तो इस चक्कर में लोग बोलेंगे कि उसकी वाइफ के साथ अकबर ने शादी क्यों की, तो वो जो शादी थी वो वैसी शादी नहीं होती है उस टाइम पे। देखिए लोग उस टाइम की सिचुएशन को आप समझेंगे तो आप आप क्या करते हैं कि उस सिचुएशन को आज के समय में डालने की कोशिश करते हैं, तो फिर आप जस्टिफाई नहीं कर पाएंगे उस चीज़ को। जिस समय की बात हो रही है उसी समय के हिसाब से सोचेंगे तो आपको जस्टिफाइबल लगेगी, क्योंकि वहां पे उस टाइम पे क्या था कि एक आप समझिए कि औरत है तो उसको उस नज़र से फिर लोग देखने लग जाते हैं कि ये विधवा है, इसके ऊपर पति का साया नहीं है, क्योंकि उस टाइम पे औरतें वैसी नहीं होती थी कि सेल्फ इंडिपेंडेंट, फेमिनिज्म नहीं था, कहने का मतलब उतना बहुत कम रेयर कोई केस निकलता था तो निकलता था, फेमिनिज्म नाम की कोई चीज़ नहीं थी उस टाइम पे। तो फिर इस चक्कर में क्या होता था कि उसको बहुत सारी दिक्कतें फेस करनी पड़ती थी, तो अकबर ने सिर्फ उसे अपना नाम दिया था शादी करके, ऐसा नहीं है कि मतलब आप समझ पाएंगे कि कुछ ऐसा उसके साथ कर रहा था या कुछ ऐसा है, ठीक है। बहुत इज्जत करता था अकबर बैरम खां की और उसकी वाइफ की भी, तो बस वो एक रीज़न था। अरे अकबर के पास कमी थोड़ी थी यार, कैसी बातें कर रहे हो यार, रानियों की कमी थी क्या अकबर के पास? तो वही है ना, पूरे देश का राजा बन रहा है वो, और वो क्या अपने मतलब कि बैरम खां की वाइफ के ऊपर लुढ़केगा यार। तो लोगों की ऐसी भी सोच है, तो सोचने वाली बातें हैं ये सारी की सारी। तो आप देखिए कि इसके बाद क्या होता है 1561 में। अब अकबर का क्या मेन गोल था कि पहले जो भी होता था राजा वो जाके पूरा नरसंहार कर देते थे, जिस भी देश को जीतते थे, जिस भी राज्य को जीतते थे, वहां पे पूरे सब लोगों को काट मार करते थे। अकबर का कहना था कि भैया हम शांतिपूर्ण तरीके से ये सारी की सारी डील करेंगे, ऐसा नहीं है कि वहाँ पे मार काट करनी है, अपने को अपने को उनको अपने साथ मिलाना है, ठीक है। इनका मुद्दे का सीधा सीधा पर्पज ये था। अकबर क्या चाहता था, सेंट्रलाइज्ड पावर करना, जैसे आजकल मोदी जी कर रहे हैं, है ना। सेंट्रलाइज्ड पावर का मतलब है कि ये जो सेंटर है ये अकबर है, ठीक है। अब जितना भी पूरा देश है, पूरा देश जितना भी है, चाहे वो इधर से इधर से इधर से इधर से इधर से, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट जितना भी, ये सारा जो देश है ये चलेगा यहीं से, ठीक है। जैसे अभी दिल्ली है, दिल्ली दिल्ली क्या है, एक तरह से सेंटर सरकार हो गई, और बाकी जो स्टेट्स हैं वो किसके इशारे पे चलती हैं, वो दिल्ली के इशारे पे चलती हैं, ठीक है। हालांकि सब स्टेट्स के पास अपनी स्वतंत्रता है, लेकिन दिल्ली के इशारे पे चलती हैं। और अकबर यही चाहता था, वो सेंट्रलाइज करना चाहता था पावर की, भैया रूल मेरा होगा, चलाओ तुम, कोई दिक्कत नहीं है, और जब तुम मुझे तुम्हारी जरूरत होगी तो तुम मेरे साथ आओगे, और जब तुम्हारे ऊपर कोई हमला करेगा तो उसे पहले मुझसे युद्ध करना पड़ेगा, मैं तुम्हें बचाऊंगा। और ऑब्वियस ही बात है कि जो सेंट्रलाइज्ड पावर है उसके पास पूरे देश के रिसोर्सेज हैं, तो आप समझ सकते हैं कि ये भी ज़बरदस्त चीज़ है। अच्छा एक और चीज़ है, 1542 में तो अकबर का जन्म हो रखा है, एक सेकंड रुकिए, और यहाँ पे ये 1540 आएगा। महाराणा प्रताप का भी पैरेलली कंटेम्प्रेरी है ना दोनों के दोनों, तो महाराणा प्रताप दो साल बड़े थे, तो 1540 में इनका जन्म होता है, ठीक है। इनका कुंभलगढ़ फोर्ट के अंदर होता है, तो दोनों महारथी एक साथ इनका जन्म होता है। हालांकि अकबर दिमाग से तेज था, वो उसको पता था कि रूल कैसे करना है, लेकिन आप सोचें कि वो फिजिकली भी उतना स्ट्रांग था तो ऐसा नहीं था अकबर के साथ। उस, उसकी शरीर की बनावट ऐसी नहीं थी ना, उसकी कदकाठी वैसी थी कि वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो। उस अगर वो डायरेक्ट महाराणा प्रताप से लड़ लेता तो कब का लुढ़क लेता, तो ऐसा नहीं था। और वैसे भी मैं आपको बता दूं कि आप कभी भी देखिएगा कि जिसने भी रूल किया है, जितने भी बड़े रूलर हुए हैं, वो हमेशा वो खुद इतने स्ट्रांग है कि नहीं उस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। उनका जो विजन है, उनकी जो थिंकिंग है, उनकी जो शासन करने की स्किल्स हैं, लोगों को समझने का तरीका है, जिसका वो स्ट्रांग है उसी ने रूल किया। चाहे आप छत्रपति शिवाजी जी महाराज जी हैं उनको देख लीजिए, वो डायरेक्टली खुद थोड़ी हर जगह पे जाएगा यार राजा युद्ध करने, वो अपने बंदों को भेजेगा, कभी तानाजी को भेजने, कभी किसी को भेजने। तो ऐसा थोड़ी कि हर जगह पे राजा खुद चला जाएगा भैया। अगर राजा चला गया युद्ध के अंदर कोई एक्सट्रीम केस होगा जहां पे राजा को जाना पड़ रहा है, नहीं तो ऐसे नहीं है कि राजा हर जगह पे चला गया। जो मेन सेंट्रलाइज्ड पर्सन होगा, छोटे मोटे हमले जो होते हैं इनके लिए तो वो दूसरों को ही भेजते हैं, समझ गए इस चीज को, अपनी जान थोड़ी खतरे में डालेंगे क्योंकि वो मेन बंदा है, अगर उसको कुछ हो गया तो फिर क्या हो जाएगा, फिर पूरे का पूरा सियासत बदल जाएगी, पलटा हो जाएगा एकदम से, मतलब कि जो स्टेबिलिटी थी वो लूज हो जाएगी। इन और इनके एक बादशाह के सामने दस तरफ से अटैक हो रहे होते थे, तो ऐसा थोड़ी है कि वो दस जगह पे चला जाएगा। तो वो हमेशा क्या करते थे, उनको पता होता था कि यहाँ से क्या हो सकता है, यहाँ से क्या हो सकता है, ज्योग्राफी के सारा गेम था। मतलब पुराने समय में जिसको ज्योग्राफी अच्छे से आती थी ना, ठीक है, वही युद्ध जीतेगा, मुद्दे की बात ये थी। ओके, और एक और शॉर्ट नोट है कि बाबरी मस्जिद का अगर कोई पूछ ले, क्योंकि बाबरी मस्जिद बीच बीच में पिक्चर में अभी आपको पता है जैसे जो भी अभी हुआ है, राम मंदिर वाला सीन भी हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे जो बाबर ने ये बनाया था 1528 से 29 में बनाया था, ठीक है जी। तो ये आप याद रखना, 1528 से 29 में, 26 में आया था, 28 29 के ड्यूरेशन में इसने बनाया है। चलिए, अब 1561 में फिर इसने क्या किया, मालवा यानी कि मध्य प्रदेश के पार्ट्स में था ये मालवा, तो बाज बहादुर वहां का शासक था, उसको अपने अंदर मिलाया, उसको बोला कि भैया हमारे साथ ट्रीटी करो नहीं तो हमसे लड़ो, ठीक है। और लड़ भी लेते थे तो ऐसा नहीं है कि उसको मार देंगे, ठीक है, मतलब लड़ने में क्या होगा, जान मान का नुकसान होना है सारे का सारा, और अल्टीमेटली फिर उसकी शर्तें माननी पड़ेंगी। अब जो जो रियासतें इतनी बड़ी नहीं थी, जिनको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं था, तो वो तो भैया सीधा सीधा मिल रही थी, उनको पता है कि भैया हम भी लुढ़केंगे साथ में, जनता भी इतनी जाएगी, इतने सारे सिपाही भी मरेंगे, रिसोर्सेज भी खराब होंगे, क्योंकि एक युद्ध के बाद क्या हो जाएगा, पूरे का पूरे देश जो होता है, पूरी स्टेट को सफर करना पड़ता था, क्योंकि और उस ऊपर से जितने भी लोग होते थे वहाँ उनको टैक्सेस हैवी पे करने पड़ते थे, खाने पीने को कुछ बचता नहीं था, नरसंहार इतना होता था, इतने लोग मारे जाते थे, बहुत कुछ होता था, ठीक है। तो इस चक्कर में फिर ये लोग हाथ मिलाते गए अकबर के साथ, और अकबर ने इनको ड्यू रिस्पेक्ट दी, ऐसा नहीं किया उसने कि इनके ऊपर पूरा रौब झाड़ रहा है, ड्यू रिस्पेक्ट पूरी दी इनको कि भैया तुम ही राजा हो, टेंशन मत लो, बस हो मेरे अंडर, ठीक है। तो मालवा को अपने अंडर लिया। फिर इसने ट्रीटी ऑफ आमेर, ये अभी राजपूतों का देखिए, राजपूत बड़ी टेढ़ी खीर होते थे, ऐसा नहीं था कि वो डायरेक्टली हाथ मिला लेंगे, लेकिन अब आमेर के राजा भारमल के पास गए तो उन्होंने भी वही किया। अब दिक्कत वही थी ना कि उस टाइम पे एकता तो होती नहीं थी, अगर इतनी ही एकता होती राजपूतों के बीच में तो आपको पता है कि महाराणा प्रताप ने ट्राई किया, ट्राई किया कि सबको एकजुट एक छत्र के नीचे लेके आए, ठीक है। अल्टीमेटली महाराणा प्रताप भी क्या कर रहे थे, सेंट्रलाइज्ड कर रहे थे पावर को, तभी तो उनको महाराणा बोला जाता है ना, पहले थोड़ी थे महाराणा। तो महाराणा बने तो इसका मतलब है कि बहुत सारे राज्यों को, बहुत सारे राजपूतों के राज्यों को अपने अंडर लिया या अपने साथ मिलाया। अब महाराणा प्रताप की भी वही स्ट्रेटेजी थी कि उनको भी वो दोस्त बनाना चाहते थे, वो भी उनको, ठीक है, ऐसा नहीं कि उनके ऊपर शासन करना है उनको, वो चाहते थे कि आप अपना शासन संभालिए बट आइए हमारे साथ, ठीक है। तो वही किया कि एक तरह से वो भी सेंट्रलाइज्ड कर रहे थे पावर को, लेकिन वो कहाँ पे कर रहे थे, वो एक छोटे एरिया में कर रहे थे, राजपूतों के एरिया में कर रहे थे। अकबर कहाँ, अकबर की थिंकिंग कहाँ चल रही थी, पूरे देश में करनी है, समझ रहे हो उस चीज को। तो वहां पे ही लफड़ा फंस रहा था, क्योंकि महाराणा प्रताप जो थे वो सिर्फ ये समझ लीजिए कि एक तरह से राजस्थान के एक शॉर्ट पार्ट में कर रहे थे। और जब तक, अब ऑब्वियस ही बात है कि यार जितना बंदा पहले अपने आसपास के लोगों को नहीं जब तक अपने साथ मिला पाएगा तो फिर पूरे देश को कैसे मिला पाएगा। तो वही चीज थी, जबकि अकबर के साथ सीधा सीधा हो रहा था। अकबर वहां वहां टारगेट कर रहा था जहां जहां पे उसे लग रहा था कि ये इजी सॉफ्ट टारगेट है, तो उसने पहले सॉफ्ट टारगेट्स को अपने साथ किया। समझ रहे हो इस चीज को, यही तो गेम होती है सारी की सारी। और आगरा में बैठ के ये सब कुछ ऑपरेट कर रहा था। अब यहाँ पे क्या होता है, ये होगी ट्रीटी ऑफ आमेर, ठीक है, और यहीं पे ये, ये अकबर की शादी होती है जोधाबाई के साथ, वो आपको पता ही है। इसके बाद पंद्रह सौ बासठ में जो अपना स्लेवरी सिस्टम होता है, ये देखिए ये तीन जो ब्लैक में लिखी है ना मैंने, इनको आप युद्ध नहीं कह सकते, इसलिए मैं ब्लैक वाले मैंने अलग से लिख दिए, क्योंकि ये क्या है, ये आपके उसने अकबर ने जो एक तरह से सुधार कह सकते हैं, ठीक है, वो किए, ये वो है सारे के सारे। तो आप देखिए कि युद्ध या ट्रीटी जो है वो ब्लू से ही लिखे हैं मैंने सारे के सारे। तो पंद्रह सौ बासठ में ये आमेर की ट्रीटी हुई, लेकिन पंद्रह सौ बासठ में इसने स्लेवरी सिस्टम को भी अबॉलिश कर दिया। जैसे कि हम पहले देखते थे दिल्ली सल्तनत से चला आ रहा था कि जिसके पास जितने ज़्यादा गुलाम है वही सबसे बड़ा राजा है, तो वो सब नौटंकी इसने ख़त्म कर दी कि कोई भी गुलाम नहीं है, अब अब सब आज़ाद रहेंगे, ह्यूमन बींग्स हैं। तो कुछ कुछ चीज़ें इसने बहुत अच्छी की हैं, ठीक है। ऐसे ही पंद्रह सौ तिरसठ में इसने एबोलिश किया पिलग्रिम टैक्स। अब पिलग्रिम टैक्स में क्या होता था कि आप तीर्थ यात्रा पे जा रहे हैं तब भी आपको टैक्स देना पड़ेगा। काहे को देना पड़ेगा भैया, भगवान की पूजा करने जा रहे हो। पहले मुसलमानों से हटाया इसने पिलग्रिम टैक्स, जो मुस्लिम से लेते थे ढाई परसेंट और हिंदू से लेते थे पाँच परसेंट। अब वही दिक्कत थी यहाँ पे कि भैया एक तो वहाँ पे अनफेयर हो गया ढाई और पाँच वाला, और दूसरा ये है कि भगवान के दर्शन करने के लिए टैक्स लिया जा रहा है। तो ये एक तरह से अगर आज की डेट में आप देखिए कि अगर बोला जाए कि आप मंदिर में जाएंगे, वैष्णो देवी जाना है किसी ने, तो भैया टैक्स दोगे तभी जाओगे तुम लोग आगे, नहीं तो तुम्हें घुसने नहीं देंगे अंदर। तो फिर आप समझ रहे हैं ना कि आप क्या बोलोगे कि ये तो तानाशाही है व्यक्ति। तो वही चीज़ यहाँ पे भी हुई, ठीक है। तो इसने फिर अबॉलिश कर दिया, दोनों पे किया फिर अबॉलिश, ठीक है, क्योंकि इसके जो भी थे, चाहे आप जोधाबाई मान लीजिए या कोई भी मान लीजिए, जो भी इसके सलाहकार थे, जो बीरबल थे वो भी हिंदू थे। तो ये सब चीज़ें इनको मतलब कि अपने नवरत्नों के थ्रू भी पता लग रही थी कि मेरे को किस तरह से अपने राज्य को चलाना है, ठीक है। इस चीज़ में बड़े सॉलिड थे ये, एक से नहीं हटाया, दोनों से ही हटा दिया, ठीक है भाई। और ऐसे ही फिर पंद्रह सौ तिरसठ के बाद पंद्रह सौ चौंसठ में, बिल्कुल क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में चला रखा है मैंने सब कुछ। पंद्रह सौ चौंसठ में इन्होंने जजिया रिमूव किया। अब आप देखिए कि जजिया कब से लगा हुआ था, ये कासिम, कासिम के टाइम से लगा हुआ था, मीर कासिम आया था इंडिया में, उस, उसके टाइम से लगा हुआ जजिया, तो उसने पहले लगाया था। लेकिन अब ये देखिए कि बाद में फिर औरंगजेब लगा देता है दोबारा से। तो ये क्या है जजिया में, दो चीजें होती हैं, एक होता है ज़कात, एक होता है जजिया। ज़कात तो वो हो गया कि जो मुस्लिम से टैक्स लिया जा रहा है कि भैया तुम धर्म के लिए टैक्स दो, कि हम इस धर्म को प्रमोट कर रहे हैं, इसको स्प्रेड कर रहे हैं, तो तुम हमें इसको ज़कात दो, ज़कात का मतलब टैक्स दो, ठीक है। लेकिन अब वही टैक्स अगर हिंदू से ले लिया जाएगा, आप समझिए इस चीज़ को, तो हिंदू इस्लाम धर्म को प्रमोट करने के लिए काहे को टैक्स देगा? हिंदू बोलेंगे कि भैया आप हिंदू धर्म को प्रमोट करो तो हम दे देते हैं। तो उनके साथ एक तरह से क्या हो गया, अनफेयर हो गया ये चीज़, ठीक है। तो वही एक धब्बा है ये एक तरह से ये चीज़।
कि जजिया जो है वो नेगेटिव वर्ड है, ज़कात जो है वो पॉजिटिव वर्ड है, समझिए इस चीज़ को। तो अगर ये हिंदू के धर्म को प्रमोट करने के लिए लेता तो तब आप जजिया को एक तरह से क्या कह देते कि हाँ ये फेयर है, लेकिन अभी इस चीज़ में फेयर नहीं माना जाएगा। तो इसने क्या किया, दोनों से ही हटा दिया कि भैया तुम दोनों ही मत दो, समझ गए, तो खुश हो गए भैया दोनों। तो अब देखिए कि लोगों को किस तरह से अपने साथ मिला रहा था, जो छोटी छोटी नेगेटिव चीज़ें थी उनको हटा के लोगों को अपने साथ जोड़ रहा था, जिससे कि लोग लोगों के दिमाग में चढ़े कि हाँ भैया हमारा बादशाह ज़बरदस्त है। और और भी इसने किया था, एक इसने तुलादान सिस्टम भी स्टार्ट कर दिया, क्योंकि आपको मैंने बताया ना कि जोधाबाई जो थी, अब देखो होता क्या था कि राजपुताना घर की जो लड़कियां होती थी वो हर चीज़ में माहिर होती थी, खाना बनाने में भी और ये तीर अंदाजी में भी, तलवारबाजी में भी। तो अकबर इंप्रेस्ड था उससे, ये समझ लो आप। तो फिर वहाँ पे जब राजपुताना घरों में होता था तुलादान सिस्टम कि एक तराजू होता था, एक साइड बादशाह बैठ जाता था, दूसरे साइड सोने चांदी के आभूषण रख दिए जाते थे और फिर उसको पब्लिक में बांट दिया जाता था। तो उसने देखा कि भैया राजपूत लोग काहे को इतनी प्रसिद्धि गेन कर रहे हैं, तो उसने देखा कि ये एक चीज़ से इनकी जो प्रसिद्धि है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, तो उसने भी यहाँ पे अपना सिस्टम स्टार्ट कर दिया। तो उसने बहुत कैची था वो, तो इसीलिए अपने दिमाग में वो देखता था कि कहाँ कहाँ से क्या क्या चीज़ें पॉजिटिव हैं जिससे कि लोगों को अपने साथ मिलाया जाए, तो उन उन चीज़ों को पकड़ के बस फिर वो छोड़ता नहीं था, फिर वो चीज़ें कर देता था। अब इसके बाद 1569 में अब ये क्या है, ट्रीटी अगेन हो गई, रणथंभौर और बुंदेलखंड को अपने अंडर कर लेता है, मिला लेता अपने साथ। अब पंद्रह फिफ्टीन सिक्सटी नाइन के बाद 1571 में क्या होता है, फतेहपुर सिकरी को कैपिटल बनाता है। ये भी ब्लैक में लिख दिया क्योंकि ये कोई ट्रीटी नहीं है। तो ये क्या करता है, अब फतेहपुर सिकरी को अपनी कैपिटल बना रहा है, आगरा से शिफ्ट होकर वहां पे चला जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से सब कुछ ऑपरेट करेगा 1571 से। और इधर महाराणा प्रताप भी बड़े हो रहे हैं, ठीक है। ये भाई अगर 1556 से देखिए आप 1542 का जन्म है, तो ये ये सब काम कर रहा है, तो इधर ये भी भाई लगे हुए हैं, ये भी इधर बड़े हो रहे हैं, ये भी अपना राज स्प्रेड करने की कोशिश कर रहे हैं, ये याद रखिएगा, समझ गए इस चीज़ को। इसको उतारो कॉपी में फटाफट से, फिर आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए 1573 में, एक बार इसको कॉपी में भी उतार लो, ठीक है, या स्क्रीनशॉट लेना ले लो। 1573 में गुजरात के अंदर जो क्वेस्ट होता है उसमें मुजफ्फर शाह होता है, तो उसको हरा देता है ये। अब 1575 में आप देखिए, ये ब्लैक कलर से मैंने मार्क कर दिया है, इसका मतलब है कि ये कोई रिफॉर्म ही किया होगा इसने। ये है इबादत खाना बनाया था, यानी कि कहने का मतलब है कि यहाँ पे जितने भी मुस्लिम लोग होंगे यहाँ पे आके पूजा पाठ अपनी करेंगे, या फिर धर्म के ऊपर जो विचार विमर्श होगा जो भी करना है यहाँ पे आके मुस्लिम्स कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगेन वही बात कि ये जो देखिए 1575 में, ये 1578 पे चलते हैं पहले, इस पे बाद आते हैं। 1578 में फिर देखिए इबादत खाना लिखा और पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन बना दिया। अब पार्लियामेंट में देखिए आज की डेट में हम देखते हैं तो विपक्ष भी बैठेगा, तो विपक्ष कौन था यहाँ पे, यहाँ पे हिंदूज विपक्ष थे एक तरह से। तो उसने बोला कि किसी भी धर्म के लोग आ सकते हैं और यहाँ पे चर्चा कर सकते हैं।
लेकिन अब देखिए दिक्कत क्या थी कि जो मुस्लिम आते थे यहाँ पे उन्होंने भी आना बंद कर दिया यहाँ पे, क्योंकि उन्होंने बोला कि हम हिंदूज के साथ नहीं बैठेंगे, हिंदूज बोलते हैं हम मुस्लिम के साथ नहीं बैठेंगे, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है कि विचारधारा में फ़र्क था, तो अब कोई भी नहीं आता था यहाँ पे, ठीक है। इस कंडीशन में 1578 में ये एक फ्लॉप शो हो गया, ठीक है भाई। अब पंद्रह सौ इक्यासी, पंद्रह सौ छिहत्तर का देखिए, आप देखो कि महाराणा प्रताप और अकबर के बीच यहाँ पे युद्ध होता है। अब आप देखिए कि आप सोच रहे होंगे कि ऐसा युद्ध, ऐसा भी क्या पड़ गया अकबर को कि ये एक छोटी सी जगह को जीतने के लिए अकबर मतलब कि पीछे ही पड़ गया इसके, मतलब कि महाराणा प्रताप के इनके। तो ऐसा नहीं था। देखिए आप देखिए कि दिक्कत पता क्या थी यहाँ पे, जैसे मान लीजिए कि ये महाराणा प्रताप का है अपना, ठीक है, चित्तौड़गढ़। तो दिक्कत क्या होती थी, जितने भी व्यापारी आते थे वो ये एक तरह से समझ लीजिए कि कॉरिडोर था, ठीक है, कॉरिडोर था व्यापारियों के लिए, तो उनको यहाँ से निकलना पड़ता था फिर आगे व्यापार करने के लिए। समझ गए इस चीज़ को, ये एक तरह से शॉर्टेस्ट पाथ था, इसको समझ लीजिए आप कि ये आगे कहीं भी जाना है तो ये शॉर्टेस्ट पाथ था, मतलब महाराणा की टेरिटरी से जाके ही है, महाराणा प्रताप की टेरिटरी से जाके ही आगे वो मतलब छोटा पाथ। देखिए अब आपको, आप व्यापारी हैं, आप इतना सारा सामान लाद के लेके आ रहे हैं, तो आप छोटे पाथ से जाना प्रेफर करेंगे, ना कि यूं घूम फिर के जाएंगे आगे, समझ रहे हैं इस चीज़ को। तो और पहले वैसे भी आपको पता है कि जंगल जुंगल होते थे, ऐसा तो है नहीं था कि हर पाथ पे, किसी भी पाथ पे निकल जाओ आप, कहीं पहाड़ है कहीं जंगल है, तो जो रास्ता, हाईवे तो होते नहीं थे, ठीक है, समझ रहे हो इस चीज़ को, कनेक्टिविटी जो है सो है, तो यही कनेक्टिविटी बेटर पड़ती थी इनको व्यापारियों को। तो ये व्यापारी बार बार आके फिर अकबर के पास, अकबर यहाँ बैठा हुआ उसके पास आके महाराज यहाँ पे ये दिक्कत आ रही है, ये दिक्कत आ रही है, क्योंकि अब ऑब्वियस ही बात है कि अगर महाराणा प्रताप के यहाँ से आएंगे तो ये भी टोल लेंगे या जो भी होगा, ये आने दे नहीं आने दे, भैया इनकी टेरिटरी इनकी मर्जी, समझ रहे हो इस चीज़ को। तो फिर जब ये सब बहुत सारे लोगों ने यहाँ अकबर को आके रिक्वेस्ट की, तो फिर जाके अकबर को लगा कि भैया ये जो जगह है ये तो बहुत ज़बरदस्त जगह है, कहने का मतलब है कि काम की जगह है, ये तो प्राइम लोकेशन है भैया, ये हमारी आंखों से छुपी हुई थी, तो इसको पकड़ो पहले। तो इस चक्कर में यहाँ पे देखिए बहुत बड़ा युद्ध हुआ। हालांकि अकबर बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता था, जहाँ तक मेरे को पता है इतिहास का मैंने देखा है, तो जिस दिन महाराणा प्रताप की मृत्यु हुई है तो उस दिन अकबर को भी बहुत ज़्यादा उसके अंदर फील हुआ है। और आपने देखा होगा कि वहाँ पे जितने भी लोग जो बहुत वीर योद्धा शहीद भी हुए हैं जो युद्ध के अंदर, उनकी भी अकबर ने अलग से कुछ वो मतलब कि या हम कहते हैं कि मूर्ति बनाई है या जैसा भी है, ऐसा जो मैंने पढ़ा है, मेरे को एग्जैक्ट तो नहीं पता कि वो योद्धाओं का नाम क्या है, बट मुझे इतना पता है कि शायद एक कल्ला जी थे और एक और बहुत सारे थे, मेरे को नाम नहीं याद आ रहे, ठीक है अभी, क्योंकि अभी क्या है ना कि अपने पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से वो सब चीज़ें कहानियाँ इंपॉर्टेंट नहीं है, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है कि यही इंपॉर्टेंट है। अगर पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से वो सब इंपॉर्टेंट होता तो वो मैं सारा इंक्लूड कर देता यहाँ पे, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं, वो तो मज़े लेने के लिए कहानियाँ सुननी है, तो फिर वो हम कभी 20-25 घंटे का अलग से History का बनाएंगे और तब पूरे मज़े से पढ़ेंगे, फिर सबके नाम भी आएंगे, सबके काम भी आएंगे, सब कुछ आएगा फिर तो।
ठीक है, तो इस चक्कर में ये सारे का सारा युद्ध हुआ था। और यहाँ पे महाराणा प्रताप को हालांकि बहुत बेनिफिट भी हुआ था, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ मैंने क्या बोला कि ज्योग्राफी का ज़्यादा महाराणा प्रताप को पता था ना कि अकबर को, बट स्टिल आपको पता है कि यहाँ पे जो भी हुआ है सारे हालातों का आपने देखा ही होगा, बहुत सारे सीरियल्स भी बन चुके हैं और इतिहास सबको पता ही है। हालांकि महाराणा प्रताप के बारे में देखिए एक और चीज़ लोग कंफ्यूज करते हैं, लोग बोलते हैं कि भैया वो पता नहीं कोई बोलता है 160 किलो की तलवार लेके घूमते थे, पता नहीं कोई बोलता है 200 किलो का भाला लेके घूमते। ये सब चीज़ें जो होती हैं इससे क्या होता है कि अपना जो इतिहास है ना, जब आप इसको टेम्पर कर देते हैं तो बहुत गड़बड़ हो जाती है और फिर कोई सामने वाला बिलीव भी नहीं करता है कि भैया अच्छा ऐसा भी होता था, को किसी को यकीन नहीं होता है। आप खुद सोचिए कि क्या कोई 100 किलो का भाला, 100 केजी का भाला भैया उठा के कहाँ पे मारेगा भाई? 100 केजी का भाला पहली बात तो उसको उठाएगा कैसे, और वहाँ दुश्मन है भैया, भारी से थोड़ी फर्क पड़ता है उसके अंदर, भारी भी एक लिमिट तक होना चाहिए। भारी से क्या उसने क्या तोप का गोला थोड़ी ऐसे मारना है यूं उठा के, तो एक तो उसको सही डायरेक्शन में भाला लगना चाहिए भैया, जाके आगे से पूरा पैना होना चाहिए, और ऐसा तो होना चाहिए, ये थोड़ी है कि यहाँ पे तुम्हारा दुश्मन खड़ा है, भाला इतना भारी है कि भैया ऐसे फेंका यहीं पे गिर गया, दुश्मन के लगा ही नहीं जाके। तो लोग क्या करते हैं यार, ऐसे ही बस मतलब मजे लेने के लिए ना ऊट पटांग बातें करने लग जाते हैं। जबकि आप देखेंगे वहां पे जाके भी जो जिस मोनूमेंट्स में ये सारे के सारे रखे हुए हैं म्यूजियम के अंदर, इनके जो अस्त्र शस्त्र हैं वहाँ पे क्लियरली मेंशन्ड है कि 35 केजी के थे सारे के सारे, टोटल जितने भी अस्त्र शस्त्र मिला के थे वो 35 केजी के थे। मैं भाले की बात नहीं कर रहा हूँ, सबकी कंप्लीट स्वॉर्ड्स वगैरह सब कुछ मिला के 35 केजी है। ठीक है भाई, तो जो चीज़ रियलिटी है और जो साइंटिफिक है उसको हम जब चेंज कर देते हैं तो बहुत गड़बड़ हो जाती है और हम फिर उसको जस्टिफाई करने में लग जाते हैं कुछ लोग, नहीं जी वो तो इतने वीर थे कि उठा लेंगे। अरे उठा लेंगे वो ठीक है भैया, उठा लेंगे तो क्या हो गया, लेकिन वो जो अपना रूल है, प्रोजेक्टाइल मोशन है, वो उसमें तो जाए। ये थोड़ी कि भैया अपने यूं उठा के कोई ये वो थोड़ी कि भारी है तो ये यूं उठा के यूं फेंकना है, तो ये भी एक लफड़ा है। ठीक है, तो इस वजह से ये जो है हल्दी घाटी का युद्ध हुआ। ठीक है जी, अब आप देखिए यहाँ पे कि 1581 में अगेन फिर ये क्या करते हैं, काबुल को जीत लेते हैं। ये मिर्ज़ा हकीम होता है यहाँ पे, क्योंकि दिक्कत क्या होती है कि आपको मैंने पहले भी बताया था कि पहले भी बाबर के टाइम पे क्या था, अफगान पीछे पीछे आ गए, बैरम खान को अफगानों ने पकड़ के घेर लिया। तो कहने का मतलब, और आपको पता है हुमायूं के साथ भी सेम वही हुआ कि उधर से शेरशाह सूरी आ गया। तो अकबर को पता था कि भैया ये जो है अपना देश है जो, ठीक है, इधर तो मैंने सारा जीत लिया, इधर सारा मैंने हैंडल कर लिया, लेकिन जो इधर से आ सकते हैं अफगानिस्तान से, अफगान जो आ सकते हैं, अब उन पे भी नकेल कसनी पड़ेगी। तो उसने फिर क्या किया, उठा के इसको ही अपने कब्जे में कर लिया, इनको पहले साथ में मिला लिया ताकि एटलीस्ट यहां से कोई इधर ना हमला कर पाए। समझ गए इस चीज को। चलिए अब आप देखिए कि पंद्रह में इसने क्या किया, दीन इलाही बना दिया। ये इसने एक नया धर्म की शुरुआत कर दी, क्योंकि यहाँ पे जब इसने देखा कि ये फ्लॉप शो हो गया इबादत खाना वाला, कि कोई आ ही नहीं रहा है, तो इसने सोचा कि चलो एक नया धर्म बना देते हैं। तो इसने कहा कि भैया इसके अंदर उसने बहुत सारी ऐसी चीज़ें इंसर्ट की जो उसे लग रहा था कि फालतू की चीज़ें हैं, उनको हटा देना चाहिए, जैसे कि, बट इसको माना नहीं गया। देखो इसमें क्या होता है कि जैसे मुस्लिम्स हैं, अब वो, अब देखो बातें ऐसी ही हैं, क्या बोले, अब मान लो कि वो पिग को अपना वो मानते हैं, ठीक है, पवित्र मानते हैं, हिंदू काऊ को मानेंगे, तो अगर ये मुस्लिम्स काऊ को खाएंगे तो आपको पता है कि इनको गुस्सा आएगा, अगर ये पिग को खाएंगे तो इनको गुस्सा आएगा, मतलब समझ रहे हो, वो कॉन्ट्राडिक्शन है यहाँ पे, कॉन्ट्राडिक्टरी है। अब मुस्लिम बोलेंगे कि भैया हमें मूर्ति पूजा नहीं करनी है, हिंदू बोलेंगे हमें मूर्ति पूजा करनी है। अकबर ने ये सब चीज़ों को हटाया यहाँ से, तो वहाँ पे ही दिक्कत आ गई। तो जब दोनों चीज़ों को हटाओगे आप तो ना वो मान रहे हैं ना वो मान रहे हैं, तो ये सबसे बड़ा फ्लॉप शो था अकबर का, ये बिल्कुल किसी ने नहीं माना। और इस धर्म को अकबर के अलावा सिर्फ एक ही बंदे ने माना था, वो था बीरबल, ठीक है। <laughs> तो कोई मतलब नहीं बैठता उस चीज़ का। बीरबल का असली नाम क्या था? महेश, महेश दास, ठीक है, कालपी के थे बीरबल, कालपी के थे। और 1586 में फिर ये कश्मीर को भी जीत लेते हैं, ठीक है, ये जो ऊपर वाला कश्मीर है इसको भी जीत लेते हैं। 1592 में ये सिंध को भी अपने अंडर कर लेते हैं। फिर 1599 में ये अहमदनगर को, ये जो था अहमदनगर चांद बीवी वाला, देखिए मैं क्या बोल रहा था कि फेमिनिज्म नहीं था उस टाइम पे, थोड़ी देर पहले भी मैं यही बोल रहा था, लेकिन मैंने क्या बोला था, एक्सेप्शंस थी तब भी, एक्सेप्शंस तो झांसी की रानी के टाइम पे भी थी, समझ रहे हो, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में तो ऐसा नहीं था ना, समझो। तो वही चीज़ है। तो <clears throat> हालांकि झांसी की रानी का देखिए उस टाइम पे काफ़ी डेवलप हो चुके थे हम लोग, ये तो उससे कितनी पुरानी बात है, आप देखिए कि उस टाइम पे कितने डेवलप हो गए थे, तब भी आप देखिए कि औरतों को ज़्यादा वो नहीं किया जाता था, प्रेफर नहीं किया जाता था। तो यही है ना, तो वो धीरे धीरे तभी ये फेमिनिज्म फेमिनिज्म इतना आज की डेट में फैला हुआ है, क्योंकि उनके साथ जो अत्याचार हुआ है <laughs> औरतें अपने ऊपर हुए अत्याचारों को भूल नहीं पा रही हैं। तो अब वो सच भी है कि उस टाइम पे मैन मेड सोसाइटी थी, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। हालांकि आज की डेट में सब सिनेरियो चेंज हो गया, अब वैसी चीज़ें नहीं रही है। कोई रिमोट एरिया होगा तो वहीं पे ऐसी नौटंकी होती होगी, अदरवाइज आप देखिए कि जहाँ पे एजुकेशन आ चुकी है, एजुकेटेड हो गए हैं, तो वहाँ पे सब नॉर्मल है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि औरतों के साथ कुछ गलत हो रहा है, ठीक है। मैं उस वे में नहीं कह रहा हूँ, मैंने क्या बोला कि एक्सेप्शंस है। अब कोई ना कोई केस आप उठा के कि भैया इसके साथ ये हो गया वो हो गया, वो मैंने कहा एक्सेप्शंस हैं, जहाँ रिमोट एरियाज हैं या जहाँ पे बिल्कुल नॉनसेंस लोग रह रहे हैं, जिनको कोई समझदारी ही नहीं है, एजुकेशन ही नहीं है, तो वो बेवकूफ़ों के बीच की बात करोगे तो फिर एक अलग बात है, समझिए इस चीज़ को। हाँ जी, तो ये अहमदनगर को जीतने में अकबर को 3 साल लग गए थे। देखिए है लड़की है, लेडी है, लेकिन फिर भी उसको जीतने के लिए 3 साल लगे अकबर को, समझ रहे हो इस चीज़ को। तो ऐसा नहीं था कि मैंने उसका कारण भी आपको बताया कि कारण क्या होता था कि ये नहीं है कि ये जाके खुद लड़ रही है वहां पे, हालांकि जितने भी अपने हिंदू शासक थे उनको लड़ना ही पड़ता था, उनको बेचारों के पास कोई ऑप्शन नहीं होता था, क्योंकि सेना इतनी बड़ी नहीं होती थी कि आप मुगलों का बिल्कुल ही वो कर लें, विरोध कर लें। उनके पास तो दे दनादन इतनी सेना होती थी। ऊपर से यार अकबर के पास देखिए आप कितनी जगह जीत लिया, तब सारी की सारी सेना, पूरे देश की सेना अकबर के हाथ में, और ये बेचारी कब तक टिकेंगी। लेकिन फिर भी देखिए आपकी तीन साल तक इन्होंने रोक के रखा, तो अपने आप में ज़बरदस्त है। और लास्ट जो सबसे अकबर का युद्ध होता है वो आसिरगढ़ का युद्ध होता है, ठीक है जी। सोलह सौ एक के अंदर अब भैया इसने सोचा कि अपना सारा देश तो अब कर लिया है, अपने अंडर कर लिया, बिल्कुल सेंट्रलाइज्ड कर दिया पावर को। तो अब सोलह सौ एक से लेकर सोलह सौ पाँच तक भाई साहब ने चिल रहे, मजा किया, आराम किया, ठीक है। और सोलह सौ पाँच में आप देखिए, सोलह सौ एक में ये ऐसा एस्टेब्लिश करके गया है अकबर कि आगे अब कोई ज़्यादा दिक्कत आएगी ही नहीं इनको। और मैं ये भी बता दूं कि इस टाइम पे देखिए ये जब सारी चीज़ें चल रही थी तो सिख एम्पायर था जो, आपको मैं वो भी बता देता हूँ, सिख एम्पायर था वो भी धीरे धीरे ग्रो हो रहा था। उस टाइम पे कौन थे गुरु? गुरु अर्जुन देव जी थे, ठीक है, गुरु अर्जुन देव जी थे, जिन्होंने गुरु ग्रंथ साहिब जी की गुरु ग्रंथ साहिब जी की रचना की थी। तो ये भी एक सवाल बन सकता है आपसे सीधा सीधा। और देखिए सिख एम्पायर भी अपने आप में बहुत बड़ा है, तो फिर उसको अलग से पढ़ना पड़ेगा, तो बट मैं अभी मेन मेन बता रहा हूँ कि आज के ट्रेंड में जो चीज़ें आ रही हैं, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि फिर यही जो गुरु अर्जुन देव जी हैं, अब क्या है ना कि इसके अकबर के और भी बेटे होते हैं जहांगीर के अलावा, तो यहाँ पे नौटंकी ये होती है कि ये एक बेटे को शरण देते हैं क्योंकि वो इनके यहाँ पे आता है, और फिर इन पे इन पे ब्लेम लगाया जाता है कि आपने भैया मतलब कि एक वो नहीं होता राजद्रोह कर रहे हो। तो फिर इन इनको क्या किया जाता है, ये जहांगीर उस टाइम की बात बता रहा हूँ मैं, जहांगीर क्या करता है, चलो वहीं पे बताऊंगा, ठीक है, जब आएगी जहांगीर की बात आएगी वहीं पे बताऊंगा, बट इतना बता दिया कि अभी यहाँ पे ये जो सिख एम्पायर के अंदर गुरु अर्जुन देव जी हैं, ठीक है भाई। और इनके ही कहने पे अकबर ने क्या किया था, एक साल के लिए जो किसान होते थे उनका जो टैक्स था, जो क्योंकि किसानों से टैक्स लिया जाता था, ऑब्वियसली बात है कि लिया जाएगा भाई, आज की डेट में जैसे आपसे टैक्स लिया जाता है, उस टाइम पे मेन क्या था, कृषि होती थी, और व्यापार जो होता था वो ऐसा नहीं था कि बहुत ही ज़्यादा था, तो कृषि जो एग्रीकल्चर होता था वो एग्रीकल्चरल सोसाइटी थी, आप ये समझिए एक तरह से, तो वहाँ पे एग्रीकल्चर से लिया जाता था, समझ गए। और कई राजा पागल होते थे, वो तीन तीन गुना टैक्स लेना लग जाते थे, इतना तो किसान देते देते मर जाता था। आज की डेट में किसान को कुछ नहीं बच रहा, तो आप सोचिए कि उस टाइम पे अगर कोई ऐसा करता था तो कितना दिक्कत था। हालांकि अकबर ने एक यूनिफॉर्मिटी लाई कि भैया इतना ही परसेंटेज लिया जाएगा, तो इनके कहने पे उस टाइम पे एक साल के लिए माफ़ भी किया था उसने अकबर ने, ठीक है भाई। तो इस तरह से वो सबको अपने साथ मिलाता गया। अब वो देख रहा था कि इमोशनली किसी को अपने साथ मिलाना है, ताकत के साथ मिलाना है, कोई बेनिफिट दे के मिलाना है, जैसे भी मिलाना है अपने साथ मिलाना, ठीक है भाई। एक छत्तर राज कर दिया यहाँ पे इसने। और इसके बाद सोलह सौ पाँच के अंदर अकबर की डेथ होती है। और आपको मैं बता रहा हूँ कि सोलह पाँच सोलह सौ पाँच में आप देखिए, ये ध्यान रखिएगा इस डेट को, इसी डेट के अंदर अंदर बहुत सारे ब्रिटिशर्स भी आके अकबर को अप्रोच कर रहे थे, अप्रोच कर रहे थे कि भैया हम अपनी फैक्ट्री लगाना चाहते हैं, लेकिन अकबर ने किसी को घुसने नहीं दिया। यहाँ पे फ़र्क था जहांगीर और अकबर के अंदर। अकबर ने किसी को घुसने नहीं दिया क्योंकि उसको पता था कि अगर कोई बाहरी आ गया तो यहाँ पे जो अपने लोग हैं इनको बहुत दिक्कत आएगी, ठीक है। तो उसने राज किया अपने लोगों के बीच में, सबको अपना बना के रखा, लेकिन किसी बाहरी को घुसने नहीं दिया। बाद में जहांगीर के टाइम में फिर आपको पता ही है, अभी मैं बताऊंगा जो आगे, तो अंग्रेजों को 1605 तक हिंदुस्तान की तरफ देखने भी नहीं दिया अकबर ने। तो ये एक बहुत बड़ा इंपैक्ट था जिसका बाद में बहुत बड़ा खामियाजा भी भुगतना पड़ेगा जब जहांगीर ने उनको एंट्री दे दी तो। अच्छा, एक और चीज़ है कि मनसबदारी सिस्टम जो है राजा टोडरमल ने स्टार्ट की थी, ये भी अकबर के अंडर ही थे। और इसमें मिनिमम सैलरी कितनी होती थी, एक्चुअली में क्या था कि बाबर के टाइम पे जो सैलरी मान लो पाँच रुपये चल रही है तो पाँच रुपये ही सबको दे रहे हैं। और आप देखिए कि यहाँ पे तो युग बदलने को हो रखे हैं, और आप देखिए कि सोलह सौ पे आ गए हैं आप एक तरह से देखिए, है ना, वो पंद्रह सौ की बात है, ये सोलह सौ की बात है, तो तब भी सैलरी वही दे रखी है, तो बड़े डिमोटिवेटेड रहते थे। हालांकि इसने सुधार बहुत कर दिया, लेकिन अब भैया आप, आप गवर्नमेंट जॉब में जा रहे हो, आपकी सैलरी सेम रखी जाए और आपको बोला जाए कि दस साल तक आपको भैया चालीस हज़ार रुपये देंगे, तो आप खुद डिमोटिवेट हो जाएंगे, एक ना एक दिन काम करना छोड़ देंगे। तो वही चीज़ अकबर ने देखी, इसने राजा टोडरमल से पूछा कि भैया क्यों डिमोटिवेटेड रहते हैं हमारे जो सैनिक हैं, तो उसने जब सारे एनालिसिस की तो उसने पाया कि ये जो सैलरी का लफड़ा है, तो उन, इन्होंने क्या किया कि हर दस साल में सैलरी को रिवाइज करेंगे, जैसे अपना पे कमीशन आता है हर दस साल में, तो वैसा ही था, तो हर दस साल में सैलरी को रिवाइज करेंगे और जो भी एंट्री होगी नए सिपाही की, पहले वालों का वेतन बढ़ा दिया, ठीक है, पाँच से दस कर दिया, और जो नया भी आएगा उसको दस रुपये तो कम से कम मिलेंगे, ठीक है जी। और जो आईएएस ऑफिसर होंगे इनके, कहने का मतलब नवरत्न होंगे, यानी कि हाई लेवल के जो होंगे, मंत्री होंगे जो, उनको मिलेगा बारह हज़ार रुपये। तो आप देखिए कि कितना ये रुपये रुपये में है ये सारे का सारे, क्योंकि आप शेर देखिए शेरशाह सूरी रुपया चालू करके जा चुका है, तो अभी ये सारे के सारे गेम रुपये में है, अब सिक्के नहीं है, या कोई ये नहीं है कि कॉपर के सिक्के चल रहे हैं, सोने के सिक्के, चांदी के सिक्के, ये वो सब नहीं चल रहा, यहाँ पे रुपए में बात हो रही है अब सारी की सारी, ठीक है। रुपए की शक्ल चेंज हो सकती है कि किसी और तरीके का होगा रुपया, आज की डेट का रुपया अलग होगा, पहले की अलग होगा, लेकिन था रुपया, ठीक है जी। तो आप देखिए कि कितनी ज़बरदस्त सैलरी थी आज की डेट में, बारह हज़ार रुपये देखें, बारह हज़ार की नौकरी मिलती कहाँ है, बारह हज़ार रुपये की नौकरी नहीं मिलती आज की डेट में लोगों को इंजीनियर बनने के बाद, समझ रहे हो। तो उनके नवरत्नों को मिलते थे बारह हज़ार रुपये, बहुत बड़ी रकम है उस टाइम के हिसाब से, करोड़ों रुपए हो गया एक तरह से मेरे हिसाब से, तो उस टाइम की बात है ये, ये देखो सोलह सौ कुछ की बात है, ठीक है जी। तो ये सारे का सारा अकबर ने इस तरह से जीता। अब आगे बढ़ते हैं अकबर की तरफ, इसको उतार लो फटाफट से कॉपी में। अब देखिए अकबर के नवरत्नों के बारे में नाइन ज्वेल्स हैं, ये आप देख पाएंगे यहाँ पे। जो बीरबल है ये क्या होते थे, एडवाइज़र होते थे, बुद्धि बुद्धिमान थे तो एडवाइज़र ही होंगे। तानसेन म्यूजिशियन, टोडरमल जो थे वो फाइनेंस मिनिस्टर थे, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मनसब सिस्टम भी उन्होंने स्टार्ट किया था, तो सारा पैसे का लेन देन था, सैलरी की बात थी तो फाइनेंस मिनिस्टर ही होंगे, ठीक है। मान सिंह देखिए ये जोधाबाई को अपनी बुआ कहते थे, एक तरह से भतीजे थे, ठीक है। तो ये चीफ कमांडर थे। अब देखिए कि यहाँ भी स्ट्रेटजी थी अकबर की, हालांकि ठीक है ये बंदे को समझ थी, सब कुछ था, वो तो ठीक है, लेकिन इसने अकबर ने क्या किया कि राजपूताना व्यक्ति को ही रखा अपना चीफ कमांडर। ये भी कमाल की बात है, ठीक है। खतरे से खाली भी नहीं था लेकिन रखा भी, ये भी अपने आप में देखिए गट्स देखिए उस बंदे के कि भैया चीफ कमांडर रख रहे हैं, वो भी एक राजपूत व्यक्ति को। लेकिन दूसरी तरफ देखिए गेम भी थी, गेम ये थी कि राजपूत को राजपूत के अगेंस्ट लड़ाएंगे और इनको पता होती थी राजपूताना स्ट्रेटजीज क्या हो सकती हैं, एरियाज का थोड़ा नॉलेज था, तो इजीली एक तरह से कमांड कर सकते थे वहाँ पे। तो ये सारे का सारा गेम था। और आपको मैं बताऊँ, ये जो अबुल फजल और फैजी जिन पे टिक किया, ये दोनों भाई थे, ये पोएट थे। और ये जो अब्दुल रहीम खाना खाना, ये आपको 1560 में पता है कि जो बैरम खान है उनकी मृत्यु हो गई थी, तो बैरम खान की जो वाइफ थी वो एक्चुअली में प्रेग्नेंट थी उस टाइम पे, तो ये अब्दुल रहीम खाना खाना जो है उन्हीं के बेटे हैं बैरम खान के, ठीक है भाई। तो इनको भी इन्होंने नवरत्न घोषित कर रखा था, पोएट का दर्जा दे रखा था। इन्हीं सब की बारह हज़ार रुपये सैलरी हुआ करती थी, ठीक है। और ये भगवान दास जी, ये भी पोएट थे। और मुल्ला दो प्याजा, ये कुक हुआ करते थे, नॉन वेजिटेरियन यही बनाते थे, वेजिटेरियन जोधाबाई बनाती थी, ठीक है। तो ये सारे के सारे नवरत्न हैं, इनको भी नोट डाउन कर लो। आगे देखो, ये है बिल्डिंग्स जो अकबर ने बनाई है। आप देखिए कि कब से अकबर के बारे में ही पढ़ रहे हैं, क्योंकि काम ही इतना किया 49 ईयर्स तक, तो आप क्या करें, पढ़ना पड़ेगा भाई, बहुत ही लंबा टेन्योर और बहुत सारे काम। तो ये बंदे ने टिकने ही नहीं दिया, एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक करता रहा, ठीक है। तो एक तो देखिए कि दो तरह के इसकी कोर्ट जो थी दो भागों में डिवाइड थी, दीवाने आम और दीवाने खास। कोर्ट जो होती थी इसकी, दीवाने आम थी आम पब्लिक के लिए, किसी को नाच के दिखाना है, किसी को गाने गा के दिखाने है, अकबर को कोई कला दिखानी है या किसी का दुख दर्द सुनना है तो दीवाने आम में। दीवाने खास के अंदर क्या होगा, सिर्फ वो जो अभी नवरत्न दिखाए या मंत्रिमंडल होगा, आपस में चर्चा करेंगे कि भैया उस युद्ध को कैसे जीतना है, अच्छा तो भैया पूरब से ये लोग हमें दबाने की कोशिश कर रहे हैं, पश्चिम को इस तरह से दबाना है हमें, ये सब चीज़ें ऐसे चलती थी, ठीक है। वो सारी डिस्कशन स्ट्रेटजी वाली दीवाने खास के अंदर होती थी। तो और ये आप समझ भी पाएंगे कि दो भागों में हमेशा एक बादशाह की ज़िंदगी रहती थी और तीसरा भाग उसकी पर्सनल लाइफ, ठीक है, ये दो भागों के अलावा भी। अब देखिए मोनूमेंट्स कौन कौन से इसने बनाए, एक तो आगरा फोर्ट बनाया, ठीक है, ये पहले ही पता ही है कि आगरा के अंदर से ऑपरेट करते थे ये। उसके बाद फतेहपुर सीकरी को अपनी कैपिटल बना लिया था, तो वो भी इसी ने बनाया है नया शहर। इलाहाबाद फोर्ट इसने बनाया, बुलंद दरवाज़ा भी इसने बनाया, जोधाबाई महल, तो वो तो नाम से क्लियर है, तो इसी ने बनाया होगा। हालांकि कंफ्यूजन भी हो सकता है, जोधाबाई मैंने क्या बोला कि जोधा टाइटल जहांगीर ने भी अपनी वाइफ को दे रखा था, वो अभी करेंगे, उस पर भी आएंगे, ठीक है। और ऐसे ही छठा है इबादत खाना। अब मेन जो है इबादत खाना का आपको पता होना चाहिए कि कब बनाया था, 1575 में। और 1578 में क्या किया था, देखिए मेरी तरह से आपको भी याद हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं, मेरे को सब चीज़ें याद हैं ये डेट्स के हिसाब से, ठीक है। ऐसे आपको भी याद हो जाएगा, आपको कुछ नहीं करना, इस वीडियो को दो तीन बार देख लेना और कुछ नोट मत करना, एकदम से वीडियो को देखो।
जो बच्चे सोच रहे हैं सिर्फ पीडीएफ से काम बन जाएगा, आप याद करते थक जाओगे, आपको याद ही नहीं रहेंगी चीज़ें। अगर इस वीडियो को दो बार देख लोगे तो अपने आप ही याद हो जाएंगी सब कुछ, क्योंकि मैं साथ ही साथ स्टोरीज की फॉर्म में आपको बता रहा हूँ। आप ऐसे डेटा को याद करेंगे तो कभी याद नहीं होगा डेटा, लेकिन जिस हिसाब से मैं स्टोरीज की फॉर्मेशन करके आपको बता रहा हूँ तो आपको पक्का याद हो जाएगा, भूलेगा ही नहीं। ऐसी 1578 में क्या किया था, पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन के तौर पर इसको खोला था इबादत खाना को, लेकिन भैया ताला ही लग गया था। तो ये दो डेट्स तो आपको मैंने पहले भी बता दी हैं, नोट डाउन कर लो इसको भी कॉपी में। अब देखिए नेक्स्ट है जहांगीर के बारे में। तो जहांगीर का टेन्योर देखिए 1605 में अकबर की डेथ होती है, 1605 से 1627 लगभग 22 साल का इसका जो रेन है वो रहा है। अब देखिए कि अकबर के एक्चुअली बच्चा हो नहीं रहा था, तो उसने क्या किया था, जो आप उस टाइम पे शेख सलीम चिश्ती जी की जो दरगाह थी वहाँ पे जाके, अब मेरे को पता नहीं कि वो जीवित थे कि उनकी दरगाह थी, वहाँ पे जाके बेसिकली उनसे ये मुराद मांगी थी कि मेरे को अगर बच्चा हो जाता है तो फिर मैं उसका नाम जो है आपके नाम पे रखूँगा। तो फिर जहांगीर जब होता है, ये देखिए जोधा बेगम का और अकबर का बेटा था, तो इसका चाइल्डहुड नेम क्या होता है, सलीम होता है। सलीम कैसे, मैंने अभी आपको बताया कि सलीम चिश्ती जी की दरगाह पे जाके अकबर ने ये मुराद मांगी थी और इसीलिए इसको शेखू बाबा भी बोलते थे अकबर जब ये छोटा होता था तो, ठीक है। और ये वही है अनारकली वाला सीन, यही है, ठीक है। <laughs> देखी होगी मुगल आजम। अब यहाँ पे क्या होता है कि सिर्फ जहांगीर नहीं होता, इसके अलावा खुसरो भी होते हैं। खुसरो जो होते हैं वो भी बहुत ज़बरदस्त पर्सन होते हैं, ठीक है, तो वो भी गद्दी के पूरे हकदार होते हैं। लेकिन दिक्कत क्या होती है कि जब जहांगीर बन जाता है अकबर के बाद, तो खुसरो जो होते हैं वो रिवोल्ट करते हैं, क्योंकि वो भी बनना चाहते हैं। तो ऐसे केस में अब इनकी जो भी छीना झड़प होती है या उसके पीछे सैनिक लगा देते होंगे, तो अल्टीमेटली जो खुसरो है, मैंने क्या बताया आपको, पंजाब में जाके गुरु अर्जन देव के पास जाके वो शरण ले लेते हैं वहाँ पे, ठीक है। हालांकि कंट्रोवर्शियल मैटर है बहुत ज़्यादा, तो उसमें मैं पढ़ूंगा नहीं, बस मेन मेन मुद्दे की बात आपको बता देता हूँ कि होता क्या था। तो उसके बाद देखिए कि अब जो होता था सिख रिलीजन के अंदर, उनको कोई मतलब नहीं था इस चीज़ से कि बादशाह की सोच क्या है। ये क्लियर एंड कट था कि गुरु नानक देव जी से ये परंपरा चलती आ रही थी कि जो इनकी विचारधारा है वो वही रहेगी, ऐसा नहीं है कि कोई बादशाह आके उस विचारधारा को चेंज कर पाए। और ये गुरु नानक देव जी को बहुत सारे जो, जो आप देखिए कि सिद्ध लोग होते थे, जो नाथ होते थे, वो पेड़ों पे उल्टा लटक के मंत्रों का उच्चारण करते रहते थे, उनको भी, उनके साथ भी बड़े-बड़े पंडितों के साथ जो उस टाइम पे पूरे समाज का शोषण कर रहे थे, गुरु नानक देव जी ने पूरी डिबेट्स की थी और उन डिबेट्स में सबको हराया भी था उस टाइम पे। मतलब कि विचारधारा की बात थी सारी की सारी, कि विचारधारा को उन्होंने कभी चेंज नहीं किया, विचारधारा जो बहुत स्ट्रांग थी, ठीक है, इस रिलीजन की, तो वो चलती आ रही थी, वो गुरु नानक देव जी से चलती आ रही थी। तो अब उस विचारधारा का सीधा सा पार्ट ये था कि अगर आपके पास कोई आपकी शरण लेने आता है या आपके साथ कोई आके मिलता है तो उसका मोस्ट वेलकम किया जाएगा। कभी भी जो आपसे शरण लेने आ गया उसको आप मतलब कि पीछे नहीं भेजा जाएगा, ये नहीं बोला जाएगा कि नहीं ये आपका यहाँ पे कोई काम नहीं है। जो गुरु महाराज के वहाँ पे आ गया तो बस ठीक है, फिर उसकी पूरी हेल्प की जाएगी, चाहे वो कोई भी आ जाए, चाहे वो बादशाह आए चाहे कोई भी आए, ठीक है। बाद में आप देखेंगे कि अब अभी तो नहीं बताऊंगा, तो एंड में बहुत कुछ होता है, ठीक है, बादशाहों की भी हेल्प होती है, सब कुछ होता है, लेकिन अभी की मैं बात बता रहा हूँ यहाँ पे कि क्या हो रहा होता है। और गुरु अर्जन देव जी ने ही क्या किया था, अंगू एक अंगूठे पे, पैर के एक अंगूठे पे खड़े होके जो आप कहें कि गुरबानी होती है, गुरु ग्रंथ साहिब जी की संपादना करवाई थी, भाई गुरदास जी ने वो लिखी थी। जैसे महाभारत थी तो वो I think Ganesh ji ने लिखी थी और बाल वेद व्यास जी ने बोली थी, वैसा सा सीन यहाँ था, ठीक है। तो भाई गुरदास जी ने लिखी थी और गुरु अर्जन देव जी ने अपने मुख से उसको उच्चारण किया था। तो डेली इस तरह से होता था, ऐसा नहीं कि एक ही बार में, ऐसा कोई कहानी मैं यहाँ पे बना के नहीं बता रहा हूँ, तो ऐसा नहीं था कि एक ही बार में लग गए और लिख दिया, ऐसा नहीं, डेली का काम होता था ये। तो धीरे धीरे करके वो पूरे के पूरी कंप्लीशन हुई थी। और ये गुरबानी चलती कहाँ से आ रही थी, गुरु नानक देव जी से विचारधारा चलती आ रही थी, वो धीरे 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 कंपाइल होके तो आप समझेंगे कि काफ़ी ज़्यादा हो गई थी। फिर एंड में लास्ट में जाके जो इसकी राइटिंग थी, गुरु गोबिंद सिंह ने I think चार पेज और जोड़े थे शायद, कुछ ऐसे था, ठीक है। तो तब जाके ये कंप्लीशन हो गया था। और बहुत सारी कंट्रोवर्सीज में मैं उसमें पढ़ना नहीं चाहता कि क्या हुआ क्या हुआ कैसे हुआ, वो फिर कभी बताऊंगा आपको जब मैं पूरा पढ़ाऊंगा, बहुत कुछ है बताने को। तो अब ये होता है कि खुसरो यहाँ पे आके इनसे हेल्प मांगता है कि मेरी मदद कीजिए, मेरे को मेरे पीछे पड़े हुए भैया सैनिक। तो अब मुद्दा यहीं पे फंसता है कि जो जहांगीर होता है वो बोलता है कि गुरु अर्जन देव ने राजद्रोह किया है, कि जो बंदा हमने पकड़ने के लिए जिसको भेजा हुआ है उसको ये शरण दे रहे हैं। तो अब भैया हो गया, हो गया स्यापा खड़ा। तो अब ये क्या करता है जहांगीर, अब देखिए इस टाइम तक क्या होता है कि सिखों के पास मिलिट्री इतनी नहीं होती है। इस टाइम तक सिखों ने कभी मिलिट्री नहीं बनाई। अभी तक क्या है कि गुरु नानक देव जी से लेकर गुरु अर्जन देव तक सिर्फ और सिर्फ विचारधारा से, सिर्फ और सिर्फ अपनी जो थॉट्स हैं, अपनी मेंटल पावर से ये सबको अपने साथ कलेक्ट करके रखा हुआ था इन्होंने। कोई इनके पास वो नहीं था कि बहुत बड़ी आर्मी है यहाँ तक, गुरु अर्जन देव तक। उसके बाद हुआ था आर्मी खड़ी, ठीक है। तो वो यही कारण था जब इनको गुरु अर्जन देव जी को फिर ये ले गए, ठीक है। अब वहां पे भी जाके यही होता है सारी के सारी बहस कि जो जहांगीर है वो इनको बोलता है कि आप बताइए कि आपने उसको शरण दी, तो ये कभी देखिए झूठ बोलेंगे नहीं, तो इन्होंने बोला कि हाँ दी। तो जहांगीर बोलेगा कि भैया इसको मतलब कि छोड़ दो, इसे हमें सौंप दो, तो ये मना कर देंगे। क्योंकि मुद्दे की बात यही है ना कि जो विचारधारा स्ट्रांग है उनकी, वो क्लियर है अपने माइंड में, तो भैया चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए वो नहीं हिलेंगे अपनी जगह से, ठीक है। तो और फिर एंड में बहुत कुछ होता है कि इनको ये भी बोला जाता है कि आप इस्लाम कबूल कर लीजिए, आपको छोड़ देंगे, बहुत सारे प्रलोभन भी दिए जाते हैं। क्योंकि ऐसा नहीं होता था कि मुगल बादशाह इस टाइम तक की मैं बात कर रहा हूँ, है ना, क्योंकि है तो उसी वंश से था, अकबर से था, तो काफ़ी हालात सुधर गए थे और ये भी बहुत पहुंची हुई चीज़ थे। तो ऐसे इनको भी पता था कि अब इनके साथ कुछ करेंगे तो अनस्टेबिलिटी क्रिएट होगी, ठीक है। तो ऐसा नहीं होता था कि अब इन्होंने आके इनको भाई कुछ भी ऐसे ही उठा के भी भैया चलो असैसिनेशन कर देते हैं, है ना। तो बहुत सारे प्रलोभन दिए, बहुत कुछ किया, ये नहीं माने, ठीक है, क्योंकि ये अपने धर्म पे अटल थे, ये नहीं चेंज हो सकते थे, ठीक है। तो उस कारण से फिर इनको क्या कहा गया कि ठीक है कि अगर आपको ऐसा है तो इनको फिर तसीहे देना शुरू किया। हुआ क्या, आप देखिए कि <clears throat> सबसे पहला काम क्या किया जाता है, ये गर्म तवा है, ठीक है, ये आग लगी हुई है नीचे, और इसके ऊपर इनको बिठाया जाएगा, इसके ऊपर इनको बिठाया जाता है और फिर ऊपर से गर्म रेत डाली जाती है, हॉट सैंड जिसको कहते हैं, गर्म रेत डाली जाती है। बट ये टस से मस नहीं होते हैं, ये फिर भी अपने उसी जो चीज़ है उसी पे लगे रहते हैं। गर्म रेत के बाद गर्म पानी डाला जाता है, बिल्कुल शरीर जब तक लहू लुहान नहीं हो जाता तब तक इतने तसीहे दिए जाते हैं, ठीक है। बट ये अपने जो धर्म से कभी भी विचलित नहीं हुए, ठीक है। उसके बाद फिर रावी में एंड में जब ये बिल्कुल इंतहा हो गई जुल्म की, और इन्होंने सोचा कि भैया अब तो कुछ हो नहीं सकता है, अब तो ये हटेंगे ही नहीं, तो फिर इनको उस टाइम पे छोड़ा गया। लेकिन तब तक ये ऐसी स्थिति में पहुंच चुके थे कि बचना मुश्किल था, क्योंकि है तो विचारधारा एक अलग बात है, बट ये ये जो बॉडी है ये तो शरीर है ना, तो शरीर तो अल्टीमेटली भैया खाक होने वाली चीज़ है, शरीर थोड़ी कहीं, या आप ये सोचें कि शरीर कभी ख़त्म नहीं हो सकता, शरीर तो ख़त्म होने वाली चीज़ है, ठीक है, पेरिशेबल है। तो वही था कि यहाँ पे फिर इनको एंड में बिल्कुल जब ये ऐसा हो गया था, बिल्कुल शरीर लहूलुहान हो गया, तो फिर रावी दबी, रावी नदी होती थी वहाँ पे, ठीक है, रावी नदी, तो वहाँ पे इन्होंने फिर उसके अंदर अपने जो है प्राण त्याग दिए थे। तो कुछ इस तरह का है ये सारी की सारी कहानी, बहुत ही दर्दनाक है। तो पता नहीं मैं उतने अच्छे से आपको वो चीज़ें बता पा रहा हूँ कि नहीं बता पा रहा हूँ, क्योंकि ये जो चीज़ है ये बहुत ही निर्दयी चीज़ है, बहुत ही निर्दयी चीज़ है, ठीक है। चलिए ठीक है, तो ये जो है जहांगीर पे सबसे बड़ा कलंक यही था। अकबर ने जो काम नहीं किया ना, वो जहांगीर ने फिर से क्रूरता दिखा दी यहाँ पे। मतलब अकबर ने कभी ऐसा काम नहीं इतना किया जो जहांगीर ने करके दिखा दिया कि एक जो व्यक्ति जिसके पास सिर्फ विचारधारा की पावर थी, हथियार नहीं थे, उसके ऊपर ये किया। तो इसके बाद जो इनके बेटे होते हैं गुरु हरगोबिंद सिंह जी, तो वो फिर क्या करते हैं, आर्मी खड़ी करते हैं। वो बोलते हैं कि अब हर घर से एक बंदा आएगा और हम बनाएंगे सिख मिलिट्री बनाएंगे। तो वहां से स्टार्ट होती है सिख मिलिट्री की शुरुआत, और वहां से ही फिर वो ट्रेनिंग देते हैं। फिर जितने भी उनके साथ जो युद्ध होते हैं वो कभी हारे नहीं, वो भी युद्ध वो भी हमेशा जीते। लेकिन एक बार फिर एक चलो एक इसके साथ ही बता देता हूँ, इनका जो बेटे होते हैं गुरु हरगोबिंद सिंह जी, वो सिक्स्थ गुरु होते हैं, तो वहां भी इनका जहांगीर का लफड़ा फंसता है, ठीक है। और जहांगीर की मैं बता रहा हूँ उस टाइम पे हालत खस्ता हो रखी थी जहांगीर की। जहांगीर ने क्या किया, उनको भी कैद कर लिया एक बार, और कैद कर लिया, और क्या कहते हैं कि जो जिस उसमें जेल में रखा था ना, वहां पे बावन राजा और थे, 52 किंग्स, बावन राजाओं को और इन्होंने इसने कैद कर रखा था, ओके। तो तिरपन में ये हो गए गुरु हरगोबिंद सिंह जी, जो गुरु अर्जन देव जी के बेटे थे। तो उस टाइम पे क्या हुआ कि इनकी तबीयत ऐसी ख़राब हुई, ऐसी ख़राब हुई कि भैया इनसे सोया नहीं जा रहा था, इंसोमनिया टाइप हो गया था, सोते थे तो बुरे बुरे ख्याल आते थे इनको, इनका इतना बुरा दुर्गति हो गई थी। तो इन्होंने फिर जाके <clears throat> दरगाह पे अपने जो भी इनके जो होते हैं मौलवी होते, काजी होते हैं, उनसे पूछा कि भैया मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, मैं रातों को सो नहीं पा रहा हूँ। तो उन्होंने बोला कि आपने पहले भी एक गलत काम किया था और आपने आज फिर दोबारा आप गलत काम कर रहे हो, आपने एक जो पवित्र रूह है, पायस सोल जो है, उसको आपने कैद करके रखा हुआ है, अगर आप उसको छोड़ देते हैं तो आपकी लाइफ फिर से नॉर्मल हो जाएगी। अब उसको आप साइंटिफिक रीजन से बोले तो इनको पता था कि पहले भी मैंने गलत काम कर रखा है, अब दोबारा फिर से मैं गलत काम करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो वो आप ये समझ सकते हैं कि एक मेंटल स्ट्रेस था या जैसा भी था, जिस भी तरीके से आप इस चीज़ को समझना चाहें, ठीक है। तो इन्होंने, जहांगीर ने इस, इनको रिक्वेस्ट की गुरु हरगोबिंद सिंह जी को कि ठीक है अब आपको हम बाहर निकाल देते हैं, आप आ जाइए। लेकिन उन्होंने मना कर दिया, कहते कि मैं नहीं आऊँगा बाहर। तो फिर उनसे पूछा गया कि क्यों नहीं आओगे, तो वो बोलते कि पहले ये जो बावन राजा है इनको भी छोड़ा जाए, ठीक है, बावन राजाओं को भी छोड़ा जाए। अब यहाँ पे फिर फंस गया कुंडी, ठीक है, क्योंकि बावन राजाओं को इसने नाजायज ही ऐसे ही कैद कर रखा था। तो फिर इसने भी गेम खेली, इसने गेम खेली कि भैया ऐसा है, एक साथ आप जितने राजाओं को अपने साथ बाहर लेके आ सकते हो आ जाओ, उतने राजाओं को हम मुक्त कर देंगे। तो भैया अब यहाँ पे गुरु हरगोबिंद सिंह के सामने फिर से एक चैलेंज आ गया, क्योंकि अब कितने लोगों को एक साथ बंदा, अब हाथ पकड़ के भी कितने लोग आ जाएंगे, पैर तो पकड़ेंगे नहीं, पैर से तो बाहर जाना है, अब हाथ पकड़ के कितने लोग हाथ पकड़ लेंगे, क्या बावन लोग हाथ पकड़ लेंगे एक साथ? नहीं पकड़ सकते हैं। तो फिर इन्होंने क्या किया, गुरु हरगोबिंद सिंह ने, इन्होंने एक अपना सूट सिलवाया, इन्होंने एक डिमांड की कि मेरे को एक सूट सिलवाने दिया जाए, और उस सूट में 52 धागे या फिर कहीं मोतियों के धागे इस तरह से लगवाए गए। और फिर जब ये बाहर आए तो 52 लोगों ने उन सारे के सारे धागों को पकड़ के, मोतियों के जो धागे उस सूट में लगवाए थे, झालरें लगवाई थी, सारे के सारे बाहर आए। तो ये एक वही है ना कि जो बंदा मानसिक तौर पे स्ट्रांग होता है, खराब से खराब परिस्थिति में भी वो रास्ते निकाल लेता है अपने लिए। तो बावन के बावन लोगों को बाहर लेके आए हैं, तो कमाल की बात होती थी। चलिए ये तो कहानी की बात है, मैं वही कह रहा हूँ, हिस्ट्री में हम जाएंगे तो यार इतनी ज़्यादा डेप्थ में चले जाते हैं कि हम कहाँ निकल जाते हैं फिर पता नहीं लगता, वापस आना पड़ रहा है। हालांकि उसके आगे बहुत सारी चीज़ें हैं तो बट नहीं जाएंगे वहाँ पे, ठीक है जी। तो इसी चक्कर में जो सिख्स हैं वो दिवाली भी इसी चक्कर में मनाते हैं, ठीक है। तो ये वापस आए थे उस टाइम पे, तो दिवाली मनाई गई थी। दिवाली थी कि होली थी मेरे को याद नहीं आ रहा है, दोनों में से कोई एक त्यौहार था। चलिए कोई बात नहीं, उस चक्कर में अपने को फंसना नहीं है, वो क्वेश्चन नहीं आएगा, क्वेश्चन यहीं से आएगा। तो इसकी तीन वाइफ थी जहांगीर की, एक दो तीन, ठीक है। पंद्रह सौ पिचासी में मानबाई से शादी की, सत्तासी में जगत गोसाई से, सोलह सौ ग्यारह में मेहरुनिसा से। अब मुद्दे की बात क्या है, इसको मैं रब कर देता हूं। अब मुद्दे की बात यह है कि एक कंफ्यूजन पैदा होता है कि भैया ये जो है इसको इन्होंने जोधा का टाइटल दिया। कहने का मतलब है कि जो जहांगीर है उसकी बीवी का नाम भी जोधा और उसकी मम्मी का नाम भी जोधा, लेकिन ये जोधा क्या था, एक टाइटल था, ठीक है, ये नाम नहीं था, ये एक टाइटल था, तो इसीलिए कभी कंफ्यूज नहीं होना। अगर दोनों का नाम जोधा आ जाए तो दोनों का मार्क कर सकते हो आप। ऐसे ही मेहरुनिसा थी जो, इसको क्या बोला जाता था, नूर जहां। अब लोगों को ये नूर जहां तो याद है, लेकिन उस पेपर में एक बार आ गया था, एसएससी के पेपर में आ रखा है ये, ठीक है। नूर जहां का असली नाम क्या था, या फिर ये कहें कि वो उन्होंने पूछ लिया कि जहांगीर की बीवी है उसका नाम बताइए, ऑप्शन दे दिया। अब जहां पे मेहरुनिसा लिखा है, अब आपको पता ही नहीं मेहरुनिसा है तो भैया फिर फंस गए ना। तो यहाँ आपको ये पूछ सकता है कि नूर जहां का असली नाम क्या था, मेहरुनिसा। ऐसी मुमताज महल का पूछ सकता है, तो वो जब मुमताज महल पे पहुंचेंगे फिर करेंगे, हालांकि एक बार पहले भी बता चुका हूँ मैं आपको। ओके, तो ये तीन थी। और जो ये मेहरुनिसा थी ये मिर्ज़ा ग्यास बेग की डॉटर थी, मिर्ज़ा ग्यास बेग की डॉटर थी। और इसी मिर्ज़ा ग्यास बेग को अकबर ने जो टाइटल दिया था एतमाद का, इनकी रिस्पेक्ट के लिए एतमाद का टाइटल दिया था, ठीक है भाई। एक सेकंड, ये अकबर नहीं है यार, एक सेकंड, ये जहांगीर आएगा यहाँ, ठीक है, जहांगीर ने, ठीक है जी, उतार लो इसको कॉपी में। अब आगे देखिए <clears throat> कि कुछ सवाल सीधे सीधे पूछे जाएंगे आपसे कि जो पेंटिंग थी वो अपनी चरम सीमा पे फुल ग्लोरी में किस राजा के या किस मुगल शासक के पीरियड में थी, तो वो सीधा सीधा उत्तर आएगा जहांगीर। कहने का मतलब ये पेंटिंग्स का बहुत शौकीन था, जितने भी पेंटर होते थे भैया बढ़िया पेंटिंग बननी चाहिए, फुल ऑन पैसे देता था। तो तब क्या था, इसका पेंटिंग का खूब बोलबाला हुआ था, तो उस वजह से ये चीज़ बोली जाती है, ठीक है। चेन ऑफ जस्टिस, यानी कि इसने क्या कर रखा था, अपने महल के बाहर एक जगह पे एक चेन लगवा रखी थी, उस पर घंटा बंधवा रखा था, जिसको भी राजा से मिलना है उस चेन को खींच दे तीन बार, तीन बार घंटा टुन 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 बजेगा और राजा फिर उस बंदे से सीधा मिलेगा, कोई बीच में बैरियर नहीं था। कहने का मतलब कि राजा से सीधा मिला जा सकता था। आप, आप सोचेंगे तो ऐसे तो रोज लोग मिलते ही रहते होंगे राजा से, ऐसा नहीं था भाई, राजा से डरते भी तो थे लोग, ऐसा थोड़ी है कि छोटी सी चीज़ के लिए भैया राजा के आगे पेश हो जाएंगे। राजा को देखते हुए डरते थे, तब के लोग बहुत शरीफ होते थे, सीधे साधे होते थे। ऐसा नहीं है कि कोई भी साला घुस गया और राजा से मिल लिया, है ना। तो जो कोई अर्जेंट होता था, जिसको लगता था कि नहीं भैया यहाँ तो जीने मरने का सवाल है, या मेरा बिल्कुल ही ज़िंदगी बर्बाद कर दिया है, तो वही बंदा ऐसे करेगा, और जो सच्चा होगा वही करेगा, झूठा तो कभी खींचेगा ही नहीं यार उस बैल को, ठीक है। तो ये था chain of justice, king of justice इसको कहा जाता है। हालांकि एक धब्बा था जो मैंने आपको बता दिया इसके नाम पे। अब यहाँ पे देखिए गेम क्या है कि ब्रिटिशर्स का एंट्रेंस होता है यहाँ पे। आप देखिए कि 1608 के अंदर क्या होता है, 1605 में अकबर की मृत्यु होती है और 1608 के अंदर कैप्टन हॉकिंस, ये एक अंग्रेज शासक होता है, ये लेके आता है जहांगीर के लिए घड़ियां गुड़ियां लेके आता है, कई सारी नौटंकी लेके आता है कि भैया ये देखो दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच रखी है, ये देखिए हम ये नई टेक्नोलॉजी बना रहे हैं, हम वो बना रहे हैं। इंप्रेस कर देता है ये जहांगीर को कि भैया हमें एक फैक्ट्री बनाने दो, तो हम यहाँ पे कपड़ा भी बनाते हैं, घड़ियाँ भी बनाते हैं, ये बनाते हैं, वो बनाते हैं, पता नहीं क्या क्या इसने दस चीज़ें गिनवा दी है। अब जहाँ देखिए बात ठीक है कि समय के साथ आपको बदलना पड़ेगा, लेकिन किसी की मंशा को भी समझना पड़ेगा, ये भी गड़बड़ थी एक। तो अब ठीक है वो मॉडर्न टेक्नोलॉजी लेके आए और जहांगीर ने वेलकम कर दिया और इनको एक फैक्ट्री लगाने की परमिशन दे दी। ये एक फैक्ट्री की परमिशन के लिए आया था, ठीक है, एक बारी एंट्री होगी। अब उसके बाद जब जहांगीर ने देखा कि चलो भैया ये तो व्यापारी आदमी है, ये बोलता कि अपने को कोई मतलब नहीं है, आप राजा तो आप ही हैं, आप ही माई बाप हैं, बस ये बता दीजिए कि फैक्ट्री हम कहाँ लगा सकते हैं, ठीक है। लेकिन उसके बाद क्या होता है, 1615 में आता है सर थॉमस रो, तो ये भी आता है कि भैया फैक्ट्रियाँ लगानी है हमें। तो इसके बाद क्या होता है, ये जगह जगह फैक्ट्रियाँ लगा देते हैं। अब इसको लग रहा होता है जहांगीर को कि भैया इतने साल हो गए हैं, ये हमारे साथ काम कर रहे हैं पिछले छः सात साल से, तो कोई दिक्कत नहीं है, इन पर विश्वास किया जा सकता है। लेकिन अंग्रेज जो थे वो बड़ा दीमक की तरह काम करते थे, तो बिल्कुल धीरे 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 किसी चीज़ को खाते थे। तो वही चीज़ थी यहाँ भी, तो इन्होंने धीरे धीरे खाना शुरू किया और आप देखिए कि यहाँ से इन दोनों जगहों से ये एस्टेब्लिश हो गए अंग्रेज इंडिया में, ठीक है भाई। उसके बाद फिर ईस्ट इंडिया कंपनी बढ़ती ही गई। अब कोई पूछे तो किस, ये दोनों सवाल आते हैं, ये दोनों क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये सीधे सीधे एसएससी के अंदर आ सकते हैं। आप देख लीजिएगा पेपर में कोई ना कोई क्वेश्चन फंसेगा। इस सेशन के अंदर आप देखिएगा कि बहुत सारे सवाल मैंने डाल दिए हैं। ऑटोबायोग्राफी की बात करें तो तुजुके जहांगीरी, ये पर्शियन लैंग्वेज में लिखी है। ऑटोबायोग्राफी का मतलब होता है कि खुद लिखी है, ठीक है, ये मत बोलना कि किसने लिखी है। और टॉम्ब जो है इसका लाहौर में। अब देखिए एक अकबर की रह गई थी, अकबर की जो बायोग्राफी, अकबरनामा जिसको लोग बोल देते हैं, उसका असली नाम है आईने अकबरी, और ये अकबर ने खुद नहीं लिखी, इसको ऑटोबायोग्राफी नहीं कह सकते हैं एक तरह से, लेकिन इसमें अकबर के रूल के बारे में तीन वॉल्यूम में लिखी गई, सब बता रखा है, ठीक है भाई। और ये बनाई है अबुल फजल ने, अबुल फजल ने, ठीक है, इसने लिखी थी, ये अकबर के कोर्ट में पोएट था ये, ठीक है, पर्शियन लैंग्वेज के अंदर लिखी है। और ये भी जो है ये भी पर्शियन लैंग्वेज के अंदर लिखी गई है, ठीक है भाई। उतार लो इसको कॉपी में। तो यहाँ से अपने जहांगीर का पीरियड खत्म हो जाता है। तो अब देखते हैं हम शाहजहां के बारे में। अब इस आशिक मिजाज व्यक्ति का तो सबको पता ही होगा, ठीक है। तो जहांगीर की मृत्यु 1628 में हो जाती है, ठीक है। काफ़ी इनके एंड में ये थोड़ा बीमार रहने लग गए थे। अच्छा, एक और चीज़ आपके दिमाग में आ सकती है कि अनारकली से कभी शादी हुई कि नहीं हुई। तो देखो, जो मेहरुनिसा मैंने बताया वही अनारकली थी, और अकबर के मरने के बाद ही उससे शादी हुई है। आपको याद होगा कि अकबर के जीते जी कभी उससे शादी नहीं कर पाया था सलीम, ठीक है। तो उसके मरने के बाद इसने फिर अपनी जो हसरत थी, और वो भी बिल्कुल ये मरने की कगार पे ही था, कोई ऐसा नहीं है कि जवान था, बुढ़ापे में जाके बेचारा उससे शादी कर रहा है, ठीक है। तो जब जवानी के दिन थे तब बाप नहीं माना, और अब जाके शादी हुई है तो क्या फ़ायदा।
चलिए कोई बात नहीं। अब शाहजहां जो है इसका बेटा है और जहांगीर का राज बिल्कुल सुख शांति से बीता है, क्योंकि आप देखिए कि अकबर जो है पूरा साम्राज्य हिंदुस्तान का उसको थाली में परोस के दे गया था। और आप देखिए कि <clears throat> Shahjahan जो है इसका भी कार्यकाल आप देखेंगे कि आराम से ही बीतता है। ये लोग कोई खास अब कुछ इनके पास रह नहीं जाता युद्ध करने के लायक, ठीक है। तो अब आपको पता है कि अंग्रेज इस वक्त आ रखे हैं, लेकिन वो धीमे धीमे अपनी पकड़ बना रहे हैं। ऐसा कुछ नहीं हो रहा कि अंग्रेज़ों ने आते ही हल्ला बोल दिया है। अभी शाह औरंगजेब तक तो अंग्रेज शांति से रहेंगे थोड़ा, ठीक है, उसके बाद हल्ला काट देंगे वो। तो आप देखिए कि चाइल्डहुड का नाम था इसका खुर्रम। सीधा सीधा सवाल आएगा कि भैया खुर्रम किसका नाम था बचपन का, यहाँ सीधा पूछ लेंगे कि शाहजहां का बचपन का नाम क्या था। तो ये सब ऐसी चीज़ें हैं जो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, सीधा सीधा सवाल आपके क्वेश्चन पेपर के अंदर दिखाई देगा। वाइफ इसकी आरजुमंद बानो है, इसी को मुमताज महल बोलते हैं, ठीक है। मैं लिख देता हूँ, लोग बोलते हैं इसको मुमताज महल। मैं ताज बनावा किदे लई, मेरी मुमताज बेवफा है। चलिए, और मॉन्यूमेंट्स जो थे इसके टाइम पे ग्लोरी पे थे। अब मॉन्यूमेंट्स बोले तो क्या होता है, मॉन्यूमेंट्स बोले तो क्या होता है, जितने भी आप देखेंगे अभी कि रेड फोर्ट इसने बनवाया, ताजमहल इसने बनवाया, तो जितने भी मॉन्यूमेंट्स हैं अभी हम पढ़ेंगे सारे के सारे, क्योंकि इसका पीरियड जो था मॉन्यूमेंट से भरा पड़ा है। और इसने एक सिटी का भी निर्माण किया था जिसको इसने नाम दिया था शाहजहानाबाद। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है कि शाहजहां ने कौन सी सिटी बनाई थी, हालांकि नाम से ही पता लग जाएगा, बट एग्जाम में कई बार ऐसा लगता है कि अच्छा ये सीधा इसका नाम लिखा हो, क्या पता ये पागल बनाने के लिए लिखा हो, ये हो ही ना, है ना, लेकिन ऐसा नहीं है। और इसने एक ही बैटल लड़ा था पोर्टुगीज़ के अगेंस्ट, बंगाल में हुगली रिवर को कैप्चर किया था वहाँ पे, और इनका जो वर्चस्व था पोर्टुगीज़ का ख़त्म किया था। आपको पता है कि पोर्टुगीज़ भी थे उस टाइम पे, 1400 कुछ के आसपास पोर्टुगीज़ आ रखे थे इंडिया में, ठीक है ना। और फिर बात आई कि औरंगज़ेब जो है इसका बेटा, दो इसके जो मेन वारिस जो था इसका दूसरा बेटा था दारा शिकोह, ठीक है। लेकिन औरंगज़ेब क्या करता है, ये बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी होता है, तो ये उस कहानी को औरंगज़ेब में डिस्कस करेंगे, ठीक है, आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन सिर्फ मुद्दे की बात ये समझ लो कि ये अरेस्ट कर लेता है अपने बाप को और डाल देता है आगरा के फोर्ट के अंदर, ठीक है भाई। तो ये सब फालतू की चीज़ें अब जहांगीर से स्टार्ट हो गई हैं थोड़ी थोड़ी चलनी। जहांगीर भी अपने भाई के पीछे पड़ा, अब यहाँ पे औरंगजेब अपने भाई के पीछे पड़ेगा, ठीक है। और बाप को तो उसने जेल में डाल दिया, इसको कोई खास मतलब नहीं था औरंगजेब को अपने पापा से, तो पप्पा को डाला जेल में कि भैया तुम यहीं सड़ो यहाँ पे। हालांकि शाहजहाँ की विश थी कि मेरे को उस किले में रखा जाए जहाँ से मेरे को, जिसकी खिड़की से मुझे ताजमहल दिखाई देता रहे, ठीक है भाई। और इसके बाद 1666 के अंदर इसकी मृत्यु हो जाती है। ये तो एक इसका वो था मोटा मोटा, ठीक है। इसको कॉपी में उतार लो, उतारना नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लो। और अब फिर इसका देखते हैं कि आगे इसने काम क्या क्या किए। अब देखते हैं हम कि शाहजहाँ ने जो आपके मॉन्यूमेंट्स बनाए हैं वो कौन कौन से बनाए हैं। लेकिन उससे पहले आप देखिए कि जो इसकी बीवी थी अर्जुमंद बानो, ठीक है, ये 1631 में आप देखिए उसमें इसकी मृत्यु हुई है। क्यों मैं 1631 यहाँ पे लिख रहा हूँ, ऐसा भी क्या आफत आ गई कि इसकी मृत्यु के बारे में लिखना ज़रूरी हो गया। तो आप देखिए क्योंकि इसने बनाया है ताजमहल, तो ताजमहल किसकी याद में बनाया है, अर्जुमंद बानो की याद में, ठीक है भाई। तो 1631 में अर्जुमंद बानो अपने चौथे बच्चे को, चार बच्चे थे शाहजहां के, चार बेटे थे, मुराल था उसका नाम, बट याद करने की ज़रूरत नहीं है, तो उसको जन्म देते हुए ये चल बसी, ठीक है भाई। अब इसके बाद शाहजहां ने क्या है कि बहुत सारी ये निर्माण किए, तो इसी की मौत के आप देखिए कि बाद ताजमहल की 1631 में इसने नींव रख दी थी। बहुत इसने आर्किटेक्ट्स फरोले, जगह जगह से इसने दुनिया से लोगों को बुलाया कि भैया ऐसी शानदार बिल्डिंग बनानी है कि जो आज तक किसी ने बनाई ना हो, किसी ने देखी ना हो, ठीक है भाई। तो इसके बारे में अभी डिस्कस करेंगे। तो 1631 को नींव रख दी थी इसकी। अब उससे पहले आप देखिए कि 1635 में इसको बिल्डिंग्स बनाने का बहुत शौक था आर्किटेक्ट का, तो आर्किटेक्ट इसके रेन में सबसे चरम सीमा पे था, या फिर कहिए मॉन्यूमेंट्स और बिल्डिंग्स। 22 मार्च 1635, ये ये सन आपको याद रखनी है सारी की सारी। 1635 के अंदर इसने क्या किया, तख्ते ताउस बनाया, जिसको मयूर सिंहासन के नाम से जाना जाता है, पीकॉक थ्रोन भी बोलते हैं इसको इंग्लिश में। ये क्वेश्चन आ चुका है एसएससी के अंदर कि पीकॉक थ्रोन किसने बनाया, ठीक है, वो शाहजहां ने बनाया। तो इसके बिल्कुल मिड में सिंहासन जैसे बना होता है, तो बिल्कुल मिड पे क्या लगा हुआ था, कोहिनूर का हीरा। और इसको बाद में क्या हुआ था कि नादिर शाह टर्की ले गया था इसको लूट के, और टर्की पे उस टाइम पे राज होता था अंग्रेज़ों का। तो अंग्रेज़ों ने क्या किया कि कहाँ इसको सिंहासन को इतने बड़े को उठा के लेके जाएंगे, तो इसमें से मेन मेन चीज़ निकाल ली उन्होंने, हीरा निकाल लिया कोहिनूर का, जो कि अब लंदन में है, ठीक है भाई। तो उसके भी तीन भाग हैं अगर आपको पता हो, एक वो रानी खुद लगाती है, पता नहीं दो और ऐसे हैं, मतलब कोई म्यूजियम में रखा है कि क्या कर रखा है, जो भी है। तो अब ये हाल कर रखा है, उसके तीन भाग बना रखे हैं इन्होंने। और यही जो तख्ते ताउस है इसको शाहजहां रेड फोर्ट के अंदर यानी लाल किले के अंदर रखा होता था, वहीं पे बैठ के ये शासन करता था। अब इसके अलावा इसने बनाई है एक नगीना मस्जिद 1635 में ही, ये दोनों 1635 में बनाए हैं। इसके बाद ताजमहल मैंने क्या बताया आपको कि जब ये मरी है तो उसके साथ साथ इसने नींव रख दी थी 1631 के अंदर। बहुत प्यार करता था ये मुमताज महल को, यानी अर्जुमंद बानो को, तो उसी की याद में कर दिया ये, और 1631 में। और ये 22 साल लग गए, 22 लगे हैं ना, हाँ 22 साल लग गए इसको, या इसी से याद रहेगा कि 1631 में शुरू हो गए, 1653 में ख़त्म हुआ, ठीक है। एडी का मतलब है आफ्टर डेथ ऑफ क्राइस्ट, तो ये सब कुछ एडी का ही चल रहा है, जितना भी चल रहा है ये मुगल वगैरह का पीरियड है सारा एडी का है, ठीक है। और इसके बाद क्या हुआ कि ताजमहल को बनाने में कहते हैं कि पचास हज़ार तो वर्कर लगे थे, और इसमें जो इंजीनियर लगे थे कुछ भारत के और कुछ टर्की के इंजीनियर लगाए थे इसने, और एक हज़ार हाथी लगे थे, क्योंकि संगमरमर के पत्थर बड़े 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 पत्थर होते थे, उसको उठाना था, तो इसीलिए एक हज़ार हाथी लगाए गए, आप देखिए। और बाईस साल इसको बनाते बनाते लग गए। और इसको जो वैसे तो तीन कारीगर मेन थे, लेकिन जो मेन दो कारीगर हैं जिनके हाथ कटवाए हैं वो है उस्ताद अहमद लाहौरी और उस्ताद ईशा खान।
ये दो थे जिनके हाथ इसने कटवा दिए थे। अब लोगों को ये लगेगा कि ये पचास हज़ार के हाथ तो नहीं कटवा दिए, नहीं भाई, फिर वो तो कत्ले हम टाइप हो जाता, तो इतने लोगों का तो कहाँ हाथ कटवाएगा वो तो। और वैसे भी यार मजदूरों के हाथ कटवा के कोई मतलब नहीं बैठता, मेन जो कारीगर होते हैं उनके हाथ कटवा के तो वो कुछ कर भी सकता था, मजदूरों को क्या पता कि क्या कौन सी ईंट कहाँ लगा रहे हैं भैया। तो लेकिन मेन गेम जो होती है वही जो प्लानिंग करता है, कभी भी किसी को हराना है, किसी भी कंट्री को हराना है, कहीं भी किसी रियासत को हराना है, तो मेन जो उसका थिंकिंग टैंक है, थिंकिंग टैंक पे हमेशा वर्क किया जाता है, उसको हराया जाता है। सोच को हरा दिया तो देश को हरा दिया, बात खत्म, ठीक है। तो ये जो दो हैं इनके हाथ इसने कटवाए थे। और ठीक है, ताजमहल के बारे में दो एक और बताता हूँ कि ये पूछ सकते हैं कि ताजमहल किस नदी के किनारे, तो यमुना नदी के किनारे है। बट अब गेम ये भी आती है कि इसकी जब नींव रखी जा रही थी तो आप सोचेंगे कि भैया नदी के किनारे वाली जगह है, कैसे रख देंगे, वो तो सीलन आ जाएगी तो टूट जाएगा। तो आपको अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो उस टाइम पे फिर इंजीनियर्स ने यही काम किया होगा। साइंस के स्टूडेंट अगर आप, तो आपको पता होगा कि जो जिप्सम होता है C A S O four dot two H two O, इसी को जिप्सम बोलते हैं। और अगर C A S O four dot half H two O हो जाए तो P O P, plaster of Paris होता है, ठीक है। ये भी सवाल आया है एसएससी के अंदर, तो साथ ही साथ मैंने बता दिया। तो जिप्सम में क्या है कि जितना भी पानी आप ऐड करते जाओगे इट हार्डन्स, तो ये हार्ड होता जाता है जितना भी पानी आप ऐड करते जाओ, ठीक है। तो फिर जब तक वो नदी चलती रही तो ये बिल्कुल सॉलिड सख्त रही है इसकी नींव, ठीक है भाई। और इसके बाद फिर क्या है, रेड फोर्ट इसने बनाया, लाल किला। मैंने जैसे बताया कि मयूर सिंहासन सिंहासन को इसने लाल किले में विराजमान किया। ये देखो पैंतीस में इसको सिंहासन को बनाया, फिर अठतीस में लाल किला बनाया और वहां पे इसने सिंहासन रख दिया अपना। और उसके बाद जामा मस्जिद जो इसने बनाई है, ये तो पूजा पाठ के लिए होगी एक तरह से, सोलह सौ चवालीस एडी में, ये तो आप दिल्ली में देख भी पाएंगे। और <clears throat> इसके बाद मोती मस्जिद जो बनाई है सोलह सौ अड़तालीस एडी में बनाई है, सिक्सटीन फोर्टी एट के अंदर। अब एक और चीज़ है यहाँ पे समझने वाली कि मोती मस्जिद भी दो तरह की है। ये जो मेन वाली है मोती मस्जिद जो शाहजहाँ ने बनाई है, ये तो है आगरा फोर्ट के अंदर, ठीक है, जहाँ पे पहले अकबर रहा करता था, अगर मैंने आपको याद हो बताया था, आगरा फोर्ट था एक, बाद में उसने फतेहपुर सीकरी में आ गया था वो। तो वहीं आगरा फोर्ट के अंदर इसने मोती मस्जिद बनाई, ये बड़ी भी है। लेकिन एक औरंगजेब ने भी बनाई है भाई साहब ने, इसने भी मोती मस्जिद के नाम से बनाया, बट इसने लाल किले के अंदर बनाई है, रेड फोर्ट के अंदर बनाई है, ठीक है। तो ये जो है इसके वाली, ये स्मॉल है, छोटे दिल का था ये थोड़ा सा <laughs> तो इसके वाली स्मॉल है और इसको हम कहेंगे दिल्ली के अंदर है। लेकिन अगर मेन कभी भी सवाल आपसे पूछा जाए कि मोती मस्जिद कहाँ है, तो आपको इसका कोई चक्कर नहीं है, ये नहीं देखनी है आपको, जो आपको मेन देखनी है वो शाहजहां वाली ही देखनी है, ठीक है भाई साहब।
तो यही बनते हैं मेरे ख्याल से, और तो कुछ है नहीं शाहजहाँ के अंदर। अब इसके बाद देखते हैं कि कैसे शाहजहाँ को इसने बंदी बनाया औरंगज़ेब ने, ठीक है। तो ये सारे का सारा जितनी भी चीज़ें थी ये शाहजहाँ के रिगार्डिंग थी, तो इसको आप एक बारी कॉपी में उतार लो फटाफट से। अच्छा, औरंगज़ेब पे जाने से पहले एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, अब इंटर रिलेटेड ही रहेगा सब कुछ, ठीक है। ये ताजमहल की एक चीज़ अपनी रह गई है कि ताजमहल पे क्या था, जैसे मान लीजिए कि ये पत्ते लगे हुए हैं, ठीक है, ऐसी नक्काशी हो रखी है, और ये मान लो कि यहाँ पे कोई फूल लगा हुआ है, ठीक है। तो क्या हो रखा है, पहले की बात बता रहा हूँ, अभी नहीं, अभी तो सिर्फ आपको ये निशान दिखाई देंगे। तो ये जो होता था ये सोने के रहते थे, जो ये तना होता था, और ये जो पत्ते होते थे, ये पत्तों के अंदर हरे रंग के रूबी लगाए जाते थे, या कहीं कि I think पन्ना लगाया जाता था, और यहाँ पे डायमंड लगाए जाते थे। जो फूल थे ना ये डायमंड के बने हुए थे। आप सोचेंगे अब कहाँ गए, तो ये अंग्रेज लूट के ले गए सारे का सारा, ठीक है भाई। तो ये खासियत थी ताजमहल की कि देखते ही गजब का था वो तो, बट खैर अभी तो ये नहीं रहा है। तो और दूसरी बात, एक और कमाल का सवाल ये बनता है, ये क्वेश्चन आपको डायरेक्ट एग्जाम में देखने को मिल सकता है कि कौन सा ऐसा मुगल रूलर है जो एक मोनूमेंट बनाते हुए या एक बिल्डिंग बनाते हुए दिवालिया हो गया था। क्योंकि आप देखिए कि शाहजहां ने बेशुमार दौलत लगा दी थी, लगभग इसके खजाने खाली हो गए थे ताजमहल बनाने के चक्कर में। तो आप देख पाएंगे कि कितना पैसा इसने लगा दिया था, ठीक है भाई। तो इसके अंदर फिर इसकी भी ताजमहल के अंदर मुमताज महल की भी कब्र वही है और शाहजहां की भी वही है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कि औरंगजेब की एंट्री होती है सोलह सौ अट्ठावन तक शाहजहां रहता है। आपको याद रखने ये टेन्योर, ये जो टेन्योर है ना, ये आपकी बहुत हेल्प करेंगे कि इस टाइम पे कौन था, उस टाइम पे कौन था, इसमें बहुत हेल्प मिलेगी, कंटेम्प्रेरी का पता होता है आपको, ठीक है। अब जैसे सोलह सौ अट्ठाईस से सोलह सौ अट्ठावन यानी कि तीस साल तक मौज लूट के गया शाहजहां। इसने कुछ नहीं किया, खजाने खाली किए हैं, कुछ ऐसा नहीं किया इसने, सुधार सुदूर तो कुछ नहीं किया, बस एकदम ब्यूटी कॉन्शियस कुछ ना कुछ बढ़िया सी चीज़ें बना रहा था। मतलब जो पैसे इसके पूर्वज इकट्ठा करके गए थे उनको बेशुमार लुटा रहा था और कुछ ना कुछ बनवा रहा था, बस ये समझ लीजिए। मोनूमेंट्स का शौक था तो भैया जिसको जो शौक है वो अपना पूरा करेगा, बादशाह है तो शौक तो पूरा करेगा ही ना। किसी को किसी का शौक है, किसी को किसी चीज़ का शौक है, तुम बादशाह बनोगे तुम्हें भी किसी चीज़ का शौक हो जाए तुम भी पूरा करोगे, तो बात वही थी यहाँ पे। ओके, अब देखो कि सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात तक आप देखिए लगभग ये भी कितना हो गया, ये फोर्टी नाइन ही हो गया, ठीक है, फोर्टी नाइन साल ही ये रहा। और इसने आके सारी ऐसी की तैसी कर दी जो अकबर खड़ा करके गया था ना, कि एकदम आप कह सकते हैं कि इंडियन कल्चर को जो सेट करके गया था वो, कि नहीं भैया हम भी आपके बीच के हैं, हम आपके यहाँ पे रह के रूल करना चाहते हैं, ऐसा हमें पराया मत समझो, एकदम जो फीलिंग अच्छे वाली दे के गया था ना, इसने आते ही सारा सत्यानाश बजा दिया। ठीक है भाई, अभी आपको समझ आएगा क्यों। सबसे पहले तो भाई साहब आप देखिए कि ये खुद को क्या बताते थे, बोलते थे कि मेरे को तुम लोग जिंदा पीर बोला करो या फिर शाही दरवेश बोला करो। बताओ, अब ये क्या होता है एक्चुअली में, ये बिल्कुल कट्टरवादी थे, कट्टर इस्लामिक थे, ठीक है। तो आपको पता है कि कितने सारे मंदिर मस-, म-, मंदिर तुड़वाए थे, ठीक है। मस्जिद तो नहीं तुड़वाए हैं, मस्जिद तो बनवाए हैं, जहाँ पे भी था सिर्फ मस्जिद बनवाते थे और मंदिर वगैरह तुड़वाते थे। मतलब एक थोड़ी सी कट्टरवादी सोच थी इनकी। जबकि हम अकबर को देखते हैं तो अकबर ने ऐसा कभी नहीं किया। अकबर ने सभी धर्मों को एक समान समझ के उनको आगे लेके गया वो, लेकिन इसने क्या किया, इसने सब सत्यानाश बजा दिया। जो अकबर खड़ा करके गया उसकी बैंड बजा के रख दी इसने। और आपको मैं ये भी बता दूं कि अंग्रेज भी चल रहे हैं पैरेलली, ध्यान रखना इस बात का, भूल मत जाना तुम लोग। अंग्रेज कब के आ चुके हैं, जहांगीर के टाइम के आ चुके हैं, और अब ये शाहजहां का काल खत्म हो गया और अब हम कहाँ पे हैं, औरंगजेब के काल में हैं। और अंग्रेज बस इसके मरने का ही इंतजार है अंग्रेजों को, ये समझ लीजिए। इस वक्त अगर ये इतना क्रूर शासक ना होता ना तो अब तक अंग्रेज कब्जा कर चुके होते। एक ये भी फैक्ट है, ये भी सच बात है, ठीक है भाई। तो बस अगर शाहजहां होता ना यहाँ पे, मैं बता रहा हूँ कि कब्जा हो गया था, बस यही समझो। बट ये बंदे ने सबकी बैंड बजा के रखी हुई थी और अंग्रेज तब तक धीरे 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 अपना साम्राज्य को फैला रहे थे। तो अब आप देखिए कि याद रखना कि पैरेलल में सब चल रहा है, अंग्रेज अपनी नींव मजबूत कर रहे हैं पैरेलल में, और ये भाई साहब इन्होंने भी कोई खास ध्यान नहीं दिया। वैसे मैं बताऊं तो ध्यान इन्होंने भी कुछ नहीं दिया, ये भी मजे लूट रहे थे और कुछ नहीं था, बस नौटंकी करने में सब लगे हुए थे। देश को बचाने की किसी को पड़ी नहीं थी उस वक्त। अगर थोड़ा सा देश के बारे में सोचा होता तो बहुत कुछ कर लेते, लेकिन वही है ना, समय रहते किसी ने सोचा ही नहीं। इनके हिसाब से तो भैया हमारे पूर्वज के टाइम से अंग्रेज चलते आ रहे हैं तो चलो करने तो इनको काम, कुछ दिमाग लगाना ही नहीं है, मतलब अपना बिल्कुल ही नहीं लगाया। चलिए कोई बात नहीं। और फिर बोलते हैं कि जिंदा पीर, जिंदा पीर कैसे हुए भैया, गुलामी की जंजीरों में धकेल गए, तो क्या करें, क्या बोलें अब। अब आप देखिए कि 1659 के अंदर बैटल ऑफ धर्मत हुआ, या फिर कहें कि देवराय डिफीटेड दारा शिकोह। लेकिन इससे पहले वाली बात समझिए, 1658 को, ये ऊपर लिखना चाहिए था, कोई बात नहीं आप लिख लीजिएगा। 1658 में शाहजहां को इसने क्या किया, कैप्चर कर लिया। शाह, एक दिन क्या हुआ था कि दारा शिकोह I think कहीं बाहर गए हुए थे या शिकार पे गए हुए थे, कुछ ऐसा था, और पीछे से ये एम्बिशियस बहुत था, इसने मौका देखा और शाहजहां को पकड़ लिया और जेल में डलवा दिया। और शाहजहां की आखिरी विश यही थी कि मेरे को उस जेल में डाला जाए जहाँ से मेरे को सामने से ताजमहल दिखाई दे, तो वहीं डलवा दिया इसने भाई ने। इसको कोई मतलब नहीं था, ये ना ही मिलने जाता था उससे, ठीक है, क्योंकि ये खफा था उससे, शाहजहां से। और आप देखिए कि फिर यहाँ पे क्या हुआ, इसने शाहजहां को पकड़ने के बाद कोरोनेशन सेरेमनी कर ली पीछे से अपनी, ठीक है, 1658 में। फिर दारा वापस आता है तो ये दारा को मारने के लिए दौड़ता है। दारा को जब पता लगता है कि ये भैया ये कर रहा है दारा शिकोह को, तो ये मारने के लिए दौड़ता है, लेकिन वो जैसे तैसे अपनी जान बचा के भागता है, क्योंकि अकेला है भैया, कहाँ है, ना सेना है ना कुछ है, तो फिर निकल लेता है दारा शिकोह वहाँ से भाग लेता है और वो छुप जाता है कहीं जाके, और वो कुछ आगे प्लानिंग करेगा। इससे पहले ये बंदा इतना एम्बिशियस है, इसे पता है कि भैया दारा शिकोह एक ज़बरदस्त पर्सन है, वो कहीं ना कहीं से किसी ना किसी से तरीके से जुगाड़ करके वापस से तुझे हराने आएगा। तो इसने पहले ही इंतजाम कर दिया। इसने क्या किया, इसने उसके पीछे सैनिक लगा रखे थे कि भैया ढूंढो कहाँ पे है वो, जहां दिखे ठोक डालो। तो वही काम था इसका। तो 1659 में बैटल ऑफ धर्मत या बैटल ऑफ देवरा देवराय होता है, जिसमें ये दारा शिकोह को हरा देता है और फिर दोबारा से अपनी सेरेमनी कराता है, कोरोनेशन सेरेमनी। भैया देखो इतने ज़्यादा वो थे ये डरपोक कि ये भी कॉन्फिडेंस नहीं था कि भैया एक बारी करा रखे ठीक है मैं ही राजा हूँ, नहीं अभी वो गया तो अब दोबारा से कराऊंगा मैं भाई, दोबारा से देख लो मैं हूँ, मैं ही यहाँ का डॉन हूँ, गुड्डू भैया मैं ही हूँ अब, ठीक है। <laughs> तो ये दोबारा कराई भैया ने, ठीक है। तो ये सीधा सवाल आएगा, ये क्यों बता रहा हूँ आपको, डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि कौन सा ऐसा मुगल शासक था जिसने दो दो बार अपनी कोरोनेशन सेरेमनी कराई, राज्याभिषेक दो बार कराया। तो ये भाई साहब हैं औरंगजेब, और इनको ये भी बोला जाता है आलमगीर, जिंदा पीर, शाही दरवेश, आलमगीर, ये सब इसी के नाम है, ठीक है जी। और फिर देखिए कि यहाँ से 59 के 10 साल बाद 1669 में इसने झरोखा दर्शन को अबोलिश कर दिया। झरोखा दर्शन क्या होता था कि नीचे दरबार लगा हुआ है और जो छत होती थी, छत पे ऐसे चारों तरफ ना छोटे छोटे झरोखे बना दिए जाते थे पर्दे के साथ, और वहाँ पे मतलब छोटे छोटे आले टाइप बना दिए जाते थे, जिसमें से जो औरतें होती थी इनकी, वो ऊपर खड़े होकर सारी कोर्ट की जो प्रोसीडिंग्स चल रही होती थी उसे देख सकती थी। और ये अकबर ने स्टार्ट किया था। और अगर कोई अपना उन्हें लगता था कि कोई ऐसी ओपिनियन देनी है तो वो दे भी सकती थी, ओपिनियन दे सकती थी, डिसीजन नहीं ले सकती थी, ठीक है। But most of the case में ओपिनियन वगैरह कहीं नहीं होती थी, यूजुअली बस औरतें ऊपर खड़ी होकर देख सकती थी, तो देखती थी कि नीचे चल क्या रहा है, ठीक है। लेकिन इसने बंद कर दिया, कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें देखने की, इसने फेमिनिज्म को ख़त्म कर दिया, बिल्कुल सिरे से नकार दिया। फिर 1669 में ही इसे सठिया गया थोड़ा सा, और भाई ने क्या किया, सारे म्यूजिशियन थे अपने जो कोर्ट के, निकलो यहाँ से। कहीं आप एक तरफ देखते हैं कि अकबर ने नवरत्न क्रिएट किए, जिसमें तानसेन एक था म्यूजिशियन, बहुत सारे पोएट थे, इवन कि कुक भी था। तो उनको वो कितना सम्मान देता था, क्योंकि उसको था पता था कि टैलेंट की कदर करनी चाहिए भैया। जो बंदा अपने मतलब कि फन में, अपने काम में माहिर है, तो उसको अगर आप अपने साथ रखोगे तो वो आपकी बहुत हेल्प करेगा, आगे तक करेगा, ठीक है, क्योंकि उसके विचार जो होंगे, उसकी सोच होगी आपके लेवल की होगी। लेकिन ये भाई साहब कहता कि जो गाना बजाना करते हैं, ठीक है, और जो ये झरोखा दर्शन करते हैं, ये सब आपको इस्लाम धर्म से दूर लेके जाता है, तो आपको ये सब काम नहीं करने हैं, आपको सिर्फ और सिर्फ नमाज अदा करनी है। और खुद भाई वीणा बजाता रहे, चाहे खुद ये म्यूजिक बजाता था, लेकिन बाकियों को मना करता था, ठीक है। ओ भाई, चलो 1670 में फिर इसने तुलादान सिस्टम भी अबोलिश कर दिया, पैसे की कमी होगी होगी इसीलिए तो कर दिया है ना, मतलब बांटने का मूड इसका बिल्कुल नहीं था कभी, सीधी सी बात यह है। और इसने जजिया वगैरह सब स्टार्ट कर दिया, तुलादान सिस्टम को भी अबोलिश कर दिया, ठीक है। इसको एक बारी कॉपी में उतारो आप। तो आगे देखिए कि अब आप देख पा रहे हैं इसके अंदर कि 1669 के अंदर इस पगले ने बहुत कुछ किया, ठीक है, सब कुछ ही अबोलिश करता जा रहा था। और एक और चीज़ मैं बता दूं कि 1669 से एक साल पहले यानी 1668 में इसकी वाइफ की डेथ हो गई थी। वाइफ कौन थी? दिलरास बानो, ईरानियन महिला थी, ईरानियन राजकुमारी, ठीक है। उसकी डेथ के बाद ही इसने झरोखा दर्शन भी उड़ा दिया, तुलादान सिस्टम भी उड़ा दिया, और एक और था म्यूजिशियंस को भी भगा दिया अपनी कोर्ट से। ऐसा लग रहा था खफा हो गया था ये भैया उसके बाद, उससे पहले तो थोड़ा ठीक था, तो उसके बाद पता नहीं क्या हो गया इसको, तो इसने ये सब नाजायज़ घोषित कर दिया, ओके। और उसके बाद फिर नौरोज़ फेस्टिवल होता था, इसने वो भी हटवा दिया। नौरोज़ फेस्टिवल मैंने आपको पढ़ाया कि किसने स्टार्ट किया था, गयासुद्दीन बलबन ने स्टार्ट किया था, याद है आपको? दिल्ली सल्तनत, उसके अंदर सारा कोरिलेशन आ रहा है, आप देखिए। ऐसे ही आप देखिए कि इसने 1669 में री इम्पोज कर दिया जजिया टैक्स को। उस टाइम पे ये भी दिक्कत आ रही थी कि भैया इनके खजाने खाली हो रखे थे, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ताजमहल को बनाते बनाते शाहजहाँ तो भैया दे दनादन दे दनादन मकबरे बना रहा था, पता नहीं क्या क्या बना रहा था वो। तो जो मोनूमेंट्स बनाने में लगा हुआ था उसने खूब पैसा उड़ाया है, खूब ऐश मारी है उसने, सबसे ज़्यादा ऐश शाहजहाँ नहीं मारी है, खूब रंगीला व्यक्ति था। तो अब दिक्कत वही आ रही थी यहाँ पे कि इनके पास पैसा भी नहीं था और इन्होंने ये सब चीज़ें इनको फिर इम्पोज करनी ही पड़ी at the end of the day, ठीक है। ये चाहे चाहे ना चाहे पैसा तो होना चाहिए, जब तक पैसा नहीं होगा तब तक दिक्कत आ जाएगी। और आप आगे चल के देखेंगे कि जब अंग्रेज़ आ जाते हैं तो इनके पास बिल्कुल ही पैसा नहीं रहता। अपने जो ये देखिए कितने सालों से चलती आ रही है मुग़ल सल्तनत, लेकिन अंग्रेज़ों के टाइम में जो अपने इंडिया के लोग हैं वो अंग्रेज़ों की आर्मी में घुस रहे हैं क्योंकि वहाँ से पैसे मिल रहे हैं उनको, और ये मुग़लों की आर्मी में नहीं आ रहे हैं। बहादुर शाह ज़फ़र कहते कहते मर गया कि भैया मेरी आर्मी में आ जाओ, चाहे कम पैसे मिलेंगे, कम से कम हम घर वाले लोग हैं, बाहर वाले लोग रूल नहीं करेंगे। लेकिन फिर भी अपने भारतीयों को देखना आप कि खुद ही हम गुलामी के अंदर घुसे हैं, बाकी उसको तो क्या कसूर देंगे, खुद ही हम लोग जा जा के अंग्रेज़ों की आर्मी में घुसते थे भैया, ठीक है, उनके जूते पॉलिश करते थे क्योंकि पैसे मिलते थे वहाँ पर ज़्यादा। तो यही लफड़ा रहा है सारे का सारा, ठीक है। छोटे छोटे अपने बेनिफिट्स को देखने के लिए हमने उन बड़ी चीज़ों को इग्नोर कर दिया हमेशा लाइफ में, यही होता है। और एक और चीज़ है कि अगर कभी पूछ ले कि जजिया को फर्स्ट टाइम किसने इंट्रोड्यूस किया, तो देखिए वैसे तो मोहम्मद बिन कासिम ने किया था, मोहम्मद बिन कासिम आया था तो इसने सबसे पहले किया था, ठीक है। हम जब हिंदुस्तान की हिस्ट्री स्टार्ट करते हैं तो मोहम्मद बिन कासिम से स्टार्ट करते हैं, लेकिन उस हिस्ट्री में अब जाएंगे तो बहुत समय लग जाएगा फिर, क्योंकि अब क्वेश्चन जहाँ से आना हम वही वही चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं, ठीक है। जब कभी भी मेरे पास समय होगा 20-25 घंटे आराम से पढ़ाऊंगा आपको मैं, एक बार में भी इसका 25 घंटे पढ़ लेना चाहिए, सब एकदम टिप्स पे है भैया हिस्ट्री वाली चीज़ें तो अपने को, ठीक है। बहुत इंटरेस्ट है मुझे हिस्ट्री में, मज़ा आता है बस पढ़ के, ये समझ लीजिए, ओके।
और आप देखिए कि जजिया मोहम्मद बिन कासिम ने इंट्रोड्यूस किया, लेकिन उस कई बार ऑप्शन में नहीं देगा ये आपको, तो उस केस में आपको कासिम ना लिख के फिरोज शाह तुगलक लिख देना। अब आप सोचेंगे कि ऐसा क्यों है, ऐसा इसलिए है क्योंकि फिरोज शाह तुगलक ने ब्राह्मण्स पे और महिलाओं पे भी लगा दिया था ये जजिया, ठीक है भाई। और किसी ने भी ब्राह्मण और महिलाओं पे नहीं लगाया था, लेकिन इसने ब्राह्मण और महिलाओं पे भी लगा दिया। इसीलिए यह बोला जाता है कि सबसे पहले जो जजिया लगाया वो फिर यही बोला जाएगा कि फिरोज शाह तुगलक ने लगाया, और यही आपको ऑप्शन में दिखाई देगा। अब देखिए ये सब चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ ये पीडीएफ में नहीं मिलेंगी, पीडीएफ में सीधा सीधा नोट्स मिल जाएंगे आपको, और उससे क्या होगा कि आप उतना अच्छे से नहीं पढ़ पाएंगे। तभी मैं कह रहा था कि ये वीडियो को देख लेना, बहुत काम की वीडियो और बहुत फास्ट फॉरवर्ड चला रखी है, इसको आप टू एक्स स्पीड पे करके देख लो चाहे। हालांकि मैंने अपनी तरफ से बहुत मैं फास्ट फास्ट बोल रहा हूँ ताकि एक ही सांस के अंदर मैं दस दस बातें आपको समझा जाऊँ, ठीक है। नहीं तो हिस्ट्री बहुत लंबी चौड़ी है, इसको समझाना अपने आप में एक चैलेंज होता है, और वो भी इतने सीक्वेंस में। इस बार बिल्डिंग्स देखिए, इसने कोई खास बिल्डिंग्स पे ध्यान नहीं दिया, इसको पता था पैसा खराब करने वाली बात है, बाप इतनी सारी बिल्डिंग बना गया, अब मैं क्या बिल्डिंग ही बनाता रहूँगा क्या। तो इसने मोती मस्जिद रेड फोर्ट वाली जो बनाई है, ठीक है, मैंने क्या बताया आपको, छोटी सी बनाई है इसने रेड फोर्ट के अंदर ही। और दूसरा बीबी का मकबरा बनाया है 1668 में, जिसको ब्लैक ताजमहल भी कहा जाता है। ताजमहल के बिल्कुल पास में ही है, अगर आप गए होगे वहाँ पे आगरा में तो आपने देखा होगा ब्लैक ताजमहल भी है, तो वही है बीबी का मकबरा। तब देखिए कि आप देखेंगे कि तो कुछ बुक्स में या गूगल में लिखा होगा आलम शाह ने बनाया है, और जबकि उस टाइम पे रूल किसका था, औरंगजेब का था, क्योंकि आप देखिए ना 1707 में गया है औरंगजेब, 1668 में ये बन गया है। तो भाई सिंपल सी बात है, अब ये ज़रूर हो सकता है कि उसने अपने बेटे को बोल दिया हो कि भैया तुम बनवा दो, लेकिन उसकी मर्जी के बिना नहीं बन सकता उस टाइम पे, ठीक है। कितने क्रूर होते थे ये बादशाह, आपको पहले ही मैं बता चुका हूँ। अपने बाप को, बेटे को, भाई को, किसी को छोड़ते ही नहीं थे भैया, किसी को भी उठा के मार देते थे, किसी को भी जेल में डाल देते थे। तो फिर इसकी क्या औकात थी आलम शाह की कि ये बिना इससे पूछे बना दे, ठीक है। तो अगर बनाया भी है, अगर कहीं लिखा भी आएगा ऑप्शन में, तो दोनों में से कोई एक ही आएगा। तो मेरा मानना ये है कि अगर आलम शाह ने बनाया भी है तो भी उसने औरंगजेब से परमिशन ली ही होगी, बिना परमिशन के नहीं बना सकता। अब 1707 में औरंगजेब की डेथ हो जाती है और फिर इसको दफनाया कहाँ जाता है, इसका टॉम्ब है औरंगाबाद में। और एक सवाल ये भी बन के आएगा कि औरंगाबाद का अब नाम क्या रख दिया गया, तो न्यू नेम इसका I think Thackeray सरकार जो है, उद्धव ठाकरे वगैरह जितने भी हैं जो भी हैं ये, इन्होंने संभाजी नगर इसका नया नाम रख दिया है, ठीक है भाई। तो ये सवाल निकल के आते हैं सारे के सारे औरंगजेब से, और 1707 के बाद बिल्कुल डाउनफॉल स्टार्ट हो जाएगा मुगल एम्पायर का, और अब ब्रिटिशर्स आके इसको कब्जे में लेने की कोशिश करेंगे हिंदुस्तान को, ठीक है। ये उतार लो फटाफट से कॉपी में। तो चलिए गाइस अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए मैंने आपको जैसे कि बताया कि औरंगजेब के बाद लगभग मुगल काल था, जो मुगल एम्पायर था वो बिल्कुल वीकन होना शुरू हो गया था। और ऐसा नहीं है कि एकदम से वीकन हो गया, मतलब सिमटना शुरू हो गया था। जैसे कि अगर हम बोलें कि ऐसे फैला हुआ था बहुत ज़्यादा, तो आप ये देखिए कि कन्फाइंड हो हो के छोटा होना शुरू हो गया था। ये अवध है ना, जो अवध, अवध भी कह सकते हो, अब मुगल यहाँ बैठना शुरू करने लग गए थे, मतलब ये बिल्कुल सिंक्रोनाइज होता जा रहा था। और इसको मैंने क्या बोला था आपको कि मुगल्स के पैरेलल में बहुत कुछ चल रहा था। मैंने आपको बताया था सिख एम्पायर भी उनके पैरेलल में चल रहा था और मराठा एम्पायर भी, मराठा भी उठ रहे थे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मुगल ही उठ रहे थे, ठीक है। और उधर राजपूतों का तो वैसे तो उन्होंने बिल्कुल वो कर ही दिया था, बंटवारा कर ही दिया था, जब तक महाराणा प्रताप थे तब तक उन्होंने संभाला हुआ था। लेकिन जो मेन मुद्दा था इस वक्त कि जो सबसे बड़ी पावर आ रही थी वो सिर्फ मराठा आ रहे थे, ठीक है। इस वक्त बहुत बड़ा एरिया जो था वो मराठा कवर कर रहे थे और जहाँ पे पेशवा की गद्दी होती थी, ठीक है। और आपको मैं बताऊं तो <clears throat> जैसे नीचे वाला इलाका मैसूर का था वो टीपू सुल्तान के अंडर था, वहाँ पे टीपू सुल्तान के जो फादर थे वो हैदर अली थे। तो मतलब ये यहाँ पे वाडिया डायनेस्टी थी, ठीक है, उसके कमांडर थे। तो इस तरह से ये सारे का सारा खेल चल रहा था। लेकिन अब देखिए कि यहाँ पे होता क्या है कि आपको मैंने पहले भी बताया कि ब्रिटिशर्स तो जो थे वो 1600 में एंटर कर चुके थे। जब वो 1600 में आए थे तो किस शिप पे आए थे? वो रेड ड्रैगन नाम के शिप पे आए थे, ठीक है भाई, रेड ड्रैगन नाम के शिप पे। लेकिन आ, मैं आपको बता चुका हूँ कि जहांगीर से जब वो मिलने आए थे तो वो अपने आप को व्यापारी बताते थे। और कब मिलने आए थे? वो जहांगीर से 1608 में आया था कैप्टन हॉकिंस और 1615 में आया था सर थॉमस रो, ठीक है भाई। और उसके बाद धड़ाधड़ ये फैक्ट्रियाँ लगाते रहे और शाहजहाँ वगैरह ने तो ध्यान ही नहीं दिया था, मैं वही आपको बता रहा हूँ, सब कुछ पैरेलल चल रहा था। और अब हम देखेंगे धीरे धीरे कि अब जब इन्होंने देखा कि मुगल साम्राज्य बिल्कुल वीकन होता जा रहा है। अब देखिए कि मुगल साम्राज्य में बीच में कई बादशाह आए, उनका कोई नाम का आलम शाह वगैरह उनका कोई मतलब नहीं है, ठीक है, वो उन्होंने कुछ खास नहीं किया, ऐश आराम किया उन्होंने। तो अब उसके बाद जो कुछ दो तीन राजा है मैं उनके बारे में आपको बताऊंगा, आपको मज़ा बहुत आएगा सुन के इनके बारे में। आप देखिए कि उसके बाद आया मूर्ख लंपट राजा जिसका नाम था जहादर शाह। तो अब अगर क्वेश्चन आ जाए कभी एसएससी के अंदर कि मूर्ख लंपट राजा किसको कहते हैं, तो जहादर शाह नाम याद रखना, ठीक है। अब ब्रिटिशर्स क्या हुआ कि ब्रिटिशर्स को देखिए, <clears throat> इसके बारे में जानने से पहले आपको ये मैप देखना पड़ेगा। देखो यहाँ पे क्या था कि चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को दी गामा जो था फर्स्ट टाइम इंडिया में आ चुका था, ठीक है भाई, उसने इंडिया के अंदर कदम रख दिए थे। लेकिन 1502 में बहुत सारे पोर्टुगीज आ गए थे और वो एस्टेब्लिश हो गए थे। अब ये पोर्टुगीज कहाँ एस्टेब्लिश हुए थे? यहाँ पे हुए थे। ये देखिए आप, ये गोवा और बॉम्बे प्रेसिडेंसी जो है, यहाँ पे पोर्टुगीज ने आकर अपना जो व्यापार है, अपनी जो फैक्ट्रीज है वो लगानी शुरू करी, अपना जो वर्चस्व है वो बढ़ाना शुरू किया, ठीक है भाई। अब आप देखिए कि <clears throat> ये लोग कब से आ रखे हैं? चौदह सौ अट्ठानवे मतलब पंद्रह सौ दो से, ठीक है भाई। यानी कहने का मतलब है कि ये अंग्रेज जो है वो 1608 में पहली बना रहे हैं, फिर 1615 में, तो और जबकि ये जो है ये 1502 के अंदर ही स्टार्ट ये सब काम यहाँ पे कर चुके हैं। अब अंग्रेज चाहते थे शुरू में, उन्होंने शुरू में क्या किया था कि यहाँ गुजरात के अंदर अपनी पहली सूरत के अंदर मिल लगाई थी अंग्रेजों ने, ठीक है भाई।
लेकिन उसके बाद उन्होंने अपना प्लान सारे का सारा चेंज कर दिया। क्यों कर दिया? क्योंकि यहाँ पे देखिए कि ऑलरेडी यहाँ पे इनका कब्जा था पोर्टुगीज का, और अंग्रेज जस्ट अभी एंटर किए थे, तो ऐसा नहीं हो सकता था कि जो ऑलरेडी भैया बंदा बैठा हुआ है इतने सालों से उसको हिला दें। सौ साल से जो लोग बैठे हैं यहाँ पे, पंद्रह सौ दो से है ना, सौ साल से बैठे हुए हैं, तो आते ही उनको उखाड़ कैसे देंगे? उन्होंने अपनी जड़ें मजबूत कर रखे हैं, तो यहाँ पे तो हाहाकार मच जाता। तो इन्होंने अंग्रेजों ने क्या सोचा कि गुजरात से फिर ये आगे नहीं बढ़े। क्यों क्यों नहीं बढ़े उसका भी कारण था, क्योंकि गुजरात से आगे बढ़ने का मतलब है मराठाओं के साथ पंगा लेना, ठीक है भाई, क्योंकि यहाँ पे तो सिंक्रोनाइज हो जा रहा है, ये जो मुगल एम्पायर है ये तो सिंक्रोनाइज हो जा रहा है। तो अब यहाँ गुजरात में आ भी गए तो फिर आगे मराठा एम्पायर है, तो बढ़ेंगे कहाँ पे आगे? फिर मराठाओं से परमिशन लेनी पड़ेगी और मराठा घुसने देंगे नहीं इनको। और इनकी इंटेंशंस अलग थी, क्योंकि इन्होंने <clears throat> इनकी इंटेंशंस क्या थी? इनकी इंटेंशन थी कि भैया हड़पनी थी, कि हमें वैसे ही हड़पना है, ठीक है, सारे के सारे देश को। इनका मेन मकसद व्यापार होता तो फिर ये कहीं से भी एंटर कर लेते, असली मकसद कुछ और था, ठीक है। तो इसीलिए इन्होंने देखा कि अब मराठा साम्राज्य बढ़ता जा रहा है, मुगलों को भी पीछे धकेलता जा रहा है, क्योंकि मराठा अपनी पावर को बढ़ाते बढ़ाते बिल्कुल पीछे धकेल रहे थे। और मराठाओं की ये सीधी सी टेंडेंसी थी कि भैया हर बंदे को ही अपने साथ मिलाते थे, और अगर कोई गरीब साम्राज्य होता था जिसे मदद की जरूरत होती उसे आर्थिक मदद भी दे देते थे ये, ठीक है। ये अपनी इन सब चीज़ों के लिए बहुत मशहूर थे। तो ऑब्वियस सी बात है कि हर कोई इन्हीं के साथ मिलना चाहेगा। ये अब यहाँ पे बन रही थी वो सेंट्रल पावर, ठीक है। पेशवा की गद्दी यहाँ हुआ करती थी, यहीं कहीं पुणे के आसपास हुआ करती थी, वहाँ पे पेशवा बैठा करता था और वही सब कुछ हैंडल करता था यहाँ पे। तो यानी कि सेंट्रलाइज्ड कर रहे थे पावर को, अभी ये भी वही काम कर रहे थे, हर कोई यही काम करना चाह रहा था, ठीक है भाई। तो अब ये जब फैलते जा रहे हैं तो अंग्रेज क्या इनके साथ पंगा ले पाएंगे? जब ये मुगलों को नहीं बख्श रहे हैं मराठा इस वक्त, तो अंग्रेज क्या चीज़ थे उस टाइम पे? तो अंग्रेज़ों ने सोचा कि भैया हम ऐसे तो कुछ कर नहीं पाएंगे, तो अंग्रेज़ यहाँ से, यहाँ गुजरात से हट के वो यहाँ से गोल घूम के कहाँ पहुँचे? बंगाल में पहुँचे, क्योंकि यहाँ पे अब उनको अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रही थी। और आप जब पढ़ेंगे हिस्ट्री तो आप देखेंगे कि अंग्रेज़ों ने जो कब्जा स्टार्ट किया कहाँ से किया? बंगाल से। आपको सिराज उद्दौला का नाम याद होगा और मीर कासिम का नाम याद होगा। मीर कासिम ने धोखा दिया सिराज उद्दौला को, और वो देखो वो ढाई तीन सौ अंग्रेज़ों ने पूरी सेना का कत्लेआम कर दिया, सिराज उद्दौला को मार दिया, है ना। कैसे कर दिया वो? मीर कासिम की हेल्प से कर दिया। और उसके बाद फिर मीर कासिम को भी हटा दिया गया, फिर उसका कोई भतीजा था कि कौन था उसको लगा दिया अंग्रेज़ों ने। फिर ये अंग्रेज़ क्या चाल चलते थे कि नए राजा को बनाते, फिर उसको बोलते थे कि भैया तुमसे हैंडल नहीं हो रहा है, ठीक है। उसके सामने ऐसी ऐसी कंडीशंस रखते थे पपेट की तरह कि भैया तुमसे तो हैंडल नहीं हो रहा, फिर उसको भी हटा देते थे, फिर दूसरे को लगा के फिर उसको भी हटा देते। इस तरह से इनका ये करियर बर्बाद कर देते थे अंग्रेज़, ठीक है। तो वो सब चीज़ें अलग हैं, उसमें अपन ज़्यादा नहीं जाएंगे, उसमें ज़्यादा नहीं घुसेंगे। तो अब मुद्दे की बात ये है कि अंग्रेज़ अब यहाँ पे अपनी फैक्ट्री लगाना शुरू करते हैं बंगाल के अंदर, लेकिन इनको पैसे की कमी पड़ जाती है, ठीक है भाई। तो अब यहाँ पे मैं क्या आपको बता रहा हूँ कि मेन मुगलों का शासक था, ठीक है। तो जो मुगल थे वो यहाँ पे सब कुछ हैंडल कर रहे थे। तो अब ये क्या है कि मूर्ख लंपट राजा के पास, बहादुर शाह के पास जाते हैं अंग्रेज और बोलते हैं कि माई बाप हमें तो भैया <clears throat>
पैसे की कमी पड़ रही है तो आप हमें टोल ड्यूटीज़ माफ़ कर दो। तो जहादर शाह बोलते कि ठीक है भैया, तुम यहाँ पे आए हो तो ये उसको भी यही बताते हैं, व्यापारी हैं, और ये है भी हिला हुआ था थोड़ा मूर्ख लंपट राजा, ठीक है। इसने भाई ने इसका नाम इसीलिए मूर्ख लंपट राजा है क्योंकि ये इसको ये बोलने आए, बोलते कि भैया हमें और फैक्ट्रियाँ लगानी है तो हमें आपकी हेल्प की नीड है। तो भैया जब और फैक्ट्री लगानी पहले पिछले वाली तो सेटअप कर लो, और फैक्ट्री लगानी है तो भैया ज़रूरी लगानी है, पिछले वाली सेटअप करो पहले, ठीक है। और लेकिन इस भाई ने क्या किया, सारे का सारा रिलैक्सेशन दे दिया इनको टोल ड्यूटीज़ में। और फिर इन्होंने क्या किया अंग्रेज़ों ने, अब ये भाई ने निकल के भी नहीं देखा बाहर कि क्या हो रहा है, और अंग्रेज़ों ने उठा के वहाँ पे अपने टोल बनाने शुरू कर दिए, ठीक है। ये स्टार्टिंग थी इस चीज़ की। उसके बाद जहादर शाह का पीरियड खत्म होता तो नया राजा आता रंगीला राजा, ये उससे भी दो कदम आगे भाई साहब, ठीक है। इसका नाम था मोहम्मद शाह। अब ये क्या था, ये पाँच छः सौ मीटर की दूरी तक तो अपने दरबार में भैया लड़कों को तो घुसने नहीं देता था, मतलब कि वहाँ पे लड़कियाँ ही रहती थी, और लड़कियाँ भी कैसे रहती थी, निर्वस्त्र, मतलब कपड़े नहीं पहने होते थे। और ये खुद भी भाई साहब जहाँ भी घूमता था पूरे राज्य में या अपने दरबार में बिना कपड़ों के घूमता था भी। तो ये अलग ही लेवल का किस्म का इंसान था, ठीक है। इसके अंदर कुछ अलग ही फीलिंग थी, ये अलग हार्ड ड्राइवर था भैया, ठीक है। तो अलग अजीब अजीब से शौक हुए हैं इनके भाई, किसी का कोई शौक है, किसी का कोई शौक है, तो इसका अपना शौक था। मैं वही तो कह रहा हूँ, यहाँ पे जो भी मुगल राजा बन रहा था वो अपने शौक पूरे कर रहा था, कोई कुछ कर रहा था, कोई कुछ कर रहा था, तो ये भी अपना आया था तो ये भी अपने शौक पूरे कर रहा था, एंजॉय कर रहा था पूरा ये। तो उसके बाद इसके पास आते हैं ब्रिटिशर, तो इसको बोलते हैं कि भाई साहब सर ऐसे है कि अब अपने पास पैसे ख़त्म हैं और हम कोशिश करेंगे जैसे तैसे कुछ पैसे इकट्ठे करके आपसे ज़मीन लेनी है हमें, हमने और फैक्ट्रियाँ लगानी है। तो भाई इस बंदे को ये पूछना चाहिए था ना कि भाई पहले ही तुम्हारी टोल ड्यूटीज़ उस वो पिछला बंदा माफ़ करके गया है, उसको भी तुम यही रिप्लाई करके गए हो, अब तुम बोल रहे हो कि हमें और फैक्ट्री लगानी है, तो वो टोल ड्यूटी माफ़ की है तो पहले उन फैक्ट्रीज को ध्यान में तो रखो, तब अगली लगाओगे, और काहे को लगानी है तुमने। लेकिन ये ज़मीन मांगने आए इससे, ठीक है, पागल ये रंगीला राजा से। तो इसने क्या किया, अनलिमिटेड बोलता, वो बोलते कि हम खरीद लेंगे, ठीक है, तो इसने खरीदवा खरीदने नहीं दी उनको, माई के लाल ने इसने बोला कि ये आप ही की ज़मीन जितनी चाहिए आप ले लो, जहाँ लगानी है फैक्ट्री लगा लो। उसके बाद अंग्रेज़ भैया जहाँ उनका दिल किया उन्होंने फैक्ट्री लगाई, ठीक है भाई, ऐसा हाल कर दिया इसने। इतने मूर्ख लोग थे, कुछ ऐसे भी लोग थे, पर ठीक है किस्मत में राजा बन बनना लिखवा के लाए थे। उसके बाद फिर आते हैं अंग्रेज़ इसके पास और बोलते हैं कि भैया हमें थोड़ा पैसे की कमी पड़ रही है तो आप थोड़ा सा पैसा हमें दे दीजिए। अब फिर इसको पूछना चाहिए था कि भाई जब तुम्हें पैसे की कमी पड़ रही है तो नई फैक्ट्री क्यों लगा रहे हो, पिछली वाली को क्यों नहीं मेंटेन कर रहे हो, वहाँ से कमाओ और लगाओ नई फैक्ट्री में। नहीं भाई, इसने बोला कि टैक्सेस वगैरह की तो तुम बात ही मत करो। वो कहने आए थे कि भैया थोड़े पैसे दे दो, थोड़ा टैक्सेस माफ़ कर दो, ये बोलता टैक्सेस की बात ही मत करो, मैं ऐसा करता हूँ कि आज से ये रूल पारित कर देता हूँ कि तुम अपनी मर्जी से जितनी करेंसी छापना चाहो छापो। अंग्रेज़ों को बोलता है तुम अपनी करेंसी छाप लो, ये तो भैया हद ही होगी, हद ही होगी। मतलब देख रहे हो आप कि क्या है, अगर किसी को बोल दिया जाए करेंसी छापने को तो भैया वो रातों रात खुद उस देश का प्रधानमंत्री बन जाएगा, इतनी करेंसी छाप लेगा। तो ये हाल हुआ, अंग्रेज़ों ने अपनी करेंसी छाप दी। उसके बाद ये भाई साहब किसी दिन निकले बाहर, टोल पे इनको घेर लिया गया, तो इनसे टोल टैक्स मांगा गया, इन्होंने अपनी करेंसी निकाल के दी, तो उन्होंने बोला कि ये कौन सी करेंसी है, ये यहाँ पे नहीं चलती, फेंक के मारी साइड में। तो फिर ये बोलते कौन सी चलती है, तो उन्होंने दिखाई, तो वो अंग्रेज़ों की करेंसी थी, बट तब तक बहुत देर हो चुकी थी। ठीक है भाई, तो ये इस तरह का खेल था और ब्रिटिशर्स ने फिर धीरे धीरे अपनी जगह बनानी इंडिया में शुरू कर दी। ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से अलग अलग जगह पे इन्होंने व्यापार के नाम पे अपना जो है ये स्टार्ट किया। ठीक है भाई, सबसे पहले टारगेट किसको किया, बंगाल को। बंगाल को कन्क्वेस्ट किया और आप देखेंगे कि ये बंगाल को एंड तक क्या क्या करेंगे अभी बंगाल के साथ। ठीक है, और ये वैसे भी मैं आपको बताऊं तो ये जो राज्य होता था ना कलिंग, ये कलिंग राज्य क्या था, अशोका के टाइम का है। अशोका ने जीता था कलिंग राज्य, हालांकि वो एक कंफ्यूजन में हुई थी वो सारी की सारी फाइट, वो फिर कभी डिस्कस करेंगे। तो वो इसी चक्कर में हुआ था क्योंकि कलिंग जो था ये कॉरिडोर था, तो यहाँ पे जितने भी लोग व्यापार करने आते थे उनको कलिंग से होकर गुजरना पड़ता था। मैंने पहले भी आपको बताया था कि रास्ते बने होते थे उस टाइम पे, ऐसा नहीं था कि कहीं भी आप घुस गए तो फिर आपको पता ही नहीं लगेगा कि कहाँ जाना है। तब कोई ऐसे नहीं था कि हाईवे बने हुए हैं बहुत सारे, ठीक है, कुछ पर्टिकुलर रास्ते होते थे उन्हीं पे चल के लोग जाते थे, और वैसे भी सेफ नहीं रहता था, जंगल जंगलात इतने सारे होते थे। ठीक है, तो यही कॉरिडोर था जिससे एंट्री होती थी। और उस टाइम पे फिर काफ़ी युद्ध वगैरह हुआ था अशोका और कलिंगा के बीच में, आपको पता ही है कलिंग के अंदर, तो उस चैप्टर में अभी नहीं घुसेंगे। ओके, तो अभी क्या है, अब बंगाल कंक्वेस्ट लगभग इन्होंने अंग्रेज़ों ने कर लिया है। अब धीरे धीरे टारगेट कहाँ पे आएगा, अब देखो बंगाल से सीधा यहाँ मराठा पे जाना तो कुछ समझदारी वाली बात इनको दिखाई नहीं दे रही थी अभी। ठीक है, तो इन्होंने सोचा, और सिख एम्पायर इधर है तो वहाँ भी नहीं जाएंगे क्योंकि बीच में अभी मुगल भी पड़े हैं, तो अब कहाँ जाया जा सकता है। बंगाली, बंगाल के अंदर अंग्रेज़ों ने जब डेरा डाल लिया, अगला टारगेट देखा मैसूर का, क्योंकि यही दिखाई दे रहा था और कुछ दिखाई नहीं दे रहा था कहाँ पे जाएंगे। तो इन्होंने सोचा अब बंगाल से अब मैसूर जाएंगे कैसे, तो बीच में इन्होंने देखा कि किस पर्सन को पकड़ा जा सकता है, तो ये हैदराबाद था, बीच में हैदराबाद का निज़ाम था, ये थोड़ा ग्रीडी किस्म का लालची इंसान था, और उसी देखिए उसी लालच का अंग्रेज़ों ने फ़ायदा उठाया, क्योंकि अंग्रेज़ खुद भी वैसे ही थे, खुद भी ग्रीडी थे, तो वो लालची लोगों के साथ ही ज़्यादा डील किया करते थे, क्योंकि उन्हें पता था कि इनको कैसे फंसाना है, कैसे पटाना है। तो अंग्रेज़ों ने क्या किया, इस निज़ाम को आके बोला, अब देखो ये निज़ाम की नज़र कहीं पे भी होती थी, इसकी इधर भी होती थी, इसकी इधर भी होती थी, ये सब जगह से हड़पना चाहता था, ये ऐसा निज़ाम था, थोड़ा हिला हुआ करेक्टर था ये भी। ठीक है भाई, तो अंग्रेज़ों ने क्या किया, इससे बात की, इसको बोलते कि तुम्हें मैसूर दिला देते हैं, तो ये बोलता है ऐसे कैसे दिला दोगे, तो अंग्रेज़ बोलते कि बस आप हमारे साथ हाथ मिलाइए, बाकी सब हम प्लानिंग करेंगे, आप हमारी आर्मी को यहाँ पे आने दीजिए। तो इसने बोला कि ठीक है आ जाओ, और लालच के अंदर इसने इनकी सारी अंग्रेज़ों की आर्मी को यहाँ से यहाँ पे बुला लिया, और यहाँ पे क्या बन गया आर्मी का, बेस कैंप बन गया। अब वो इतनी बड़ी आर्मी को सुबह दोपहर शाम का खाना ये निज़ाम खिला रहा है, उनके रहने सहने का इंतजाम ये निज़ाम कर रहा है। मतलब इतने इसके वो कितने चालाक थे यार, उन्होंने इसके इतने पैसे ख़राब कर दिए कि लगभग इसका आधा खजाना तो यहीं खाली हो गया था। ठीक है भाई, अब उसके बाद इन्होंने क्या किया, <clears throat> यहाँ पे युद्ध हुआ है, तो ये हुआ है एंग्लो एंग्लो वॉर वन हुआ है, एंग्लो मैसूर वॉर वन, जिसके अंदर इन लोगों ने यहाँ पे इस पे आक्रमण करना शुरू कर दिया मैसूर में। ठीक है, और इसमें भी इन्होंने क्या खेल खेला कि अपनी जो इसकी निज़ाम की आर्मी थी जैसे, तो ऐसे कर रखा था जैसे आप समझिए कि चार बंदे अगर आगे निज़ाम के हैं तो एक बंदा ब्रिटिशर्स का है, मतलब अपनी मेन आर्मी को पीछे रखा हुआ था और जो निज़ाम है उसकी आर्मी को आगे रखा हुआ था। और इस तरह से फाइट होती है यहाँ पे। और जैसा कि मैंने बताया यहाँ का शासक था टीपू सुल्तान, ये हैदर अली का बेटा था, वाडिया डायनेस्टी का कमांडर था हैदर अली, और इसने रॉकेट भी बनाया था। और इसको बहुत लोग चाहते थे हैदर अली को, क्योंकि वाडिया डायनेस्टी वाले भी अपना मज़े में थे, क्योंकि ये जितने भी राजा हुए हैं यार ये इंजॉय कर रहे थे, ये उस टाइम पे मैं बता रहा हूँ मज़े कर रहे थे। बट जो कमांडर वगैरह होते थे, अच्छे कमांडर होते थे, वो पब्लिक का ख्याल वो रख रहे होते थे। तो हैदर अली बहुत सारे लोगों का ख्याल रखता था, उनसे पूछता रहता था, कोई दिक्कत होती थी हेल्प करता था। तो वहीं से हैदर अली की फेम बनी। लेकिन इसने रॉकेट भी बनाया भैया, देखो साइंटिस्ट थे तब भी ये लोग भी। तो और उसके बाद फिर टीपू सुल्तान जो इसका बेटा था टीपू सुल्तान, वो भी इसी के नक्शे कदमों पे चला। और फिर यहाँ पे जो युद्ध हुआ है एंग्लो मैसूर वॉर वन, ठीक है, लिख लो चाहे इसको, एंग्लो मैसूर वॉर वन, पहला युद्ध जो हुआ है, ठीक है, तो वो <clears throat> यहाँ पे इसके पास रॉकेट होता है, तो भैया ये दे दनादन रॉकेट इन पे दागता है, दे दनादन रॉकेट दागता है और इनकी सिट्टी बिट्टी गुम कर देता है। इन्होंने सोचा था टीपू टीपू सुल्तान को पकड़ लेंगे, लेकिन ये इतने रॉकेट दागता है कि जितने भी निज़ाम की सेना होती है लगभग सारी सेना निज़ाम की ख़त्म हो जाती है, बहुत चुनिंदा लोग बचते हैं और फिर इनको वापस लौटना पड़ता है यहाँ पे। ठीक है, ये तो था एंग्लो मैसूर वॉर वन। और एक और चीज़ है, फिर इसको रब करके फिर आगे देखेंगे कि आगे क्या हुआ था। ये पागल राजा के नाम से भी एक आपको मैंने पहले ही बता रखा है, ये है मोहम्मद बिन तुगलक। ये मैंने उस टाइम भी बताया था जब मैंने आपको दिल्ली सल्तनत पढ़ाई थी। इसको उतारो कॉपी में, फिर आगे देखते हैं। तो अब देखिए कि ये जो एंग्लो मैसूर वन है, ये मैंने डेट भी लिख दी, सत्रह सौ सतासठ से सेवनटीन सिक्सटी नाइन तक है। टीपू सुल्तान ये जीत गया था, ठीक है भाई। और ये जो एंग्लो मैसूर वॉर टू होता है, क्योंकि पहला तो ये हरा देते हैं, अब एक्चुअली वो होते क्या, चार वॉर होते हैं, मैं आपको सही बताऊँ तो, ठीक है, लेकिन इतने ज़्यादा याद करने की ज़रूरत नहीं, बट ठीक है देख लो एक बारी। अब इसमें ये जो होता है मैसूर का वॉर टू, ये सत्रह सौ अस्सी से चौरासी तक चलता है। इसके अंदर क्या होती है, ट्रीटी ऑफ मंगलोर होती है, लिख देता हूँ मैं, ठीक है। इसमें क्या होती है, ट्रीटी ऑफ मंगलोर।
ट्रीटी ऑफ मंगलोर। और ऐसे ही आप नेक्स्ट वाला देखेंगे एंग्लो मैसूर वॉर थ्री, तो इसके अंदर क्या होता है, ट्रीटी ऑफ त्रावणकोर। अब यहाँ पे क्या होता है कि ये जो थर्ड वॉर होता है ना, इसके अंदर टीपू सुल्तान लगभग अपना आधा राज्य गवा चुका होता है, क्योंकि नुकसान देखिए दोनों तरफ से हो रहा था, ऐसा नहीं कि एक तरफ से नुकसान हो रहा था। बार बार वॉर होंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि उधर अंग्रेज़ कितना कब्जा कर चुके हैं, उनके पास कितने रिसोर्सेज हैं और उनके पास इतने रिसोर्सेज भी नहीं है, ठीक है भाई। और फिर एंड में क्या होता है, यहाँ पे British one, British one, Tipu Sultan died, ये यहाँ पे मृत्यु को प्राप्त हो जाता है टीपू सुल्तान, ठीक है भाई। तो ये जो चार थे ये थे आपके एंग्लो मैसूर वॉर। एंग्लो का मतलब अंग्रेज़ और मैसूर मतलब जो हमारे यहाँ के जो लोग थे लोकलेट। अब इन एंग्लो मैसूर वॉर से पहले ही दो वॉर ये हुए थे, जो मैं अभी थोड़ी देर पहले भी आपको बता रहा था ना कि सिराज उद्दौला और मीर कासिम वाला सीन, वो था बैटल ऑफ प्लासी। इसका ये 1757 में हुआ, मैंने सोचा बैटल सारे ही लिख देता हूँ। तो सिराज उद्दौला डिफीटेड बाय ब्रिटिश, ठीक है, और मीर कासिम ने भी साथ दिया था ब्रिटेन वालों का। लेकिन जो एंड में मैंने आपको ये भी बताया था कि फिर मीर कासिम को भी ये गद्दी से हटा देते हैं कि तुमसे नहीं हो पा रहा है, क्योंकि ऐसी ऐसी कंडीशंस रखते हैं कि वो नहीं फुलफिल कर सकता था, ठीक है। तो एंड में उसका बस ये समझ लो कि चूतिया काट दिया। तो फिर एंड में क्या होता है, बैटल ऑफ बक्सर होता है, जिसके अंदर मीर कासिम क्या करता है, शुजा उद्दौला जो कि अवध का नवाब था, ध्यान देना ये सिराज उद्दौला नहीं है, सिराज उद्दौला वो था, ये शुजा उद्दौला है। तो ये भी लड़खड़ा रहा होता है भाई, मुगल एम्पायर तो वैसे ही लड़खड़ा रहा होता है, और ब्रिटेन ब्रिटेन वाले, मैंने क्या बताया आपको, ये अवध की बात यही है ना, अवध। तो यहाँ पे अभी ब्रिटेन वाले आंख नहीं डाल रहे होते हैं, उन्हें लगता है कि मुगल पता नहीं कितने ज़बरदस्त पर्सन है, लेकिन ये जो मीर कासिम है ये खुद खुद तो डूबा और इसने शुजा उद्दौला को साथ में मिला के तो एक तरह से पूरा मुगल एम्पायर साथ में मिलाने की कोशिश की, ठीक है, और ये दोनों ही हार गए ब्रिटेन से। तो अब ब्रिटेन वालों के हौसले और मजबूत हो गए, उन्होंने यहाँ भी कब्जा कर लिया। मतलब वो इधर का भी सोच भी नहीं रहे थे, वो अभी इधर ही लटके पड़े थे, बट इस आदमी ने, इस बेवकूफ़ आदमी ने, मीर कासिम ने उनको इधर भी, इधर का भी पूरा कॉन्क्वेस्ट करा दिया। समझ रहे हो इस चीज़ को? मतलब इस आ, ये आदमी सबसे बड़ा गद्दार था अपनी हिस्ट्री का। <clears throat> इसने सिराज उद्दौला के साथ एक तो धोखा किया, तो वहां पे अंग्रेज जीत गए, और उसके बाद इस आदमी ने शुजा उद्दौला को भी अपने साथ मिला के अवध भी अंग्रेजों को तोहफे में दे दिया एक तरह से, ठीक है भाई। लेकिन एंड में इसका कुछ नहीं बना, ये भाग गया और फिर शुजा उद्दौला भी भाग गया और पीछे रह गए अंग्रेज। उन्होंने अच्छा खासा कब्जा कर लिया और फिर खूब पेला है यहाँ भारतीयों को। आपको याद होगा बहुत सारे गलत काम किए। आप देखिए कि कभी भी ये देख लेते थे किसी लड़की को जाते हुए उसके साथ रेप कर देते थे, मतलब ऐसा बहुत कुछ होता था नौटंकी, ठीक है। कुछ अच्छे काम भी किए लेकिन बहुत गलत काम भी किए। तो क्या है, अब अपने लोग ही जब ऐसे थे तो क्या करेंगे। आप देखिए कि गलती दूसरों से ज़्यादा अपने लोगों की थी। अपने यहाँ के राजा मैंने देखा है, जितने भी मैं हिस्ट्री में देखा है, बस खुद के ऐशो आराम से मतलब था या खुद के वर्चस्व से मतलब था इनको। कभी बहुत कम राजा हुए हैं, बहुत कम राजा हुए हैं जिन्होंने शायद सबके बारे में ओवरऑल सोचा हो कि कैसे जनता को बचाना, कैसे हिंदुस्तान को बचाना। बहुत ही कम राजा थे ऐसे, महाराणा प्रताप जैसे देखिए। लेकिन अब देखिए हम तो अकबर को भी नहीं गलत कह सकते उस केस में, क्योंकि उसके राज में भी इतना गंद नहीं मचा था जितना यहाँ पे अब इतनी भसड़ मच चुकी है। ये देखिए आप यहाँ पे, समझ रहे हो इस चीज़ को। और इतना ही होता तो आप खुद सोचिए ना यहाँ पे कि मैसूर का साथ ये मराठा दे देते तो क्या ये कर पाते अंग्रेज। अब देखिए वही तो डिफरेंस था सोच का कि ये लोग इतना भी डिटेक्ट नहीं कर पा रहे थे कि भैया अगला नंबर तो तुम्हारा ही होगा, क्योंकि जब ये लोग इधर भी जा रहे हैं इधर भी जा रहे हैं तो तुम कैसे बच जाओगे, तुम क्या इतने खतरों के खिलाड़ी बने हुए हो, है ना। तो वही तो बात है, ये सारी की सारी बात यहीं पे अटकती है कि ये लोगों ने इनका साथ नहीं दिया, इन लोगों ने इनका साथ नहीं दिया, और ये तो भाई था ही लालची निज़ाम, ये जो यहाँ का निज़ाम था ये तो एक नंबर का लालची आदमी था, ठीक है। तो इस तरह से अंग्रेज़ों को कोई खास टाइम नहीं लगा। आप देखिए कि ये दो बैटल होने के बाद ये तो अलग ही हो गई, ये तो देखिए ये पहले ही हो चुके हैं, ये दोनों बैटल ऊपर रख लेना अपने नोट्स में, ठीक है। उसके बाद ये मैसूर का होता है, मैसूर को हड़प लेते हैं, फिर उसके बाद ये एंग्लो मराठा होता है। अब देखो एक एक करके सबका नंबर लग रहा है, बट वही है ना कि इनकी अगर सोच इतनी सम, तेज होती तो ये ज़रूर करते। तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया, मराठा में देखिए इनके पास कोई और कमी थी नहीं, ये ग्रीडी थे नहीं मराठा, तो इन्होंने क्या किया अंदर से फिर एक सुइया निकाला सदाशिव राव, और उससे पूछा कि भैया इनकी वीकनेस बताओ। तो पुणे में होती थी, वहाँ पे पुणे में होती थी पेशवा की गद्दी, और हर कोई पेशवा बनना चाहता था। जैसे आपस में ये होते थे, सिंधिया हो गए, गायकवाड़ हो गए, अलग अलग तरह के, है ना। तो ये लोग आपस में इनकी जो थी आपस में भिड़ रहे थे बहुत ज़्यादा, आपस में जेलस फैक्टर था। हालांकि दूसरों से नहीं था इनको, दूसरों पे एहसान चढ़ा के अपने साथ मिला लेते थे, लेकिन आपस में अंदर जो फैमिली का जो जेलस मैटर था वो सदाशिव राव ने सारा बक दिया अंग्रेज़ों के आगे कि भैया ये इसके साथ फूट खाता है, वो उसके साथ खाता है। अंग्रेज़ों ने फ़ायदा उठाया उसका, और एंग्लो मराठा वॉर जो हुआ 1775 से 1818 के बीच में, ठीक है। तो आप देखिए कि यहाँ पे तो लगभग ये देखिए कि 69 के बाद ही बिल्कुल वीकन कर चुके थे। यहाँ पे जब ट्रीटी कर रहे टीपू सुल्तान, है ना, आप देखिए 1780 के अंदर, अब यहाँ तो ये लटक रहे हैं बस और कुछ नहीं है। यहाँ पे यहीं पे हो गया था लगभग 69 के अंदर ही, लगभग उसके थोड़े टाइम बाद ही ये वार बार बार चल रही थी और ये वीकन हो चुके थे, ठीक है। और इधर देखिए कि जब इन्होंने देखा ये भी वीकन हो गए हैं, तो साथ ही साथ इन्होंने मराठा के साथ भी छेड़ दिया। 1775 से 1818 साल, ये देखिए इतना लंबा कॉन्क्वेस्ट चला इनका, एंग्लो मराठा वॉर, ठीक है, छोटा नहीं चला, बहुत लंबा चला। तो थोड़ा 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 करके ऐसे हड़प रहे थे, कहीं पे ट्रीटी कर लेते थे कि आप इधर नहीं आओगे हम उधर नहीं आएंगे, ये सब नौटंकियाँ होती थी। तो थोड़ा थोड़ा करके भैया वही ये सारा ही आ जाता है। फिर जब मराठा हड़प लिया तो अब देखिए सिख एम्पायर तो यहाँ पे ही है, तो ये रह ही कितना गया, जब पूरा देश तो हड़प लिया भाई साहब, तो ये कितना रह गया। आप देखिए ये लाहौर तक फैला हुआ था उस टाइम पे, जो महाराजा रंजीत सिंह होते थे जब तक वो रहे तब तक किसी की हिम्मत नहीं पड़ी कि सिख एम्पायर की तरफ देख ले।
बहुत ही तगड़ा शासक रहा जो सिख धर्म का है अपना, जिन्होंने महाराजा रंजीत सिंह ने क्या किया, जो गोल्डन टेम्पल था, गोल्डन टेम्पल को बिल्कुल ही मुगलों ने यहाँ पे आके, अब मैं आपको क्या बताऊँ कि इसको बिल्कुल ही वो कर दिया था, अबोलिश था कर दिया था, ख़त्म ही कर दिया था, ठीक है। और इवन कुछ लोग यहाँ पे आके मांस मछली शराब ये सब शुरू भी हो गया था, ठीक है। लेकिन बाद में क्या हुआ, एंड में फिर महाराजा रंजीत सिंह ने उसको कॉन्क्वेस्ट किया और वहाँ पे पूरे का पूरा उसको दोबारा से उसकी रिस्ट्रक्चरिंग करवाई और फिर गोल्ड प्लेटिंग उस पर महाराजा रंजीत सिंह ने ही करवाई थी, ठीक है भाई। और उसके बाद अंग्रेज़ जब ये हड़प लिया था ना इन्होंने, अंग्रेज़ों ने एक्चुअली में उनकी शादी भी हुई थी, ब्रिटेन की कोई महारानी थी, मेरे को नाम नहीं याद आ रहा, उनसे शादी भी हुई थी महाराजा रंजीत सिंह की, ठीक है। तो फुल स्टोरी फिर कभी बताऊंगा। और इनका जो बेटा हुआ था उसको ब्रिटिशर्स ने बहुत लंबे समय तक मतलब ब्रिटेन के अंदर ही रखा, उसको यहाँ नहीं रहने दिया, क्योंकि इनको पता था कि अगर वो यहाँ पे रहेगा तो लोगों का एक सॉफ्ट कॉर्नर है उस राजा के बेटे की तरफ, तो फिर इन्होंने कभी भी उसको यहाँ नहीं आने दिया, हमेशा उसको वहीं रखा ब्रिटेन के अंदर, ताकि क्योंकि यहाँ आएगा तो फिर वही है कि रूल का लफड़ा पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग फिदा थे इनके ऊपर, इनके साथ बहुत ज़्यादा लॉयल लोग थे। आप देखें कि यहाँ पे लोग इतना धोखा नहीं करते थे, यहाँ के लोग ज़बरदस्त थे उस टाइम पे, लेकिन वही है ना कि हर जगह पे कोई ना कोई तो ऐसा निकल ही आता, तो and at the end of the day इनको भी हराना फिर बाद में कोई मुश्किल काम नहीं था, इनको भी इजीली हरा दिया गया जब महाराजा रंजीत सिंह नहीं रहे। तो जैसा कि मैंने बताया कि जो मेन राजा होता है अगर वो गया तो उसके बाद बिल्कुल साम्राज्य वीकन हो जाता है। तो 1839 में ही महाराजा रंजीत सिंह नहीं रहे थे, 1839 में, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं कि इन्होंने सिख वॉर में 1849 पे कब्जा किया है, तब भी 10 साल तक ये छेड़ नहीं पाए थे। तो धीरे धीरे करके इन्होंने इस तरह से आप देखें कि पूरा का पूरा इंडिया जो है सारा कवर कर लिया है, ठीक है भाई। तो I hope कि आपको ये सारे का सारे वॉर समझ आ गए होंगे और कैसे इन ब्रिटेन ने किस रणनीति के साथ काम किया और किस तरह से पूरे भारत को इन्होंने कब्जाया है वो आपको समझ आ गया होगा, ठीक है भाई। इसको उतारो कॉपी में और आप देख रहे हैं कि अब हम कहाँ पे पहुँच गए, 1849 में पहुँच गए हैं। अब आपको धीरे धीरे समझ में आएगा अब हम कहाँ पे पहुँच रहे हैं, किस तरफ पहुँच रहे हैं, 1857 की क्रांति की तरफ। सन सत्तावन की जो क्रांति हुई थी जिसमें रानी लक्ष्मीबाई भी हुई थी और नाना साहिब भी थे। ये जो मराठा एम्पायर था ना, इतना वीकन कर दिया था, एंड में नाना साहिब की ये हालत हो गई थी, लास्ट ही एम्परर थे वो यहाँ के, लास्ट ही रूलर, राष्ट्र पेशवा। ये हालत हो गई थी कि अंग्रेज़ों को पत्र लिख लिख के ये बोल रहे थे कि भैया मेरी पेंशन लगा दो, मेरे को नाम के लिए पेशवा की गद्दी दे दो ताकि मेरे लोगों में मेरी इज्जत बनी रहे। तो ये हाल हो गया था, ठीक है भाई, इतना दुर्गति कर दी थी अंग्रेज़ों ने इनकी। तो ये सब 1849 तक का हमने देख लिया। अब इसके आगे जो देखेंगे सन सत्तावन की क्रांति का देखेंगे, उतारो इसको कॉपी में। तो आगे देखिए भाई, <clears throat> अब देखिए हमने देखा कि अंग्रेज़ों ने लगभग सारा हिंदुस्तान तो कैप्चर कर ही लिया।
अब वहाँ पे क्या होता था उस टाइम पे कि जो इंडिया के लोग होते थे ये अपने छोटे छोटे बेनिफिट्स के लिए इनको अच्छी सैलरी वो दे देते थे, पाँच दस रुपये दे देते होंगे तो ये बहुत होती थी उस टाइम पे, ठीक है। तो उस सैलरी के लिए क्योंकि बाकियों से ज़्यादा मिल रही है, ये लोग जा जा के जो है अपना मुगली आर्मी को छोड़ छोड़ के, क्योंकि मुगल ऐसे नहीं था कि कम्प्लीटली ख़त्म हो गए थे, मुगलों के बादशाह बने जा रहे थे, लेकिन उन पे कोई अंग्रेज़ों का ज़्यादा फोकस नहीं था इस वक्त, ठीक है। तो मुगलिया बादशाह को छोड़ छोड़ के, उनकी आर्मी को छोड़ छोड़ के लोग अंग्रेज़ों की आर्मी में घुसना शुरू कर दिया इन्होंने, ठीक है। इंडियंस की बात मैं कर रहा हूँ। तो वो भी छोटे छोटे बेनिफिट्स के लिए, और इनसे बिल्कुल आप समझिए कि क्लास फोर्थ का काम कराया जाता था, इनको ऊपर नहीं रखा जाता था कभी भी डिसीजन मेकिंग के अंदर, ओके। तो वहाँ पे जूते पॉलिश करा लिए, खाना बनवा लिया, सफाइयाँ करवा ली, मतलब ऐसे स्वीपर का काम करा लिया, ये सब काम इनसे कराए जाते थे, बट ये खुश थे, ठीक है भाई। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि आर्मी के अंदर ही आप देखिए कि <clears throat> अब सत्तावन की क्रांति आएगी 1857 की, ठीक है भाई। तो 29 मार्च 1857 को मंगल पांडे जो होते हैं ये रिवोल्ट करते हैं। अब मैं थोड़ी सी इसकी बैकग्राउंड बताता हूँ। ये थर्टी फोर्थ बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के मतलब सोल्जर थे, ओके। इसको सिपोय म्यूटिनी भी बोलते हैं। ये बैरकपुर बंगाल में हुई थी। सीधा सीधा सवाल है कि सिपोय म्यूटिनी किसको बोलते हैं, कहाँ हुई थी, कब हुई थी, कौन सी मतलब यूनिट के ये बंदे थे, ठीक है। Thirty fourth Bengal native infantry unit के बंदे थे ये। और ये देखिए आपकी हुआ क्यों था ये, क्योंकि उस टाइम पे क्या था कि एक पहले ना गन होती थी, तो गन जो राइफल्स होती थी उनमें क्या है कि उनके जो कारतूस होते हैं, जो उसके अंदर गोलियां डलती हैं एक तरह से, ठीक है, उनमें नमी अगर आ जाती थी या पानी लग जाता था तो वो चलती नहीं थी, स्लिप होती रहती थी। तो उस चक्कर में क्या था कि नई एनफील्ड गन आई जिसमें क्या था, वैक्स लगाया होता था। अब अफवाह ये उड़ी उस टाइम पे कि जो वैक्स है वो सुअर की चर्बी और गाय की चर्बी से बनी हुई है, ठीक है। और जो मंगल पांडे थे तब तक ये बात नहीं पता थी, तो उन्होंने सबको सिखाया था वो चलाना। और उसमें क्या होता था, मुंह से छीलना होता था उसको, ठीक है। तो अब आप समझ पाएंगे कि गाय और सुअर की जो चर्बी है आप मुंह में डाल रहे हैं एक तरह से, समझ गए इस चीज़ को, तो आपका धर्म भ्रष्ट हो रहा है। ऊपर से ये थे मंगल पांडे, ब्राह्मण व्यक्ति थे। तो इस तरह से क्या हुआ, वो उसका फ़ायदा ये होता था कि वो स्लिप नहीं करती थी क्योंकि वैक्स लगी हुई थी तो मॉइस्चराइज नहीं होने देती थी गोली को एक तरह से, समझ गए। तो अब सब जगह पे जब वही गन्स चल रही हैं तो फिर जब ये बात अफवाह उड़ती है तो ये लोग थोड़ा सा बोलते हैं कि भैया हमारे साथ ऐसा कर रहे हो वैसा कर रहे हो अंग्रेज़ों को, लेकिन वो बोलते हैं कि ये तो एक अफवाह है, ऐसा कुछ नहीं आपके साथ कर रहे हैं। लेकिन एक दिन क्या होता है कि मंगल पांडे को एक व्यक्ति आके खबर देता है कि भैया जो आउटस्कर्ट है इस शहर की, वहाँ पे जाके देखो, वहाँ पे एक फैक्ट्री के अंदर बनाया जा रहा है। तो वहाँ जाके वो देखते हैं तो उनके होश उड़ जाते हैं, वो देखते हैं कि बिल्कुल वही हो रहा है, सुअर और गाय की चर्बी से ही ये वैक्स बनाई जा रही है। तो उसके बाद फिर वो उनको खुद ही इतनी गिल्टी फील हो रहा होता है कि मैं कैसे फेस कर पाऊंगा अपने जितने भी साथी हैं उनको, क्योंकि सिखाया भी मैं नहीं है, बट सब लोग उनको एक्सेप्ट कर लेते हैं क्योंकि उनको पता है कि इसकी कोई गलती नहीं है, इसका कोई रूट कॉज नहीं है ये, ठीक है, रूट कॉज कोई और ही है। और फिर उसके बाद जो सब लोग मिलके करते हैं, ये सब लोग रिवॉल्ट खड़ा कर देते हैं। मंगल पांडे को मारने आ रहे होते हैं वहाँ से जो सोल्जर है ना, इनको पकड़ने के लिए, तो ये दो जो अपना ब्रिटिश सोल्जर्स होते हैं उनको भी मार देते हैं गोली, और उसके बाद फिर इनको भी गोलियां लगती हैं, तो इनको फिर <clears throat> आप देखिए कि भर्ती कराया जाता है इनकी ट्रीटमेंट के लिए, अंग्रेज़ ही कराते हैं। और छः, छः अप्रैल को अठारह सौ सत्तावन की बात हो रही है, उनतीस मार्च को रिवोल्ट करते हैं, ठीक है, और 6 अप्रैल को जब ये ठीक हो जाते हैं तो इनका बाकायदा कोर्ट मार्शल किया जाता है। और उसके बाद 8 अप्रैल को, देखिए 6 अप्रैल को कोर्ट मार्शल, 8 अप्रैल को अठारह सौ सत्तावन को इनको सरेआम फांसी दी जाती है और मुंह पे कपड़ा भी नहीं डाला जाता है। लेकिन ये घबराए नहीं बिल्कुल, ये अपना देश के भारत माता के नारे लगाते रहे। ये अंग्रेज़ों को लगा था कि घबरा जाएंगे, है ना, और फिर लोग देखेंगे कि भैया ऐसा हो सकता है, लेकिन हुआ उल्टा ही। तो इससे क्या हुआ कि इससे और विद्रोह फैल गया, और जो ये यूनिट थी ये जाके फिर बहादुर शाह जफर, जो अब मैं क्या बता रहा हूँ आपको कि मुगलिया सल्तनत है जो बिल्कुल सिंक्रोनाइज छोटी सी हो गई है जो, तो उनके पास जाके ये मिलते हैं बहादुर शाह जफर को कि भैया हमारी हेल्प कीजिए। तो बहादुर शाह जफर उस टाइम पे कहाँ बैठते थे, दिल्ली के अंदर बैठते थे, ठीक है। तो वो इनको बोलते हैं कि जब हम शुरू में आपको कहते थे कि आप हमारी आर्मी को छोड़ के मत जाइए, हम बेशक से पैसा कम देंगे लेकिन है हम आपके ही लोग हैं, तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, आपको फ़ायदा होगा। अब उनकी आर्मी एकदम से वीक हो रखी है ना, उनके पास पैसे हैं, ऊपर से बुढ़ापा और आ रखा है, बट फिर भी उन्होंने क्या किया कि इनकी हेल्प करने के लिए ठान ली, ठीक है। तो जो लोग उनके पास गए, पूरा जितने भी लोग गए, तो फिर इन्होंने कहा बहादुर शाह जफर ने कि ठीक है मैं आपकी हेल्प करूंगा। अब वहाँ पे क्या होता है कि अलग-अलग जगह पे ये लोग अप्रोच करते हैं और अलग-अलग लोग जो होते हैं वो इसमें हेल्प करने के लिए मान जाते हैं। अब उसके बाद क्या होता है, रिवोल्ट 1857। इसमें अब आपको देखिए कि बहुत सारे लोग थे, लेकिन हमें मेन मेन लीडर्स याद रखने हैं, और भी बहुत थे लेकिन मेन मेन याद रखने हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, दिल्ली से बहादुर शाह जफर 2 है, ये सिर्फ बहादुर शाह जफर नहीं बोलेंगे, ये बहादुर शाह जफर 2 है। और कानपुर से नाना साहेब, कालपी से तात्या टोपे, कालपी वही है बीरबल वाला जहाँ से बीरबल था। और ये कानपुर में मैंने क्या बताया था आपको, ये महाराष्ट्र हो गया। इनकी मराठों की तो इतनी बुरी हालत कर दी थी अंग्रेज़ों ने कि नाना साहेब उनको अपने ये जो रिवोल्ट है ना, रिवोल्ट से पहले लेटर लिख लिख के भेज रहे थे, दो पत्र लिखे थे। आप देखिए कि कितना दोगलापन आ गया था हमारे लीडर्स के अंदर भी। <laughs> तो मतलब कि तब से ये हाल है, ठीक है। पहले यूनिटी नहीं दिखाई और बाद में देखिए कि क्या हो रहा है। ये मतलब पत्र लिख के भेज रहे हैं अंग्रेज़ों को कि भैया हमें एटलीस्ट पेशवा की गद्दी दे दीजिए, मतलब हमें पेशवा कंसीडर कर लीजिए। लेकिन आपको पता है कि अंग्रेज़ क्या कर रहे थे, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स कर रहे थे तब। तो वो चाहते थे कि उस चीज़ पे हिट किया जाए। डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स में डलहौजी ने चलाई थी, ठीक है, लॉर्ड डलहौजी ने। तो मतलब कि बेसिकली वो पहले से अंग्रेज डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के ऊपर वर्क करना चाहते थे, तो उन्होंने पकड़ लिया था बेसिकली कि भैया यहाँ पे आप देखिए कि यहाँ पेशवा को सब कुछ माना जाता है मराठा के अंदर, तो उन्होंने पेशवा की पोस्ट को ही ख़त्म कर दिया। और वो बाकी के जगह पे भी क्या करना की सोच रहे थे अंग्रेज़ की, जहाँ ये सबसे बड़ा इसका कारण यही था, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स ही था, ठीक है, क्योंकि झांसी की रानी ने भी यही किया था, क्योंकि आपको पता है कि झांसी की रानी ने अडॉप्ट किया था अपने चाइल्ड को, और ये अंग्रेज़ बोल रहे थे कि भैया आप एक तो अपने जो भी आपका वारिस है वो एक तो लड़का होना चाहिए, ठीक है, ऐसा नहीं है कि लड़की को आप वारिस घोषित कर दो, और दूसरा ये है कि आप अडॉप्ट भी नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो आपका अपना बच्चा, अगर अंग्रेज ये बोल रहे थे राजाओं को कि अगर आपका अपना लड़का है तो ही आप उसको वारिस घोषित कर सकते हो, नहीं तो नहीं कर सकते हो, फिर ये सारी की सारी टेरिटरी हमारे अंडर आ जाएगी। समझ गए इस चीज़ को? तो ये लफड़ा पड़ रहा था उस टाइम पे, तो उस चक्कर में इन्होंने सबने, ये भी एक कारण था इस रिवोल्ट का, कई कारण थे, ठीक है। तो ये हो गया। और दूसरा कानपुर के ये जो नाना नाना साहेब हैं, इन्होंने क्या लेटर लिखा, उन्होंने रिजेक्ट कर दी ये डिमांड, तो इन्होंने बोला चलो आप हमारी पेंशन ही लगा दो, लेकिन उन्होंने पेंशन भी नहीं लगाई है इनकी। तो देखिए आप कितनी बड़ी बात है कि इतने बड़े मराठा साम्राज्य का जो लीडर है वो अंग्रेज़ों से पेंशन मांग रहे हैं, तो देखिए कहाँ पे ले आए अंग्रेज़, कमाल की बात थी। कालपी से तांत्या टोपे हो गए, फैज़ाबाद से मौलवी अहमदुल्ला हो गए, लखनऊ से बेगम हजरत महल हो गई, और बरेली से खान बहादुर खान, झांसी से लक्ष्मीबाई, ये तो आपको पता ही है, जगदीशपुर यानी कि बिहार से कुंवर सिंह हो गए, और इलाहाबाद से लियाकत अली हो गए। ये सारे लीडर बहुत इंपॉर्टेंट हैं। लेकिन दिक्कत क्या थी कि इतने लोगों ने रिवोल्ट किया फिर भी ये सक्सेसफुल इसलिए नहीं हुआ, इसका बहुत बड़ा कारण था। जब ये रिवोल्ट कर रहे हैं तो इनको नहीं पता कहाँ कर रहे हैं, ये कर रहे हैं तो इनको नहीं पता, मतलब आपस में कोई सिंक्रोनाइजेशन ही नहीं था। ऐसा नहीं कि एक दिन छांट के एक साथ रिवोल्ट करें, कोई मतलब नहीं है। ये अपना अलग से कर रहे हैं, ये अपना अलग से कर रहे हैं, ये अलग से कर रहे हैं। तो भैया अगर अलग अलग करते रहेंगे तो क्या अंग्रेज़ों के लिए तो आसान है ना, एक बार यहाँ पे हैंडल कर लेंगे, एक बार यहाँ कर लेंगे, एक बार यहाँ कर लेंगे। तो ये लफड़ा पड़ा था सबसे बड़ा कि इस रिवोल्ट का कोई खास फायदा निकल के नहीं आया। लेकिन हाँ, शुरुआत ज़रूर हुई थी एक क्रांति की, ऐसा नहीं कह सकते कि कुछ भी नहीं था, लेकिन एक क्रांति की शुरुआत हुई, लेकिन हाँ वो इफेक्टिव नहीं हो पाई थी। ठीक है जी, इसको कॉपी में उतार लो फटाफट। अब आगे देखिए <clears throat> कि धीरे धीरे क्या होगा कि अब इंडिया वाले क्या हैं, अपनी एक पार्टी बनाना शुरू करेंगे और उसको अंग्रेज़ों के खिलाफ खड़ा करने की कोशिश करेंगे। लेकिन आप देखेंगे कि कोई भी पार्टी चल नहीं पाएगी इसके अंदर, इसीलिए उसके बारे में सवाल भी बहुत ही रेयर केस में आएगा। और मैं बिल्कुल आपको सीक्वेंस में लेके चल रहा हूँ कि जिस जिस डेट को जिस जिस ईयर के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट हुआ होगा ना, वो सारे ईयर लिखता जाऊंगा और आगे लिखता जाऊंगा। आप देखिए कि ये क्वेश्चन सीधा आएगा कि 1864 के अंदर ट्रांसलेशन सोसाइटी, जिसको कि बाद में नाम दे दिया था साइंटिफिक सोसाइटी, ये किसने बनाई? ये सर सैयद अहमद खान ने बनाई। और उल्टा भी पूछ सकते हैं कि ट्रांसलेशन सोसाइटी कब बनाई गई या साइंटिफिक सोसाइटी कब बनाई गई, है ना, किसी भी तरीके से पूछ सकता है। तो ये पूरी इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। 1875 के अंदर देखिए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बनाई गई थी, ये भी किसने बनाई थी? सर सैयद अहमद खान ने बनाई थी। और इंडियन एसोसिएशन की स्थापना भी इसी टाइम पे हुई थी, एस एन बनर्जी और आनंद मोहन ने मिलकर बनाई थी। लेकिन क्या मैं वही आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कोई भी सक्सेसफुल नहीं हो पा रहा था उस टाइम पे, क्योंकि अब क्या है ना कि बाद में कांग्रेस क्यों हुई आपको समझ आएगा धीरे धीरे। अभी आप जब कांग्रेस पे पहुंचते हैं तो फिर पता लगेगा। 1876 में इंडियन लीग बनी, कृष्णा मेनन ने बनाई ये फॉर्म की, लेकिन ये भी नहीं चल पाई उतनी। अब 1885 का समय आ गया, ठीक है भाई, 1885 का समय आ गया है। और आप याद रखना कि 1885 में ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है, यही राहुल गांधी वाली जो अभी है, सोनिया गांधी है जिसके अंदर, यही वाली कांग्रेस उस टाइम पे 1885 के अंदर बनी थी। इंडियन नेशनल कांग्रेस का नाम रखा गया था। अब इसके बारे में बहुत सारी चीजें हैं जो आपको याद रखनी है। बनी कहाँ थी ये? मुंबई के अंदर बनी थी। मैं ब्लू वाला पेन उठा लूँ क्या?
हाँ एक बार इसको स्क्रीनशॉट भी ले लो, फिर मैं गंदा कर देता हूँ तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। <clears throat> बनी कहाँ थी? मुंबई के अंदर बनी थी। फाउंडर थे एओ ह्यूम। अब देखिए कि अब इन्होंने एक्टेवी-, एलन ऑक्टेवियन ह्यूम को फाउंडर के तौर पे, मतलब रिबन कटाई इससे करवा दी। अब इससे क्या होगा कि अब ये भी ब्रिटिशर है एक तरह से, ठीक है, तो अपना खुद का तो है नहीं इंडिया का, तो एक तरह से क्या हुआ कि स्टैंप लग गई कि उस टाइम पे जो लोग आपका, आपके ऊपर रूल कर रहे हैं उनकी परमिशन से आपने किया है ना, तो उससे क्या हो गया कि एक तरह से इसके अगेंस्ट नहीं कोई गया। और ये कांग्रेस का हमेशा रुख भी ऐसा रहा, ये कभी ब्रिटिश के बहुत ज़्यादा अगेंस्ट एकदम से नहीं गए, है ना। ये धीरे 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 धीरे, जैसे जो ब्रिटेन वालों ने किया ऐसे ही इन्होंने किया कि ये भी धीरे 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 अपने आप को डेवलप कर रहे थे। ऐसा नहीं इन्होंने किया कि आते ही ताबड़तोड़ बल्लेबाजी शुरू कर दी, है ना, वो नहीं किया इन्होंने। ये बिल्कुल दब्बू बन के रहे और एंड में फिर उठते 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 एकदम से इन्होंने फिर बहुत सारे रिवोल्ट्स करने शुरू कर दिए। ओके, तो वो इनकी स्ट्रैटेजी काम कर गई और रिबन कटाई इससे करा ली तो ये और काम कर गई, ठप्पा लग गया कि हाँ भैया ये तो जो अभी की ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसी की पार्टी है, उन्हें लगता था ये तो भैया हमारे ही लोग हैं। अब इसके बाद देखिए कि अगर तो आपको फाउंडर पूछ लेगा इसका, तब तो आपको एओ ह्यूम यानी कि एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ही उत्तर मार्क करना है। लेकिन अगर इंडियन फाउंडर पूछ लेगा तो इंडियन फाउंडर में दो आएंगे, एक दादा भाई नौरोजी, एक दिनशा एडुलजी वाचा। इसको दिनशा वाचा के नाम से याद रख सकते हो, एडुलजी अगर याद नहीं रहता तो, ठीक है। इन्होंने <clears throat> इंडस्ट्रीज की डेवलपमेंट के लिए बहुत सारा काम किया था, जिसके लिए इनको नाइटहुड का टाइटल दिया गया था 1917 के अंदर, ठीक है। ये क्वीन जो होती थी उस टाइम पे वो देती थी, ऐसे झुकना होता था क्वीन के आगे, वो तलवार सी पकड़नी होती थी, नौटंकी होती थी, जो भी है, ठीक है। तो इनको फिर नाइटहुड का टाइटल <laughs> मिलता था, ये सब होता था। तो आगे चल के देखेंगे कि रविंद्रनाथ टैगोर को भी मिला है, जब आगे पहुंचेंगे तब देखेंगे, ठीक है। तो एक और सवाल आपके सामने आ जाता है कि जो ग्रैंड ओल्ड मैन है, ग्रैंड ओल्ड मैन किसको कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी को बोला जाता है। और उस अब देखो इससे पहले के वाइसराय पता हो चाहे ना पता हो, कोई ज़्यादा लफड़ा नहीं है, मतलब गवर्नर जनरल का। लेकिन अब यहाँ पे जो है, यहाँ से पता होने शुरू होने चाहिए, हंड्रेड परसेंट पता होने चाहिए, ठीक है। तो आप देखिए कि उस टाइम पे लॉर्ड डफरिन था। कौन था वाइसराय? लॉर्ड डफरिन। अब ये अपने आप को पगले भगवान बताते थे, ठीक है, जबकि बस है कुछ नहीं था, काम सारे गलत करते थे लेकिन खुद के साथ लॉर्ड लगाते थे, तो ऐसे बोलने से थोड़ी बन जाएंगे, ठीक है भाई। तो ये जो सारे का सारा था ये आपका, आप देखिए कि हम कहाँ पे पहुंचे, इंडियन नेशनल कांग्रेस की फॉर्मेशन पे पहुंच गए हैं। इसको उतार लो कॉपी में, और जब भी इंडियन फाउंडर आएगा या तो ये होंगे या ये होंगे, कोई एक ही ऑप्शन में दिया होगा, तो कंफ्यूज नहीं करना है, उतार लो इसको कॉपी में। अब आगे देखते हैं भाई, <clears throat> आप देखिए कि अब ईयर अपना वेन्यू और लीडर, ठीक है, ये जो चार्ट है ये आपको बहुत हेल्प करेगा याद रखने में चीज़ों को। आप देखिए कि 1885 में जब कांग्रेस फॉर्म होती है तो कहाँ पे फॉर्म होती है? बॉम्बे के अंदर फॉर्म होती है। लेकिन यहाँ पे हेड किसको बनाया जाता है? देखिए फाउंडर अलग है, हेड अलग है। यहाँ पे जो प्रेसिडेंट बनाया जाता है वो डब्ल्यू सी बनर्जी को, व्योमेश चंद्र बनर्जी को बनाया जाता है, ठीक है भाई। तो ये आपको एक गलत हो सकती चीज़, तो ध्यान रखना है इस चीज़ को आप।
दूसरी बात, ये हो गया फर्स्ट सेशन, ठीक है, पहला सेशन हो गया ये फर्स्ट सेशन, दूसरा सेशन, तीसरा सेशन, चौथा सेशन। ये बीच में क्या लिखा अभी समझाता हूं। 1886 के अंदर कलकत्ता के अंदर दादा भाई नौरोजी का, ठीक है, ये बने थे, हेड बने थे, प्रेसिडेंट बने थे आईएनसी के। लेकिन ये सिर्फ एक बार नहीं बने, ये तीन बार बने हैं। ग्रैंड ओल्ड मैन इनको कहा जाता है, ये याद रखना मेरी बात, ये आ चुका बहुत बार सवाल। और ये भी पूछा जा सकता है कि कब कब बने। अब वो ऑप्शन में क्या करेगा, चार ऑप्शन देगा और बोलेगा कब नहीं बने, तो तीन ऑप्शन ये दे देगा, तो तीनों पता होने चाहिए। 1886 में, यानी कि कांग्रेस बनने के एक साल के बाद बने एक तो, ठीक है। दूसरा कैसे याद रखना, 1906 वाला, 1906 वाला याद रखने के लिए याद रखना 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ था, पार्टीशन ऑफ बंगाल, उसके बाद बने, ऐसे याद रहेगा आपको अब। और क्योंकि बंगाल का विभाजन हुआ था तो वहीं से याद रहेगा कि कलकत्ता में ही थी ये, ठीक है। ये सेशन इनका कलकत्ता में था, सेशन रखे जाते थे अलग अलग, ठीक है, अलग अलग जगह पे, ये भी कलकत्ता में, ये भी कलकत्ता में। अब ये जो 1893 है ये आपको याद रखना पड़ेगा। 1893 कहा था, लाहौर में, ये लाहौर सेशन था, वहां के ये प्रेसिडेंट रहे, ठीक है। अब मैंने क्या बोला, ये पहला सेशन, ये जो है ब्लू वाले जो लिखा है ये दूसरा सेशन, ये ब्लू वाला तीसरा सेशन, आपको यहीं से पता लगेगा। 85, 86, 87, 87 का मद्रास सेशन होता है तो बदरुद्दीन, बदरुद्दीन नहीं है ये बदरुद्दीन त्याब जी है, ठीक है, बदरुद्दीन तैयब जी। और 1888 में इलाहाबाद के अंदर जो सेशन होता है जॉर्ज यूल। अब सवाल देखिए क्या बोलेगा, पहला मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन बना, तो आपका आएगा बदरुद्दीन तैयब जी। पहला इंग्लिश प्रेसिडेंट कौन बना या फिर ब्रिटिश प्रेसिडेंट कौन सा बना, तो आप बोलेंगे जॉर्ज यूल बना। ये सीधा सीधा सवाल आएगा, कब बना, 1888 में। वो ये भी पूछता है कि कौन से सेशन में बना, इलाहाबाद सेशन के अंदर बना, ये कौन से सेशन में बने, मद्रास सेशन में बने। इसको आप <clears throat> याद भी रख सकते हैं, मतलब कि कैसे भी इसको बस ऐसे याद रख लेना, BCMA, ठीक है, BCMA ऐसे याद रख लो, और क्या करोगे, BCMA, बस इस तरह से लाइन में याद रख लो। ये डेट तो ऐसी है 85, 86, 87, 88, ये तो क्या याद है, 85 में कांग्रेस बनी, उसके बाद चार साल आगे निकाल दो, ठीक है। तो ये चारों बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि इसमें क्वेश्चन बहुत सारे बन जाते हैं। अब देखिए पहले डब्ल्यू सी बनर्जी, दूसरे दादा भाई नौरोजी, देखिए साथ में मैंने दो और लगा रखे हैं, इनमें भी यही थे, तो फिर बदरुद्दीन तैयब जी, फिर जॉर्ज यूल। अब कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें और मैं आपको बता देता हूँ, कुछ कुछ सेशन हुए थे अलग अलग, ठीक है, उनके अंदर देखिए कि क्या क्या हुआ था। देखो 1938 में जो हरिपुर सेशन हुआ था, ये क्वेश्चन बार बार आ रहा है 1938 और 39 का, ये पक्का आने के चांसेस रहते हैं ऐसे सवाल, क्योंकि इसके पीछे की कहानी बहुत तगड़ी है। तो 1938 में जो हरिपुरा सेशन हुआ वहां पे सुभाष चंद्र बोस जो है वो प्रेसिडेंट बन गए। लेकिन अब क्या हुआ, 1939 के अंदर गांधी जी अड़ गए। गांधी जी बोलते कि भैया वोटिंग हो रही थी वहां पे, बोलते कि पी सीतारमैया को वोट करना है, जो मुझे मानता है अपना लीडर वो पी सीतारमैया को यही थे ना, हाँ, पत्ता भाई सीतारमैया, ठीक है, पी सीतारमैया को वोट करना है। अगर सीतारमैया को वोट किया तो समझ लेना गांधी को वोट किया, ठीक है, ऐसा था। लेकिन उस टाइम पे आपको मैं बताऊं, सुभाष चंद्र बोस का जो बोलबाला था बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था, क्योंकि वो एक तरह से बड़े समझ सूझवान और थोड़े अग्रेसिव भी थे। ऐसा नहीं था कि गांधी जी की तरह बड़ा ही शांत स्वभाव, ये नहीं थे वो। तो ये चक्कर हुआ कि लोग उनको ज़्यादा पसंद करने लग गए, और जब वोटिंग हुई तो इनको बेचारे को, सीतारमैया को तो इतने ज़्यादा कम वोट मिले और सुभाष चंद्र बोस को फिर बहुत ज़्यादा वोट मिल गए। तो उस चक्कर में क्या हुआ कि 1939 में त्रिपुरी सेशन, ये याद रखना त्रिपुरी सेशन, ये हरिपुरा सेशन है, ये त्रिपुरी सेशन है। त्रिपुरी सेशन में फिर सुभाष चंद्र बोस बन गए। तो अब गांधी जी अनशन पे बैठ गए, ठीक है, जैसे अन्ना हजारे बैठे थे ऐसे गांधी जी अनशन पे बैठ गए कि भैया इसको नहीं बनने दूंगा मैं। उनका ये था कि इधर माई वे और हाईवे, हाईवे में भी नहीं, हाईवे का भी मैं आप, आपको क्या बोलूँ, वो कहते थे पैरेलली चलो, ज़्यादा ऊपर उड़ने की कोशिश करोगे तब भी नीचे रहेंगे, ऐसा हाल था, ठीक है। तो अब सुभाष चंद्र बोस जी थे जो, तो उनको क्या करना पड़ा, गांधी जी को अपना पॉलिटिकल गुरु मानते थे वो, ठीक है। जब वो अनशन पे बैठ गए भूखे प्यासे, तो फिर इन्होंने क्या किया, इन्होंने बोला ठीक है भैया हम तो रिजाइन करते हैं और निकलते हैं यहाँ से, हम अपना और कुछ काम कर लेंगे, ठीक है। ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक बाद में बनाया था, वो सब बाद में करेंगे बातें जब इनके ऊपर आएंगे सुभाष चंद्र बोस के। लेकिन यहाँ पे ये रिजाइन कर देते हैं, ठीक है, और उसके बाद पी सीतारमैया को नहीं बनाया जाता है, हारे थे वो, ठीक है। तो अब थोड़ी सी शर्म तो दिखानी पड़ेगी ना यहाँ पे कि भैया एक तो आपका क्वालिफाइड कैंडिडेट है उसको निकाल रहे हो और फिर उसके बाद जो हार गया उसको बना दोगे, नहीं। फिर राजेंद्र प्रसाद को बनाया था यहाँ पे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को क्या बना दिया था इन्होंने, यहाँ पे हेड बना दिया था 1939 का प्रेसिडेंट ऑफ त्रिपुरी सेशन। तो ये याद रखना आप मेरी बात कि पूरी कहानी इसके पीछे बना दी है। तो सुभाष चंद्र बोस के रिजाइन देने के बाद कौन बना, राजेंद्र प्रसाद बने। अब 1948 में पत्ताभी सीतारमैया बने थे। आपको याद होगा कि गांधी जी की जो डेथ होती है वो भी 1948 में होती है, जब नाथूराम गोडसे करता है। और उसी ईयर में ये जो पत्ता भाई सीतारमैया है ये भी जो है उसी सेशन में, लास्ट ही सेशन था कांग्रेस का, ठीक है। वो जो अंग्रेज़ों के अधीन वाले जो सेशन हुआ करते हैं ना उस टाइम पे, तो वो ये लास्ट ही सेशन था, ठीक है। उसके बाद बिल्कुल चेंज हो गया था सारा सिनेरियो। ऐसा नहीं था कि जैसे ये सेशंस रखे जाते थे ना इस तरह से सेशन नहीं रखने, ये सेशंस रखने बंद हो गए थे। तो ये लास्ट सेशन था तो जिसके अंदर पी सीतारमैया बने थे। और 1924 के अंदर गांधी जी बने थे प्रेसिडेंट, एक ही बार बने बेलगांव के अंदर, ओके। और 1931 में सरदार वल्लभ भाई पटेल बने कराची सेशन में। और ऐसे ही 1929 के अंदर आप देखेंगे जे एल नेहरू बने लाहौर सेशन में। ऐसी 1937 में फिर बने जे एल नेहरू, दो बार बने हैं फैजपुर सेशन में। यानी सुभाष चंद्र बोस भी दो बार बने और जे एल नेहरू भी दो बार बने हैं, बट उनके साथ अलग सीन हुआ वहाँ। और 1917 में एनी बेसेंट, ये एक आयरिश महिला थी, इनके बारे में अभी आगे जब चलेंगे तो बहुत कुछ इनके बारे में भी बताऊंगा आपको। ये कलकत्ता सेशन में बनी, ठीक है। ये सारे इंपॉर्टेंट लीडर्स हैं, आप देख पाएंगे कि एक भी लीडर इसके अंदर ऐसा नहीं है कि जो आपने नाम ना सुना हो, सभी का नाम आपने सुना होगा। तो इसीलिए मैंने सभी को इंक्लूड कर दिया ताकि पेपर के अंदर आए तो आपको सेशन भी पता होना चाहिए और आपको ईयर भी पता होना चाहिए, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके आगे देखिए, <clears throat> बिल्कुल मेन मेन पॉइंट्स पे आएंगे, जहाँ पे कोई काम नहीं है एलेबोरेशन का वहाँ पे कुछ एलेबोरेट नहीं करूँगा क्योंकि उससे सवाल कभी आएगा ही नहीं। ये कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो सीधे सीधे सवाल आएगा तो आएगा, इसके डेप्थ में कभी सवाल नहीं आएगा। 1893 में गणपति महोत्सव ये स्टार्ट किया बीजी तिलक ने, बाल गंगाधर तिलक या लोकमान्य तिलक कह सकते हो। 1895 में दक्कन महासभा, 1896 के अंदर फिर लोकमान्य तिलक ने यहाँ पे शिवाजी महोत्सव किया था, ठीक है, शिवाजी महोत्सव, ओके। और 1897 में रामाकृष्णा मिशन, फाउंडर थे विवेकानंद, रामा कृष्णा इनके गुरु हुए रामकृष्ण परमहंस, तो उन्हीं के नाम पे रामाकृष्णा मिशन इन्होंने स्टार्ट किया वेदांत की प्रमोशन के लिए, और हेडक्वार्टर इसके बेलूर मठ वेस्ट बंगाल में, ठीक है भाई। अब इसके बाद 1902 आ जाता है। 1902 में गांधी जी अभी कहाँ पे हैं? इंडिया में नहीं आए अभी, अभी कहाँ पे हैं? अफ्रीका के अंदर हैं। तो Gandhi ji published Indian Opinion, ठीक है, ये जो मैगजीन है इन्होंने लॉन्च की। उसके बाद 1904 में अभिनव भारत सोसाइटी बनाई जाती है, यंग लोगों को लेकर बनाई जाती है। इसके कौन फाउंडर थे? विनायक दामोदर सावरकर और उनके भाई गणेश सावरकर, ठीक है भाई। इसको कॉपी करो फटाफट से। आगे देखिए अब, <clears throat> अब 1905 में क्या होता है कि मैंने आपको क्या बताया था कि बंगाल का पार्टीशन होता है, वहां से याद रख सकते हो आप दादा भाई नौरोजी का कि 1906 में वो बनते हैं कांग्रेस के अध्यक्ष, ठीक है। तो वहां से भी मैंने आपको बताया था। 1905 में क्या होता है, बंगाल का विभाजन होता है। जो लोग बोलते हैं कि हिंदी में भी बताओ, हिंदी में भी आपको बता रहे हैं। देखिए इसमें क्या हिंदी बताएंगे, ये चीज़ की सारी जो इंग्लिश लिखी हुई है मैं हिंदी में बोलता जा रहा हूँ। अगर किसी को फिर भी नहीं समझ आएगा और कोई बोले कि यहाँ हिंदी में लिखो, तो भैया कार्लाइल सर्कुलर है, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग, इसको क्या हिंदी में लिखूँ मैं, अब मुस्लिम लीग ऐसे थोड़ी लिखूंगा यार, है ना। तो आप खुद समझदार हैं, तो कोई मेरे को ये मत बोले एटलीस्ट कि भैया इसको हिंदी में भी पढ़ा दो। ये हिंदी और अंग्रेजी तो ये तो सेम ही रहेगी ना भाई, यहाँ पे कहाँ से चेंज हो जाएगी। ये कुछ अब ऐसा लिख ही नहीं रहा हूँ मैं यहाँ पे, और हर चीज़ की मैं हिंदी में ट्रांसलेशन करके बता रहा हूँ आपको। ये सब लिखने इसको तो ये सिर्फ ऐसे ही देखने के लिए लिखा हुआ है, जो बोल रहा हूँ उसके ऊपर जाओ भाई। इसीलिए तो कह रहा हूँ कि पीडीएफ से ज़्यादा आपको ये वीडियो में जो बोल रहा हूँ ना, सुन के आपको सारी चीज़ें समझ आएंगी। 1905 में बंगाल को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं ये लोग, क्योंकि बंगाल के अंदर क्या हो रहा होता है कि बहुत ज़्यादा एकजुटता हो रही होती है। और मैंने आपको क्या बताया था कि सबसे पहला इन्होंने टारगेट किसको किया था, जब ईस्ट इंडिया कंपनी आई थी बंगाल को ही टारगेट किया था। तो दो भागों में बंगाल को बांटने के लिए ईस्ट वेस्ट के चक्कर में इन्होंने दो बंगाल बांट दिए, ठीक है भाई। और उस टाइम पे आपको पता है कि ये सब कुछ एक ही होता था, ये पूरा भारत ही होता था, ठीक है, बांग्लादेश वगैरह ये सब कुछ ऐसा नहीं था कि सब कुछ अलग अलग था। <clears throat> तो यहाँ पे दो भागों में जब उसको बांट दिया तो उसके बाद क्या होता है, वाइसराय कौन होता है इस काम को करने के लिए, जो ये काम करवाता है वो होता है लॉर्ड कर्जन। तो अब कई बार ये पेपर में अंदर आप देखेंगे बहुत बार सवाल आ रखा है एसएससी के अंदर कि कौन से वाइसरॉय ने ये काम किया, तो वो लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का पार्टीशन कराया था, ठीक है, ताकि इनकी अपनी सत्ता बनी रहे और दो भागों में उसको बांट देते हैं। और जो लोग देखिए डिवाइड एंड रूल वाली बात थी कि पूरा जो बंगाल एक साथ ना खड़ा हो पाए, फिर जब बांट देंगे, ज्योग्राफिकल डिवीजन कर देंगे, तो कुछ ही लोग इधर से होंगे, कुछ लोग इधर से होंगे, बहुत फर्क पड़ता है इसका। और 1905 में देखिए फिर क्या हुआ, जब ये चीज़ हुई, ये लोग कर रहे थे, तो स्वदेशी और बॉयकॉट मूवमेंट जो है, स्वदेशी आंदोलन, ये एस एन बनर्जी ने चलाया। उन्होंने मीटिंग बुलाई रातों रात टाउन हॉल के अंदर, कलकत्ता के अंदर, और डिसाइड किया कि 16 अक्टूबर 1905 को हम रक्षाबंधन डे मनाएंगे, हम ये पार्टीशन ऐसे नहीं होने देंगे, उधर वाले लोग, ईस्ट वाले और वेस्ट वाले लोग एक दूसरे को राखी बांधेंगे ताकि हम डिवाइड ना हो। लेकिन अब देखिए कि कितने दिन तक ये सब चलेगा, एक ना एक दिन तो डिवीजन होनी थी, और उसका बीज फिर जब बो दिया था अंग्रेज़ों ने, तो धीरे धीरे उसने अपना बड़ा रूप ले लिया था, और फिर वहाँ पे थोड़ा सा जितने भी ये मूवमेंट्स थे दब गए थे, ठीक है। आज की डेट में भी आप देखिए कि जैसे सपोज कीजिए कि किसान आंदोलन, तो उसको भी दबाने के लिए किस तरह से किया जाता है, डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी खेली जाती है, लेकिन वो फ्लॉप शो हो जाती है आज की डेट में। लोग समझदार बहुत ज़्यादा हैं, हालांकि तब भी समझदार थे, लेकिन अंग्रेज़ों के सामने करते क्या। और आज की डेट में भी देखिए क्या बोलते हैं, हिंदू मुस्लिम या हिंदू सिख, ऐसे करके लड़ाई करवाने की भी कोशिश कर दी जाएगी, या पंजाब हरियाणा के, तो फिर लोग समझदार हो गए हैं, लोग अब ऐसा नहीं सोचते, ठीक है, लोग थोड़ा सा सचेत हो गए हैं, तो वो नहीं करते हैं ये सब चीज़ें। ऐसे ही आप देखिए 1905 के अंदर एक कार, कार्लाइल सर्कुलर आया। कार्लाइल सर्कुलर क्या था कि जो बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन है एजुकेशन के, अगर उनके स्टूडेंट्स आंदोलन में पाए जाते हैं या फिर स्टूडेंट्स उन इंस्टीट्यूशंस को बॉयकॉट करते हैं, वहाँ पे आने से पढ़ाई नहीं करते हैं उन इंस्टीट्यूशन में, तो उन इंस्टीट्यूशंस को जो फंड देती थी ब्रिटिश गवर्नमेंट वो बंद कर दिया जाएगा, ठीक है, एजुकेशन फंड जो होता था। फिर 1906 में अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, अभी तक 1905 तक कोई भी मुस्लिम्स ने अपनी अलग से पार्टी नहीं बनाई थी, ठीक है भाई, जो भी पार्टी थी, जितने भी बड़े बड़े नेता थे वो सभी <clears throat> कांग्रेस के अंदर ही थे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है कि 1906 के अंदर मुस्लिम लीग बना दी जाती है, all India Muslim League. Founder इसके कौन होते हैं? आगा खान थ्री, ख्वाजा सलीमुल्लाह और हकीम अजमल। इनमें से किसी का भी नाम आए तो आप मार्क कर देना, लेकिन कई लोग आप देखेंगे कि इसको रियल फाउंडर इसका जो होता है वो बोलते हैं मोहम्मद अली जिन्ना को। उसका कारण ये है कि मोहम्मद अली जिन्ना इस मुस्लिम लीग को टॉप तक लेके गए, फिर ये जो पाकिस्तान में जाती है ये वही लीग होती है, मोहम्मद अली जिन्ना के साथ ही जाती है, ठीक है। तो इसीलिए रियल फाउंडर मतलब कि जिसकी वजह से नाम ज़्यादा हो गया उस लीग का, ठीक है, समझ रहे हो ना कि वो लोग बोलते हैं कि हमारे लिए जो बेहतरी के लिए सबसे ज़्यादा इस बंदे ने काम किया, हालांकि इसको लीडर ही बनना था इस व्यक्ति को, लेकिन ठीक है। तो मोहम्मद अली जिन्ना को रियल फाउंडर बोला जाएगा, बट सिर्फ फाउंडर की बात है तो इन तीनों में से कोई ना कोई एक होगा, तो उसको मार्क कर दीजिएगा। और इस पॉइंट ऑफ टाइम में कांग्रेस भी बहुत ज़्यादा वीक हो गई थी, क्योंकि बहुत सारे लीडर जो मुस्लिम्स वाले थे वो अलग हो गए और जो कांग्रेस है उसमें सिर्फ हिंदू लोग रह गए थे। और आप आगे चल के देखेंगे तो कांग्रेस और वीक हो जाएगी जब बी आर अंबेडकर आएंगे और वो दलित्स जो होंगे वो भी उसमें से जब अलग हो जाएंगे, क्योंकि अभी तो सिर्फ ये आप देखिए कि कम्युनल नहीं था, ये क्या था, रिलीजन पे था, रिलीजन बेस्ड था। आगे चल के कम्युनल हो जाएगा, मतलब कम्युनिटी बेस्ड हो जाएगा कि भैया ये ब्राह्मण है तो ये इसके साथ जाएगा, दलित इसके साथ जाएगा, सिख इसके साथ जाएगा, ईसाई इसके साथ, मतलब सॉरी ईसाई नहीं आएगा इसमें, मतलब कम्युनिटी बेस्ड हो जाएगा, ठीक है। तो वही चीज़ का फ़ायदा भी आगे ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उठाया था, कम्युनल इलेक्शंस भी कराए थे, वो सभी आएंगे अभी आगे। और दूसरा बात ये है कि ये बनाई कहाँ गई थी 1906 के अंदर, ये ढाका यानी कि बांग्लादेश में बनाई गई थी। उस टाइम पे तो ये सारा बंगाली होता था, लेकिन अभी ढाका बांग्लादेश लिखा है, ठीक है। और हेडक्वार्टर जो है इसके लखनऊ के अंदर है। बनाए देखिए, बना रहे हैं बांग्लादेश के अंदर, लेकिन हेडक्वार्टर इन्होंने लखनऊ के अंदर ही रखा, क्योंकि आप देखिए कि मोस्ट ऑफ द जो रिवोल्ट्स हैं वो सारे नॉर्थ से ही स्टार्ट हो रहे हैं, तो इसीलिए एपिक सेंटर यही था, लखनऊ, पंजाब, बिहार, ये ये सब ज़्यादा एपिक सेंटर में थे, ठीक है। अभी अभी तक की मैं बात कर रहा हूँ, आगे फिर चल के जब गांधी जी आ जाएंगे तो वो सूरत में भी स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, तो वहाँ भी और ज़्यादा होने लग जाएगा ये। तो यहाँ पे जो नॉर्थ वाले लोग थे, आप देखिए वैसे भी कि नॉर्थ वाले लोग जो होते हैं ये थोड़ा सा, आप देखो कि नॉर्थ का इलाका हमेशा जो है ना बैटल्स के लिए रहा है, ज़्यादातर लड़ाइयाँ नॉर्थ के अंदर ही हुई हैं, नॉर्थ के लोगों ने बहुत फेस किया है लड़ाइयों को और बहुत नरसंहार फेस किया है, तो यहीं के लोग थे जो इस चीज़ को एकदम से अपलिफ्ट कर सकते थे। लेकिन वहीं इंडिया के साउथ में जाते हैं तो वहाँ का इलाका उतना युद्ध में इन्वॉल्व नहीं रहा, वहाँ के इलाके थोड़े शांतिप्रिय रहे हैं एज़ कंपेयर टू नॉर्थ, क्योंकि नॉर्थ में बार बार अफगानियों के हमले होते थे और सबसे ज़्यादा लूटपाट, मार कुटाई, नरसंहार, रेप, ये सब चीज़ें नॉर्थ के लोगों को ज़्यादा फेस करनी पड़ती थी उस केस में, ठीक है। तो वहाँ के लोग देखिए वो एक क्या कहते हैं ना, अभी जीन्स में आ जाता है कि ठीक है वो चीज़, तो इसीलिए जितने भी प्रोटेस्ट उस टाइम पे ज़्यादा हो रहे थे सभी नॉर्थ से ही हो रहे थे, मोस्ट ऑफ द प्रोटेस्ट, ठीक है। और हेडक्वार्टर लखनऊ में ही बनाए गए इसके। और ये था सारे का सारा ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के बारे में। अब बात करते हैं 1907 की। अभी बहुत कुछ होना बाकी था, यहाँ तक तो कांग्रेस वीक हुई तो चलो कोई बात नहीं, इतनी भी वीक नहीं हुई थी अभी, क्योंकि सारे हिंदू उसके साथ थे। 1907 के अंदर सूरत स्प्लिट हो जाता है। सूरत स्प्लिट का मतलब क्या है, आप देखिए दो तरह के दल हैं। देखो एक दल है नरम और एक दल है गरम, ठीक है भाई। लेफ्ट राइट विंग, विंग वही हो गया, ठीक है भाई। तो जो नरम वाले हैं यहां पे कौन है, गोपाल कृष्ण गोखले जो मेन लीडर हैं, और जो गरम दल है यहां पे है लाल बाल पाल, ठीक है, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और बिपिन चंद्र पाल, ये तीन जो थे ये गरम के नेता थे। और यहाँ पे क्या होता है अब कि ये लोग जो बोलते हैं गरम वाले, ये थोड़ा सा कहते हैं कि भैया आज़ादी ऐसे नहीं आएगी, थोड़ा हमें स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा, थोड़ा जोश दिखाना पड़ेगा, ठीक है। इनकी थिंकिंग, विचारधारा ये थी कि चाहे थोड़ा बहुत वायलेंस भी करना पड़े तो कोई दिक्कत नहीं है, मतलब कि थोड़ा सा कुछ करने से आएगी, ऐसा नहीं कि आप बिल्कुल शांति से ऐसे करके बैठे हो और आप बोले कि कोई आपको थाली में परोस के दे जाए। लेकिन इनकी विचारधारा अलग थी, ठीक है। ये गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु भी हैं। अगर गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में कोई पूछ ले तो ये गांधी जी के पॉलिटिकल गुरु भी माने जाते हैं। तो अब क्या होता है कि इन दोनों के बीच में यही रहता है कि इससे अच्छा ये है कि इलेक्शन करा लेते हैं आपस में, ये बोलते हैं हमारा हेड बनेगा, ये बोलते हैं हमारा हेड बनेगा। तो रास बिहारी बोस को बीच में लेकर उसको बना देते, उनको बना देते हैं कि आपको ये सारे इलेक्शन कंडक्ट कराने हैं, ठीक है भाई। तो अब होता क्या है कि इनको भी पता होता है, गोपाल कृष्ण गोखले को भी, कि भैया बाल गंगाधर तिलक को लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, ठीक है। आप देखिए कि 1893 में इन्होंने गणपति वाला वो जो महोत्सव है वो भी स्टार्ट किया था, शिव शिवजी वाला महोत्सव भी स्टार्ट किया था, क्योंकि महाराष्ट्र से थे, सॉरी महाराष्ट्र कह रहा हूँ, अपना गुजरात से थे, ठीक है। तो अब इनको पता होता है कि इनको बाल गंगाधर तिलक को लोग बहुत ज़्यादा चाहते हैं। तो होने कहाँ थे इलेक्शन, नागपुर के अंदर होने थे, लेकिन नागपुर में नहीं होते हैं इलेक्शन, क्योंकि इनको पता है कि वहाँ शायद ज़्यादा लोग इनको चाहते थे, तो ज़्यादा चाहते थे तो I think ये महाराष्ट्र से ही थे, मेरे को मेरे को ध्यान नहीं आ रहा कि कहाँ से थे, ठीक है। तो मुद्दे की बात करते हैं, तो नागपुर में इन्होंने होने नहीं दिए, ठीक है, नागपुर में इन्होंने होने नहीं दिए इलेक्शन। तो इन्होंने बोला कि ऐसा करते हैं कि सूरत से करा लेते हैं, ठीक है। तो गुजरात में चले गए, सूरत में कराए इलेक्शन, वहाँ के लोगों से कराए। तो वहाँ पे क्या हुआ कि इनको मिल गए 67% वोट्स, इनको मिल गए 67%। और वहाँ पे हुआ क्या, वोटिंग से पहले बहुत इन्होंने कुछ इनको बोल दिया, इन्होंने कुछ इनको बोल दिया, तो वहाँ पे अंडे, चप्पलें, जूते सब चले। मतलब इतने बड़े-बड़े नेता जो हैं आपस में अंडे, चप्पलें, जूते, टमाटर, प्याज सब चला रखा था इन्होंने, ठीक है। तो कितना अजीब था, आप ये भी समझिए इस चीज़ को। तो बट ठीक है, नरम गरम के बीच में बहस हुई, ये सब हुआ, लेकिन बैलेट बॉक्स को किसी तरह से बचा लिया गया और उसमें फिर बाल गंगाधर तिलक, उस प्रेसिडेंसी से भी बाल गंगाधर तिलक जीत गए। और बाल गंगाधर तिलक का जो जन्म हुआ था वो हुआ था गुजरात के अंदर, तो एक तरह से ये क्या हो जाएगा कि इनकी होम प्रेसिडेंसी हो गई। तो यहीं पे इन्होंने ट्रंप कार्ड खेला था गोपाल कृष्ण गोखले ने। तो ये जब हो गया तो गोपाल कृष्ण गोखले ने बोला कि भैया अब ये बनाने वाले थे बाल गंगाधर तिलक को, तो ये बोलते ये तो बन नहीं सकते हैं। तो ये बोलते काहे को नहीं बन सकते हैं भैया, इलेक्शन जीते हैं। तो बोलते ये आपकी होम प्रेसिडेंसी है, जैसे कि गवर्नर होता है, गवर्नर अपनी होम से कभी भी जो जहाँ उसकी जो होमलैंड है वहाँ से कभी भी वो गवर्नर नहीं बनेगा, बाकी किसी भी स्टेट से बन सकता है। ऐसे ही यहाँ पे कि ये वहाँ से नहीं, सूरत वाली जगह से नहीं बनेंगे और बाहर कहीं होते तो हम बना देते। तो ये एक बहुत बड़ा ट्रंप कार्ड था जो इन्होंने सोचा नहीं और इन्होंने सोच के खेल दिया, ठीक है। तभी तो बोलते हैं ना कि महात्मा गांधी के पॉलिटिकल गुरु थे, ये भी पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा तेज़ थे इस चीज़ में, क्योंकि ये चाहते थे कि अपने ही बंदा हो जो हमारी विचारधारा पे चले, लेकिन ये कुछ नया तगड़ा रिफॉर्म करना चाहते थे। बट फिर भी लोगों ने इनको पसंद किया। लेकिन एट द एंड फिर जब इन्होंने ये कंडीशन रखी तो इन लोगों ने बोल दिया कि भैया आप तो हमारे साथ धोखा कर रहे हो, हमारा पागल बना रहे हो, पहले वहाँ पे इलेक्शन कराने थे, अब यहाँ पे उठा के करा लिया, हमारे साथ विश्वासघात कर रहे हो, तो हम अपना अलग बनाएंगे, आप अपना अलग बनाइए। यहाँ से अब ये जो है स्प्लिट हो गया, इसी को बोलते हैं सूरत स्प्लिट। और यहाँ पे ये जो कांग्रेस थी ये बहुत वीक हो गई, बहुत वीक हो गई। और ये जो थे ये इन्होंने अपना अलग से बना लिया, सारा सिस्टम अलग से छाप लिया इन्होंने, अपनी पार्टी अलग इन्होंने तैयार करना शुरू कर दिया। अब यहाँ पे फिर आप देखेंगे आगे कि गोपाल कृष्ण गोखले बिल्कुल अकेले पड़ जाते हैं। फिर फिर ये गांधी जी के पास भी जाते हैं, तो गांधी जी उस टाइम पे बिजी होते हैं साउथ अफ्रीका के अंदर वहाँ के रिफॉर्म्स लाने में, ठीक है। तो वो उनको बोलते हैं कि ठीक है बाद में मैं आऊँगा जैसे ही यहाँ से फ्री होता हूँ। तो वो सब नौटंकी आगे चलती है, ठीक है भाई, इसको उतार लो कॉपी में। अब आगे देखिए आप कि 1908 में मुजफ्फरपुर का बम कांड होता है। इसमें जो खुदीराम बोस हैं वो करते हैं ये। इसमें होता क्या है कि ये एक तो दो ब्रिटिश ब्रिटिश के जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, दो दो कोई आई थिंक आर्मी के ही लोग होते हैं, ठीक है। तो उनको एक तो बम से उड़ाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो लोग दोनों किसी न किसी तरीके से बच जाते हैं। उसके बाद एक जज होता है, उसने बहुत बार क्या किया होता है कि जैसे जो अपने इंडियन रेवोल्यूशनरीज है ना, बहुत सारे ऐसे रेवोल्यूशनरीज को सज़ा सुनाई होती है, तो इनको बहुत खुंदक होती है उस जज से कि भैया इसने कैसे सज़ा सुना रखी है, तो उसको भी उड़ाने की कोशिश करते हैं। तो 1908 के अंदर ये जो है मुजफ्फरपुर के उसकी गाड़ी के ऊपर बम कांड करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो बच जाता है। लेकिन उसके अंदर जो एक महिला होती है और उसकी बेटी होती है, कैनेडियन महिला होती है, तो वो दोनों मर जाते हैं, ठीक है। लेकिन उसके बाद इनको पकड़ लिया जाता है और फिर फांसी की सज़ा सुनाई जाती है मुजफ्फरपुर जेल के अंदर ही। आई थिंक 11 अगस्त 1908 को दी जाती है फांसी, ठीक है। अब ये कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन फिर भी मैंने बता दिया, मैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ, इसको दूसरे एंगल से मत ले जाना कोई भी लोग। और 1909 में क्या हुआ था, मार्ले मिंटो रिफॉर्म आए थे। मार्ले मिंटो रिफॉर्म क्या बोलते थे, कम्युनल इलेक्शंस। मैंने जैसे पहले भी आपको बताया था कि भैया सिखों के अलग से होंगे, मुस्लिम्स के अलग से होंगे, ईसाइयों के अलग से होंगे, हिंदुओं के अलग से इलेक्शन होंगे, मतलब कम्युनिटी बेस्ड कर दिया इन्होंने सारे का सारे इलेक्शंस अलग अलग। अब इससे क्या हो गया, जो चीज़ पहले नहीं थी वो हो गई। मान लो कि ये एक एरिया है और एक ये एरिया है, मान लो कि यहाँ पे सब लोग हिंदू हैं, सब लोग हिंदू हैं, लेकिन कुछ आप देखिए कि मुस्लिम भी हैं मान लो, और यहाँ पे सब लोग मुस्लिम हैं ठीक है, लेकिन कुछ हिंदू भी हैं। तो जो मेजोरिटी है, मेजोरिटी को तो कोई दिक्कत नहीं थी। मेजोरिटी वाले यहाँ पे क्या बोल रहे थे कि हमारा नेता बने। कम्युनल में यही तो फर्क है, ठीक है। अगर कम्युनल वर्ड ना आता है, कम्युनल इलेक्शन ना आते, तो फिर क्या होता, फिर सभी लोग सोचते कि भैया जो सही बंदा है उसको खड़ा करते हैं। ये देखिए तब से जो बीज बी रखे हैं, तब से जो बीज बीजे गए आज तक वही चल रहे हैं। आज भी की डेट में भी आप किसी भी गवर्नमेंट को देख लीजिए, वो भी धर्म की राजनीति करती है। ये देखिए तब भी धर्म की राजनीति किसने शुरू की थी, अंग्रेजों ने। तो इन्होंने जानबूझ के की थी। अब यहाँ पे जो मुस्लिम्स थे हिंदू बहुतायत एरिया में, ये डरने लगे कि भैया अगर हिंदुओं का राजा बना यहाँ, हिंदुओं का लीडर बना तो हम फंस जाएंगे, हमारी कोई देखभाल नहीं करेगा। इधर मुस्लिम्स वाले इलाके में हिंदू डरने लगे कि भैया अगर मुस्लिम्स का लीडर बन गया तो हमारी देखभाल कोई नहीं करेगा। तो ये इस तरह के इनके कॉन्फ्लिक्ट्स का जो रूट कॉज है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जड़ जो थी, बीज जो था, इन्होंने अंग्रेजों ने यहाँ पे उत्पन्न कर दिया था और ये बहुत बड़ी चीज़ हुई थी। और आप देखिएगा कि ये जो कम्युनल इलेक्शंस हैं इसका कोई खास विरोध भी नहीं हुआ। आप देखेंगे आगे चल के कि गांधी जी आ जाएंगे लेकिन वो भी इसका कुछ खास विरोध नहीं कर पाएंगे, ठीक है। हालांकि उनको आके ये चीज़ करनी चाहिए थी, लेकिन वैसे वो बहुत कुछ करते रहे कि हाँ हम सब भाई भाई हैं, लेकिन यहाँ पे जो ये चीज़ जो इन्होंने की अंग्रेज़ों ने, इसके लिए वो भी कुछ नहीं कर पाए। या फिर ये कहें कि वो इतना लेट आए कि तब तक ये अपना जो जड़ें थी मजबूत कर चुका था, तो एकदम से अब इसको ख़त्म नहीं किया जा सकता था। समझ गए इस चीज़ को कि ये भी क्या था, डिवाइड एंड रूल पॉलिसी थी ये भी। और 1911 में देखिए आप, ये मार्ले मिंटो रिफॉर्म्स हैं। इस टाइम पे भी कौन था, लॉर्ड हार्डिंग था वाइसरॉय। ये यहाँ मैंने लिख दिया 1911 में, वही यहाँ भी था, हार्डिंग ही था, ठीक है भाई। ये पता होना चाहिए इस वक्त कि क्या चल रहा है। और अभी गांधी जी आए नहीं है। 1911 में क्या होता है, दिल्ली दरबार का आयोजन होता है बाय लॉर्ड हार्डिंग। ये सारा ऑर्गेनाइज करता है और ये किसको बुलाता है वहां पे चीफ गेस्ट के तौर पे, जॉर्ज फाइव और क्वीन मैरी को ब्रिटेन से बुलाता है। तो ये लोग आते हैं। अब ये क्या बोलते हैं आप देखिएगा जरा ध्यान से कि बंगाल में ये लोग का हेडक्वार्टर कहाँ था अंग्रेजों का, बंगाल में था। सारे इंडिया को कहाँ से ये रन कर रहे थे एडमिनिस्ट्रेशन को, बंगाल से कर रहे थे। इन्होंने सोचा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि नॉर्थ के अंदर सबसे ज़्यादा लीडर थे और मुस्लिम लीग का हेडक्वार्टर भी कहाँ बना था, लखनऊ में, वो भी नॉर्थ में। ये जितने भी लाल बाल पाल थे वो भी नॉर्थ के अंदर। तो आप देखिए कि जितने भी लोग थे वो नॉर्थ में कर रहे थे सारे की सारा प्रोटेस्ट, और ये बंगाल में बैठे हैं। तो इन्होंने सोचा कि भैया हम कब तक यहाँ पे बैठ के इस एडमिनिस्ट्रेशन को चलाएंगे, तो चलिए वहीं चलते हैं जहाँ पे ये सब हो रहा है। तो इन्होंने अंग्रेज़ों ने अपनी जो कैपिटल शिफ्ट कर दी, दिल्ली में कर दी, ठीक है भाई। इन्होंने दिल्ली में अपनी न्यू कैपिटल किसको बना लिया, दिल्ली को बना लिया। कलकत्ता से दिल्ली आ गए अब। और जब से ये आए हैं उसके बाद ये बंगाल जो है ना, ये वैसे का वैसा ही पड़ा है, किसी ने इसको सुधारने की कोई कोशिश नहीं की। आप देखिए कि सबसे पहले यहाँ पे डेवलपमेंट स्टार्ट हुई, लेकिन आज की डेट में कोई खास डेवलपमेंट है नहीं है। बंगाल को आज भी देखेंगे तो आपको पुराने दिन याद आ जाएंगे उन्नीस सौ सैंतालीस वाले देश के, है ना। तो और ना कोई इंडस्ट्री है ना कुछ है। ये बड़ा एक वो है, दुर्भाग्यपूर्ण है बंगाल के अंदर, जबकि यहीं पे सब कुछ स्टार्ट हुआ। और आप देखिए उसके बाद क्या हुआ कि इन्होंने बोला कि हम बंगाल के पार्टीशन जो हमने किया था 1905 में उसको रिफ्यूज़ कर देते हैं। भाई अजीब, मतलब कुछ भी हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और वाली बात कि अब इसको रिफ्यूज़ कैसे कर दोगे भाई, जब तुमने बंगाल के अंदर पार्टीशन करके दो भागों में वो जो बीज था डिवाइड एंड रूल का वो उत्पन्न कर दिया, अब तुम उसको कहो कि हम वापस ले लेंगे, ऐसा थोड़ी होता है। और उससे बड़ी बात देखिए, इधर कह रहे हैं पार्टीशन को वापस ले रहे हैं हम, और नीचे क्या कर रहे हैं, फॉर्मेशन कर रहे हैं बिहार और उड़ीसा की। अब आप देखिए कि क्या ज़बरदस्त गेम खेलते हैं। जाते जाते भी यहाँ पे ऊपर वाले भाग को काट गए और एक नीचे वाले को काट गए। यहाँ बना उड़ीसा और यहाँ बना बिहार, ये बंगाल से ही बने हैं। तो अगर कोई पूछ ले कि उड़ीसा और बिहार कब बने, तो आप बोलेंगे कि 1911 में ही ये जो इनकी डिवीजन थी ये पास कर दी थी इन्होंने, ठीक है भाई। और आप देखिए कि <clears throat> यहीं पे ही एक ये जो जॉर्ज फाइव थे, इन्होंने क्या किया था, ये देखो ये 1911 की बात है, लेकिन दो साल के बाद 1913 में इन्होंने रविंद्रनाथ टैगोर को, टैगोर क्यों लिख दिया, टैगोर आएगा, रविंद्रनाथ टैगोर को हाँ नाइटहुड के टाइटल से सम्मानित किया था। मैंने पहले भी आपको बताया था कि नाइटहुड का टाइटल कैसे, वो तलवार यूं करके उसके आगे झुकना पड़ता था, फिर वो नाइटहुड का टाइटल देते थे। तो ये सब नौटंकी करते थे ये अंग्रेज लोग। ओके, तो यहाँ अब हम दिल्ली दरबार तक कर चुके हैं। अब देखते हैं कि इसके आगे क्या गेम खेली जाएगी। अब देखिए कि 1911 में तो ये प्रपोजल पास हुआ था, 1912 में कैपिटल को शिफ्ट कर दिया गया था दिल्ली से कलकत्ता पे, ठीक है, इंडिया की कैपिटल शिफ्ट हो गई थी। 1913 में अब देखिए कि क्या होता है, गदर पार्टी बनाई जाती है। अब आप सोचें कि ये गदर पार्टी क्या है, ये वर्ड ही अपने आप में आपको डिफाइन कर रहा है। गदर का मतलब है कि बेसिकली किसी के अगेंस्ट हमने एक तरह से बहुत बड़ी वॉइस रेज करना, ठीक है। ये जो है ये मेनली सिखों के द्वारा बनाई गई थी गदर पार्टी, और ये बनाई गई थी सैन फ्रांसिस्को में, यानी कि यूएस में। देखिए आप, जो सिख थे, सिख धर्म के लोग थे, ये ऑलरेडी क्या था कि अलग अलग कंट्रीज में फैले हुए थे, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे सिख उस टाइम पे क्या था कि व्यापारी भी होते थे। तो ये क्या ऐसा नहीं था कि सिर्फ इंडिया तक फैले थे, ये अलग अलग कंट्रीज में जाके फैल गए थे, यूएसए में, कनाडा में। हालांकि बाद में मैं आपको बताऊंगा ये कोमागातुमारा वाला भी कि यू कैनेडियंस ने, कनाडा वालों ने इनका मतलब एंट्री भी बंद कर दी थी उसके बाद, क्योंकि ये लोग, अब देखिए कि क्या होता था कि जब आप किसी कंट्री में जा रहे हो तो ऐसा तो है नहीं था, पहले ऐसा नहीं था कि बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट लॉज थे या क्या था, बहुत सारे लोग क्या था इलीगली भी चले जाते थे कहीं भी, क्योंकि इंडिया में बहुत सारे लोग परेशान हो रखे थे। तो किसी भी तरीके से उनको ये था कि कुछ लोग तो ऐसे थे कि जो समुद्री जहाज़ों पे चढ़ के फिर पानी के रास्ते से किसी तरह से घुस जाते थे दूसरे देशों में जाके, तो मतलब अलग अलग चीज़ें होती थी, ठीक है। कुछ व्यापारी होते थे वो जेन्युइन तरीके से जाते थे, तो अलग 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 चीज़ें हैं इसके अंदर भी।
तो उन्होंने इनके फाउंडर जो है लाला हरदयाल, करतार सिंह, बरकतुल्ला, ये सब आपको देखने को मिलेंगे। मेनली लाला हरदयाल का ही आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा कि किसने गदर पार्टी बनाई और कब बनाई, 1913 में, ठीक है। इनका काम क्या था, ये वहाँ बाहर जाके बहुत मेहनत करते थे, वहाँ पे बहुत सारा पैसा कमाते थे और आपको पता है कि उस पैसे की वैल्यू इंडिया में अलग रहेगी, है ना, जो फॉरेन में कमाएंगे। ये सबसे बड़ा कारण था इसका। तो फॉरेन फंडिंग जिसको हम कहते हैं, आज की डेट में लोग बोलते हैं कि किसान आंदोलन में भैया फॉरेन से पैसा भेजा जा रहा है, क्यों ना भेजें भैया, पहले जब अपने देश को आज़ाद कराना था तब तो लोग भेज रहे थे, तो आज किसानों को की मांगे हैं उनको पूरा कराना है। तो किसानों के बहुत सारे गाँव के बच्चे हैं जो गए हुए हैं बाहर, पंजाब से इतने सारे लोग गए हुए हैं, तो आज जब पंजाब को ज़रूरत है तो क्या वो नहीं भेजेंगे पैसे वहाँ से? तो यहाँ पे क्या मतलब आंदोलन के ऐसे ही चल जाते हैं। इंडिया में जितने आंदोलन चल रहे थे सब यही पैसा भेज रहे थे भैया, उससे पहले तो कोई आंदोलन खास चला ही नहीं। आप देखिएगा कि जब जब ये आए हैं इन्होंने बहुत सारी फंडिंग इंडिया में स्टार्ट की है, उसके बाद आप देखिएगा कि कितना ज़बरदस्त तरीके से आगे आंदोलन पिक करेंगे, है ना। इससे पहले तो आंदोलन ही नहीं चल रहे थे, कुछ हो ही नहीं रहा था इंडिया में सच, ठीक है। तो पैसे की तो ज़रूरत हर जगह पर होती है, तो वही यहाँ पे था। तो अब क्या होता है कि 1914 में देखिए आप कोमागातू मारा शिप इंसिडेंट, इसमें क्या होता है कि बाबा गुरदित बाबा गुरदित सिंह जी जो होते हैं ये सिंगापुर के बिजनेसमैन होते हैं, ये होते हैं इंडो कैनेडियन, यानी इंडिया के भी रहने वाले और कनाडा के भी रहने वाले, दोनों जगह पे ही रहते थे, बिजनेसमैन होते थे ये सिंगापुर के, ठीक है। तो ये जो है उस टाइम पे कनाडा ने क्या किया था, बंद कर दिया था बहुत सारे मतलब पंजाब के लोगों का वहाँ पे एंट्री, तो जो भी जाता था उसको एंट्री नहीं करने देते थे, क्योंकि यहाँ पे जो हालात थे, इंडिया के हालात थे, उनको पता था कनाडा वालों को कि भैया वहाँ पे बहुत सारा ये नौटंकी चल रही है, ब्रिटिशर्स के ये गुलाम हैं, तो सिक्योरिटी रीज़न भी थे, बहुत सारी दिक्कतें थी वहाँ पे, क्योंकि फिर ये वहाँ जाके कनाडा में जाके अपनी पार्टीज फॉर्म करेंगे। और बाबा गुरदित सिंह जी का सिर्फ इतना सा कंसर्न होता था कि अगर आप दूसरी कंट्रीज में जा रहे हो तो आप वहाँ भी इस चीज़ को स्टार्ट कर सकते हैं, एक तरह से वो होता है ना कि सीड बो सकते हैं, फिर वहाँ पे भी जब वो चीज़ बड़ी हो जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है, आज की डेट में देखिए आपकी कनाडा के अंदर कितने सारा पंजाब बस गया, आधा पंजाब हो गया कनाडा के अंदर, तो वहाँ पे अब कोई चीज़ बोली जाएगी तो ऐसा नहीं है कि उसको हल्के में ले लिया जाएगा, ठीक है, वो एक इंटरनेशनल प्रेशर हो गया एक तरह से, ये समझ लीजिए। तो वो उनकी थिंकिंग थी उस टाइम के लोगों की, बहुत सारे लोग ऐसे भी थे आप देखिए। तो उन्होंने क्या किया था, ये चार्टर किया था, कोमागातू मारा शिप जो था ये चार्टर किया था और रिस्क लिया था बहुत बड़ा, और ये वहाँ पे गए थे कि एंट्री अलाउड कर दी जाएगी ऐसे, लेकिन उन्होंने नहीं किया था। इसमें लगभग आप देखिए कि 352 के आसपास सिख गए थे, 12 हिंदू गए थे और 10-12 मुस्लिम्स गए थे, ऐसे ऐसे अलग अलग लोग गए थे, ठीक है। लेकिन वहाँ पे उन लोगों ने मना कर दिया इनकी एंट्री को, और सिर्फ 24 लोगों को ही वहाँ पे एंट्री अलाउ हुई थी, जो कि उनके रूल्स के अकॉर्डिंग फिट बैठ रहे थे, बाकी सबको वापस। तो ये 1914 का कोमागातू मारा शिप इंसिडेंट है, ठीक है भाई।
ये I think जापान से चला था ये जहाज कोमागातुमारा। और उसके बाद अब देखिए कि 1915 आ गई है और गांधी जी इंडिया में आ गए हैं और अभी ये एक डेढ़ साल अपना आराम से अपना आश्रम उश्रम बनाने में व्यवस्था करने में लगाएंगे। आप देखिए कि 1916 में साबरमती का आश्रम एस्टेब्लिश किया गया, तो ये अभी मतलब अपना, क्योंकि इनको बहुत लंबा खेलना था अभी, तो ये आराम से अपना आश्रम वगैरह अपना अड्डा बना रहे हैं। पहले भैया कहीं जगह तो बनाएंगे ना, हेडक्वार्टर तो बनाएंगे अपना। अब ये तो अकेले आर्मी थे, वन मैन आर्मी, तो भैया इनके पीछे तो अभी बहुत सारे लोगों ने लगना था, तो इन्होंने पहले अपना आश्रम बनाया। और आपको मैंने बता रखा है कि गोपाल कृष्ण गोखले कौन थे, इनके पॉलिटिकल गुरु थे। तो सीधा सीधा सी बात है कि पूरी की पूरी कांग्रेस की बागडोर इन्हीं के हाथ में आने वाली थी। कांग्रेस का मतलब गांधी, आगे ये होने वाला था, ठीक है। अब देखिए कि 1916 में क्या होता है। अब देखो यहाँ पे आए हैं, लेकिन पीछे के जो कम्युनल इलेक्शन चल रहे हैं उसके बारे में इन्होंने कुछ किया नहीं है, क्योंकि शायद आ, एकदम से आके उस चीज़ पे कर भी नहीं पाएंगे कुछ, ये भी एक कारण रहा होगा। और तब तक वो अपनी रूट्स भी बहुत ज़्यादा स्प्रेड कर चुका था, एक ये कारण भी रहा होगा, ठीक है। तो एनीवेज वो जो भी कारण है, लेकिन आगे आपको चल के देखने को मिलेगा कि आगे फिर नहीं अपोज करते हैं। यहाँ तो ठीक है, आगे फिर एक गलती करते हैं, वो आगे चल के देखेंगे जब हम पहुंच जाएंगे वहाँ। तो आप देखिए कि 1916 में क्या किया गया था, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की स्थापना की गई थी। किसने की थी? मदन मोहन मालवीय ने, एनी बेसेंट और एक और पर्सन थे सुंदरलाल, इनके साथ मिलके की थी, ठीक है। तो मेन जो बंदे थे वो मदन मोहन मालवीय। अब 1916 में क्या होता है, लखनऊ का पैक्ट होता है। इसमें क्या होता है कि जब आप देखिए कि अभी गांधी जी आ तो गए हैं 1915 में, लेकिन यहाँ पे होता क्या है कि कांग्रेस जो है, कांग्रेस है जो, उसमें सारे बुढ़े रह गए हैं, सभी क्या है, बुढ़े रह गए हैं, बुढ़े, ठीक है। तो कांग्रेस में सभी जब बुढ़े रह गए हैं तो यार अब क्या किसी देश का कोई रिफॉर्म जो होता है वो बुढ़े कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं, सभी वृद्ध लीडर हैं यहाँ। तो उसके लिए फिर क्या था, इन्होंने सोचा कि, और ऊपर से ये इतनी वीक हो गई, आप देखिए कि यहाँ तक आपको कहीं भी कांग्रेस दिखाई दी? नहीं दिखाई दी, दिख ही नहीं रही कांग्रेस कहीं, पिक्चर में ही नहीं है, क्योंकि मुस्लिम लीग अलग हो गई, एक्सट्रीम लीडर्स अलग हो गए, और ये खुद ही बचे हैं बस अब वृद्ध लीडर। तो अब ऐसे में क्या था कि जो आपके बाल गंगाधर तिलक, लाल बाल पाल थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने रिक्वेस्ट की मुस्लिम लीग को कि आप वापस से आइए और कांग्रेस को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आप अलग से कुछ नहीं कर पा रहे हैं, वो अलग से कुछ नहीं कर पा रहे हैं। तो उसी को हम कहते हैं लखनऊ पैक्ट, ठीक है। आप देखिए कि लड़ाई हुई, अंडे टमाटर चप्पलें सब चली, लेकिन फिर भी बाल गंगा लाल बाल पाल, जो बाल गंगाधर तिलक हो गए, लाल लाजपत राय हो गए, बिपिन चंद्र पाल हो गए, फिर भी उन लोगों ने क्या किया कि कांग्रेस की हेल्प की। उन्होंने देखा कि अलग थलग पड़ रहे हैं, क्योंकि अल्टीमेटली मोटो सेम था, गोल सेम था, तो उन्होंने हेल्प की इनकी। मतलब कि एक तरह से आप ये मान लीजिए कि उनके वैचारिक मतभेद थे, बट ऐसे अंदर से सब लोग एक ही थे, सब यही चाहते थे कि आज़ादी मिले, है ना।
तो उन्होंने फिर से कांग्रेस की हेल्प की उसको रीजनरेट करने के लिए। तो यहाँ पे मुस्लिम लीग फिर इसके साथ जुड़ती है कांग्रेस के साथ और फिर ये स्ट्रेंथन होती है, ठीक है। अब 1916 में ही क्या है कि बाल गंगाधर तिलक क्या करते हैं, होम रूल मूवमेंट स्टार्ट करते हैं कि भैया अब हमारा स्वदेशी राज रहेगा, होम रूल मूवमेंट। इसमें क्या होता है कि पहली जो स्टार्ट की जाती है वो की जाती है होम रूल मूवमेंट पुणे में, ठीक है। और इनको देख के फिर एनी बेसेंट जो होती हैं, एनी बेसेंट भी स्टार्ट करती हैं। एक सेकंड रुकिए आप, एक सेकंड रुकिए, ठीक है, अर्जेंट कॉल आ जाते हैं कई बार, ठीक है। अब देखिए कि इन्होंने की स्टार्ट पुणे में अप्रैल के अंदर, ठीक है, लेकिन एनी बेसेंट ने भी इनको देख के फिर स्टार्ट कर दी मद्रास के अंदर। एनी बेसेंट कौन थी? एक आयरिश महिला थी, ठीक है। और इन्होंने दो न्यूज़पेपर भी निकाले इसके चक्कर में, एक तो इन्होंने निकाला मराठा और दूसरा केसरी, यहाँ लिख देना कहीं, मराठा और केसरी, ठीक है। और इनको देख के ही, इनको देख के ही एनी बेसेंट ने common and new India, Annie Besant ने जो निकाले कॉमन और दूसरा था न्यू इंडिया, ठीक है भाई। तो ये दो जो निकाले एनी बेसेंट ने निकाले, उतार लो इसको कॉपी में। अब आगे देखिए आप कि अब गांधी जी का टाइम शुरू हो गया। सबसे पहला आंदोलन गांधी जी ने कौन सा किया था? चंपारण आंदोलन किया था 1917 के अंदर। ये इंडिगो फार्मर्स के लिए किया था, आप लिख सकते हैं यहाँ पे इंडिगो फार्मर्स के लिए। हुआ क्या था इसके अंदर कि जो गवर्नमेंट थी उस टाइम की, ब्रिटिश गवर्नमेंट, इसने बोला था कि जो इंडिगो अपने खेत में उगाएगा उसको तीन गुना हम ज़्यादा पैसा देंगे, लेकिन ना तो इन्होंने तीन गुना ज़्यादा पैसा दिया, ऊपर से कम दामों में इंडिगो खरीद रहे थे, और जहाँ पे इंडिगो की फसल उगाई जाती थी वो ज़मीन तो बंजर हो ही जाती थी, आसपास की ज़मीन भी बंजर हो जाती थी। तो इस चक्कर में सारे के सारे किसान जो हैं गांधी जी के पास आए थे। आ, नाम नहीं मेरे को याद आ रहा, एक सेकंड रुकिए, मैं नाम बताता हूँ आपको कि कौन आया था, मैं नाम भूल गया उनका। हाँ, किसानों के बिहाफ पे आए थे राजकुमार शुक्ला जी, ठीक है, राजकुमार शुक्ला जी आए थे गांधी जी के बाद। ये नाम याद रखना, आपको भूलना नहीं है मेरी तरह, ठीक है। तो मेरा चल जाएगा, आपका नहीं चलेगा। राजकुमार शुक्ला जी आए थे, बहुत देर हो गई यार खड़े खड़े, मैं अभी टांगे दुखने लग गई अभी, कब से बना रहा हूँ मैं वीडियो, चलिए कोई नहीं। तो राजकुमार शुक्ला जी आए यहाँ पे, इनके पास, गांधी जी के पास, कि ऐसे ऐसे किसानों के साथ हो रहा है तो आप हेल्प कीजिए। तो इन्होंने हेल्प की और उसके बाद किसान अंग्रेज़ मान गए थे और तीन गुना मुआवजा भी उन्होंने दिया इनको, किसानों को, ठीक है।
तो तब से इम्पैक्ट पड़ गया गांधी जी का कि हाँ ये नॉन वायलेंस के साथ हम बहुत कुछ कर सकते हैं। देखिए कुछ कुछ चीज़ें होती हैं जो रिफॉर्म्स वाली, वो तो नॉन वायलेंस से की जा सकती हैं, बट हर चीज़ नॉन वायलेंस से नहीं की जा सकती है, ठीक है। वो अब आपको आगे जाके देखने को मिलेगा, क्योंकि जब वर्ल्ड वार हो रहा था तब अंग्रेज़ इंडिया को बोल रहे थे, इंडिया के नेताओं को कि भैया आप हमारी सपोर्ट कीजिए वर्ल्ड वार के अंदर, आप अपनी सेना को भेजिए, अपने लोग को बोलिए। तो भैया इतना ही नॉन वायलेंस का था, तो गांधी जी ने तब ये क्यों नहीं बोला इनको कि नहीं भैया हम नहीं भेजेंगे, पहले मना किया फिर एंड में भेज दिया लोगों को, है ना। तो कितने लोग मारे गए वहाँ वर्ल्ड वार के अंदर, लाखों लोग मारे गए। चलिए, तो 1918 के अंदर फिर क्या होता है, गांधी जी फिर करते हैं खेड़ा आंदोलन करते हैं और अहमदाबाद मिल स्ट्राइक करते हैं। ये भी लोगों के हकों के लिए ही था, यही समझ लीजिए कि अहमदाबाद के अंदर क्या था, जो मिल थी वहाँ के लोगों को पैसा नहीं दिया जा रहा था, बस रात दिन उनसे ओवर टाइम कराया जा रहा था शिफ्टों के अंदर। तो कहने का ये मतलब था कि उनको दिक्कत हो रही थी, वो गुजारा भी नहीं चला पा रहे थे। और गवर्नमेंट का ये कहना था, ब्रिटिश गवर्नमेंट का, कि भैया अभी हमारी सेल नहीं हो रही इसलिए। अरे भैया सेल नहीं हो रही तो फिर काहे को इतना बना रहे हो माल, जब सेल ही नहीं हो रही है तो। तो इस वजह से फिर दोबारा से प्रोटेस्ट की गई, गांधी जी ने यहाँ भी अनशन किया, अपना आंदोलन चलाया और उसके बाद इनको सबको जो इनकी सैलरीज रुकी हुई थी और ओवर टाइम था सब कुछ दिया गया। और उसके बाद गांधी जी ने बोला कि ऐसे बात नहीं बनेगी, यहाँ पे लेबर यूनियन बना देते हैं, क्योंकि अब सिंगल कोई बंदा जाएगा तो उसकी बात कोई नहीं सुनेगा, लेकिन अगर लेबर यूनियन बना दी जाएगी तो फिर आप अपनी कंप्लेंट यूनियन के पास, जैसे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है तो उसकी एक यूनियन है, ठीक है, तो आप अपनी कंप्लेंट यूनियन के पास लेके जाइए, फिर वो यूनियन आपके बिहाफ पे आगे बात करेगी। तो यूनियन क्या है, सब लोगों का समूह है, तो एक तरह से इम्पैक्ट पड़ेगा। अब देखिए 1919 आता है। 1919 में मोंटेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स होते हैं। ये क्या थे, ये कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स आप इनको कह सकते हो कि जैसे इंडिया की जो असेंबली है उसको दो भागों में बांटा जाएगा, यहाँ पे डुअल सिस्टम जिसको हम डायर्ची कह सकते हैं वो ऑप्ट किया जाएगा। बस आपको इतना याद रखना है, मोंटेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स का बाय 1919 में कौन था वाइसरॉय, यही है नाम उसका वाइसरॉय का, मोंटेग चेम्सफोर्ड, ठीक है। अब इसके बाद देखिए ये जो रॉलेट एक्ट है ना, इसको ऊपर डाल लेना, यहाँ नीचे मत डालो, नहीं तो आप कंफ्यूजन हो जाएगा, ठीक है। सीक्वेंस सही रहना चाहिए, ये मैंने लिख दिया था तो इसीलिए मैं अब चेंज नहीं कर रहा हूँ। रॉलेट एक्ट को इसलिए मैंने यहाँ पे डाल दिया। अब होता क्या है कि मोंटेग चेम्सफोर्ड के बाद रॉलेट एक्ट आ जाता है, तो अंग्रेज टिकने तो दे नहीं रहे थे। अब इन्होंने रॉलेट एक्ट निकाले। रॉलेट एक्ट में क्या था कि कोई भी बंदे को हम शक की बुनियाद पे गिरफ्तार कर सकते हैं भैया और उस पर केस ट्रायल चला सकते हैं। तो ये कैसा था रिफॉर्म, ये तो पता नहीं क्या कर दिया इन्होंने, एकदम से तबाही मचा दी। तो लाल बाल पाल जो बाल गंगाधर तिलक थे, ये सब लोग जितने भी स्टूडेंट्स थे, ये क्योंकि यूथ के नेता थे, ठीक है, ये यूथ को अपने कंट्रोल में रखते थे। और जो गांधी जी थे ये अपने जो बुजुर्ग नेता होते थे, बुजुर्ग लोग होते थे उनके साथ, ठीक है, तो वैसा रहता था।
क्योंकि यूथ कभी भी नॉन वायलेंस वाली साइड में जाता नहीं था, और वो आपको भी पता है, है ना, खून जो होता है गर्म होता है, खौलता है फिर तो आज़ादी के लिए। तो ये जो था, इन सब ने लाल बाल पाल ने जा जा के स्टूडेंट्स को इसमें जागृत किया, बहुत सारे स्टूडेंट्स इनके साथ जुड़ गए, ठीक है। और उसके बाद देखिए कि होम रूल मूवमेंट जैसे हुई थी, पहले मैंने बताया था बाल गंगाधर तिलक ने स्टार्ट की थी, तो वो जो पत्र लिखते थे, अपना न्यूज़पेपर लिखते थे, बहुत लोग पढ़ रहे थे, उनके साथ बहुत लोग जुड़ गए थे। तो अब वहाँ तो उन्होंने कह दिया कि इंडियन सेक्रेटरी को पपेट बना के कि भैया इंडियन सेक्रेटरी बोल रहा है, वो तो पपेट होता था गवर्नमेंट का, कि आप ज़रूर हम कुछ अच्छा करेंगे अच्छा करेंगे, तो सभी स्टूडेंट्स को शांत करा दिया, सारी मूवमेंट को शांत करा दिया। लेकिन अब यहाँ पे क्या रोलेट एक्ट ले आए ये, अच्छा तो क्या करना था, रोलेट एक्ट ले आए, ठीक है, कि किसी को भी गिरफ्तार करेंगे। तो फिर जब स्टूडेंट्स को पता लगता है तो वो इस मूवमेंट में आगे आते हैं। और गांधी जी क्या करते हैं, गांधी जी जगह जगह जाके अलग अलग जगह पे प्रोटेस्ट करते हैं, लोगों को सभाएं करते हैं, लोगों को अवेयर करते हैं। और इन्हीं सभाओं का एक पार्ट होता था जलियांवाला बाग के अंदर होना था उस दिन, ठीक है। बैसाखी का दिन था, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। उस दिन बहुत सारे लोग वहाँ इकट्ठे हुए थे और वहाँ पे जनसभा को संबोधित ही करना था कि भैया ऐसे ऐसे एक नया कानून, काला कानून जिसको कहते हैं, रोलेट एक्ट क्या है, काला कानून, इसको लाया जा रहा है, इसको काले कानून के तौर पे भी जाना जाता था। तो भैया आपको अवेयर रहना है, इसके लिए फैलाओ सब जगह पे ये बात। लेकिन अब एक व्यक्ति था गद्दार जिसका नाम था हंसराज, उसने जाके जनरल डायर को बता दिया, वो जनरल होता था यहाँ का। जनरल डायर ने क्या कहा कि चलो भैया ठीक है, आने दो एक बारी सबको। सब लोग अंदर आए, दीवारें थी वहां पे ऊंची ऊंची, तो ये हंसराज को उसने बोल दिया कि भैया तू कर देना दरवाज़ा बंद। इस महानुभाव ने जो निकलने का दरवाज़ा था वो कर दिया बंद। अब एक दरवाजे पे उसने लगा ली सारी की सारी तोपें और गोलियां, ठीक है। और उसके बाद दे गोली पे गोली, दे गोली पे गोली, वहाँ जितने इनोसेंट लोग थे सब लोगों के ऊपर उसने गोलियां चलाई, क्या बच्चे क्या बूढ़े, तो इतना दुर्गति कर दी। और आप देखेंगे जब कभी जाके वहाँ जलियांवाला बाग, अभी तो वहाँ पे रेनोवेशन चल रही है तो खुला नहीं है, लेकिन जब भी खुल जाए कभी देखोगे तो वहाँ पे एक कुआं भी है। तो लोगों ने सोचा कि हम अंग्रेज़ों से नहीं मरेंगे, हम कुएं में जाके अपनी जान देंगे, तो बहुत सारे लोग कुएं में कूद गए थे उस टाइम पे, ठीक है। तो लगभग कहा जाता है ऐसा कि सोलह सौ लोग इसमें मारे गए, लेकिन ये सिर्फ एक ऐसा ही डेटा है, रियलिटी में तो बहुत लोग मारे गए थे, ठीक है। तो वो सबसे बड़ा नरसंहार था जिसका बदला जिसका बदला लिया था उधम सिंह ने, ठीक है। शायद मेरे ख्याल से बाईस पता नहीं तेईस साल बाद कुछ ऐसे उसने क्या किया था। इसके बाद जनरल डायर तो चला गया था अपना ब्रिटेन, वो तो एकदम मजे में रह रहा था, उन्होंने कुछ नहीं बोला इसको भाई, ये एकदम फुल ऑन, इसको पता नहीं क्या क्या ऑनर्स वगैरह दे रहे थे वो। तो उधम सिंह वहाँ पे गया, इसकी जो बेटी थी वो कुछ ऐसा अफेयर उफेयर हुआ इनका, ठीक है। और फिर भरी असेंबली में उसने अपनी गन निकाल के, जहाँ पे जनरल डायर को सम्मानित कर रहे थे ब्रिटिश एम्पायर के अंदर, वहाँ भरी असेंबली में जाके उसके गोली मारी और बताया कि भैया ये हमने जलियांवाला बाग मैसेकर का बदला लिया है, ठीक है। तो ये चीज़ हुई थी, ऐसे भी लोग थे यार आज़ादी के दीवानी।
क्योंकि एक बंदा इतना बड़ा क्राइम कर गया और उसके ऊपर ट्रायल नहीं चलाया जा रहा, लेकिन इंडिया वाले छोटा सा कुछ भी कर दें तो उसके ऊपर ट्रायल चलाया जा रहा था। मतलब ये भी दोगला स्टैंडर्ड था। आप देखिए इसके बाद देखिए क्या होता है, खिलाफत आंदोलन होता है। मोहम्मद, ये खिलाफत आंदोलन क्या था एक्चुअली में, ये जो ब्रिटिशर थे ये सिर्फ इंडिया पे राज नहीं कर रहे थे, ये बहुत सारी एशिया की कंट्रीज पे राज कर रहे थे। उस टाइम पे टर्की के अंदर भी इन्हीं का राज चल रहा था। और टर्की के अंदर क्या था कि जैसे इंडिया में पेशवा की गद्दी थी, ऐसी वहाँ पे खलीफा की गद्दी थी, ठीक है। और इन्होंने देखा कि भैया जैसे इंडिया में पेशवा की गद्दी को ख़त्म किया, वही स्ट्रेटजी वहाँ अपनाई इन्होंने, क्योंकि वहाँ भी इनके कंट्रोल में से बाहर थी परिस्थितियाँ। तो इन्होंने क्या किया, खलीफा की गद्दी को ही ख़त्म कर दिया, ताकि ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, मतलब खलीफा रहेगा ही नहीं तो लोग सुनेंगे किसकी। तो खलीफा की गद्दी को ही ख़त्म कर दिया। उस ट्रीटी को बोलते हैं सीवर्स ट्रीटी, ठीक है। और इससे क्या कर दिया इन्होंने, टर्की को दो भागों में बांट दिया, वही जैसे बंगाल में विभाजन किया ऐसे ही वहां पर विभाजित कर दिया। और इसी के आंदोलन में पूरे टर्की में आंदोलन हुआ था इसी चक्कर में, और इंडिया से भी आंदोलन हुआ था, क्योंकि इंडिया वालों ने देखा कि भैया वहां पे हो रहा है, तो इन्होंने भी, जो यहाँ के मुस्लिम थे उन्होंने भी इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाया और उन्होंने भी बोला कि हम यहाँ भी करेंगे उसके लिए आंदोलन। तो मोहम्मद अली और शौकत अली, इनको अली ब्रदर्स बोलते हैं, इन्होंने आंदोलन किया, जिसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा देखने को मिला। लेकिन आगे जाके फिर ये खिलाफत आंदोलन वापस लेना पड़ा, क्योंकि उन्नीस सौ बाईस तक जाते जाते वो सब हो गया था, अब उसका कोई खास मकसद, कुछ खास फ़ायदा रह नहीं गया था, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, ये तो उन्नीस सौ उन्नीस के अंदर हुआ सब कुछ। अब देखिए बहुत सीक्वेंस में मैंने बनाया, बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है एक एक स्लाइड को बनाने में, ठीक है। तो ये अब क्योंकि इसका कंटेंट छापने में मेहनत लगती है सारी की सारी, यहाँ पे पढ़ाने के अंदर इतनी मेहनत नहीं है जितनी कंटेंट बनाने में लगती है, और वो भी सही सीक्वेंस में। उन्नीस सौ बीस के अंदर फिर देखिए क्या होगा कि बाल गंगाधर तिलक नहीं रहे, और फिर क्या होगा कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्टार्ट कर दी गई, ठीक है। अब ये क्या है कि गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट स्टार्ट कर दिया। अब देखिए कि बाल गंगाधर तिलक ने क्या किया था, उन्होंने जब गांधी जी नहीं थे, कांग्रेस अलग थलग पड़ रही थी, तो उन्होंने क्या किया था, लखनऊ पैक्ट करवा के और कांग्रेस को स्ट्रॉन्ग किया था, क्योंकि उनको पता था कि हमारा मोटिव एक है। लेकिन अब आज देखिए गांधी जी नरम दल के नेता हैं और बाल गंगाधर तिलक गरम दल के नेता हैं, लेकिन फिर भी गांधी जी ने क्या किया, उनके उस दिन को यादगार बनाया। और दूसरी बात यह भी थी कि गांधी जी ये भी समझते थे, सिर्फ एक ही बात नहीं थी, दूसरी भी बात यह थी कि ये भी समझते थे कि इस वक्त लोगों के इमोशंस एकदम हाई लेवल पे हैं कि भैया हमारा जो मेन लीडर है वो नहीं रहा है, ठीक है। तो उस टाइम पे उन्होंने सोचा कि भैया यही सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि सबको एक साथ इस इमोशन को, पूरे के पूरे इमोशन को एक साथ कवर किया जा सकता है। तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट एक साथ चला दी उन्होंने, पूरे देश में नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चलाई गई। गांधी जी ने अपना टाइटल जो कि अंग्रेजों ने उन्हें दिया था केसरे हिंद, ये वापस कर दिया उनको। और रविंद्रनाथ टैगोर ने भी अपना टाइटल नाइटहुड का किसने दिया था, जॉर्ज फिफ्थ ने दिया था इनको उन्नीस सौ तेरह के अंदर। भूल गए हो तो दोबारा देख लेना रिवाइंड करके वीडियो को, जैसे मुझे याद है ऐसे आपको याद रहना चाहिए भाई।
तो इन्होंने भी वापस कर दिया। अब इसका छोटा सा एग्जांपल आप ऐसे समझ सकते हैं, आज की डेट में जब किसान आंदोलन हुआ तो बहुत सारे प्लेयर्स अपने अवार्ड्स वापस करने गवर्नमेंट को चले गए, द्रोणाचार्य अवार्ड, पद्म विभूषण, पद्म भूषण वाले अवार्ड सब वापस करने चले गए कि भैया आप किस, हम किसान हैं, हमारे साथ ये कर रहे हो, हम किसान के बच्चे हैं भैया, हम ये पड़े आपके अवार्ड, आप हमारी मांगे मानो। तो कुछ वैसा ही यहाँ पे हुआ, ठीक है, आज के साथ रिलेट करके मैंने बता दिया। और 1921 के अंदर प्रिंस चार्ल्स इंडिया आए थे, तो ये कोई खास फैक्ट नहीं था, बट ठीक है मैंने लिख दिया है, उतारो इसको कॉपी में। अब देखिए कि मैंने आपको जैसा कि समझाया कि जलियांवाला मैसेक बाग मैसेकर यानी कि जलियांवाला बाग कांड जब हो चुका था तो पूरे देश में इतना गुस्सा था, इतना रोष था कि भैया हमारे लोग के साथ ये क्या किया इन्होंने। अब यहाँ पे क्या होता है कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट तो अभी चल रही होती है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये 1922 में अब बंद हो जाएगी। कैसे बंद होगी? चौरी चौरा हत्याकांड होता है यहाँ पे गोरखपुर के यूपी में। एक्चुअली में क्या होता है कि एक शराब की दुकान के बाहर हुजूम लगा होता है, लोग तो पीने के लिए भैया अपना खरीद रहे होते हैं गम बुलाने के लिए। वहाँ से दो ब्रिटिश पुलिस वाले निकलते हैं, तो उनको लगता है कि ये भैया कैरोसिन ऑयल वगैरह खरीद रहे हैं और ये वो कैरोसिन वाले बम बनाएंगे। तो वो क्या करते हैं, बिना किसी प्रायर रोड के, बिना कुछ सोचे समझे उन पर गोलियां चला देते हैं और एक बंदे के हाथ पे गोली लग जाती है। अब जैसे ही ये काम होता है, आपको पता है कि देश में गुस्सा ऑलरेडी इतना भरा हुआ है भैया, ऊपर से ये लोग और मारने की कोशिश कर रहे हैं, फिर से वही चीज़, तो लोगों का दिमाग की सटक ली भैया, उधर हमें बंद करके मारा, अब यहाँ शरेआम गोली चला रहे हैं। तो भैया दौड़ा लिया दोनों को, पीछे लग गए सारे के सारे वहाँ पे भैया ठेके वाले जितने भी लोग थे सब पीछे हो गए उनके। तो वो लोग कहीं जाके दो दोनों पुलिस स्टेशन में घुस गए, तो वो पुलिस स्टेशन के गेट फिर इन लोगों ने जाके बंद कर दिए और उसको चारों तरफ से घेर के उसके ऊपर कैरोसिन का तेल, शराब की बोतलों को डाल के वहाँ पे आग लगा दी। शराब की बोतल से भी आग एकदम पकड़ती है, आप देखिएगा ज़रा, अगर आपने थोड़ा बहुत केमिस्ट्री पढ़ रखी है तो ठीक है, अल्कोहल होती है उसके अंदर। तो वहाँ पे पूरे पुलिस स्टेशन को जला दिया और उसमें तेईस पुलिस वाले थे ब्रिटिशर्स, तेईस के तेईस मारे गए। और उसके बाद क्या होता है कि फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट के एकदम हाथ पांव फूल जाते हैं कि भैया अब तक तो ये बिल्कुल शांति से, शांत भाव के साथ गऊ बच्चे बने हुए थे, अब तो ये भैया हमें मारने भी लग गए हैं। तो ये हाल हो गया हमारे साथ। और वो गलती उनको भी समझ आ रही होती है, लेकिन वो क्या करते हैं कि अब उनको पता है कि कंट्रोल में लेके आना है भैया इनको, ऐसे तो ये आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएंगे, तो हम ही ठोकेंगे पकड़ के। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने जगह जगह से अब लोगों को उठाना शुरू कर दिया और गांधी जी को भी उठाया गया और इनको 10 मार्च 1922 को गांधी जी को सेंटेंस किया गया, 6 साल की सज़ा दी गई, ठीक है इनको। लेकिन थोड़े टाइम के बाद इनकी तबीयत वगैरह ख़राब हुई तो इनको निकाल दिया गया बाहर, ओके। और सज़ा किस लिए दी गई थी, क्योंकि वायलेंस का जो ब्लेम था इनके ऊपर भी फाड़ा गया कि आपने वायलेंस कराई है। हालांकि इन्होंने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट से पीछा छुड़वा लिया था उसी टाइम, इन्होंने बोला था कि मैं इस मूवमेंट का पार्ट अब नहीं हूँ। ये इस बंदे को पता था पहले। आप देखिए कि ये थोड़ा सा दूरदर्शी व्यक्ति था मिस्टर गांधी जी जो थे, थोड़े से दूरदर्शी व्यक्ति थे। इनको पहले ही पता होता था कि भैया देखो मेरी आइडियोलॉजी तो ये है, मेरा रास्ता ये है, मैं सबको ये बोलता हूँ कि भैया चलना है नॉन वायलेंस पे। अब यहाँ हो गई वायलेंस। ऊपर से दूसरी बात ये भी थी कि इन्होंने देखा कि भैया इतने साल तक तो खींच दिया इस मूवमेंट को, अब इस मूवमेंट में कोई खास दम भी नहीं रहा है, क्या करें क्या इस मूवमेंट का, आगे क्या करें, आगे तो कुछ हो नहीं रहा, क्योंकि बार बार स्ट्रेटजी आपको चेंज करनी पड़ेगी, कुछ ना कुछ नया लेके आना पड़ेगा ताकि सामने वाले को दिखे, जैसे अंग्रेज़ करते थे वो हर एक दो साल में कुछ ना कुछ नई चीज़ ले आते थे। तो अब ये क्या यही मूवमेंट थोड़ी चलाते रहते, बहुत सारे इसके कारण थे। सुभाष चंद्र बोस ने बोला गांधी जी को आके कि भैया हमारे साथ गलत हुआ, आप मत छोड़िए मूवमेंट, लेकिन स्टिल उन्होंने छोड़ दी। बट फिर भी अंग्रेज़ों ने घेर लिया। और देखिए इनको पता था कि मैंने वायलेंस नहीं कराई और करवाई भी नहीं है इन्होंने, ठीक है, और इन्होंने इसलिए मूवमेंट को भी छोड़ दिया, लेकिन फिर भी अंग्रेज़ों ने पकड़ लिया कि नहीं भैया इनको तो सज़ा देंगे, चाहे इसी केस में घेरो पर घेरो ज़रूर, ठीक है जी। अब उन ये देखिए आप समझिएगा कि गांधी जी जेल में हैं, सब बड़े बड़े नेता जितने भी कांग्रेस के हैं सब जेल के अंदर पटक दिए इन्होंने उठा के अंग्रेज़ों ने। और आप देखिए अब बाहर कुछ ही नेता रह गए हैं। तो 1923 के अंदर आप देखिए कि स्वराज पार्टी जो है ये फॉर्म की जाती है, जिसके प्रेसिडेंट बनते हैं सी आर दास, चितरंजन दास, और ये जो सेक्रेटरी बनते हैं मोतीलाल नेहरू। अब यहाँ पे देखिए कि बहुत सारे नेता और भी बाहर होते हैं, लेकिन वो अभी तक उतने फेमस नहीं होते, वो अभी बचपन में है अपने, ये समझ लीजिए कि अभी वो उतने फेमस नहीं हुए। सरदार वल्लभ भाई पटेल भी बाहर हैं, सुभाष चंद्र बोस भी बाहर हैं, तो अभी क्या है कि उनका टाइम आना है, समझ रहे हो इस चीज़ को। तो अब क्या होता है कि ये सारे लोग मिल जाते हैं, ये सभी लोग इस स्वराज पार्टी के अंदर मिलते हैं, और कांग्रेस प्लस खिलाफत, खिलाफत के जो लीडर थे अली ब्रदर्स, याद हो आपको, वो बहुत सारे मुस्लिम थे उसके अंदर, तो वो कांग्रेस प्लस खिलाफत फिर मिलते हैं, ठीक है। अभी अलग थलग हो रखे थे, अब फिर मिलते हैं, और क्योंकि सिर्फ कांग्रेस का कोई नेता बाहर था ही नहीं, तो नई पार्टी का फॉर्मेशन इन्होंने कर दिया, और ताकि अपना जो the show must go on, simple सी बात ये है, ठीक है। तो शो अपना चलता रहा बाहर जो भी था। फिर 1924 में आप देखिए खेल बदलेगा। 1924 में एचआरए की स्थापना करते हैं। एचआरए है हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, और ये है एचआरए। अभी आगे चल के आएगी एचएसआरए, जिसका करते हैं संगठन ना चंद्रशेखर आज़ाद। यहाँ भी होते हैं चंद्रशेखर आज़ाद, इनके साथ मिलते हैं, ठीक है। ये सारे जो युवा हैं, अब यहाँ पे जो आपको देखने को मिलेंगी ना आगे पार्टियां, अभी आपके हीरो भी आने वाले हैं, भगत सिंह जी भी और चंद्रशेखर आज़ाद दोनों आने वाले हैं, ठीक है। अब दोनों की एंट्री होने वाली है। अब आप देखिए कि 1924 के अंदर, अब देखिए लाल बाल लाला लाजपत राय तो थे वहाँ पे, और बिपिन चंद्रपाल संन्यास ले चुके थे, और बाल गंगाधर तिलक रहे नहीं थे, तो अकेले लाला लाजपत राय की भी काफ़ी एज हो चुकी थी, ठीक है। तो वो यूथ को बस एक डायरेक्शन दे रहे थे, अब वो कोई मूवमेंट में इतना पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे थे। तो अब यहाँ पे क्या है कि जो एचआरए बनाई जाती है ये यंग नौजवान लोगों के द्वारा बनाई जाती है, जिसमें जिसको बनाता कौन है, राम प्रसाद बिस्मिल और सच्चिदानंद सन्याल बनाते हैं। ये दोनों नाम आपको याद होने चाहिए, दोनों में से कोई भी आ सकता है पेपर में, डायरेक्ट पूछेगा कि एचआरए की स्थापना किसने की और कब की। कब तो पक्का पता होना चाहिए, टिप्स पे होना चाहिए कि 1924 में, 23 में स्वराज पार्टी, और ये स्वराज पार्टी के तुरंत बाद 1924 में एचआरए की स्थापना होती है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन। अब देखिए कि ये क्या करेंगे, अभी आपको बताता हूँ। पहले 1925 में चलते हैं उसके लिए। 1925 में ये कंटिन्यूटी में है, अभी बताता हूँ। लेकिन 1925 में क्या होता है, आरएसएस का भी संगठन होता है, यही आरएसएस है जो आज मोदी जी वाली जो अभी, ठीक है। तो राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ बाय के बी हेडगेवार, और हेडक्वार्टर इसके नागपुर में बनाए गए थे, महाराष्ट्र में, ठीक है। ये एक फैक्ट है, इसको याद रख लेना। आरएसएस कब बनी, 1925 में बनी। और ये याद आपको वैसे भी रहेगा आरएसएस का, कैसे याद रहेगा मैं बताता हूँ आपको। 1924 में जो एचआरए बनी, अब इन्होंने क्या कहा, इन्होंने सोचा कि भैया अब हमें चाहिए हथियार। ये गर्म खून था एकदम भैया कि ठोक डालेंगे अंग्रेजों को पकड़ के। मैंने क्या बताया आपको कि 1919 के बाद लोगों का खून खोला हुआ था उस टाइम पे कि इनको तो ठोकना है अब पकड़ के, ऊपर से ये चौरी चौरा कांड हो गया तो यहाँ से लोगों के और हौसले बुलंद हो गए कि ठोकेंगे सालों को पकड़ के। तो फिर वही बात थी यहाँ पे कि इनका दिमाग सिर्फ इस वक्त यही था कि भैया हमें शांति से नहीं, इनको ठोक के हमें आज़ादी लेनी है। लेकिन ठोकेंगे तो तब ना भैया जब हाथ में हथियार होंगे। अब ऐसा तो है नहीं तीर कमान लेके कुल्हाड़ी लेके जाएंगे, उनके पास गन्स हैं, तो इनको चाहिए थी गन्स। अब गन्स के लिए क्या करना पड़ेगा, पैसा चाहिए होगा, पैसा कहाँ से आएगा, उसके लिए इन्होंने रॉबरी की प्लानिंग की, ठीक है भाई, रॉबरी की प्लानिंग की, जिसको हम बोलते हैं काकोरी कॉन्स्पिरेसी बाय आचार्य। तो ट्रेन होती है एक अंग्रेज़ों की, उसके अंदर ये पता लगाते हैं सारे का सारे कि उसका रूट क्या है और कहाँ पे ट्रेन रुकेगी और बीच में कहाँ पे सुनसान रास्ता आएगा कि भैया वहीं पे घेरेंगे इनको। और उसके अंदर आठ हज़ार रुपये थे उस टाइम के, आठ हज़ार रुपये मान लो, पता नहीं आठ करोड़ मानो कि अस्सी करोड़ मानो कितने होंगे उस टाइम समय के। आप देखिए उन्नीस सौ पच्चीस की बात हो रही है, तो बहुत बड़ा अमाउंट होता होगा आठ हज़ार उस टाइम पे, ठीक है। तो ये आठ हज़ार रुपये लूट लेते हैं ये लोग। लेकिन जब ये लूट लेते हैं तो इसके बाद बहुत कुछ होता है, सब जगह पे यही खबर फैली होती है कि भैया इनको पकड़ो, इनको पकड़ो। और चंद्रशेखर आज़ाद भी इसी यूनियन को ज्वाइन करते हैं, ठीक है, इसी को एचआरए को ज्वाइन करते हैं। फिर बाद में सब जगह पे यही फैला होता है कि भैया ये जो होता है ना, जितने भी लोग, इनको पकड़ने के लिए जगह जगह पे जगह जगह पे ये फैला देते हैं। हालांकि बाद में फिर इन सबको पकड़ भी लेते हैं और इनको फांसी होती है, फांसी की सजा सुनाई जाती है, ठीक है। और आगे चलेंगे, अभी इसी को कंटिन्यूटी में रहेगा ये एचआरए, अभी कंटिन्यूटी में रहेगा आगे, क्योंकि अभी चंद्रशेखर आज़ाद का आना बाकी है, भगत सिंह का आना बाकी है, ठीक है। अब 1926 में क्या होता है, नौजवान भारत सभा एनबीएस का गठन होता है। ये कौन करता है, भगत सिंह करते हैं, ठीक है जी। तो ये कॉपी में उतारो आप पहले। अब देखिए कि बहुत ज़्यादा मज़ेदार चीज़ें अब स्टार्ट हो जाएंगी हिस्ट्री के अंदर, अब आपको शायद ज़्यादा मज़ा आएगा। अब क्योंकि अभी यहाँ पे चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह की जब बातें आती हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि एक अंदर से अलग ही फीलिंग आनी शुरू हो जाती है, है ना। आप देखिए 1928 में क्या हुआ कि साइमन कमीशन आया इंडिया में, और इनको जैसी इनकी ट्रेन आई ना, सात बंदे थे इसके अंदर, सभी ब्रिटिशर, वाइट मैन कमीशन बोला जाता है इसको, एक भी इंडियन नहीं था उसके अंदर। तो वहीं पे लाला लाजपत राय ने भगत सिंह दोनों भगत सिंह लाला लाजपत राय को पहले से ही जानते थे एक्चुअली में, बचपन से ही, ठीक है। तो वो मिलने आए तो उन्होंने बोला कि भगत ऐसा है कि भैया कल कोई दंगा नहीं होना चाहिए, एकदम शांतिपूर्ण तरीके से होना चाहिए, हथियार नहीं चलना चाहिए कोई भी, हम लोग जाएंगे और वहाँ पे विद्रोह करेंगे इस वाइट मैन कमीशन का, ठीक है। तो रेलवे स्टेशन पे जाते हैं, जैसे ही इनका ट्रेन उतरती है, ट्रेन से लोग उतरते हैं तो वहाँ पे ब्लैक पट्टियाँ और बहुत बड़ी नारेबाजी होती है कि go back Simon, go back Simon. तो वहाँ पे क्या होता है कि जो पुलिस वाले होते हैं, ब्रिटिश पुलिस वाले, वो लाला लाजपत राय पे लाठी चार्ज कर देते हैं। एक छोर पे होते हैं भगत सिंह, एक छोर पे लाला जी होते हैं। तो वो इतनी देर में उनको बचाने आते तो इतनी देर में बहुत ज़्यादा उनके सर पे लाठियाँ पड़ चुकी होती हैं और वो नहीं रहे होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये बहुत बड़ी दुखद घटना होती है और जैसे ये खबर फैलती है, क्योंकि आप देखिए कि बाल गंगाधर तिलक जी पहले ही नहीं रहे थे, बिपिन चंद्रपाल रिटायर हो चुके हैं, संन्यास ले चुके हैं और सिर्फ लाला लाजपत राय बचे थे जो यूथ को डायरेक्शन दिखा रहे थे और कोई था ही नहीं, तो वो भी नहीं रहे अब। और इसके बाद फिर इसी 1928 में नेहरू रिपोर्ट भी आती है, फिर एचएसआरए का गठन होता है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि अब लाला लाजपत राय तो रहे नहीं, ठीक है, और भगत सिंह ने नौजवान सभा बनाई होती है अपने कॉलेज टाइम में, ठीक है। और एचएसआरए कौन बनाता है? ये बनाते हैं चंद्रशेखर आज़ाद। इन इनका असली नाम चंद्रशेखर तिवारी था और ये बनाते हैं कहाँ पे? फिरोज शाह कोटला के अंदर, दिल्ली के अंदर। और मोटो क्या होता है? लाहौर कॉन्स्पिरेसी, ठीक है जी। इन्होंने क्या करना होता है कि जो जेपी सैंडर्स होता है ना, बेसिकली उसको मारना होता है, तो उसी के लिए ये पूरे का पूरा ये अब पार्टी का गठन करते हैं, क्योंकि ऐसे ही होता था भाई, कुछ भी नया करना है तो आपको प्रॉपर ये क्या करते थे, ऐसी पार्टीज बनाते थे जिसका मकसद जब पूरा हो जाता था तो फिर उसको डिल्यूट करके फिर नई चीज़ कर देते थे, क्योंकि इनको कोई पकड़ नहीं पाता था, ये अपना भेस बदलते रहते थे, बहुत मुश्किल था। ये कई बार ऐसी अंग्रेजों के सामने से निकले हैं और वो पहचान भी नहीं पाते थे इसको, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि एचएसआरए का गठन हो जाता है। अब भगत सिंह आते हैं यहाँ पे, देखिए सारे का सारा खेल इस पे बाद में चलते हैं, ठीक है, इस पे बाद में चलते हैं, आपको फिर मज़ा नहीं आएगा, नहीं तो बीच में कहानी टूट जाएगी। तो भगत सिंह आते हैं चंद्रशेखर आज़ाद से मिलने की भैया मैं भी ज्वाइन करना चाहता हूँ। अब वहाँ पे होता क्या था, देखिए यहाँ तो फिर भी ये आए मिलने, ठीक है, लेकिन जो लोगों को रिक्रूट करना होता था ना जैसे, तो चंद्रशेखर आज़ाद क्या करते थे, जैसे मैंने बताया कि ये राम प्रसाद बिस्मिल के टाइम के थे, तो ये क्या करते थे, ये जाके ऑलरेडी सिलेक्ट कराते थे और बता देते थे कि भैया इसको सिलेक्ट कर लेना। बाद में वो बंदा बोलता था कि भैया मेरे को चंद्रशेखर आज़ाद से तो मिलवाओ, तो वो बोलते कि अच्छा तो तुम मिले नहीं चंद्रशेखर आज़ाद से, तो फिर वो बताते थे उनको कि जो आपके साथ यहाँ पे मिल के गए हैं ऑलरेडी पहले, वही चंद्रशेखर आज़ाद थे। मतलब आके मिल के रिक्रूट करके भी चले जाते थे और पता नहीं लगता था। तो ये था इनका, ज़बरदस्त पर्सन थे। तो और इन्होंने कसम खा रखी थी कि आज के बाद कभी अंग्रेज़ों के हाथ नहीं लगूंगा, मरूंगा तो खुद से मरूंगा, अंग्रेज़ों के हाथ से कभी नहीं मरूंगा, ठीक है। तो अब भगत सिंह भी इनके पास आते हैं कि भैया मेरे को ज्वाइन करना है, और ये पक्ष में नहीं थे इस चीज़ के, ये चाहते थे कि भगत सिंह अभी इस चक्कर में ना फंसे, वो अपनी पढ़ाई वगैरह करे, तो ये शायद उसको उनको फ्यूचर के तौर पे देखना चाहते थे, ठीक है। तो ये नहीं था अगर इस चीज़ के लिए कि भगत सिंह को इसके बीच में इन्वॉल्व किया जाए, क्योंकि उनको पता था कि एक बार एंटर हो गए इस चीज़ में तो इसका कोई वापस रास्ता नहीं है, मतलब एक बार आ गए तो वापसी मुश्किल है, फिर आप एजुकेशन में वापस नहीं जा सकते, वापस पढ़ाई नहीं कर पाओगे। एक बार घुस गए यहाँ पे तो फिर तो आपकी अर्थी ही जाएगी, आपकी मौत होगी और कुछ नहीं होगा, ठीक है। और उन्हें अपना भी पता था और ये पक्की बात थी, है ना। ऐसा तो है नहीं था कि यहाँ पे एक केस कर जाएंगे भगत सिंह और वापस से फिर साहू बन के रह लेंगे और अंग्रेज उनको छोड़ देंगे, ऐसा नहीं था, ठीक है। तो फिर लेकिन भगत सिंह के दिमाग में भी आज़ादी की धुन सवार थी। वो चाहते थे कि भैया अब बहुत हो गया, बहुत पढ़ाई लिखाई होगी, अब प्रैक्टिकल का टाइम है, अब अंग्रेज़ों से बदला लेना ही लेना है। तो वो इस चीज़ में एंटर कर गए उस टाइम पे, ठीक है भाई। तो जेपी सॉन्डर्स को मारने के लिए भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव ये तीनों गए और इनके पास गन्स थी। और लेकिन हुआ क्या कि उस दिन जेपी सॉन्डर्स तो पीछे रह गया, उससे पहले दो पुलिसकर्मी बाहर आए, ठीक है, और जेपी सॉन्डर्स अभी आना था, तो इन लोगों को लगा कि यही जेपी सॉन्डर्स है, इन्होंने उसी को मार के उन्हीं दो पुलिस वालों को और भाग गए वहां से। अब हुआ क्या कि अंग्रेज पहले ही खफा थे कि भैया चौरी चौरा कांड हुआ, अब यहाँ पे भी ठोक डाला हमें, बार बार हमें जो आ रहा है ठोके जा रहा है, जो आ रहा है ठोके जा रहा है, है ना। तो अब ये अंग्रेज भी बिल्कुल एक तरह से जो होता है ना सहम गए थे, डर गए थे, क्योंकि इन्होंने देखा कि अब हालात जो हैं बिल्कुल बदलते जा रहे हैं। तो फिर ऐसे केस में अब क्या है कि ये पीछे बढ़ गए कि भैया इन्होंने जेलें भर दी, जो इनको बंदा मिलता था उसको पकड़ लेते थे, जो बंदा मिलता था। 1919 में रॉलेट एक्ट लगाया था अगर आपको याद हो, तो किसी को भी पकड़ सकते थे शक की बुनियाद पे, तो दे दनादन पकड़ी जा रहे थे। और फिर सारा दिन सुबह से लेकर रात तक मार कुटाई होती थी उनके साथ, उनको अधमरा कर देते थे, ना खाने को कुछ देते थे, ऐसा हाल कर दिया था इन्होंने जेलों के अंदर। और डिमांड एक ही थी, सबसे एक ही चीज़ पूछ रहे थे कि या तो चंद्रशेखर आज़ाद का पता बता दो या फिर भगत सिंह का पता बता दो। उन्हें पता था कि यही दो मेन लीडर हैं इनके, इनमें से अगर पकड़ लिया तो फिर खेल खत्म हो जाएगा। अब देखिए चंद्रशेखर आज़ाद मेंटली बहुत स्ट्रांग थे इस चीज़ के लिए कि मेरे को तो भैया नहीं पकड़े जाना है, लेकिन भगत सिंह का मानना ये था कि हमारे ही बंदे हैं वो जो अंदर हैं और वो इतने तसीहों में हैं, इतना उनके साथ अमानवीय व्यवहार हो रहा है, तो और हम यहाँ पे छुप के बैठे हैं तो ये सही नहीं है। उनका ये मानना था कि भैया अब सामने आने का वक्त आ गया है। लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद नहीं चाहते थे ये चीज़, उनको पता था कि अभी भगत सिंह यंग हैं, अभी देश को ज़रूरत है, अभी उम्र ही कितनी है इनकी, ठीक है। वो चाहते थे कि अभी भगत सिंह कोई ऐसा काम ना करें, लेकिन उन्होंने प्लान बनाया भगत सिंह ने कि भैया हम क्या करेंगे, जो सेंट्रल असेंबली है, मैंने आपको क्या बताया था अभी थोड़ी देर पहले कि रिफॉर्म्स आए थे जिसके अंदर मोंटेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स, जिसके अंदर मैंने बताया था कि डायआर्ची सिस्टम और सेंट्रल असेंबली, मतलब ये सब चीज़ें करना चाहते थे उसके अंदर। तो अब सेंट्रल असेंबली है जो, जैसे आजकल सं, की संसद हो गई है ना, सेंट्रल असेंबली में इन्होंने क्या किया, धुएं वाला बम गिराया, और गिराया भी इस हिसाब से था कि किसी को नुकसान ना हो, और साथ में लीफलेट्स जो थे वो फेंके थे, ठीक है। अब चंद्रशेखर आज़ाद इससे भी खुश नहीं थे इस प्लान से, क्योंकि भगत सिंह का मानना था कि हम ये काम करेंगे और at the end of the day British government, क्योंकि हम किसी को मार नहीं रहे हैं, हम सिर्फ धुएं वाला बम गिरा रहे हैं, उससे मरेगा नहीं कोई, और लीफलेट्स गिरा रहे हैं, तो कोई भी हमारे ऊपर ऐसा ट्रायल जो ऐसे चार्जेस हैं कि किसी को मतलब मर्डर के चार्जेस हमारे ऊपर नहीं लग पाएंगे, ठीक है। मुद्दे की बात ये थी। तो इस तरह से इनको पकड़ लिया जाता है। हालांकि चंद्रशेखर आज़ाद को पता होता है कि ये चीज़ सही नहीं है, कभी ना कभी कुछ भी हो सकता है, बट ये अग्री नहीं किया उस बात पे। तो अंदर जाके फिर इन्होंने देखा कि बहुत ही बुरे हालात हैं कैदियों के, तो इन्होंने वहाँ अंदर जाके भी प्रोटेस्ट की, बहुत दिन तक प्रोटेस्ट चलाई और इन्होंने बोला कि हम जो है सियासी मुजरिम है, पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं, हम कोई ऐसे प्रिजनर नहीं है कि जिनको जिन्होंने किसी को मार दिया है ना, क्रिमिनल नहीं है, we are not criminal, criminal नहीं है, पॉलिटिकल प्रिजनर है, तो हमें वही खाना दिया जाए जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के सिपाहियों को दिया जाता है। और वो बात भी सही थी, ठीक है, क्योंकि मर्डर चार्जेस कोई लगे थोड़ी थे अभी इनके ऊपर। तो फिर इनके प्रोटेस्ट करने पे बहुत लंबी प्रोटेस्ट चली, तो फिर जाके गवर्नमेंट को झुकना पड़ा और सबको सही खाना मिलने लग गया। और उसके बाद फिर क्या हुआ कि हंगर स्ट्राइक की गई, क्योंकि वहाँ पे बहुत दुर्गति हो रखी थी लोगों की, बहुत ही परेशान थे लोग अंदर। तो इन्होंने इसी सब के लिए, ये जो मैं बता रहा हूँ आपको, इसी सब के लिए 112 दिन की हंगर स्ट्राइक की थी। अब आज की डेट में आपको मैं दो घंटा भूखा रहने के लिए बोल दूँ, दो घंटे नहीं रह सकते, चार दिन की कोई स्ट्राइक नहीं कर सकता, चार दिन के बाद कोई ना कोई पहुंच जाता है उसे पानी पिलाने के लिए, ठीक है, अपना ही बंदा। लेकिन आ, आप देखिए कि यहाँ पे पूरे वर्ल्ड की हिस्ट्री में इतनी लंबी स्ट्राइक नहीं चली हुई। 112 दिन तक भगत सिंह ने हंगर स्ट्राइक किया। इनके साथ और भी जो जेल के अंदर पॉलिटिकल प्रिजनर्स थे उन्होंने भी यही किया, और बहुत सारे लोग मर भी रहे थे। तो उस टाइम पे इतना बुरा हाल हो गया था कि लोग मरे जा रहे थे, वो ना पानी पी रहे थे, और इतना ज़्यादा परेशानी हो गई थी ब्रिटिश गवर्नमेंट को भी, भैया ये हो क्या रहा है हमारी जेलों के अंदर। तो at the end of the day उनको मानना पड़ा था। लेकिन इन्हीं प्रिजनर्स में से एक प्रिजनर ने धोखा दे दिया, जिसका नाम आज तक कभी डाइवल्ज नहीं किया, बताया ही नहीं है कि कौन है वो बंदा, ठीक है। और वो बंदे का नाम गुप्त रख के इन्होंने, और उसके थ्रू इन्होंने ये बुलवाया है कि उसने भगत सिंह राजगुरु सुखदेव को देखा है जेपी सॉन्डर्स की हत्या करने के आरोप में। मतलब उस वो जो दो सिपाहियों को गोली मारी, तो उस बंदे के थ्रू इन्होंने ये निकलवा लिया, उसको बेसिकली विटनेस बना दिया कि हाँ उसने देखा है इनको मारते हुए। बस इतनी सी बात थी, अंग्रेज़ों को बस यही तो चाहिए था, एक हिंट की कोई मान जाए, और वो उन्होंने एक बंदे को मना लिया। अब क्या है कि इनके ऊपर मर्डर चार्जेस लगा दिए, क्योंकि मर्डर तो मर्डर है, चाहे जेपी सॉन्डर्स का करे चाहे किसी का भी करे, मर्डर तो है तो इंसान ही। तो अब इनको फिर इन्होंने विद इन टू डेज इन्होंने ट्रायल करके और इनके ऊपर पूरे सारी धाराएं लगा के इनको फांसी की सज़ा सुना दी कि 24 मार्च 1931 को आपको फांसी दी जाएगी। ध्यान देना मेरी डेट जो मैं बोल रहा हूँ, 24 मार्च 1931, ठीक है, 1931। अब क्या होता है, <clears throat> इसी बीच में पहले आपको बता देता हूँ, ये 1931 की बात है। इसी बीच उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज की मांग हुई थी रावी के किनारे लाहौर के अंदर बाय नेहरू, ठीक है। फिर उसके बाद जहाँ पे ज़्यादा दाल कुछ गली नहीं थी इनकी नेहरू जी की, तो 1930 में दांडी मार्च हुई जिसको सॉल्ट सत्याग्रह कहते हैं। ये 24 दिन तक गांधी जी चले थे इसके अंदर और जाके वहाँ पे सॉल्ट बनाया था, क्योंकि इन्होंने बोला था कि अब हम अंग्रेज़ों की कोई भी चीज़ यूज़ नहीं करेंगे। तो अंग्रेज़ों ने क्या किया था, सॉल्ट के ऊपर टैक्स बढ़ा दिया था कि भैया सॉल्ट तो यूज़ करेंगे ही ना, तो उस पर बहुत हाई टैक्स कर दिया था। लेकिन इन्होंने क्या, शायद पता नहीं 900% बढ़ा दिया कि क्या, मेरे को याद नहीं आ रहा वो, तो उतना टैक्स बढ़ा दिया था। तो उसके बाद इन्होंने खुद ही अपना सॉल्ट बनाना शुरू कर दिया था वहाँ रिवर के पास जाके, ठीक है। तो इस तरह से सॉल्ट सत्याग्रह किया। फिर 1930 में फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई और सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की बात हम अलग से करेंगे बाद में, ठीक है। और 1931 में फिर सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें गांधी भी अटेंड किए थे, फर्स्ट वाली में नहीं किए थे, सिर्फ बी आर अंबेडकर गए थे और ये अपना बहुत सारे लीडर, सबसे ज़्यादा जो बंदे गए थे वो पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में ही गए थे, ठीक। मोहम्मद अली जिन्ना भी गए थे इसके अंदर, ठीक है। और गांधी इरविन पैक्ट होता है जो अब यहाँ मैं आपको लेके कहाँ आने वाला हूँ, गांधी इरविन पैक्ट पे, और एक ये जो 27 फरवरी का दिन है इस दिन पे लेके आने वाला हूँ बेसिकली, ठीक है। ये मैं बता रहा हूँ आपको कि गांधी जी ने second round table conference attend की थी, फर्स्ट नहीं की थी। और इरविन था जो गांधी का इरविन के साथ पैक्ट हुआ था, तो इरविन ने बोला था कि आप आ जाओ सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में, लेकिन ब्रिटिशर्स ने इरविन को चेंज करके वेलिंगटन वहाँ पे खड़ा कर दिया, नया वाइसराय, तो वो सारे का सारा पैक्ट रद्द हो गया था, ठीक है। तो ये सारा हुआ। अब मैं मुद्दा ये दो चीज़ों पे लेके आ रहा हूँ। अब देखिए कि 23 मार्च को तो फांसी हुई है भगत सिंह को, लेकिन 24 मार्च को थी डेट, 23 को नहीं थी, 24 मार्च 1931 को होनी थी फांसी, ठीक है। और यहाँ पे हुआ क्या कि 27 फरवरी को चंद्रशेखर आज़ाद ने सोचा कि भैया अब बहुत हो गया, तो इन्होंने पूरा प्लान बना लिया कि भगत सिंह को आज़ाद करवाएंगे, बहुत होगी नौटंकी, ठीक है। ये क्या करते थे, इनके पास धुएं वाले बम होते थे, ये जहाँ भी जाते थे पूरी जेलों के दरवाजे वगैरह तोड़ देते थे, धुआं धुआं कर देते थे और बंदे को यूं भगा के ले जाते थे। तो इनका पूरा प्लान था कि ऐसा करेंगे हम, लेकिन इनको ये पता था कि ये प्लान होने के बाद मैं और भगत सिंह यहाँ नहीं रह पाएंगे, यहाँ पे हमारे लिए बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी, कहीं ना कहीं पकड़े ही जाएंगे। तो हुआ क्या कि ये गए वहाँ पे, तो ये अल्फ्रेड पार्क है वहाँ पे, अल्फ्रेड पार्क में मिले एक बंदे से साइकिल पे ही, तो उससे इन्होंने कुछ पैसे मांगे, ठीक है। तो वो बंदे ने बोला कि मैं इंतज़ाम करके आता हूँ। और दूसरा ये था कि ये अल्फ्रेड पार्क के पास ही आनंद भवन था, जहाँ नेहरू का घर, ठीक है। और नेहरू फैमिली ऑलरेडी पैसे से संपन्न थी बहुत ज़्यादा, इनके अच्छे खासे कॉन्टैक्ट भी थे। तो ये इन्होंने क्या किया, ये 10 बजे के आसपास, ठीक है, उस बंदे से मिलके 10 बजे के आसपास वहाँ पे चले गए और बोल उस बंदे को बोल के कि मैं यहीं मिलूंगा आपको, ठीक है।
अब 10 बजे वहाँ नेहरू फैमिली के पास गए और वहाँ पे ये बात करके आए कि भैया इनको पता था कि नेहरू ही है जो मेरी हेल्प कर पाएगा कि हम यहाँ इंडिया में नहीं रह पाएंगे तो रशिया में निकल जाएंगे, ठीक है, मैं और भगत सिंह, और फिर वहाँ से अपना एक कुछ न्यू स्टार्ट करेंगे ताकि वापस से यहाँ पे कुछ बड़ा कर पाएँ, ठीक है। तो अब ये नेहरू जी के पास गए और नेहरू जी ने इनको आश्वासन दिया कि ठीक है भैया, और वहाँ से ये मिल मुल के कि भैया हमें ऐसे रशिया का रास्ते से निकाल दीजिएगा ये वो, ठीक है। ये वापस से अल्फ्रेड पार्क में आते हैं उस बंदे से मिलने, वो साइकिल वाले से, लेकिन इतने में देखते हैं कि 60 सोल्जर्स ने इनको घेर लिया है, ठीक है। अब आप खुद समझ सकते हैं कि किससे मिल के आए और किसने ये सब किया और इतनी जल्दी सोल्जर्स को कहाँ से पता लग गया, ठीक है। तो ये आप खुद समझदार हैं, मैं इस बारे में कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा क्योंकि इतिहास में उस बंदे का नाम नहीं लिखा हुआ कि किसने बताया उन 60 सोल्जर्स को कि भैया अल्फ्रेड पार्क के अंदर चंद्रशेखर आज़ाद तुम्हें मिलेगा। समझ गए इस चीज़ को? तो आप खुद समझदार हैं, इसके लिए आप खुद सोचिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपको क्या लगता है इसके बीच में, ठीक है। और उसके बाद फिर क्या होता है कि ये अकेले होते हैं और उधर 60 सिपाही होते हैं, लेकिन ये धुआं धुआं करते हैं, पूरी फायरिंग कर रहे होते हैं वहाँ पे, ठीक है। और उन सिपाहियों को लगता है कि भैया अंदर पता नहीं कितने लोग हैं जैसे, और ये अलग अलग जगह से ये लोकेशन चेंज कर रहे थे बार बार अपनी, तो बाहर वाले सिपाहियों को लग रहा था कि पता नहीं कितने लोग हैं। 45 मिनट तक फायरिंग करते रहे, ठीक है। उसके बाद सीज फायर हुई, मतलब रोक रोक दी फायरिंग। अब इनके पास 4-5 ही गोलियां बाकी थी, तो उन 4-5 गोलियों को इन्होंने मारा उन लोगों को, ठीक है। 4-5 लोगों को पलटा दिया। उसके बाद एक गोली इन्होंने पहले ही निकाल के अपने लिए रख दी थी क्योंकि इन्होंने बोला था अंग्रेज़ों के हाथ कभी नहीं लगूंगा, और वो गोली इन्होंने खुद के मार ली। और उसके बाद जब सीज फायर हुई, फायरिंग बंद हो गई, तो अंग्रेज काफ़ी देर तक वहाँ पे थोड़ी सी गोलियाँ चला के देखते रहे, पत्थर मार के देखते रहे, डरते डरते फिर वहाँ पे अंदर गए तो इनकी बॉडी पड़ी थी और आँख ऐसे खुली हुई थी आंखें, ठीक है। तो उन्हें लगा कि कहीं अभी ज़िंदा ना हो, तो उसके ऊपर भी गोलियाँ चलाई। उसके बाद फिर डंडा लेके डंडे से ऐसे ऐसे करके देखा कि कहीं सच में अभी ज़िंदा तो नहीं है, इतना खौफ था उनके अंदर, ठीक है। तो इस तरह से वो मार्टियर हो गए अपना चंद्रशेखर आज़ाद, ठीक है। उसके बाद आप देखिए कि गांधी इरविन पैक्ट जो भी होता है, ये होता है आपका 5 मार्च 1931 को। देखिए 27 फरवरी को मार्टियर हुए हैं चंद्रशेखर आज़ाद, ये सब 1931 में हो रहा है, काला साल था वो पूरे का पूरा। और 5 मार्च 1931 को देखिए कि गांधी इरविन पैक्ट हो रहा है। गांधी इरविन पैक्ट में क्या था कि एक तो ये जो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी, इसके अंदर किसी ने पूछा ही नहीं था इनको, ठीक है। अभी भगत सिंह जिंदा है, अभी उन पे आएंगे वापस। तो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में किसी ने कांग्रेस को नहीं पूछा। कांग्रेस को ऐसा लगता था कि हमारे बिना कुछ हो नहीं सकता है, तो ठीक है, उन्होंने भी पूछा नहीं ज़्यादा ब्रिटिशर्स ने। उन्हें पता था कि कांग्रेस की नीड होगी हमें, लेकिन उन्होंने भाव नहीं दिया। वो दिखाना चाहते थे कि भैया आपके बिना भी हम बहुत कुछ कर सकते हैं, और वो हुआ भी, क्योंकि गांधी जी नहीं गए, कांग्रेस नहीं गई, लेकिन बाकी के लीडर्स थे जो वो चले गए, क्योंकि और सबसे ज़्यादा इसमें एम्बिशियस थे आपके बी आर अंबेडकर साहब, वो चाहते थे, वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में, ठीक है। तो वो बोलते कि ठीक है ये नहीं जा रहे हैं बट हम तो जाएंगे, एटलीस्ट देख के तो आए कि बात क्या चल रही है वहाँ पे, क्या चाहते क्या हैं वो लोग, ठीक है। तो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में वो गए जिसका कोई नतीजा नहीं निकला और वो निकलना भी नहीं था, ठीक है। वहाँ पे आ, क्या थे यार ये मुस्लिम्स वाले लीडर को मैं भूल जाता हूँ बार बार, मोहम्मद अली जिन्ना भी गए थे, ठीक है। अब वहाँ पे सबसे ज़्यादा लोगों ने फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को अटेंड किया, तो कांग्रेस की सिट्टी बिट्टी गुम हो गई। तो फिर इरविन ने गांधी के साथ पैक्ट किया कि भैया आप आओ, हम आपको रिक्वेस्ट करते हैं कि आप भी इसको अटेंड करो, तो जैसा आप कहोगे वैसा कर लेंगे, ये है वो है, ठीक है। काफ़ी लल्ले पप्पे दिए तो गांधी जी मान गए, और उन्होंने वैसे भी मानना था कि भैया नहीं तो हम कॉर्नर हो रहे हैं, ये अनशन करने ही बैठ गए थे, लेकिन इनके अनशन की किसी को नहीं पड़ी थी। ये जितना भी प्रोटेस्ट कर रहे थे, जितना भी भूख हड़ताल कर रहे थे गांधी जी कि तुम मत जाओ मत जाओ, कोई भाव नहीं दे रहा था इनको उस टाइम पे, ठीक है। तो एंड में जब इरविन ने बोला इनको तो ये मान गए कि भैया मैं second round table conference attend करूंगा। तो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो थी गांधी जी ने अटेंड की थी, और तीनों की तीनों अगर पूछ ले कि किसने की थी तीनों की तीनों, तो बी आर अंबेडकर ने तीनों की तीनों की थी, ठीक है। और हेड कोई नहीं था इसमें, ऐसा नहीं था कि कोई हेड बना के लेके जा रहे हैं। अब क्या था कि इरविन ने गांधी जी से ये पूछा, डेट देखो 5 मार्च 1931, और 24 मार्च 1931 को क्या होना है, 24 मार्च 1931 को भगत सिंह को फांसी होनी है। तो इरविन ने गांधी जी से पूछा, इरविन ने बोला कि अगर आप चाहो तो हम गांधी जी इसको, इनको भगत सिंह को छोड़ छुड़वा सकते हैं, तो आप बताइए कि क्या करना चाहेंगे इस इस मसले में। तो देखिए आप यहीं से देखिए कि कितना बड़ा नाम हो चुका था भगत सिंह का, ठीक है, आप समझ रहे हैं ना इस चीज़ को। तो गांधी जी ने बोला कि देखिए कि आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन किसी मर्डरर को सज़ा देना चाहे, आपके कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग जो भी किसी चीज़ के लिए मर्डर के लिए सज़ा है वो आप दे सकते हैं। अब देखिए ये सबसे बड़ा लांछन है गांधी जी पे, क्योंकि आप देखिएगा कि अभी कॉन्स्टिट्यूशन बना नहीं है, ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस काहे के लिए हो रही थी भैया, मतलब क्या बात कर गया वो बंदा, क्या लॉजिक दे गया। अब आप खुद समझदार हैं, सोचिए इस चीज़ को कि कॉन्स्टिट्यूशन अभी बना नहीं है, बट वो उनको कह रहे हैं कि आपके कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से जो ठीक है वो करिए। भैया जब कॉन्स्टिट्यूशन ही नहीं है तो काहे की कॉन्स्टिट्यूशन की दुहाई दे रहे हैं आप, ठीक है। ये तो एक पार्ट था, तो इसके लिए कोई भी शायद गांधी जी को कभी माफ़ नहीं करेगा इस चीज़ के लिए, ठीक है। बट मैं अब दूसरा पार्ट भी बताता हूँ, दूसरा पार्ट भी समझाता हूँ, ठीक है। दूसरे पार्ट में क्या है कि अब उनके खुद के प्रिंसिपल्स हैं, क्योंकि वो नॉन वायलेंस को प्रमोट करते हैं, ठीक है। लेकिन साथ में ये भी था कि क्रेडिट वॉर भी था भाई, सबसे बड़ा गेम क्रेडिट वॉर का भी था। रियलिटी तो यही है, अब आप मानो चाहे ना मानो कोई, कि यहाँ पे हर कोई खुद क्रेडिट लेना चाहता था। अगर कुछ हो रहा था तो भैया मेरे अकॉर्डिंग हो, अगर मैं उसमें इन्वॉल्व नहीं हूँ तो कोई मतलब नहीं है। आप देखिए कि यहाँ पर राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेज में पूछा नहीं गया तो अनशन करने के लिए भी बैठ गए थे, ठीक है भाई। तो क्योंकि पूछा नहीं गया, जब पूछा गया तो अनशन तोड़ दिया फिर। तो आप वही चीज़ देखिए कि यहाँ पे भगत सिंह और ये जो राजगुरु सुखदेव, चंद्रशेखर आज़ाद, ये लोग गांधी जी से प्रेरणा नहीं ले रहे थे, ये इनसे पूछ के नहीं काम करते थे। ऐसा ही सुभाष चंद्र बोस के साथ भी हुआ एंड में, ठीक है। तो आप देखिए कि सुभाष चंद्र बोस को तो फिर जो बोला जाता है कि उनके एरोप्लेन को क्रैश करा दिया गया, वो तो एक अलग ही चीज़ है। आप यहाँ पे देखिए कि यहाँ तो शरेआम ही, मतलब ये तो डायरेक्टली साफ ही दिखाई दिया कि वो बचाना ही नहीं चाहते हैं, क्योंकि एक तो उनके खुद के सिद्धांत हो गए कि भैया मैं नॉन वायलेंस को प्रमोट करता हूँ तो ये बंदा वायलेंस कर रहा है, दूसरा ये कि ये मुझसे पूछ के नहीं कर रहा है कुछ, इधर माई वे और हाई वे। अब हाई वे कर रहे हो तो हाई वे मैंने क्या बोला था, गांधी जी बोलते थे कि हाई वे भी नहीं करने दूंगा तुम्हें मैं। हाई वे मतलब कि या तो मेरे हिसाब से चलो या फिर मुझसे ऊपर का कोई रास्ता तुम्हें दिखाई देता है उस पर चलो, तो वो उस पर भी नहीं चलने देंगे। ऐसा हाल था कि भैया मेरे हिसाब से ही चलोगे तुम सब लोग, ठीक है। तो ये था, तो जो भी उनके अगेंस्ट किया है तो फिर उसका भुगतान उसको करना पड़ा है। तो इन्होंने मना कर दिया यहाँ पे। अब आप कमेंट करके बताइए कि क्या ये सही था या गलत था, ये आपके कमेंट का मैं वेट करूंगा, ठीक है भाई। अब देखो एक चीज़ यहाँ पे समझो कि 2 मार्च को भगत सिंह से जितने भी लोग मिलने आते थे सबको मना कर दिया गया, और उनकी पिता जो थे किशन सिंह थे और माता थी जो, उनको बुलाया गया मिलने के लिए, ठीक है, 2 मार्च को। और 2 मार्च के बाद सबको बंद कर दिया गया, जबकि 2 मार्च से पहले क्या होता था, डेली सैकड़ों लोग भगत सिंह से मिलने आते थे। इतने फेमस हो गए थे 112 दिन की स्ट्राइक करने के बाद कि सब जगह ये फैल गया कि भैया कोई ज़बरदस्त बंदा है जेल में, उससे मिल के आना है। और इनकी आइडियोलॉजी भी बहुत तगड़ी थी और ये बुक्स बहुत ज़्यादा पढ़ते थे, ठीक है। और लगभग आप देखिए कि डेली का इनका और किससे मिलने कोई ना मिले, लेकिन सैकड़ों लोग लाहौर जेल में इनसे मिलने ज़रूर आते थे, सैकड़ों लोग, और घंटा घंटा मिल के जाते थे इनसे। लेकिन 2 मार्च को सबका मिलना बंद कर दिया और उसके बाद सबको लग गया पता कि भैया अब तो कुछ खतरनाक होने वाला है। आखिरी समय में अब देखिए कि देश के हालात जैसे हो गए थे, ऊपर से ये चंद्रशेखर आज़ाद ने जो कर दिया था, इसके बाद इतना ज़्यादा डर गए थे अंग्रेज कि इनको ये खुद भी नहीं चाहते थे एक्चुअली में कि फांसी दे दी जाए, बट इसीलिए इन्होंने ये प्रपोजल भी रखा था गांधी जी के पास, ठीक है। लेकिन फिर भी गांधी जी ने ये चीज़ मानी नहीं। अब क्या हुआ, फांसी तो देनी ही थी, तो इतना डरे हुए थे ये लोग, 24 मार्च को फांसी देनी थी, लेकिन इन्होंने क्या किया, एक दिन पहले ही दे दी 23 मार्च को, ठीक है। और वो भी कब दी, शाम को 8 बजे, जबकि कभी भी सूरज ढलने के बाद फांसी नहीं दी जाती है, सुबह ही दी जाती है। लेकिन फिर भी ये इतने डरपोक हुए कि इन्होंने किया ऐसा काम, और आखिरी वक्त में भगत सिंह एक रशियन रेवोल्यूशनरी है लेनिन, उनकी बुक पढ़ रहे थे, दो पेज रह गए थे। जेलर को उन्होंने बोला कि ये दो पेज हैं ये पढ़ लूँ, तो जेलर ने बोला कि नहीं भैया आप गुरबानी का पाठ करो। तो उन्होंने बोला कि नहीं गुरबानी का पाठ नहीं करूँगा, बाकी सब पढ़ सकता हूँ, नहीं तो भगवान सोचेगा कि ये तो कायर व्यक्ति है, जब आज मौत आई है तो आज ये गुरबानी का पाठ कर रहा है, मुझे याद कर रहा है, जब पूरी ज़िंदगी याद नहीं किया तो अब दो मिनट याद करने से क्या हो जाएगा। तो उन्होंने फिर जेलर बुक बंद की और जेलर के साथ चल दिए। वहाँ पे जाके फिर तीनों को खड़ा किया गया और भगत सिंह से पूछा गया, सिर्फ भगत सिंह से, कि क्या तुम्हारी कोई आखिरी ख्वाहिश है? तो उन्होंने बोला आखिरी ख्वाहिश तो ऐसी है कि भाई साहब कि तुम पूरी नहीं कर पाओगे। वो बोलते क्या है? तो बोलते कि आखिरी ख्वाहिश तो ये है कि तुम हमारे देश को आज़ाद करके यहाँ से फुर्र हो जाओ, लेकिन वो तुम कर नहीं पाओगे, लेकिन फिर भी तुम पूछ रहे हो आखिरी ख्वाहिश तो मेरी ये है कि हम तीनों के हाथ खोल दिए जाएं, हम तीनों आपस में गले लगना चाहते हैं एक बार। और उसके बाद तीनों के हाथ राजगुरु सुखदेव और भगत सिंह के हाथ खोल दिए गए, तीनों एक दूसरे के गले लगे। और लाहौर जेल के बाहर तांता लगा ही रहता था लोगों का, उनको पता था अंदर भगत सिंह है तो इसीलिए वहाँ पे बाहर हुजूम रहता ही था। तो अंदर फिर इन्होंने बहुत जोर जोर के इंकलाब जिंदाबाद के नारे लगाए, लेकिन बाहर तक आवाज़ नहीं आ सकती थी, जैसा वहाँ पे बनाई गई थी जेल उस हिसाब से, ठीक है, बड़ी बड़ी दीवारें थी। और फिर आठ बजे इनको फांसी दे दी गई। आठ बजे फांसी दी गई है और एक घंटे के अंदर बाहर खबर फैल गई कि भैया भगत सिंह को फांसी हो गई है। और पूरे देश में जो रोष था, जितना गुस्सा था, भी पूरा इतना ज़्यादा नारेबाजी, इतना बड़ा हुजूम हो चुका था, पूरे देश में ज़बरदस्त गुस्सा फैल गया था इस चक्कर में, ठीक है, क्योंकि ये कायरतापूर्ण काम किया था। 24 मार्च की जगह 23 मार्च 1931 को भगत सिंह को फांसी दी गई। I hope कि अब आपको यही था सुपर हीरो भाई, सुपर हीरो वाली गेम अब ख़त्म हो गई है, एक ही सुपर हीरो रह गया सुभाष चंद्र बोस, तो वो भी उनका भी काम ये लोग तमाम कर देंगे जल्दी ही, ठीक है। तो जो असली सुपर हीरो थे, जो बढ़िया ज़बरदस्त लोग थे, ठीक है, जो सच में जिनको कह सकते थे कि हाँ ये आज़ादी के दीवाने हैं, वो लोग तो भैया इन्होंने पहली साइड में कर दिए कॉर्नर। क्योंकि देखिए कि एक अच्छे राजा की यही निशानी होती है कि जो ज़बरदस्त लोग होते हैं ना, उनको वो या तो अपने साथ मिला लेता है, साथ नहीं मिलते तो उनको साइड में निकाल देता है कहीं ना कहीं, ठीक है, ख़त्म ही कर देता है। क्योंकि अगर वो रहे तो फिर उस राजा की खुद की सत्ता छिन जाएगी, सीधी सी बात ये है। I hope इशारों को समझोगे तुम लोग। तो जितने भी लोग थे वो सब लोग खुद राज करना चाहते थे और एंड में हुआ भी वही। जो असली में आज़ादी दिलाने वाले लोग थे वो तो भैया कब के निकल लिए थे। और मैं बता रहा हूँ आज़ादी तो कब की मिल जाती इंडिया को, लेकिन ये जो ब्रिटिशर्स थे ये कुछ ना कुछ नई चीज़ ऐसी ज़बरदस्त लेके आते थे कि इनको लगता था क्या आज़ादी मांगे, तो ये भी बेचारे ढीले पड़ जाते थे। ऐसा हाल चल रहा था इनका, ये भी क्लियर नहीं था इनको कि अभी हमें आज़ादी चाहिए भी है कि नहीं चाहिए। ठीक है जी, उतारो इसको कॉपी में। तो आगे देखिए कि 1930 के अंदर, अब देखो तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस का मैं थोड़ा सा क्रक्स आपको बता देता हूँ, कोई कई चीज़ें इसमें याद करनी पड़ेंगी आपको। 1930 में पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें 87 पीपल ने पार्टिसिपेट किया। ये सबसे ज़्यादा लोगों ने जो पार्टिसिपेट किया वो पहली राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में ही किया। और इसमें कांग्रेस को इन्होंने दरकिनार कर दिया था और बी आर अंबेडकर ने तीनों में पार्टिसिपेट किया है, ठीक है। पहली वाली में मोहम्मद अली जिन्ना भी गए थे, बी आर अंबेडकर भी गए थे। अब दूसरे वाली में देखिए लॉर्ड इरविन के साथ अपना गांधी इरविन पैक्ट होता है और ये बुलाते हैं कि आप ही के लिए रखी है हमने, आप आइए। तो अब गांधी जी जाएंगे इसके अंदर और जाएंगे तो वहाँ भी इनको दरकिनार कर दिया जाएगा, आप देखेंगे अभी थोड़े टाइम में। और इसके अंदर सेकंड राउंड के टेबल कॉन्फ्रेंस के अंदर सरोजनी नायडू थी जो, वो उन्होंने इंडियन वीमेन को रिप्रेजेंट किया था, ठीक है भाई। अब इसमें कैसे दरकिनार किया गया था, देखिए सारी बातें हो रही हैं वहाँ पे, गांधी जी भी बैठे हुए हैं। अब देखिए कि मैंने वही बोला ना, गांधी जी का सिस्टम यही था कि इधर माई वे और हाईवे। अब वहाँ पे अंबेडकर साहब भी बैठे थे और मोहम्मद अली जिन्ना भी थे, ठीक है। अब यहाँ पे होता क्या है कि बातें चल रही हैं अभी, ठीक है, ये सारी बात चल रही है कि हम कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, और इधर वेलिंगटन बिठा रखा है इन्होंने, ठीक है, इरविन को चेंज ही कर दिया। बहुत कनिंग थी ब्रिटिश जो हुकूमत थी। अब गांधी जी क्या कर लेते, वेलिंगटन को बिठा रखा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि सारे का सारा खेल कैसा होता है, एकदम से आवाज़ आती है बीच में से और वो बोलते हैं कि भैया मुझे जो है डिप्रेस्ड क्लास के लिए, यानी कि दलितों के लिए सेपरेट इलेक्शन चाहिए, ठीक है। किसकी आवाज़ आई है? बी आर अंबेडकर की आवाज़ आई। इतने में जैसी बी आर अंबेडकर की ये आवाज़ आती है, साइड में से कहीं से मोहम्मद अली जिन्ना की भी आवाज़ आती है कि भैया मुझे मुस्लिम्स के लिए चाहिए सेपरेट इलेक्टोरेट, ठीक है। तो अब गांधी जी जैसी दोनों की बात सुनते हैं, बोलते हैं कि ये तो हो नहीं सकता। गांधी जी अपना अड़ जाते हैं, ये दोनों अड़ जाते हैं, और वहाँ पे गांधी जी और बी आर अंबेडकर के बीच बहुत ही ज़बरदस्त बहस होती है। और वेलिंगटन साहब बोलते हैं कि ये संविधान की किताब को साइड में रखो, ये हम बाद में करेंगे, अभी हमें शो देखने दो थोड़ा कि क्या चल रहा है। और फिर वो देखते हैं तो उनको एक बात समझ में आती है लॉर्ड वेलिंगटन को कि भैया पहले कम्युनल इलेक्शन कराए थे, अब ये सेप्टर सेपरेट इलेक्टोरेट्स की जो मांग कर रहे हैं, तो फिर वही डिवाइड एंड रूल वाली पॉलिसी पे वो बंदे फिर से स्टार्ट हो गए, ठीक है। उन्होंने इन दोनों की बात मान ली, जिन्ना की और बी आर अंबेडकर की, और गांधी जी को कॉर्नर कर दिया गया। अब देखिए ये ब्रिटिश गवर्नमेंट थी भाई, तो कितनी चालाक थी, उन्होंने इरविन को बदल दिया, नहीं तो गांधी जी होते तो इरविन की तरफ देखते कि भैया अपना तो पैक्ट हो रखा है, ये क्या कर रहे हो तुम, लेकिन ऐसा नहीं है, वहाँ तो वेलिंगटन बैठा है, वेलिंगटन बोलता है कि भैया तुम्हारा तो इरविन के साथ हुआ, मुझे काहे का बीच में डाल रहे हो तुम, मुझे नहीं पता तुम्हारा क्या वो उसके साथ पैक्ट हुआ है, अपने को कुछ नहीं पता। तो ये गांधी जी को एक तरह से बिट्रेल किया इन्होंने, ठीक है। अब आगे गांधी जी अनशन पे बैठ गए कि नहीं मैं सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं होने दूंगा, बट नो वन केयर्स, किसी को कोई मतलब नहीं था, कोई जा ही नहीं रहा था कांग्रेस की रैलियों में। बी आर अंबेडकर की रैलियों में हुजूम आ रहा था, इतने लोग आ रहे थे, ठीक है। इधर जिन्ना थे जो, वो भी हार्डकोर मुस्लिम थे और वो एक ज़बरदस्त लीडर के रूप में उभरे, ये सारे के सारे बड़े लीडर्स के रूप में उभरने लगे, ठीक है। तो मुस्लिम्स की रैलियों में जिन्ना, जिन्ना की रैलियों में मुस्लिम्स आ रहे हैं बहुत ज़्यादा, अंबेडकर की रैलियों में दलित आ रहे हैं बहुत ज़्यादा, और कांग्रेस की रैली में कोई जा ही नहीं रहा, बैठे हैं आराम से भैया कर लो अनशन। तो ऐसे हालात हो गए थे।
अब होता क्या है कि 1932 के अंदर थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती है, ठीक है, जिसके अंदर सिर्फ 46 पीपल आते हैं और कांग्रेस बॉयकॉट कर देती है कि भैया आपने तो गांधी जी के साथ ऐसे धोखा किया, हम तो नहीं आएंगे, तो ये नहीं आते हैं। और जो बी आर अंबेडकर होते हैं वो इसमें भी जाते हैं और तीनों इन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस का कोई वो नहीं निकलता है, ठीक है, कोई कंक्लूजन नहीं निकलता है, क्योंकि अल्टीमेटली कंक्लूजन तो तब निकलेगा ना जब कांग्रेस आएगी। ब्रिटिश इस बात को समझते थे कि जो लॉन्ग टर्म के प्लेयर हैं हमें उनके साथ डील करना है पड़ेगा, उनको भी मनाना पड़ेगा। तो इन तीनों का कोई वो नहीं निकलता है फाइनली कंक्लूजन। अब देखिए 1932 के अंदर क्या होता है, पूना पैक्ट होता है, क्योंकि गांधी जी बैठे हुए हैं अनशन पे और ये गांधी जी होते हैं उस टाइम पे यरवदा जेल के अंदर, ठीक है, ये अनशन पे बैठे हुए हैं कि भैया सेपरेट इलेक्टोरेट में होने नहीं दूंगा। और यहाँ पे जो ब्रिटेन के पीएम होते हैं रामसे मैकडोनल्ड होते हैं, वो बोलते हैं कि मैं सेपरेट इलेक्टोरेट चाहता हूँ कि इनको दे दूंगा जो ये मांग रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह की नौटंकी चलती है। बट होता क्या है कि राजेंद्र प्रसाद और मदन मोहन मालवीय है, ठीक है, पहले तो ये लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि ब्रिटिश गवर्नमेंट को कि आप मना कर दीजिए, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इस बात के लिए मना नहीं किया। वो कहते कि नहीं हम तो देंगे सेपरेट इलेक्टोरेट, ठीक है। अब ये साफ था कि मुस्लिम अपना लीडर जिन्ना को चुनेंगे और दलित अपना लीडर बी आर अंबेडकर को ही चुनेंगे। अब होता क्या है, आप देखिए कि थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में जिन्ना भी नहीं गए, उन्हें सिर्फ लीडर ही बनना था, जहां तक समझ आता है कि लीडर ही बनना था, उन्हें कोई शायद आज़ादी से मतलब ही नहीं था। अब वो कहीं पिक्चर में दिखाई ही नहीं देंगे अब आपको, ठीक है, जबकि इतने बड़े लीडर थे, अब आपको आगे कहीं पिक्चर में ही नहीं दिखाई देंगे वो आज़ादी की, बस वहाँ दिखाई देंगे जब माउंटबेटन प्लान आएगा जहाँ पे पाकिस्तान चाहिए होगा। तो अब आप देखिए कि यरवदा जेल के अंदर है गांधी जी, अनशन पे बैठे हुए हैं, तो अब सोच रहे हैं कांग्रेस के लीडर कि भैया इस तरह से तो काम खराब हो जाएगा, ये इनको कुछ हो गया तो फिर तो गड़बड़ हो जाएगी पूरे देश के अंदर। तो अंग्रेज़ मान नहीं रहे हैं, तो इन्होंने क्या किया, बी आर अंबेडकर को मनाने की कोशिश की फिर, और बी आर अंबेडकर से रिक्वेस्ट की कि आप गांधी जी के साथ सुलह कर लीजिए। और उसमें क्या था कि फिर बाद में आपको पता है कि रिजर्वेशन मिल गई थी, सेपरेट इलेक्टोरेट ना होके रिजर्वेशन मिल गई थी इलेक्शंस के अंदर, ठीक है, दलितों को। तो वही पूना पैक्ट था जो गांधी जी और बी आर अंबेडकर के बीच में हुआ है, यरवदा जेल के बाहर हुआ है ये। गांधी जी के बिहाफ पे मदन मोहन मालवीय और राजेंद्र प्रसाद इन लोगों ने साइन किए, और उधर दलितों के बिहाफ पे, मतलब हिंदुओं के बिहाफ पे भी इन्होंने किया, और दलितों के बिहाफ पे बी आर अंबेडकर ने साइन किए। ये पैक्ट हुआ इनके बीच में। 1933 में हरिजन पत्रिका निकालते हैं गांधी जी, ऐसे वर्ड्स हरिजन टाइप के ये भी गांधी जी ने दिए। देखिए ये मेरी अपनी धारणा है कि ये जो वर्ड्स देने थे, ठीक है, जो दलित हैं अब उनको हरिजन बोल दिया गया कि ये तो भगवान के बंदे हैं, तो ऐसे कोई स्पेशल वर्ड देना भी किसी को, मेरे को लगता है, ठीक है, आपको लगता है कि नहीं, आप बताइएगा ज़रूर मेरे को कमेंट बॉक्स में कि किसी को अगर आप कोई स्पेशल वर्ड ऐसा दे रहे हैं तो उसको ये फील कराने वाली चीज़ ही है कि भैया तुम डिप्रेस्ड हो, डिप्रेस्ड क्लास हो, ठीक है, क्योंकि आप किसी को स्पेशल अगर ऐसे ट्रीटमेंट देते हो तो ऐसा लगता है कि आप शायद सामने वाले को फील करा रहे हो वो चीज़, मेरे को ऐसा लगता है, ये मेरी अपनी थिंकिंग है। तो कभी शायद किसी कोई आपको लगता है कि छोटा व्यक्ति भी है तो उसको कभी भी कोई स्पेशल वर्ड से मत बुलाइए, वो ताने की तरह ही चुभेगा, मुझे ऐसा लगता है उसे।
तो बट ठीक है, इन्होंने हरिजन पत्रिका निकाली गांधी जी ने, फिर 1934 में हरिजन सेवक संघ निकाला। तो आप देखिए ना कि एक तरफ तो बोलते हैं कि भैया हम एक हैं, सबको एक रहना, तब बात बनेगी, लेकिन दूसरी तरफ इस तरह के वर्ड्स के साथ सेपरेशन हो जाती है। तो ये भी एक तरह से क्या कम्युनल सेपरेशन हो रही है इसके साथ। तो ये बहुत सारी दिक्कतें हैं। इसीलिए मैं कह रहा था आपको कि जब कम्युनल इलेक्शन मॉर्ले मिंटो नहीं करवाए तो आकर उसके बाद जो भी कम्युनल इलेक्शन होते थे तो उसको गांधी जी को रोकना चाहिए था, उसके अगेंस्ट रहना चाहिए था। अब यहाँ पे वही दिक्कत आ गई है, सेपरेट इलेक्टोरेट मांगे जा रहे हैं, ठीक है, नहीं तो नहीं मांगा जाता, ये दिमाग में आती ही ना किसी के बाद। अगर कम्युनल इलेक्शन ना होते तो, धर्म की राजनीति ना होती तो ये बात भी किसी के दिमाग में ना आती। ओके, अब 1935 में देखिए क्या होता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आता है, ये याद रखिएगा कि 1935 में है। इसमें क्या होता है, आरबीआई की स्थापना होती है, फेडरल कोर्ट की होती है, पीएससी, एफपीएससी एटसेट्रा, ये सब होता है, बाई कैमरलिज्म होता है छह स्टेट्स के अंदर, ठीक है, तो ये है। और 1936 के अंदर अगर कोई पूछ ले कि पाकिस्तान वर्ड पहली बार का पिक्चर में, तो रहमत अली खान ने 1936 में पाकिस्तान वर्ड की स्थापना की थी, ठीक है भाई। पाक का मतलब होता है साफ सुथरा, स्थान का मतलब जगह, ठीक है, साफ सुथरी जगह। और 1937 में आप देखिए कि जो नेहरू है, नेहरू जी हैं, यहाँ लिख लो आप, नेहरू जी, एकमात्र ऐसी मूवमेंट है जो इन्होंने अपने दम पे जो भी स्टार्ट की, यह है इंडियन सेल्फ रूल मूवमेंट, ठीक है। तब तक हालात काफ़ी सुधर चुके थे, तो इंडियन सेल्फ रूल मूवमेंट इन्होंने स्टार्ट की, क्योंकि अभी आपको समझ आएगा कि क्यों हालात सुधर गए थे, वर्ल्ड वार छिड़ चुका था तब, ठीक है, तो इसलिए हालात सुधरने शुरू हो गए थे। तो इन्होंने इंडियन सेल्फ रूल मूवमेंट, एक लौती ऐसी मूवमेंट है, कोई पूछे नेहरू जी की तो ये यही है, ठीक है, इन्होंने स्टार्ट की। और ये इसके बाद क्या, ये किस लिए स्टार्ट की गई थी, दिखाई दे रहा है, हाँ ठीक है, ये इसलिए स्टार्ट की गई थी कि आप इनको ये बोल रहे थे गवर्नमेंट को, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट को कि भैया आप पूरे देश में इलेक्शन करा लीजिए, आप ये मत समझिए कि लोग आपको चाहते हैं, लोग हमें चाहते हैं लीडर बनना, देखना आप पूरे देश में इलेक्शन कराइए, कांग्रेस ही जीतेगी। और पूरे देश में फिर इलेक्शन करवाए भी जाते हैं, पूरे देश में कांग्रेस ही जीतती है, ग्यारह ग्यारह प्रोविंसेस में कराए जाते हैं, दो में हार जाते हैं ये लोग, वो भी ब्रिटिश गवर्नमेंट के फ्रॉड के कारण, क्योंकि बॉम्बे प्रेसिडेंसी और बंगाल प्रेसिडेंसी इन दोनों में ब्रिटिश का पूरा होल्ड था, इन्हीं की फैक्ट्रीज थी, यहाँ पे सारा पैसा धन वैभव सब इनका यहीं पे था, इन्हीं दो जगह पे, और इन दो जगह पे इन्होंने पूरा फ्रॉड के साथ जीता है इलेक्शन, ठीक है भाई। ईवीएम तो थी नहीं तब कि हम बोलते कि ईवीएम घोटाला हुआ है, तो इन दोनों जगह पे भी नौटंकी से जीते हैं ये, और कुछ नहीं है, ठीक है, बाकी सारी जगह से कांग्रेस जीत गई थी। तो ये गुलाम भारत का पहला इलेक्शन हुआ था 1937 में उतारो कॉपी में। अब देखिए अभी जो कंटिन्यूटी थी अपनी डेट्स की उस पर वापस आएंगे। 1939 से 45 में वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था, नेहरू जी ने वो बना दिया, अपना नई Indian self rule movement start कर दी, इलेक्शन हुए, सेपरेट इलेक्टोरेट का नौटंकी हुई, ठीक है, वो सब चीज़ें होगी। अब उस पर वापस आएंगे, लेकिन क्योंकि अभी एक हीरो अपना बाकी रह गया बीच के अंदर, और वो हीरो कौन है? सुभाष चंद्र बोस। अब देखिए कि काकोरी लूट जो हुई थी, वो जो ट्रेन वाली लूट हुई थी आठ हज़ार रुपये की, अगर याद हो, राम प्रसाद बिस्मिल ने की थी, एच आर ए वालों ने, ठीक है, वो 1925 में हुई थी। और उसी के चक्कर में सुभाष चंद्र बोस को भी इन्होंने अरेस्ट किया था और अलीपुर जेल में भेजा था। उसके बाद म्यांमार के रास्ते मेंडले जेल में भेजा गया था, ठीक है, बाद में छोड़ दिया गया था। अब आप देखिए कि सुभाष चंद्र बोस ने 1923 में, इन्होंने कभी कांग्रेस को ज्वाइन नहीं किया। आप देखें कि प्रेसिडेंट वो फिर भी बन रहे हैं, मैंने पहले भी बताया। इन्होंने 1923 में, 1923 में स्वराज पार्टी को ज्वाइन किया था, जिसमें सी आर दास थे और मोतीलाल नेहरू थे। और मैंने आपको क्या बताया था कि तब गांधी जी जेल में थे। क्यों थे? जो अपना चौरी चौरा का कांड हुआ था तो मूवमेंट बंद हुई थी, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, ठीक है, लेकिन फिर भी गांधी जी को अरेस्ट कर लिया था। तो उस टाइम पे इन्होंने स्वराज पार्टी को ज्वाइन किया था। बाद में स्वराज पार्टी कांग्रेस का मिल गई थी, तो ये ऑटोमेटिकली कांग्रेस के लीडर बन गए थे। अब यहाँ पे भी क्या था, 1938 में देखिए हरिपुर सेशन में ये आईएनसी के प्रेसिडेंट बने। 1939 में पी सीतारमैया को खड़ा किया गांधी जी ने और बोल दिया कि पी सीतारमैया को वोट देने का मतलब गांधी को वोट देना समझ लेना, ठीक है। और क्यों इसको खड़ा, इनको खड़ा किया? क्योंकि गांधी जी चाहते थे कि यही बने। उससे पहले थोड़ी सी तू तू मैं मैं हो चुकी थी, इतनी ज़्यादा आर्गूमेंट नहीं हुई थी, लेकिन विचारधारा की आर्गूमेंट, क्योंकि नेहरू और गांधी जी दोनों देख रहे थे कि सुभाष चंद्र बोस एक अलग ही डायरेक्शन में जा रहे हैं। ये बिल्कुल वैसे ही थे जैसे कि चंद्रशेखर आज़ाद और भगत सिंह, ठीक है। तो ये तीसरे हीरो अब यहाँ पे आ चुके हैं और लोग भी इनके पीछे बहुत ज़्यादा थे, मतलब कि ये खड़े हो जाएं तो हुजूम खड़ा हो जाए इनके पीछे, ठीक है, ऐसे थे। और ये खुद भी भेस बदलने में माहिर थे, और वो आप भी आपको आगे बताऊंगा कि कैसे। तो अब इन इनकी पहली बहस हो चुकी होती है, तो फिर ये जीतने के बाद भी अपनी जीती हुई जो वो गद्दी है वो दे आते हैं वहीं पे गांधी जी को कि भैया आप ही संभालिए, आपकी जैसे विचारधारा है वैसी मेरी भी विचारधारा है। और ऐसा कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं था इनका, ठीक है, जैसे बाल गंगाधर तिलक का नहीं था ऐसे इनका भी नहीं था। तो इन्होंने बोला कि मेरी अपनी विचारधारा है, तो गांधी जी का फिर वही था, इधर माई वे और हाई वे, तो ये गांधी जी के वे से नहीं चलना चाहते थे क्योंकि ये भी थोड़े गर्म खून के थे, तो इन्होंने छोड़ दी इंडियन नेशनल कांग्रेस और इन्होंने अपनी पार्टी बनाई ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक। अब आप देखिए एच आर ए बनी जब, एच एस आर ए बनी जब, मतलब पहले राम प्रसाद बिस्मिल और सच्चिदानंद सन्याल ने बनाई एच आर ए, फिर एच एस आर ए बनी जिसको चंद्रशेखर आज़ाद ने बनाया, फिर भगत सिंह ने जो इतना कुछ किया। तो ये सबसे ऑलरेडी ऑलरेडी कान खड़े थे अंग्रेज़ों के। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखा कि भैया ये ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक बना लिया। उन्होंने चौबीसों घंटे नेताजी के घर के बाहर पहरा लगा दिया कि इनको बाहर नहीं निकलने देना, लेकिन वो भेस बदल के वहां से निकल लिए। वो क्या, अंग्रेजों का कहना था कि आप अंदर रहें तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप बाहर नहीं जा सकते। लेकिन वो भेस बदल के निकले, सिर्फ उनके भतीजे को पता था, घर में उनके किसी को नहीं पता था कि नेताजी चले गए। ये हाल था भैया, इतने ज़बरदस्त पर्सन थे। और ये बंदा बहुत विजनरी था, ठीक है। अब ये क्या क्या करेगा वो अभी देखते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि सुभाष चंद्र बोस ने दो टाइटल दिए गांधी जी को, एक तो राष्ट्रपिता का, दूसरा बापू का। ये दोनों टाइटल्स किसने दिए? सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी को दिए। तो ये डायरेक्ट सवाल आएगा, स्टोरीज के साथ अपने को सवाल भी तो जोड़ते जाना है। ऐसा थोड़ी है कि स्टोरी स्टोरी सुन रहे हैं, मजे ले रहे हैं और सवाल को कर ही नहीं रहे हैं। देखिए कितने सारे सवाल यहाँ पे बोर्ड पे लिखे हुए हैं। अब आपको सारे दिमाग में एकदम सेट रहेंगे, क्योंकि मैं बता ही स्टोरीज की फॉर्म में रहा हूँ ताकि आपको कुछ भूले ना। और ये स्टोरीज नहीं, एक्चुअली में ये सब रियलिटीज़ हैं, बट बोलना तो स्टोरी पड़ेगा ना, अभी क्या बोलूँ। और और रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? गुरुदेव का टाइटल किसने दिया था? गांधी जी ने दिया था, ठीक है। उतार लो इसको कॉपी में। इसके बाद फिर सुभाष चंद्र बोस का डिस्कस करते हैं सारा। अब आगे देखिए कि होता क्या है, <clears throat> जो सुभाष चंद्र बोस हैं, अब वो देखिए कलकत्ता में है, ठीक है, लेकिन अब बच के निकलना है थोड़ा, मैं मैप के थ्रू आपको बताता हूँ। कलकत्ता में है तो यहाँ से अब वो छुप के निकल लेते हैं भेस बदल के, पेशावर के रास्ते वो यहाँ पे आते हैं मॉस्को में, यानी कि रशिया में, ठीक है। रशिया से हेल्प मांगते हैं, रशिया रेडी हो जाता है, रशिया, बट आप देखिए कि इतनी दूर है रशिया, ज्योग्राफिकली बहुत दूर है यहाँ पे, है ना। तो रशिया ऐसे नहीं था कि आर्मी सपोर्ट दे पाता, रशिया यहाँ से एयर स्ट्राइक कर सकता था इंडिया पे, लेकिन एयर स्ट्राइक कोई बहुत बड़ी सपोर्ट नहीं मानी जाती, क्योंकि यहाँ पे इंडिया में अपने ही लोग होते तो अपने लोग भी बहुत सारे मारे जाते, तो कहाँ कहाँ एयर स्ट्राइक करते। लेकिन हाँ ये था कि एयर स्ट्राइक के लिए मान गया था तो एक तरह से हेल्प हो जाती है ना। अब उसके बाद फिर यहाँ जर्मनी, यूरोप, यहाँ से निकलते निकलते फिर यहाँ से पानी के रास्ते, आप देखिएगा यहाँ से पानी के रास्ते, क्योंकि यहाँ सारा पानी है बाकी, तो यहाँ पानी के रास्ते कहाँ आते हैं? सिंगापुर में आते हैं, ठीक है भाई, इधर सिंगापुर है। अब यहाँ पे इनकी मुलाकात होती है रास बिहारी बोस से, और ये होते हैं फाउंडर किसके? आईएनए के, इंडियन नेशनल आर्मी के। तो इन्होंने 1942 में ये फॉर्म की होती है। अब लेकिन ये बूढ़े हो चुके होते हैं, लेकिन अभी सुभाष चंद्र बोस क्या करते हैं, पहले इसकी बागडोर संभालने से पहले जापान में जाते हैं। अब देखिए किसका दौर चल रहा है, वर्ल्ड वार टू का दौर चल रहा है, 1939 से 1945 की बात हो रही है। अब मैंने क्या बताया आपको, 1942 में तो यहाँ से निकले सुभाष चंद्र बोस, और सॉरी 1939 में, 1939 में यहाँ से निकले, और फिर यहाँ पे आप देखिए कि जब आ रखे हैं तो 1942 में रास बिहारी बोस ने ये फाउंड कर रखे और 1943 में हैंड ओवर करते हैं सुभाष चंद्र बोस को, ठीक है। तो यानी कि 43 तक अभी हम पहुंच चुके हैं और 45 तक वॉर चला है, तो 43 तक पहुंच चुके हैं। तो इसके बाद आप देखिए कि ये जापान से सपोर्ट लेते हैं, क्योंकि जापान जो था वो ब्रिटेन के अगेंस्ट था वर्ल्ड वार टू में, तो इसीलिए इनको फुल सपोर्ट मिलती है जापान की तरफ से, क्योंकि जापान हराना चाहता था ब्रिटेन को अल्टीमेटली, मुद्दे की बात यह थी। तो जापान ने अपनी बहुत बड़ी आर्मी इनको दी एक तरह से सिंगापुर के अंदर, ठीक है। और सिंगापुर में ही सुभाष चंद्र बोस ने पहली वर्ल्ड की पहली विमेन कॉम्बैट आर्मी बनाई थी, जिसका नाम था रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट। ये विमेन आर्मी थी जो सुभाष चंद्र बोस ने बनाई और ये वर्ल्ड की पहली ऐसी आर्मी थी जिसमें औरतों को भी शामिल किया गया लड़ाई करने के लिए। अब आप देखिए कि यहाँ पे बहुत बड़ी आर्मी एक तैयार होगी सिंगापुर के अंदर। अब यहाँ से सिंगापुर से आ, इनको जाना था इस तरफ, ठीक है, और दिल्ली के जो रेड फोर्ट था वहां पे ईंट से ईंट खड़कानी थी वाली बात है। अब होता क्या है कि यहाँ पे 26 दिन तक घनघोर बारिश होती है, इतनी बारिश होती है कि ये जो आर्मी जब यहाँ से जा रही होती है तो इतनी हवाएं चल रही हैं, स्टॉर्म चल रही हैं, बारिश इतनी हो रही है, इनके कपड़े सूखते ही नहीं है, मतलब दुर्गति हो जाती है आर्मी की चलते चलते ही वहाँ पे, ठीक है। तो जो जापान की आर्मी होती है वो धोखा दे जाती है। जापान की आर्मी बोलती है कि भैया हम तो आगे जाएंगे नहीं, हम तो वापस जा रहे हैं, फिर कभी देखेंगे कोई अपना पैक्ट होगा तो, अभी फिलहाल के लिए हमें माफ़ करो। तो जापान वापस हो लेता है। अब यहाँ पे लेकिन ये आर्मी वापस नहीं हुई थी, ये आर्मी इधर बढ़ती रहती है। और जो सुभाष चंद्र बोस हैं वो उनका था कि वो पीछे से सब कुछ संभाले हुए थे, जापान पे प्रेशर बना रखे था, म्यांमार को अपने साथ मिला रहे थे, जो जो करना था सब कर रहे थे यहाँ पे। तो उनका ये था कि मैं डायरेक्ट एयरप्लेन से यहाँ पे पहुंच जाऊंगा, ठीक है भाई, एयरपोर्ट के थ्रू। अब हुआ क्या कि 1945 को इन्होंने यहाँ, सुभाष चंद्र बोस ने यहाँ से यहाँ पे पहुंचना था और उधर से फिर रशिया ने एयर स्ट्राइक करनी थी। सारे के सारा पूरा मोमेंटम इन्होंने सेट कर रखा था, बट ये यहाँ पे कभी पहुंचे ही नहीं क्योंकि बीच में ही एरोप्लेन क्रैश हो गया। और बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोगों पे बिल फाड़ते हैं कि इन्होंने एयरप्लेन क्रैश कराया होगा, उन्होंने कराया होगा, तो वो आप अपना अंदाज़ा लगा लीजिए कि किसने कराया किसने नहीं कराया। उस चीज़ का मेरा कंसर्न नहीं है। आप कमेंट बॉक्स में अपना पॉइंट ऑफ व्यू ज़रूर दे सकते हैं कि क्या लगता है कि किसने कराया होगा, ठीक है, बट उस चीज़ में मैं कोई जज नहीं बन रहा हूँ इस चीज़ के लिए, ठीक है। ये मोटी मोटी चीज़ थी सुभाष चंद्र बोस के बारे में, जिन्होंने आप देखिए कि कितने ज़्यादा ज्योग्राफी का इनका अंदाज़ा देखिए कि बाहर के कितने सारे कंट्रीज़ को अपने साथ मिला के और क्या ठा कर रहे थे, ठीक है। तो ये अपने आप में बहुत ज़बरदस्त चीज़ थी। तो अभी आप देखिए कि 1945 का समय आ चुका है और वर्ल्ड वार टू भी ख़त्म होने वाला है, लेकिन अभी अपना जो कंसर्न था अब वापस से उसी डेट्स के ऊपर फिर से जाएंगे। आगे देखिए आप, <clears throat> देखो हमने देखा 1939 तक देखा था, सुभाष चंद्र बोस अलग हो गए थे, ठीक है, वो बीच में मैंने स्टोरी थोड़ी आगे फास्ट फॉरवर्ड करके उनकी बता दी, अब वापस से आते हैं, ठीक है। 39 तक हमने देखा था, उसके बाद वो ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक बनाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है 1940 के अंदर अगस्त ऑफर मिलता है इंडिया को, क्योंकि देखिए यहाँ पे 39 से 45 के बीच में वर्ल्ड वार टू है, स्टार्ट हो चुका है। तो ब्रिटेन इस वक्त समस्या में होता है, लेकिन अभी उतनी समस्या नहीं होती है, अभी स्टार्ट ही हुई होती है समस्या कि इनको अपने सोल्जर्स को युद्ध में भी भेजना है और इंडिया को काबू करके भी रखना है, ठीक है, यहाँ भी रखने, नहीं तो यहाँ पे हालात बेकाबू हो जाएंगे। तो आप देखिए कि 1940 के अंदर अगस्त ऑफर है, यानी कि लॉर्ड लिनिथ को कांग्रेस को और मुस्लिम लीग को ऑफर देता है कि भैया आप हमारा साथ दो वर्ल्ड वार टू के अंदर, अपने सोल्जर्स को बोलो, अपने इंडिया के लोगों को बोलो कि आप इसमें साथ दीजिए और फिर हम आपके बारे में जल्द ही सोचेंगे। लेकिन दोनों पार्टीज इसको रिजेक्ट कर देती हैं कि भैया हमें आपका साथ नहीं देना, आपने हमारे साथ बहुत बुरा किया है। अब मार्च 1942 को देखो, स्टैफर्ड क्रिप्स का कमीशन आता है, स्टैफर्ड क्रिप्स मिशन। अब मुद्दा क्या था यहाँ पे कि इंडिया के अंदर देखिए, इंडिया ने सब कुछ बॉयकॉट कर रखा था, स्वदेशी को यूज़ कर रहा था, इनकी जितनी भी फैक्ट्रीज थी इंडिया में कुछ माल ही नहीं बिक रहा था, इनका कुछ नहीं हो रहा था, ठीक है। तो अब मुद्दे की बात है कि इनके पैसे लग तो रहे थे, ये आर्मी को भी पैसे दे रहे थे, ये पूरे देश को संभालने के लिए भी पैसे यूज़ कर रहे थे, लेकिन इनके खुद के पास पैसे बच नहीं रहे थे, आ नहीं रहे थे, पैसे जा रहे थे, आ नहीं रहे थे कहीं से भी, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि ये फिर से लेके आते हैं स्टैफर्ड क्रिप्स, क्रिप्स मिशन के नाम से, ये स्टैफर्ड क्रिप्स के बंदे के नाम से है क्रिप्स मिशन। तो ये फिर से प्रपोजल रखते हैं कि भैया कांग्रेस को बोलते हैं सीधा सीधा कि अगर आप हमारा साथ दे देते हो इसके अंदर और अपने लोगों को बोलते हो कि एज ए सोल्जर वो जाएं युद्ध के अंदर, तो हम आप ही को जैसे ही युद्ध खत्म होगा आपको ही सारी की सारी सत्ता दे देंगे, आप ही को राजा बनाएंगे, सिंपल सी बात ये है। लेकिन महात्मा गांधी इसके लिए अग्री नहीं करते हैं, वो बोलते हैं कि ये तो पोस्ट डेटेड चेक है, ठीक है, कि इसका पता ही नहीं कि कल को बाउंस ना हो जाए कहीं, तो ये ऐसा हाल था। लेकिन होता क्या है कि देखो महात्मा गांधी ने तो मना कर दिया यहाँ पे। अब देखो टाइम कब का है, ये 1942 का टाइम है, ठीक है। और महात्मा गांधी क्या करते हैं, 1942 के अंदर ही क्विट इंडिया मूवमेंट, अगस्त के अंदर, देखो अगस्त के अंदर क्विट इंडिया मूवमेंट चालू कर देते हैं। ये गवालिया मैदान है कहाँ पे, बॉम्बे के अंदर, वहां से करते हैं, यूपी, बॉम्बे, इन सब जगहों पे इन्होंने किया। ये ये मेन रीजन्स थे, वैसे पूरे देश में हुआ, ये जगह जगह पे सभाएं कर रहे थे और पूरे देश को जागृत कर रहे थे कि भैया ये अल्टीमेट अपनी प्रोटेस्ट होगी इन ब्रिटिशर्स के खिलाफ, इसके बाद हमें कहीं प्रोटेस्ट करने की जरूरत नहीं है, अब हम आज़ाद होने ही वाले हैं, ठीक है। पूरे देश में ये माहौल क्रिएट कर देते हैं इस चीज़ का। अब और ये मना कर देते हैं, ठीक है, ब्रिटेन की हेल्प के लिए। लेकिन अब देखिए कि महात्मा गांधी मना करते हैं, कांग्रेस नहीं मना करती। कांग्रेस क्या करती है, कांग्रेस में कौन है इस बारी बड़े नेता इस वक्त, नेहरू जी है कांग्रेस के अंदर, ठीक है, और भी बहुत नेता हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल जैसे नेता भी बैठे हैं अभी कांग्रेस के अंदर, बहुत नेता बैठे हैं। वो सब लोग क्या करते हैं, जितने भी नेता थे कांग्रेस के, वो सपोर्ट किसको कर देते हैं, वो कर देते हैं ब्रिटेन को सपोर्ट, और बोलते हैं कि ठीक है भैया हम आपके साथ हैं। लेकिन इन द मीन वाइल आप देखिए कि मैसेज कैसे जाएगा, ये मैसेज नेताजी के पास जा रहे हैं। देखो नेताजी उधर क्या कर रहे हैं, 1942 के अंदर रास बिहारी बोस क्या कर रहे हैं, वो आईएनए फॉर्म करके बैठे हैं। फिर 1943 में नेताजी के पास बेसिकली मैसेज यहाँ से क्या जा रहा है कि गांधी जी बिल्कुल सही धारणा पे हैं इस वक्त, यानी कि उनको लगता है कि ये तो हमारी थिंकिंग मैच हो गई, और पहले भी आपस में बातें करते रहते थे, इतने समय साथ रहे हैं और गांधी जी को अपना गुरु ही मानते थे। तो अब उनको लगता है कि भैया कांग्रेस से अलग हो गए हैं एक तरह से गांधी जी, और कांग्रेस कुछ और कर रही है, ये गांधी जी कुछ और कर रहे हैं। तो उनको मैसेज ये पास होता है कि हो सकता है कि गांधी जी भी उन्हीं की पॉलिसी पे आ गए हों कि दुश्मन का साथ कभी नहीं देना चाहिए, है ना। लेकिन होता क्या है कि अब देखो बोला जाता है इतिहास में कि गांधी जी को पता ही नहीं था कि कांग्रेस सपोर्ट कर रही थी। अब खुद आप समझदार हो कि ऐसे कैसे हो सकता है यार, पूरी की पूरी कांग्रेस जिसके सहारे पे चल रही है और उसे पता ही नहीं है कि कांग्रेस सपोर्ट कर रही है ब्रिटेन को, ऐसा बोला जाता है। आप खुद समझदार हो, ठीक है, उस चीज़ में हम, मैं घुसना नहीं चाहूँगा। तो अब देखिए कि पूरी की पूरी कांग्रेस ने सपोर्ट कर दिया ब्रिटेन को कि ठीक है हम अपने बंदों को भेज देंगे आपके साथ वर्ल्ड वार के अंदर, ठीक है। अब मुद्दा यहाँ पे फिर यही फंस रहा था कि ये जो गवर्नमेंट थी अपना इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, इन्होंने कब गांधी की इस मूवमेंट, गांधी जी के मूवमेंट को क्विट इंडिया को ज्वाइन किया, इन्होंने ज्वाइन किया सितंबर में जाके। और उधर सुभाष चंद्र बोस दो साल बाद की प्लानिंग जो कर रहे थे कि मैं दो साल के बाद के अंदर ये सब करूंगा, वो फास्ट फॉरवर्ड हो जाते हैं उधर से कि नहीं नहीं अब अभी करते हैं सारे के सारा। तो वो उस प्लानिंग को और ज़्यादा तेज़ी से करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वो भी इस विचारधारा के खिलाफ थे कि दुश्मन का साथ कभी नहीं देना चाहिए। लेकिन at the end of the day जब गांधी जी को पता लगता है कि कांग्रेस तो सपोर्ट कर रही है, तो फिर गांधी जी बोलते हैं कि ठीक है अगर ये सपोर्ट कर रहे हैं तो मैं इनके साथ हूँ, और वैसे भी जब अपना दुश्मन कभी मुसीबत में हो तो दुश्मन का नाजायज़ फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए। मतलब इसी विचारधारा के खिलाफ तो सुभाष चंद्र बोस थे। ये क्या बात हुई भैया, वो अपने को यहाँ पे पेल रहे हैं, पीट रहे हैं। इस क्विट इंडिया मूवमेंट में साठ हज़ार लोगों को जेल में डाल दिया गया, दस हज़ार लोग मर गए। मतलब आप देखिए कि क्या है, मतलब व्हाट इज दिस. तो ये एक अपने आप में क्वेश्चन मार्क खड़ा कर देता है उस टाइम के लीडर्स के ऊपर कि क्यों भाई, क्या मतलब कि ये हो क्या रहा था, कुछ भी मतलब कुछ भी नॉनसेंस बात थी। और आप देखिए कि ब्रिटेन के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर था, अगर इंडिया वाले साथ ना देते ब्रिटेन का तो उनको वैसे भी यहाँ से आर्मी को हटाना पड़ना था। आप देखिए कि लाखों इंडिया के सैनिक वर्ल्ड वॉर के अंदर मारे गए सिर्फ इनकी वजह से। आप देखिए कि इनके एक डिसीजन की वजह से इंडिया के लाखों लोगों को वर्ल्ड वार के अंदर जाना पड़ा और वहां पे अपनी जानें गंवानी पड़ी। आप देखिए कि पंजाब के कितने सारे सिख सोल्जर हैं जो गए वहां पे और फिर उनको अपनी जानें गंवानी पड़ी। और एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ, थोड़ी सी चीज़ है, ज़्यादा नहीं मैं आपको बताऊँगा उस चीज़ में, कि ये जो खालिस्तान का मुद्दा भी उठता था, आपको याद होगा कि खालिस्तान का मुद्दा जो पंजाब में उठा था, ये वाला मुद्दा भी किस लिए उठा था, उसका भी कारण था उस टाइम पे, क्योंकि इन लोगों का जो सिख वाला एरिया था, ठीक है, मतलब पंजाब का एरिया था, क्योंकि सबसे बड़ी क्षति किसको हुई थी डिवीजन में, पंजाब को हुई थी। तो उन लोगों का साफ साफ ये कहना था कि भैया जब वर्ल्ड वार के अंदर मर, मरने के लिए भेजना था तब तो आप लोगों ने हमें बोल दिया है ना कि हमें वहाँ पे भेज दिया, क्योंकि उस टाइम पे जब इनसे बात की गई थी तो मतलब नेहरू जी से, ठीक है, तो इन्होंने यही बोला था कि आपको जो डिमांड्स होंगी, आपको अगर एक सेपरेट जगह चाहिए अपने लिए, ठीक है, तो हालांकि बाद में अलग होते हैं सारी चीज़ें कि जैसे जिन्ना को चाहिए था अपने लिए एक पाकिस्तान चाहिए था, ऐसे इन लोगों को चाहिए था कि पंजाब हमारा डिवाइड ना हो, पंजाब हमारा कंप्लीट हमें दिया जाए अलग से, ठीक है। तो इस तरह की सिचुएशंस उस टाइम पे बन रही थी। तो उस टाइम पे गांधी जी और नेहरू जी ने ये बोला था कि हम आपकी बात को मान लेंगे, लेकिन आप डिवीजन में उसको ऑन पेपर मत आने दीजिए, बाद में आप ले लीजिएगा। लेकिन बाद में ये लोग मुकर गए थे उस चीज़ से कि वो ज़माने और थे, ये ज़माने और हैं, ये वर्ड्स थे नेहरू जी के, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हुई हैं उस टाइम पे। तो वो चीज़ ने फिर धीरे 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 बड़ा रूप ले लिया जिसको हम कहते हैं, आपको याद होगा ब्लू स्टार ऑपरेशन भी और भिंडरावाला का जो सीन हुआ, संत जरनैल सिंह भिंडरावाला का, ठीक है, तो वो सारा वहाँ से ओरिजिनेट होकर यहाँ तक पहुँचा था कि जब सेक्रीफाइसेस की बात आई, जब देश को बचाने की बात आई, तो सबसे ज़्यादा जानें पंजाब की गई। लेकिन जब राज सत्ता की बात आई कि अब राज करने की बात आएगी, है ना, जब लीडरशिप की बात आएगी, तो तब फिर पंजाब को दो भागों में बांट दिया जाएगा। और पंजाब को ये नहीं कि उनको अलग से कुछ नहीं दिया जा रहा, मतलब उनका एक तरह से ये कहिए कि कंप्लीट लॉस ही किया गया है, चाहे वो जान का नुकसान हो, चाहे फिर वो लैंड की डिवीजन का नुकसान हो। लेकिन जो जब समय था कि उनको वो देना चाहिए था, मतलब एक तरह से समझ लीजिए इस चीज़ को, है ना, तो वो उस टाइम का जो रोष था, हालांकि अब सिचुएशन चेंज हो गई है, अब वैसा नहीं, क्योंकि अब देखिए कि उस बात को कितने ही साल हो गए हैं, है ना, पचास साठ साल हो गए हैं उस चीज़ को, तो एकदम से जनरेशन फ्लक्चुएशन हो चुकी है। हालांकि अभी भी बहुत सारे लोग खालिस्तान की डिमांड करते हैं, कनाडा से उठती है ये सारी डिमांडें, लेकिन ये मैं उस सिचुएशन के हिसाब से आपको समझा रहा हूँ कि उस टाइम की सिचुएशन को समझिए, क्योंकि उस टाइम पे पाकिस्तान की डिमांड अलग चल रही थी, पंजाब की अलग चल रही थी और हिंदुस्तान की अलग चल रही थी। तो तब की सिचुएशन के हिसाब से अभी अगर आप उस चीज़ को जस्टिफाई करेंगे तो आप जस्टिफाई नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आज की डेट में डेमोक्रेसी अब सब कुछ चेंज हो गया है ना। अब आप ये नहीं कह सकते कि आज की डेट में उस चीज़ को डिमांड करेंगे तो वो गलत हो जाएगा, लेकिन जो पहले की सिचुएशन के हिसाब से आप सोचेंगे तो आपको लगेगा ये तो ठीक है। तो ये लफड़े सारे के सारे पड़े थे। अब इसके पीछे कौन से सीड्स थे वो आप खुद समझदार हैं, आप खुद देखिए कि लाखों सैनिक हमारे वर्ल्ड वार में फालतू में मारे गए, हमें ब्रिटेन का साथ देने की क्या ज़रूरत थी, तो ये सब हुआ है, ठीक है। उधर नेताजी के साथ भी यही सब नौटंकी हुई है। आप देखिए कि आई I N A जब आती है यहाँ पे तो एक तरफ I N A है और दूसरी तरफ कौन है, इंडिया के ही जवान है, दोनों साइड इंडिया के ही जवान है, क्योंकि हम लोग ब्रिटेन वालों के साथ पैक्ट कर चुके हैं कि भैया नहीं हम आपका साथ देंगे। तो यहाँ पे I N A के साथ लड़ाई भी किसकी होती है, इंडिया के सोल्जर्स की होती है, मारे भी कौन जाते हैं, इंडिया के सोल्जर्स जाते हैं। फिर जो पकड़े जाते हैं I N A के लोग, उनका कोर्ट मार्शल किया जाता है कि आपने तो भैया हमारे साथ गद्दारी की है, हम आपके देश के जो नेता हैं वो इस चीज़ के लिए मान चुके हैं कि भैया हम तो साथ देंगे ब्रिटेन का और आप हमारे खिलाफ जाके हम ही पे अटैक कर रहे हो वर्ल्ड वार के अंदर, और ऊपर से जापान को साथ लेके आ रहे थे। तो मतलब ये देखो, अपने देश को बचाने के लिए अंग्रेजों से जिन लोगों ने इतने बलिदान दे दिया उनके साथ इतना दुर्व्यवहार हुआ, सबसे ज़्यादा गलत हुआ I N A के सोल्जर्स के साथ। अब इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा अगर उस टाइम के हिसाब से सोचा जाए तो। बट वही है कि ये सब मुद्दा भी दब गया और किसी भी लीडर ने, चाहे आप गांधी जी को मान लीजिए, चाहे कांग्रेस के बड़े बड़े लीडर्स को मान लीजिए, किसी भी लीडर को मान लीजिए, उस टाइम पे देखिए किसी ने भी सपोर्ट नहीं किया उन लोगों को, ठीक है। कुछ को फांसी पे चढ़ा दिया गया, कुछ को जेलों में डाल दिया गया, बहुत दुर्व्यवहार हुआ उनके साथ, I N A के लोगों के साथ। जबकि है कौन थे, इंडियंस ही थे भाई, और हम लोगों के लिए ही वो वहाँ पे आए थे कि हमें आज़ादी चाहिए तो हम लड़ेंगे, आज़ाद करेंगे ब्रिटिशर्स से। लेकिन एक तरफ देखिए वो लोग हैं जिनके अंदर आज़ादी का जज्बा था और दूसरी तरफ वो लोग हैं जो उनके साथ डील साइन कर रहे हैं कि भैया कोई बात नहीं, हम आपके साथ अपने बंदे भेजेंगे, वर्ल्ड वार के अंदर आप जीत के आओ। तो ऐसा भी सीन उस टाइम पे बैठा था, ठीक है भाई। तो क्विट इंडिया मूवमेंट फिर कांग्रेस ने भी ज्वाइन कर ली थी सितंबर के अंदर, उतारो इसको कॉपी में। अब देखिए कि 1944 में राजगोपालाचारी फॉर्मूला आता है और 1945 में वेवल योजना आती है बाय लॉर्ड वेवल, और एक होता है शिमला एग्रीमेंट। ये बस सीधा सीधा ऐसे ही याद कर लो, सीधा पेपर में आएगा तो सीधा मार्क कर सकते हो। और अब देखिए 1946 के अंदर क्या होता है। अच्छा एक और चीज़ है कि ये जो अपना क्विट इंडिया मूवमेंट थी इसको अगस्त मूवमेंट भी बोलते हैं, ठीक है, ये याद रखना क्योंकि अगस्त में स्टार्ट की थी बस। अच्छा 1946 में कैबिनेट मिशन प्लान जो है ये आया था, और एक हुआ था direct action day. Direct action day में जैसे कि मैंने बताया कि कम्युनल वाला चीज़ दिमाग में इतना घुस चुकी थी इंडियंस के उस टाइम, क्या अभी भी है कम्युनल वाली, तो तो violence between Hindus and Muslims Calcutta में हुई, कलकत्ता किलिंग के नाम से जाना जाता है। और दूसरा ये देखिए कि कैबिनेट मिशन में जब ये प्लान आया है तो ये क्यों लेके आए हैं ये प्लान को। आप देखिए कि 1945 में जब युद्ध खत्म हुआ तो ये इस टाइम पे क्या था कि यूएन फॉर्म हो गया था, यूनाइटेड नेशंस यूएन फॉर्म हो गया था, ठीक है। अब ब्रिटेन ने लगभग सारी दुनिया पे, आधी दुनिया पे राज कर रखा होता है और ब्रिटेन की सबसे ज़्यादा थू-थू हो रही थी। और आप देखिए कि यूनाइटेड नेशंस बन गया था, सब कुछ शांति हो गया था। उसके बाद वीटो पावर का मसला आना था, और अगर ब्रिटेन की रेटिंग अच्छी ना हुई, क्योंकि रेटिंग देंगे उसके हिसाब से वीटो पावर मिलनी थी, तो ब्रिटेन की रेटिंग अच्छी ना हुई तो फिर इसको वीटो पावर नहीं मिलनी थी। और वैसे भी इंडिया को लूटपाट तो सब कुछ कर ही चुके थे, अब यहाँ पे कुछ रह नहीं गया था इनके लिए, इतना कुछ तो ले चुके हैं ये। तो अब इन्होंने क्या किया कि इन्होंने बोला कि चलो फाइनली हम इंडिया को फ्री कर देंगे, इंडिपेंडेंट कर देंगे। तो तब जाके फिर ये कैबिनेट मिशन प्लान लेके आए हैं। उसके तीन मेंबर थे, पथिक लॉरेंस, स्टेफर्ड क्रिप्स और एवी अलेक्जेंडर, ठीक है। और उस टाइम पे पीएम कौन था इंग्लैंड का? क्लीमेंट एटली, ये याद रखना है आपको। और अब होता क्या है कि उन्नीस में 14 अगस्त को जब ये लेके आते हैं, ठीक है, अब होता क्या है कि माउंट बैटन होता है, ये चेंज कर देते हैं। वेवल था पहले, वेवल को चेंज करके माउंट बैटन को बना देते हैं। अब वेवल की स्पेलिंग वी से है कि डब्ल्यू से है ये देख लेना, W V E double L होगी या फिर वी से ही होगी। अब माउंट बैटन को भेजते हैं कि भैया तुम्हें करानी है डिवीजन वहाँ पे। मैंने क्या बताया आपको कि माउंट बैटन फिर सोचता है कि ऐसे कैसे इनको छोड़ दें, कुछ ऐसा करके जाते हैं कांड यहाँ पे ताकि लंबे समय तक चले ये कांड, और ये इसी चीज़ में उलझे रहें और ये ग्रोथ की तरफ ध्यान ना दें। क्योंकि आप देखिए कि इस वक्त तक इंडिया को मेजर ध्यानचंद गोल्ड मेडल, तीन तीन बार गोल्ड मेडल हॉकी के अंदर जिता चुके थे और इनको पता था कि इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, ठीक है, इंडिया अपना नाम कमा लेगा जैसे भी करके। तो इनको आपस में उलझाते हैं। अब आपस में कैसे उलझाया जाए भैया, या तो पूरे का पूरे देश को ऐसे ही दे दिया जाए, लेकिन इनको, इसको माउंटबेटन को ये बैठा सोच रहा होता है, बहुत ज़्यादा अपने दिमाग के घोड़े दौड़ा रहा होता है, तो इसको एकदम से दिमाग में आता है, ये जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह देखता रहता है पुराने, तो इसको दिमाग में आता है कि खुले मंच से 23 मार्च 1940 को मोहम्मद अली जिन्ना ने डिमांड की थी कि भैया हमें सेपरेट पाकिस्तान चाहिए, ठीक है। मैंने क्या बोला था आपको अभी थोड़ी देर पहले भी यही चीज़ समझाई थी ना। और ऐसे ही डिमांड एक पंजाब की तरफ से भी आ रही थी, क्योंकि अल्टीमेटली तो फंसना तो उसी ने था पंजाब ने, ठीक है। अब मुद्दे की बात यह थी कि वो बस एक तरह से समझ लीजिए कि वो डिमांड बहुत ज़्यादा हाइप नहीं पकड़ रही थी, लेकिन ये वाली डिमांड पकड़ रही थी सीधा सीधा। तो माउंटबेटन क्या करता है, माउंटबेटन बोलता है कि ठीक है आपको अलग से एक पाकिस्तान दे दिया जाता है, तो इनकी डॉक्यूमेंटेशन में लग जाते हैं। और इधर हिंदूज को या फिर कहें कि जो इधर रहना चाहते हैं लोग, तो इधर वालों को सेपरेट इंडिया दिया जाता है। अब यहाँ पे सबसे ख़राब चीज़ जो इसकी देखी जाएगी हिस्ट्री की, कि जिन नेताओं पे लोगों ने इतना विश्वास किया, अब बाकी को तो छोड़ो, गांधी जी तो वहीं पे थे, हाँ वहीं थे, ठीक है, क्योंकि 1948 में हुआ है जो कांड हुआ है, उससे पहले तो गांधी जी भी वहीं थे। तो आप देखिए कि इन लोगों ने सिर्फ एक न्यूज़ फैला दी कि भैया देश का हो रहा बंटवारा, अलग अलग हो रहे हैं, हिंदू अलग हो रहे हैं, मुस्लिम अलग हो रहे हैं। तो अब आप देखिए कि जो लोग इंडिया में रह रहे थे एक तरह से आज के इंडिया में, यहाँ पे जो मुस्लिम रह रहे थे उनको लगा कि यहाँ पे तो सिर्फ हिंदू रहेंगे तो हमारा तो जीना हराम कर देंगे भैया, हमें तो मारेंगे यहाँ पे काटेंगे, तो वो लोग यहाँ से भागना शुरू कर दिए पाकिस्तान की तरफ। अब जो पाकिस्तान में हिंदू रह रहे हैं वो इधर को आना शुरू कर दिए। अब इस सब भगदड़ में क्या हुआ, आपस में एक दूसरे को लड़ने काटने को, सब मारने को दौड़ पड़े, क्योंकि जो हिंदू थे यहाँ के वो मुसलमानों को भगा रहे थे कि निकलो तुम यहाँ से, यहाँ तुम्हारा कोई काम नहीं। और उधर जो मुसलमान थे उस तरफ वाले रीजन में, वो हिंदुओं को भगा रहे थे कि तुम निकलो यहाँ से इधर। मतलब इतनी बड़ी खाई कम्युनल की, देखिए कहाँ मार्ले मिंटो से शुरू होके यहाँ पे जाके ख़त्म हुई, और अभी भी ख़त्म नहीं हुई। आज के देश में आज देखिए सब कुछ वही हो रहा है, आज इस देश में भी वही हो रहा है अभी भी। तो पता नहीं अब कितने समय में ख़त्म होगी जो अंग्रेज़ शुरू करके गए थे इतनी बड़ी खाई को। और आप देखिए कि हमारे जितने भी नेता थे सब लोग सिर्फ अपने डॉक्यूमेंटेशन में लगे हुए थे। जिन्ना उधर पाकिस्तान के डॉक्यूमेंट में लगा हुआ था, गांधी जी और नेहरू जी इधर अपने डॉक्यूमेंटेशन में लगे हुए थे। किसी को रत्ती भर परवाह नहीं थी कि भैया यहाँ के लोग वहाँ कैसे जाएंगे और वहाँ के लोग यहाँ कैसे जाएंगे, उनके लिए स्पेशल प्रोविजन तो कर दिया जाए ताकि आपस में मार काट ना हो। क्या इस चीज़ को आराम से नहीं किया जा सकता था कि जितने भी लोग थे इधर वाले पूछ लिया जाता कि भैया आप उधर जाना चाहते हो तो बताइए, हम आपके लिए प्रोविजन कर देते हैं, आपको उधर छोड़ के आएंगे, बात खत्म। इसमें लड़ने वाली कोई बात ही नहीं थी। जो इतना मारा काटी हुई है, इतने लोग लाखों लोग मारे गए, उसका कोई मतलब ही नहीं था। बट यार ये देखिए कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ अपनी पड़ी हुई थी हर व्यक्ति को कि हमें डॉक्यूमेंटेशन में कुछ गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, डॉक्यूमेंटेशन एकदम सॉलिड होनी चाहिए भैया। यहाँ पे सिर्फ यही चीज़ हो रही थी, जबकि इतने सारे नेता थे, क्या किसी ने भी नहीं इस चीज़ के बारे में सोचा। तो ये एक ब्लैक स्पॉट है हमारी इंडियन हिस्ट्री पे कि हम बोलते थे। हालांकि मेरे को लगता है कि उस टाइम पे अगर सुभाष चंद्र बोस जैसे लोग होते, भगत सिंह जैसे लोग होते, तो शायद बहुत ज़्यादा सोचते इस चीज़ के लिए। लेकिन मैं वही कह रहा हूँ, मैं शुरू से जितनी भी चीज़ पढ़ाते आ रहा हूँ, जो मेरी अपनी पर्सनल एनालिसिस है वो यही निकलती है कि जिसको राज करना होता है वो ज़्यादा नहीं सोचता है, जो राज करता है वो जो कम सोचता है ना इस चीज़ में, और जो सारी डायमेंशंस अपने हिसाब से सेट करके रखता है वही ज़्यादा राज करता है। बस मुद्दे की बात यही निकल के आती है अल्टीमेटली, जो निकल के आती है, ठीक है। और इस तरह से फिर 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इंडिया की फॉर्मेशन होगी, एक दिन पहले पाकिस्तान की होगी। एक एक्स्ट्रा पॉइंट मैंने यहाँ लिख दिया। हुआ क्या कि इस भाई साहब ने ऐसा डिवीजन किया कि जो अभी आप देखते हो ना बांग्लादेश, इन्होंने बोला कि भैया ये भी पाकिस्तान का पार्ट है। अब ऐसा देखिए, एक पाकिस्तान इधर है और एक उधर है पाकिस्तान, तो ये नौटंकी हुई थी। तो हालांकि बाद में फिर बांग्लादेश ने जो वहाँ के लोग थे वो डिमांड कर रहे थे कि हमें सेपरेट कर दिया जाए पाकिस्तान से, तो लिबरेशन वॉर हुआ था पाकिस्तान से। फिर 1971 में, 1971 में इंडिया ने इसमें हेल्प की थी, और ये बेनिफिशियल भी एक तरह से इंडिया के लिए कि वहाँ से सेपरेशन हो गई। नहीं तो फिर क्या हो रहा था कि वो आएंगे कैसे भैया पाकिस्तान वाले, क्या अब ये दिल्ली के रास्ते से इधर जाएंगे, बंगाल के रास्ते से क्या इधर, तो वो अजीब था वो बिल्कुल ही, ठीक है। तो ये जो हुआ ये एक तरह से अच्छा हो गया, नहीं तो फिर हम अभी भी वॉर के बीच में ही फंसे रहते और हमारे लिए बहुत बड़ा दिक्कत हो जाती। तो माउंटबेटन जो करके गया था, कुछ कुछ चीज़ें हमने ठीक कर ली हैं, कुछ कुछ रह गई हैं। बाकी जो कम्युनल वाली बातें हैं, धर्म के नाम पे हम सब लोग लड़ते रहते हैं, उसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली मैं बता रहा हूँ, जितने कोई भी लीडर हो, चाहे पुराने हो चाहे आज के लीडर हों, लीडर लीडर ही थे और लीडर ही रहेंगे। इनका काम होता है रोटियां सेकने का, ठीक है। जहाँ पे इनको लगता है कि राजनीति हो सकती है वहाँ पे करते हैं। तो हम लोग हैं जो हमें उस चीज़ में ज़्यादा घुसना ही नहीं चाहिए। ये जो भी होता है, चाहे ये कितना भी धर्म के नाम पे लड़ाएं या कितना भी ऐसी चीज़ें करें, तो अगर आप एजुकेटेड पर्सन हैं तो आप इस चीज़ में नहीं घुसेंगे, आप समझदार हो गए हैं, ठीक है। पहले के लोग एजुकेटेड नहीं थे इतने, उस टाइम पे भोले वाले लोग होते थे, तो लूट लिया जिनको लूटना था, पागल बना दिया जितना बनाना था। बट आज की डेट में भी अगर कोई व्यक्ति बनता है तो फिर किस्मत खराब है, ठीक है जी। एक लास्ट पॉइंट, उन्नीस सौ सैंतालीस में हम आज़ाद हो चुके हैं, लेकिन आप देखिए कि संविधान कहाँ गया। बी आर अंबेडकर साहब ने संविधान लिखना था ना भाई, तो वो भी तो बचा है अभी। तो 26 नवंबर 1949 को हम एडॉप्ट करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। वो लगे हुए थे अपना पैरेलली सब करने, उनको पता था कि एक ना एक दिन ये करना ही पड़ेगा। और 24 जनवरी 1950 को सब लोग साइन करते हैं कि यही हमारा संविधान रहेगा। और 26 जनवरी 1950 यानी इसके दो दिन के बाद ये इफेक्टिव हो जाता है, जिसको कि हम कॉन्स्टिट्यूशन डे कह लें या फिर रिपब्लिक डे कह लें, एक तरह से मनाया जाता है, ठीक है। 26 जनवरी को मनाया जाता है रिपब्लिक डे, आपको पता ही है।
हाँ, तो फाइनली ये हमारी Complete History थी। इसके अंदर मेडाइवल हिस्ट्री हो गई, मॉडर्न हिस्ट्री हो गई, ठीक है, जो काम की थी अपने। अब Ancient History करने का मुझे नहीं लगता, क्योंकि उससे बहुत ज़्यादा कभी सवाल नहीं पूछे जाते हैं और ऊपर से ये वीडियो फिर बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी, उसका कोई मतलब भी नहीं है, क्योंकि अपने को सिर्फ पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से सारी की सारी चीज़ें करनी थी, सारी की सारी स्टोरीज उसी हिसाब से डायमेंशन सेट करनी थी। तो बहुत मेहनत के साथ, अब मेरी आवाज़ भी नहीं निकल रही है, मैं आपको बताऊँ ना इससे ज़्यादा, तो बहुत ज़्यादा मेहनत के साथ मैंने ये वीडियो बनाई है। आपसे एक ही रिक्वेस्ट है भाई मेरे, इसको शेयर कर देना हर जगह और ऑनलाइन ही देख लेना, डाउनलोड करने की कोई ज़रूरत नहीं, नहीं हटाऊंगा यूट्यूब से, ठीक है भाई। जो मैं आपके लिए मेहनत कर सकता था इस वक्त मैं आपको दिखाऊं तो समय जो बज रहा है देखिए आप, ढाई बज रहे हैं, ये देखो अगर देख पाओ तो ढाई बज रहे हैं रात के, नौ अगस्त रात को ढाई बज रहे हैं। अगस्त मोमेंट है ना, <laughs> अगस्त मोमेंट याद होगा ना, तो ये अभी के दौरान की बात है। चलो ठीक है भाई, आप प्लीज़ इसको ऑनलाइन ही देखना और सब जगह पे इसको शेयर करो, इसमें से पक्का सवाल फंसेगा फंसेगा तुम्हारा CGL के अंदर, ठीक है भाई। Okay guys, bye bye, take care, see you, love you all, like share support करना मत भूलना। Okay bye.